हेलो गाइस, तो आज हम आप सभी लोगों के लिए एक मैराथन क्लास लेकर आए हूँ। गाइस आज की इस क्लास में कमर कस लीजिएगा, पूरी तरीके से हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं कक्षा बारह के रसायन विज्ञान का वैद्युत रसायन वाला पूरी तरीके से कंप्लीट, electrochemistry को एकदम जड़ से खत्म करने वाला। देखिए सबसे पहले पूरे चैप्टर की हम लोग थियरी पढ़ेंगे। थियरी के साथ में टॉपिक वाइज एक थियरी पढ़ा, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बने हैं या फिर आगे बन सकते हैं, उन सभी क्वेश्चन को करते हुए इस चैप्टर को पूरी तरीके से कंप्लीट करेंगे। यानी कि यह लेक्चर आप सभी लोगों के लिए चैप्टर वैद्युत रसायन का एक one shot टाइप का लेक्चर होने वाला, जिसमें पूरा चैप्टर एक ही लेक्चर में स्वाहा हो जाए, खत्म हो जाए। ठीक है, अगर आपने ध्यानपूर्वक पूरे लेक्चर को पढ़ लिया और जो चीजें यहाँ पे लिखवाई जाएंगी उन चीजों को अगर लिख लिया, अरे भाई नोट्स पे लिख लिया तब पर भी अच्छी बात है, नहीं तो कमेंट बॉक्स में ही लिख देना, लिख लिया अगर साथ साथ पूरा चैप्टर याद हो जाने, बस ध्यानपूर्वक आपको पढ़ाई करनी है। ठीक है, तो चलिए चैप्टर की शुरुआत करते हैं हम लोग, लेकिन शुरुआत हमेशा की तरह हम लोग माँ सरस्वती का नमन करके ही करेंगे। ठीक है, तो सभी लोग सच्चे मन से एक बार माँ सरस्वती का नमन करिएगा और सभी लोग जय माँ सरस्वती लिखिए, सभी लोग लिखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की यह महत्वपूर्ण क्लास। और हाँ, एक बात ध्यान रखिएगा, शांतिपूर्वक कूल माइंड से पढ़िए। चैप्टर है थोड़ा सा लेकिन हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। और ये लेक्चर जो है बोर्ड एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम में आने वाले हर एक क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, बस आपको ध्यानपूर्वक चैप्टर को पढ़ना है, उसके बाद जो भी आपका बोर्ड एग्जाम हो के पेपर्स है उसको सॉल्व करके देख लेना, हर एक क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। और हाँ, मैं आप सभी लोगों को बता दूं, अगर आप मेरे साथ लाइव पढ़ाई करना चाहते हैं, अगर आपको अभी तक नहीं पता है कि मैं लाइव भी पढ़ाता हूं आपको Alpha Institute Pro App पर, तो आप मेरे साथ जुड़कर लाइव भी पढ़ाई कर सकते हैं। अगर आप इसके लिए आपको शिखर बैच ज्वाइन करना पड़ेगा। मैं बता देना चाहता हूं, जो बच्चे नहीं जानते शिखर बैच में कैसे पढ़ाया जा रहा है, क्या क्या चीजें मिल रही हैं, है ना। देखिए, अगर आप शिखर बैच को ज्वाइन करते हैं तो आपको अलग से कोई भी कोचिंग ज्वाइन करने की जरूरत नहीं, कोई बुक लेने की जरूरत है। सब कुछ चीजें यहाँ पर एकदम वेल मेंटेन तरीके से प्रोवाइड किया जा रहा है सभी Subject का। इसमें आपको डेली लाइव क्लासेज होते हैं, ठीक है, लाइव क्लासेज का साथ साथ में लाइव डाउट क्लास भी होता है। कोई चीज नहीं समझ में आई तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, फिर भी नहीं समझ आई डाउट क्लास में पूछ सकते हो। अब तो नया हैंड रेज के सिस्टम आ गया, तो हैंड रेज करके भी पूछ सकते हो। इसके अलावा आपके यहाँ यहाँ पर टेली कॉलिंग का सिस्टम है, उसके जरिए भी डाउट को कंप्लीट कर सकते हो। ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पर होता है सैटरडे के दिन, जो सप्ताह भर पढ़े हो सैटरडे के दिन टेस्ट होता है। इससे आपकी तैयारी बेस्ट हो जाएगी, इससे तैयारी आपका बेहतरीन हो जाएगी। स्टडी मटेरियल आपको दिया जाएगा। स्टडी मटेरियल में क्या दिया जाएगा? स्टडी मटेरियल में आपको बुकलेट दिया जाता है, है ना। बुकलेट कैसा सर, कैसा बुकलेट दिया जाता है मैं दिखा रहा हूँ आपको, एक मिनट में दिखा रहा हूँ बुकलेट आपको। देखो ये है बुकलेट, चैप्टर थ्री का ये है बुकलेट। देखो यहाँ पे ये है। देखो अगर आप स्टडी, मैंने बोला ना आपको कोई बुक लेने की जरूरत नहीं, बुक से आसान भाषा में एकदम देसी लैंग्वेज में आपको यहाँ पे चीजें दी जाती हैं। देखो यहाँ पे वैद्युत रसायन वाला चैप्टर है। वैद्युत रसायन किसे कहते हैं, आओ इसी से समझ लेते हैं। यहाँ पे देखो कितना आसान भाषा में लिखा है परिभाषा। वैद्युत रसायन रसायन भौतिक रसायन की वह शाखा जिसके अंदर अस्वतः परिवर्तित प्रक्रम, जिसमें विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित और स्वतः रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, वैद्युत रसायन कहते हैं। आसान भाषा में चीजें आपको पूरी तरीके से दी गई हैं। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करते हो, मैं ये नहीं कहूंगा कि आईआईटी नीट का हो जाएगा, क्योंकि आईआईटी हो चाहे नीट, इसके लिए आपको इलेवेंथ के साथ में पढ़ाई करना जरूरी है। सच्चाई भाई, कोई कुछ भी कहे लेकिन इलेवेंथ जब तक नहीं रहेगा तब तक आप रैंक नहीं ला सकते। ये मैं सच्चाई बोलता हूँ। बाकी दुनिया में बहुत लोग यूट्यूबर मिलेंगे आपको कहेंगे नहीं हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन ये सच्चाई आप भी जानते हो, पेपर दोगे तो पता चलेगा, इलेवेंथ का वर्जन होता है। लेकिन हाँ, बोर्ड में अगर आप इस बैच को ज्वाइन करते हो तो आपको 90 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता। बोर्ड के लेवल के लिए बेस्ट है। नीट के लिए जब होगा तो मैं नीट के लिए भी बैचेज लाएंगे तो उसमें आपको बता देंगे, आईआईटी के लिए, जेईई मेंस के लिए बैचेज आएगा, जेई के लिए तो उसको भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन ये बोर्ड के लिए बेस्ट बैच, इसमें आपको कंप्लीट सिलेबस ना, इसमें complete syllabus, theory plus important question, साथ में model paper, guess paper provide किया जाएगा। शून्य से शिखर तक पूरी तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। Alpha institute प्रो एप्लीकेशन पे आपकी इसकी क्लासेज होती है। ज्वाइन करने के लिए आप सभी लोग Alpha Institute Pro app को डाउनलोड कर सकते हो। साथ साथ में ये नंबर है 930 577 1375, इस नंबर पे Call करके भी जानकारी ले सकते हो। यह रहेगी बात थोड़ी सी आपको जानकारी के लिए। अगर आप मेरे साथ पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपके लिए मैं बता दिया, ठीक है। अब चलिए चैप्टर की साइड चलते हैं, चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अच्छा हाँ, एक टेलीग्राम चैनल है आप लोगों के लिए, ठीक है, ये alpha institute target board exam 2024, ये जरूर ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आपको जितनी भी यूट्यूब वगैरह पे क्लासेज होती है उसके पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड की जाए, इससे और आसानी आपसे पढ़ाई में और आसानी हो जाएगा, ठीक है। ये टेलीग्राम चैनल जो है आप यहाँ से स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, लिंक के जरिए भी आप ज्वाइन कर सकते हो। चलो स्टार्ट करने वाले हम लोग चैप्टर वैद्युत रसायन। देखिए वैद्युत रसायन जो चैप्टर है इसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले, देखो वैद्युत और रसायन ये चैप्टर, ठीक है, इसके बारे में हम लोग अच्छा से पढ़ेंगे, सब कुछ जानेंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि इस चैप्टर से क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं, कितने नंबर के। देखो अगर देखा जाए प्रीवियस ईयर के पेपर को देखा जाए तो बहुत खतरनाक आंकड़ा निकल के आता है। इस चैप्टर से 3 से लेकर 8 नंबर तक के क्वेश्चन पूछे गए। कभी कभी 3 ही नंबर का क्वेश्चन पूछा गया, कभी कभी 8 8, और एक बार तो 9 नंबर का भी पूछा गया था इसी मात्र चैप्टर। तो जी किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, देखो इस, इस चैप्टर से, ये सदाबहार चैप्टर, यहाँ से बहुविकल्पी भी पूछा जाता है, क्योंकि भाई हमारा पढ़ाने का अंदाज यही है, बोर्ड का पढ़ रहे हो ना, टारगेट बोर्ड है पहले ना, बोर्ड में 90 प्लस आना चाहिए ना, उसके बाद आईआईटी नीट कर लेंगे, है ना, क्या ही दिक्कत है, समय है भाई। आईआईटी नीट का 100% सिलेबस है, तो बोर्ड का जो सिलेबस है उसमें से कॉमन जो है 60 से 70% है, 60-70% अभी पढ़ लेते हैं, फिर आईआईटी नीट का पढ़ लेंगे, उसका मैं पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो, मैं पढ़ाता हूँ। बहुविकल्पी।
ये प्रश्न पूछा जाता है। और साथ में यहाँ से लघु उत्तरीय प्रश्न पूछा जाता है, लघु उत्तरीय। कभी कभी यहाँ से इस चैप्टर से आंकिक प्रश्न भी पूछा गया देखा, आंकिक प्रश्न भी कभी कभी यहाँ से पूछा गया है। इस टाइप से इस चैप्टर में चीजें बनती हैं, इस वाले चैप्टर, पार्टिकुलर चैप्टर, ठीक है। कितने नंबर? छह से आठ नंबर, नौ नंबर तक, तीन से आठ या नौ नंबर तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये इस पूरा सिस्टम है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वैद्युत रसायन के बारे में। सॉरी, क्या होता है वैद्युत रसायन? देखो दो शब्दों से मिलकर बना है ये वैद्युत। कितने शब्दों से? दो शब्दों से। एक तो वैद्युत, दूसरा रसायन। यानी कि नाम से स्पष्ट है, जैसे किसी का नाम है रामलाल, तो माने राम के लाल होंगे, इस तरह नाम से कुछ बातें आवाज निकलती है ना अंदर से, इस तरह इस नाम से स्पष्ट है कि वैद्युत और रसायन विज्ञान की कुछ बातें होंगी। तो वैद्युत रसायन वह प्रक्रिया वह होता है, वह रसायन विज्ञान की वह शाखा होती है जिसके अंतर्गत रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में और वैद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। आप इस परिभाषा को लिख सकते हैं, परिभाषा को लिख सकते हैं, वैद्युत रसायन, वैद्युत रसायन रसायन विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर जिसके अंतर्गत वैद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में या फिर या फिर रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तन का अध्ययन किया परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है, परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। यह आपका परिभाषा हो। वैद्युत रसायन रसायन विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत क्या होता है, वैद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में या फिर रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। इसमें होता क्या है, ध्यान देना, जो वैद्युत ऊर्जा होती है, वैद्युत ऊर्जा यह रासायनिक ऊर्जा में रासायनिक ऊर्जा में, ठीक है, वैद्युत ऊर्जा जो होती है यह जो है रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन, वैद्युत ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में जो परिवर्तन होता है, है ना, वैद्युत ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में जो परिवर्तन होता है, है ना, यह आज स्वतः प्रक्रम होता है, अपने मनवा नहीं परिवर्तन हो जाता है, हम्म? स्वतः प्रक्रम। ये पूछा जाता है क्वेश्चन एग्जाम में कि वैद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन कैसा होता है, अस्वतः, अपने मनवा नहीं वैद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है। इसके लिए हमें कुछ काम करना पड़ता है। इसे अपने मनवा आप लोग नहीं पढ़ाई करते हो, हमें पढ़ाना पड़ता है। और डंडे से अगर पास में रहोगे मारना पड़ेगा, पापा भी मारेंगे, मम्मी भी मारेंगी, भाई भी मारेगा, बहन भी मारेंगे, तब पढ़ाई करोगे। नहीं पढ़ोगे तो गर्लफ्रेंड भी मारेगी, ये बात होती है। और यहाँ पे ध्यान देना, ये रासायनिक ऊर्जा से, आ, ये रासायनिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा जो होता है यह स्वतः प्रक्रम, एक ऐसा प्रक्रम होता है स्वतः हो जाता है। भाई साहब रासायनिक, रसायन से वैद्युत ऊर्जा जो होता है स्वतः प्रक्रम होता है, स्वतः हो जाता है, स्वतः प्रक्रम होता है। ठीक है, बात समझ में आई? यानी वैद्युत ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा अस्वतः प्रक्रम और रासायनिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा स्वतः प्रक्रम होता है। इसे नोट करो या स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे चलते हैं ना, ये पॉइंट याद रखना सब। ठीक है, अगर बुकलेट में देखोगे आप, अगर बुकलेट आप लोग लोगे कोर्स, बुकलेट वहां पे देखोगे तो बुकलेट में ये ये परिभाषा लिखा हुआ है शब्दों में। इसके बाद हमने आपको इस, इस चैप्टर में रेडॉक्स अपक्रिया, ऑक्सीकरण, अपचयन अपक्रिया, ये सब चीजें यूज होने वाली है, तो इसके बारे में यहाँ पे समझाया गया है। देखो यहाँ पे ये आ, आ, पहले बुकलेट में एक मिनट में दिखाते हैं। बुकलेट में सबसे पहले देखो यहाँ पे ये वैद्युत रसायन के बारे में बताया गया है, उसके नीचे जो है रेडॉक्स अपक्रिया के बारे में बताया गया है ना। इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन जब जरूरत पड़ेगी तब। देखिए बुकलेट में स्टार्टिंग में ही दे दिया, अब हम लोग डायरेक्ट पार्ट वन पे चलने वाले, ठीक है। चलिए देखिए, इस जो वैद्युत रसायन होता है इसको दो पार्ट में हम लोग पढ़ाई करते हैं। वैद्युत रसायन को रसायन को दो पार्ट में पढ़ाई करते हैं। दो पार्ट में पढ़ाई करने का मतलब पार्ट वन होता है जिसके अंदर हम लोग वैद्युत रसायन को दो पार्ट में पढ़ाई करते हैं, जिसमें पार्ट वन होता है जिसमें चालकता संबंधी चीजें पढ़ेंगे, चालकता संबंधी चीजें, ठीक है। पार्ट टू होता है जिसके अंतर्गत हम लोग, पार्ट टू होता है जिसके अंतर्गत हम लोग सेल संबंधित चीजें पढ़ेंगे। किसके संबंधित? सेल संबंधित। पहले वाले में क्या चालकता संबंधित, दूसरे वाले में क्या सेल संबंधित। चलिए पार्ट वन शुरू करते हैं, पार्ट वन, ठीक है। देखो अब हम लोग पहले चालकता पढ़ेंगे, चालकता क्या होता है, चालकता संबंधी चीजें तो देखो चालकता, चालकता मतलब विद्युत धारा का प्रवाह, वही ना चालकता होता है। चालकता के आधार पे हम लोग पदार्थों को तीन भागों में बांटते हैं। हालांकि पढ़ना यहाँ पे दो ही भाग है, तीसरा भाग आपको फिजिक्स में पढ़ना है। पहला भाग क्या है? पहला भाग है चालक पदार्थ, चालक पदार्थ। दूसरा भाग क्या? अचालक पदार्थ, पदार्थ। तीसरा भाग क्या है? अर्धचालक पदार्थ। ये तीन प्रकार के पदार्थ होती हैं, चालक, अचालक और अर्धचालक। ये तीन प्रकार की पदार्थ होता है। चालक, अचालक और अर्धचालक, ये तीन प्रकार का पदार्थ होता है। चालक का मतलब क्या है, मैं सिंपल एग्जांपल करने के लिए बताऊं, आप अपने घर में जो भी है डंडा, गोजी, लबदा, तीर, तीर जानते हो साइकिलिया का तीर, ठीक है, सब कुछ लेकर लाइट में लगा सटा देना, जो मुटकी तरवा हो तो सटा देना। जिसको सटाने के बाद, अपने मत सटाना, किसी और को सटवाना, जिसके सटाने के बाद वो कपकपा जाए, वो चालक पदार्थ। आसान भाषा में मैंने समझा दिया जो मुझे समझाना, यानी चालक पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जिसके अंतर्गत विद्युत धारा प्रवाहित होती है। इसके अंदर क्या होता है? विद्युत, विद्युत धारा का क्या होता है? प्रवाह होता है। अचालक पदार्थ के अंदर विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है। और अर्धचालक के अंदर इसके बारे में नहीं पढ़ेंगे यहाँ पर, इसके इसके लिए आपके फिजिक्स में एक चैप्टर ही है सेमीकंडक्टर, हम्म, चौदहवां चैप्टर, तो वहां पे पढ़ेंगे, ठीक है। क्यों यहाँ पे फालतू पढ़े, हमें केमिस्ट्री पढ़ना, फिजिक्स तो नहीं ना, ना, ना बात सही है ना। चलिए चालक के बारे में पढ़ते हैं, क्या होता है चालक। चालक के बारे में तो पढ़ लिए ना। अब चालक के कितने प्रकार होते हैं, चालक कितने प्रकार से हो सकता है ना, वो हम लोग पढ़ते हैं। चालक, चालक देखिए तीन प्रकार के पदार्थ। पहला पदार्थ जो होता है चालक के अंदर ना, वो होता है धात्विक चालक। तो ये पूछा जाएगा, कुछ नहीं पूछा जाएगा, बस जानकारी आपको दे रहे हैं। अभी हम लोग अभी बेस बना रहे हैं। पहला क्या होता है? धात्विक चालक। दूसरा होता है विद्युत अपघटनी या आयनिक चालक, विद्युत अपघटनी या फिर आयनिक चालक। तीसरा होता है मिश्रित चालक। क्या? मिश्रित। तीन प्रकार ध्यान देना, धात्विक चालक क्या होता है ना, धात्विक चालक क्या होता है बताओ? ऐसे चालक जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों द्वारा धारा का प्रवाह होता है, इसमें क्या, मुक्त इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनों द्वारा क्या होता है, धारा का प्रवाह। जी मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं समझ में आ रहा है, ये बात है ना, मत समझो यार, कोई जरूरी नहीं, बस समझो मुक्त इलेक्ट्रॉन मतलब जो मुक्त हो, जो फ्री का इलेक्ट्रॉन है ना, उसके द्वारा धारा प्रवाह होता है, तो ये धात्विक चालक। विद्युत अपघटनी चालक या आयनिक चालक वे चालक होते हैं जिसमें मुक्त आयनों द्वारा विद्युत धारा का प्रवाह। इसमें क्या होता है, मुक्त आयनों द्वारा, मुक्त आयनों द्वारा क्या होता है, धारा का प्रवाह होता है, मुक्त आयनों द्वारा धारा का प्रवाह। मिश्रित चालक की मुझे बात ही नहीं करना, इसको पढ़ना ही नहीं। देखो धात्विक चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों द्वारा होता है धारा का प्रवाह। धात्विक चालक के बारे में बहुत बढ़िया से आप लोग फिजिक्स के चैप्टर थ्री विद्युत धारा में पढ़ाए होंगे, हम ही पढ़ाए हैं ना, पढ़ा देंगे आपको, ठीक है, टेंशन मत लेना। और ये विद्युत अपघटनी चालक में मुक्त आयनों द्वारा विद्युत धारा का प्रवाह होता है, आयनों के द्वारा विद्युत धारा का प्रवाह होता है, ठीक है। अब मिश्रित चालक बात खत्म करते हैं, उसके बारे में नहीं पढ़ना है, कोई दिक्कत नहीं। पूरे चैप्टर भर एक जिस चीज को हम लोग पढ़ाई करनी है वह है यह विद्युत अपघटनी चालक। इसके बारे में पूरे चैप्टर में हम लोग को डिस्कशन करना है, पूरे चैप्टर में पढ़ाई करना है। तो हम लोग जानेंगे कि विद्युत अपघटनी चालक जो कि विद्युत अपघट्य से बना होता है, विद्युत अपघट्य क्या होता है। विद्युत अपघटनी चालक जो कि किससे बना होता है बताओ? विद्युत अपघट्य से बना होता है, है ना, है ना, किससे बना होता है? विद्युत अपघट्य से बना होता है। विद्युत अपघटनी चालक या विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य से जो बना होता है ना, इसका एग्जाम्पल होता है विद्युत अपघटनी चालक का एक एग्जाम्पल लिख लो आप लोग, विद्युत अपघट्य का एग्जाम्पल है। तो विद्युत अपघट्य से जो बना होता है विद्युत अपघटनी चालक, इसके बारे में हम लोग, जबकि मुक्त आयनों द्वारा जो चलने वाला धात्विक चालक होता है, तो मुक्त आयनों द्वारा जो चालक चलता है वो धातु होते हैं, जैसे सोना चांदी ये सभी ना धातु होते हैं, है ना। विद्युत अपघट्य जो कि विद्युत अपघटनी चालक है। सर विद्युत अपघट्य क्या होता है? मैं कहूँ वही तो पढ़ना है पूरे चैप्टर भर, क्यों परेशान हो? हुँ? वही तो पूरे चैप्टर भर पढ़ना है, हम्म है ना। इसे नोट करो, चलिए हेडिंग डालो, विद्युत अपघट्य क्या हो, विद्युत अपघट्य।
नमक रखे हो आप लोग? किसके किसके घर में नमक है? नमक का फार्मूला क्या होता है? NaCl होता है। इसको क्या करो, पानी में डाल दो। जब पानी में डालोगे ये टूट जाएगा, Na plus plus Cl minus के रूप में टूट जाएगा। ये यहाँ पे आयन बन जाएंगे। ये सब क्या है? आयन है ना। ये सब क्या है भाई? ये सब आयन है। एक बात बताऊं मैं, नमक में डायरेक्ट अगर जब नमक ठोस अवस्था में उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करोगे तो नहीं बहेगा, लेकिन जब ये द्रव अवस्था में हो जाता है, यानी पानी में जब डाल देते हैं, ये आयन में टूट जाता है, तब इसमें विद्युत धारा। तो विद्युत अपघट्य क्या होता है? ऐसे पदार्थ जिसे जल में डालने पर या विद्युत धारा प्रवाहित करने पर अपने आयनों में टूट जाते हैं, ऐसे पदार्थ को क्या कहा जाता है? विद्युत अपघट्य कहा जाता है। सर इसका मतलब NaCl विद्युत अपघट्य है? हाँ, विद्युत अपघट्य। इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर या जल में डालने पर अपने आयनों में टूट जाता है, Na plus और Cl minus में टूट जाता है, है ना। तो ये विद्युत अपघट्य है। तो परिभाषा लिख सकते हो आप सभी लोग, लिखना परिभाषा सभी लोग। ऐसे पदार्थ जिसको जल में डालने या फिर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर धारा प्रवाहित अपने आयनों में क्या हो जाता है? टूट जाता है। क्या कहलाता है, है ना, अपने आयनों में टूट जाता है, विद्युत अपघट्य पदार्थ कहलाता है। क्या कहलाता है? विद्युत अपघट्य पदार्थ कहलाता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दियम, क्योंकि अब चीजें स्टार्ट हो रही है। आपका विद्युत रसायन विद्युत अपघट्य से शुरुआत हो चुकी है, है ना। अभी तक तो ये प्रचार रहे थे कि किसे हमको विद्युत अपघट्य पे जाना है। चालक दो प्रकार का होता है, धात्विक चालक, विद्युत अपघटनी चालक और मिश्रित चालक। तो ये विद्युत अपघटनी चालक, इसी के बारे में तो पढ़ना है, विद्युत अपघट्य, है ना। चीजें स्टार्ट हो रही है, इंपॉर्टेंट, है ना। चलो देखो, विद्युत अपघट्य जो होता है ये दो प्रकार का होता है। विद्युत अपघट्य जो होता है ये कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है, दो प्रकार का विद्युत अपघट्य ये दो प्रकार का होता है। प्रबल, प्रबल विद्युत अपघट्य, दूसरा होता है दुर्बल विद्युत अपघट्य।
पहला होता है प्रबल विद्युत अपघट्य, दूसरा होता है दुर्बल विद्युत अपघट्य। दो प्रकार का। सर जी प्रबल विद्युत अपघट्य क्या होता है, इसे कहते हैं, मैं अभी बता रहा हूं, है ना, मैं अभी बताऊंगा आप लोगों को, लेकिन थोड़ा सा सब्र करो। देखो प्रबल, प्रबल का मतलब क्या होता है बताओ, प्रबल का मतलब क्या समझो क्या आप समझे? प्रबल का मतलब क्या होता है? तेज। प्रबल का मतलब क्या होता है हिंदी में? तेज। तेज का मतलब क्या होता है सर? अरे जो तेज है, और दुर्बल का मतलब तो दुर्बल है, नहीं तेज है। तेज लोग क्या होते हैं? अगर इसमें से मैं आप लोगों से पूछूं कि आप में से तेज कौन है, हम तो वैसे ही देखेंगे जो एक बार हम पढ़ा रहे हैं, जिसको एक बार में पूरी चीजें समझ में आ जाएंगी उसी को हम तेज समझेंगे, जिसको एक बार में पूरी चीजें नहीं समझ में आ रही उसको गधा समझेंगे हम लोग। तो वही बात होती है। ऐसे विद्युत अपघट्य जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पूर्ण रूप से आयनित हो जाते हैं, हंड्रेड परसेंट आयनित हो जाते हैं, सभी के सभी आयन में टूट जाते हैं, उसे प्रबल विद्युत अपघट्य। परिभाषा समझ में आई क्या? बताओ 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 बताओ। चलो लिखते हैं परिभाषा हम लोग प्रबल विद्युत अपघट्य का, बताओ, है ना, प्रबल का परिभाषा क्या है बताओ, सिंपल परिभाषा। ऐसे विद्युत अपघट्य, ऐसे विद्युत इसमें, ऐसे विद्युत अपघट्य जिसमें क्या होता है, जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, जिसमें विद्युत विद्युत प्रवाहित करने, जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर क्या हो जाता है, पूर्ण रूप से क्या हो जाता है ना, या विद्युत धारा प्रवाहित करने पर या फिर जल में, या फिर जल में मिलाने पर, जल में मिलाने पर, मिलाने पर पूर्ण रूप से आयनित हो जाता है, आयनित हो जाता है, उसे क्या कहते हैं, उसे प्रबल विद्युत अपघट्य। उसे क्या कहते हैं, प्रबल विद्युत अपघट्य। उसे क्या कहते हैं, प्रबल विद्युत अपघट्य कहते हैं। जैसे आपके सामने मैं एग्जांपल लिख रहा हूं, NaCl है, एक मोल NaCl है, इसमें हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, है ना, इसमें हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आयनित हो जाता है, Na और Cl minus और Na plus में एक एक मोल बन जाता है ना। विद्युत धारा प्रवाहित करने पर ये पूरा का पूरा यहाँ पे जीरो हो जाता है और एक एक मोल ये बन जाता है।
वही बात मैंने मैंने आपको ट्रिक बताया ना, मतलब वही जो कि तेज बंदा कौन होगा, जिसको एक बार में पूरी चीजें समझ में आ जाएगी, वही प्रबल विद्युत अपघट्य है, वही तेज बंदा है, उसी को प्रबल विद्युत अपघट्य। ठीक है, बात कर लेते हैं प्रबल विद्युत अपघट्य के प्रकार। तीन प्रकार का होता है प्रबल विद्युत अपघट्य, जिसमें आपका प्रबल अम्ल होता है, प्रबल क्षार होता है, प्रबल लवण होता है। सर जी याद करना पड़ेगा, नहीं याद करना पड़ेगा कोई दिक्कत नहीं, मैं लिख देता हूँ प्रबल विद्युत अपघट्य के तीनों प्रकार के बारे में, ये तीनों प्रकार के बारे में देता हूँ। क्या होगा, प्रबल अम्ल, अम्ल, प्रबल क्षार और लवण, ये तीन प्रकार के विद्युत अपघट्य होते हैं। प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल में कुछ नाम लिख देता हूँ, जैसे एच सी एल हो गया, H two S O four हो गया ना, H S C L S two four, H I हो जाएगा, ये सभी प्रबल अम्ल हैं। ठीक है, इसे याद करने की कोई जरूरत भी नहीं है, ठीक है, है ना, कोई जरूरत नहीं, कहीं पूछा भी नहीं जाता है। H C L O four, ठीक है, ये सब प्रबल अम्ल है। प्रबल क्षार का मतलब क्या होता है, जैसे एन ए ओ एच हो गया, के ओ एच हो गया, ये सभी प्रबल क्षार हैं। के ओ एच है, आर बी ओ एच है, ये सभी क्या है, प्रबल क्षार है। B A O H twice, ये सभी क्या है, प्रबल क्षार। और लवण की बात करें तो लवण कौन होता है बताओ, लवण कौन होता है बताओ, लवण कौन होता है। लवण में वही जैसे आपके सामने एन ए सी एल है, के सी एल है, है ना, N H four C L हो गया, ये सभी के सभी लवण हो गए। ये सभी के सभी क्या प्रबल विद्युत अपघट्य है ना। मैं ज्यादा एग्जाम्पल लिखवाने के चक्कर में नहीं पड़ा, इसमें एक एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा आगे चल के कोलराउश के नियम में C S three C O N A, ये देखने को मिलेगा, ये भी मैंने लिख दिया। ठीक है, इसमें आपको मिलेगा आ, हाँ ये मिलेगा, ठीक है आपको आगे। ठीक है, ये सभी लवण, यहाँ पे आप सभी लवण जितने भी लवण होते हैं सभी के सभी क्या होते हैं, प्रबल विद्युत अपघट्य। आई बात समझ में, हम्म, है ना। चलो अब हम लोग पढ़ लेते हैं दुर्बल विद्युत अपघट्य किसे कहा जाता है। दुर्बल विद्युत, दुर्बल विद्युत अपघट्य क्या होता है ये हम लोग पढ़ लेते हैं। ठीक है, ध्यान देना सभी लोग, ध्यान देना। वह विद्युत अपघट्य भाई जिसको एक बार में पूरा चीजें नहीं समझ में आता है, वह विद्युत अपघट्य आप सीधे लिख सकते हो, वह विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य जिसमें प्रवाहित करने पूर्ण रूप से रूप से आयनित नहीं होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे दुर्बल विद्युत अपघट्य कहते हैं, उसे दुर्बल विद्युत अपघट्य कहते हैं। ये भी दो प्रकार का होता है, दुर्बल, ये दो प्रकार का होता है, दुर्बल अम्ल और दुर्बल, ये दो प्रकार का होता है। दुर्बल अम्ल कौन कौन से होते हैं मैं बता देता हूं। दुर्बल अम्ल में कौन कौन से होते हैं भाई, सीधी सीधी बात है। दुर्बल अम्ल की बात करें तो आप लिख सकते हो जैसे एच टू एस हो गया, C H three C O O H हो गया, ये सभी दुर्बल अम्ल हैं। C H three O H हो गया, C H three O H हो गया, ये इथेनॉल जो होता है ना, ना तो आ, ये सभी क्या है, दुर्बल अम्ल है, ठीक है। हालांकि ये नहीं रहने देते हैं, ठीक है ना। दुर्बल क्षार की बात करें तो दुर्बल क्षार में जैसे N H four O H, ये आपको बहुत सारे जगह देखने को मिलेगा, ट्रेंडिंग में आए ये आन रहा है, ठीक है। अमोनिया हो गया, ठीक है, ये दुर्बल क्षार होता है, ठीक है। और बी ओ एच ट्वाइस हो गया, ये सभी सभी दुर्बल क्षार होते हैं। ये सभी सभी क्या होते हैं, दुर्बल क्षार होते हैं, ठीक है। ये सभी के सभी क्या होते हैं, दुर्बल क्षार होते हैं, है ना। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण चीजें जो कि आप लोगों को जानना चाहिए, जो कि महत्वपूर्ण है। विद्युत अपघट के विलयनों का चालकत्व पढ़ने वाले हैं। आज जो बातें हम करेंगे, गीता पे हाथ रख के मैं बातें करेंगे, पहले हम हेडिंग डाल लें उसके बाद बता रहे हैं। विद्युत अपघट के विलयनों का चालकत्व हम लोग, विद्युत अपघट के विलयनों का चालकत्व क्या होता है, बात समझना। हम लोग जो विद्युत अपघट के विलयन का चालकत्व पढ़ेंगे वह ऐसे पढ़ेंगे। देखो, एक कोई बैटरी लेंगे, बैटरी में क्या होगा, हम लोग यहाँ पे दो चीज डालते हैं, एक जिसे हम लोग इलेक्ट्रोड कहते हैं, आप लोग देखे होंगे बैटरी में होता है काले काले कलर का, इस तरह से, इस तरह से होता है काले काले कलर का। हालांकि मैं बैंगनी रंग का बनाया हूँ, काला रंग तो बना नहीं सकता मैं। इसे क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। क्या कहते हैं इसे बताओ, इसे क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं।
इलेक्ट्रोड है। तो इन्हीं इलेक्ट्रोड को हम लोग लेंगे और इसी इलेक्ट्रोड के आधार पे सबकी सब परिभाषाएं हम लोग देंगे। और ये वे परिभाषाएं जो आप लोगों ने ऑलरेडी फिजिक्स में पढ़ रखा है। जैसे प्रतिरोध, प्रतिरोध नहीं पढ़ा आपने? प्रतिरोध तो पढ़ा ही है। प्रतिरोध क्या कहते हैं, प्रतिरोध की परिभाषा क्या आप लोग जानते थे? प्रतिरोध की परिभाषा आप लोग यही जानते हैं ना, जानते थे ना कि वह कारक जो धारा के मार्ग में विरोध करें या जो धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करें या वह कारक जो धारा के मार्ग में का विरोध करे ना, उसे क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं। आप परिभाषा लिख सकते हैं, वह कारक जो धारा के मार्ग में अवरोध करे उसे क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं। वही परिभाषा है। अब प्रतिरोध जो होता है क्या होता है? प्रतिरोध आर, प्रतिरोध को जो हम लोग इसे जो है इसे आर से क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं। इसे कैसे प्रदर्शित करते हैं? आर से प्रदर्शित करते हैं। और प्रतिरोध आर जो होता है, है ना, हम्म, ध्यान देना, प्रतिरोध आर जो होता है, आर इज इक्वल टू क्या होता है, फार्मूला ध्यान देना। ये जो प्रतिरोध आर होता है, देखो यहाँ पे मैं अलग तरीके से बता रहा हूं चीजें। प्रतिरोध आर जो होता है यह इसके, इनके जो लंबाई है, है ना, इसके बीच की जो लंबाई है, इसके लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है और साथ साथ में इसका जो क्षेत्रफल है ए है, है ना, ए के व्युत्क्रमानुपाती होता है, वन अपान ए के बराबर, वन अपान ए के बराबर। तो इस, इसको समीकरण नंबर एक मान लो, इसको समीकरण नंबर दो मान लो। यहां से इसको सॉल्व करोगे तो आर इज प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, एल अपान ए। इसको जब आगे सॉल्व करोगे, इस प्रोपोर्शनलिटी के चिन्ह को हटाओगे तो क्या हो जाएगा बताओ, हटाओगे तो क्या हो जाएगा, आर इज इक्वल टू, देखो इस प्रोपोर्शनलिटी के चिन्ह को हटाते ही रो आ जाएगा, रो एल अपान ए। यहाँ पे रो जो नया आया है ना, रो जो नया बंदा आया है, इस बंदी को आप लोग नहीं जानते हो, मार्केट में नया बंदा आया रो, रो को हम लोग कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध। क्या कहते हैं? विशिष्ट प्रतिरोध। ये विशिष्ट लोग हैं जो कि इसी बीच में यहाँ पे आए हुए हैं। तो प्रतिरोध क्या होता है? वह कारक जो धारा के मार्ग में अवरोध का काम करे उसे क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं। इसे आर से प्रदर्शित करते हैं। प्रतिरोध R is equal to rho L upon A. Rho क्या है? विशिष्ट प्रतिरोध है। बात समझ में आई क्या यहाँ पे आप सभी लोगों को? बताओ। हम्म? हालांकि प्रतिरोध का मात्रक नहीं पूछता, लेकिन आगे एक क्वांटिटी में दिखाऊंगा, उसका मात्रक पूछा भी है बोर्ड एग्जाम में, दिखाऊंगा मैं आगे, लेकिन लिख लेते हैं प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, लिख लेते हैं यहाँ पे मात्रक। कलर कैसा हो गया, मात्रक की बात कर लेते हैं। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? मात्रक की बात करें तो इसका मात्रक ओम होता है। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है भाई?
मात्रक क्या होता है प्रतिरोध? ओम होता है। ओम इसको हम लोग इस तरह से भी प्रदर्शित करते हैं ना, ऐसे भी प्रदर्शित करते हैं। तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है, है ना। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है। इस बात को ध्यान रखें, ये पूछा जाता है कभी कभी, हालांकि ना ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है, चीजें आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएंगी। दूसरा क्वांटिटी जो कि आप लोगों ने अभी अभी नाम सुना है, विशिष्ट प्रतिरोध, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देखो विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है। विशिष्ट प्रति, अभी अभी लोगों ने इसका नाम देखा। देखो क्या होता है, फिर से यहाँ पे एक सेल बनाएंगे, अच्छा से सुंदर सा सेल बनाएंगे, इसमें दो इलेक्ट्रोड डालेंगे, दो इलेक्ट्रोड डालेंगे, एक इलेक्ट्रोड यह है, दूसरा इलेक्ट्रोड यह है, दो इलेक्ट्रोड डालेंगे, इसमें दो इलेक्ट्रोड डालेंगे, ठीक है। इन दोनों इलेक्ट्रोडों को क्या कहेंगे? इलेक्ट्रोड कहते हैं। ये कहते हैं क्या? इलेक्ट्रोड कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड कहते हैं। तो ध्यान देना, आपने अभी अभी पढ़ा प्रतिरोध आर इज इक्वल टू क्या पढ़ा? रो एल अपान ए। भाई साहब यहीं से फार्मूला आया है, प्रतिरोध R equal to rho L upon A. यहाँ पे एल को मान लें एक मीटर या एक मीटर, एक सेंटीमीटर, ये एल का मान मान लेते हैं एक सेंटीमीटर मान, और ए का मान मान लेते हैं एक सेंटीमीटर स्क्वायर। ये दो चीजें मान लेते हैं, दो चीजें हम लोग मान लेते हैं। तो यहाँ पे आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? रो के बराबर हो जाएगा। आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? रो के बराबर, ठीक है। आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? रो के बराबर हो जाएगा। तो प्रतिरोध क्या होता है? एकांक लंबाई तथा एकांक इलेक्ट्रोड, एकांक क्षेत्रफल वाले इलेक्ट्रोड से मुक्त सेल का प्रतिरोध जो होता है उसी को विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। आप लिख सकते हो एकांक लंबाई, एकांक लंबाई तथा एकांक, एकांक अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ, एकांक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले, वाले इलेक्ट्रोड। भाई यहाँ पे इलेक्ट्रोड की बात होगी, ये एकांक लंबाई जिसकी लंबाई क्या हो, एकांक हो तथा एकांक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल। कुछ लोगों को समझ में आया अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या होता है। मैं अरे मैं मुंडी काट दूं तो मेरा जो क्षेत्रफल बनेगा ना उसी को अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कहेंगे ना। तो एकांक लंबाई तथा एकांक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल, क्षेत्रफल अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले इलेक्ट्रोड से युक्त, इलेक्ट्रोड से युक्त सेल का जो प्रतिरोध होता है, सेल का प्रतिरोध का सेल का प्रतिरोध क्या कहलाता है? विशिष्ट प्रतिरोध का प्रतिरोध कहा, विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है, विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। सेल का जो प्रतिरोध होता है उसी को क्या कहते हैं? विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं, है ना, है ना? विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। और विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक और देखेंगे हम लोग तो यहां से क्या होता है, यहां से मैंने पूरा बात बता दिया कि विशिष्ट प्रतिरोध क्या चीजें होती है। तो विशिष्ट प्रतिरोध rho is equal to formula, अगर हम इसी फार्मूला से लिखें तो क्या लिख सकते हैं, आर ए अपान एल। ये विशिष्ट प्रतिरोध का एक नया फार्मूला बन के आता है जो कि आपको याद रखना है। अब विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक की बात करें तो मात्रक होता है क्या, ओम सेमी या ओम सेंटीमीटर, ये इसका मात्रक है ना, ये इसका मात्रक होता है, है ना। अब हम पढ़ेंगे चालकत्व। क्या पढ़ेंगे हम लोग, नोट करो इसे, पहले नोट करो आप सभी लोग, नोट करो सभी लोग। यहाँ पे हो गया, यहां तक सभी का, यहां तक हो गया सभी का ना। चलिए अब हम लोग एक छोटा सा क्वांटिटी पढ़ेंगे, चालकत्व। क्या पढ़ेंगे? चालकत्व पढ़ेंगे। छोटा सा है काम, चालकत्व क्या होता है ध्यान देना। चालकत्व क्या होता है? प्रतिरोध के व्युत्क्रम को हम लोग क्या कहते हैं? चालकत्व कहते हैं। प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? चालकत्व का। प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? चालकत्व कहते हैं। इसे सी से प्रदर्शित किया जाता है। इसे क्या किया, किससे प्रदर्शित किया जाता है? इसे सी से प्रदर्शित किया जाता है। चालकत्व सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन अपान आर. ये तो इसका फार्मूला हो जाएगा, लेकिन इसका मात्रक भी पूछा जाता है। इसकी मात्रक की बात करें, मात्रक की बात करें तो ओम इनवर्स इसका मात्रक होता है। ओम इनवर्स इसका क्या होता है? मात्रक, इस चालकत्व का मात्रक होता है। ओम इनवर्स इस चालकत्व का क्या होता है? मात्रक होता है, है ना, है ना। या इसके अलावा कुछ और मात्रक होते हैं, मैं बता रहा हूं, देखो याद कर लो। महो होता है, महो, इसको एम एच ओ कहा जाता है, महो, ठीक है।
ये इसके मात्रक होते हैं, ठीक है। बात समझ में आई क्या? एक सीमेंस मात्रक होता है, सीमेंस, सीमेंस भी मात्रक होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। ये चालकत्व हो गया। अब एक नया टर्म आएगा क्या? विशिष्ट चालकत्व या चालकता। देखना सभी लोग, विशिष्ट, विशिष्ट चालकत्व या फिर चालकता। क्या होता है विशिष्ट चालकत्व या चालकता? ध्यान देना, विशिष्ट चालकत्व या चालकता क्या होता है? विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को देखना सभी लोग, विशिष्ट, विशिष्ट प्रतिरोध, प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? विशिष्ट चालकत्व या फिर चालकता कहते हैं। सॉरी, माफी चाहता हूं। इसे जो है कप्पा के से प्रदर्शित करते हैं, इसे के, इसे हम लोग कप्पा कहते हैं, इसे कप्पा, कप्पा से क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं। Kappa K is equal to, kappa K is equal to क्या होता है? वन अपान रो, यानी यहां से अगर फार्मूला बनाओगे, रो का वैल्यू यहां से रखोगे, रो का वैल्यू यहां से रखोगे तो क्या हो जाएगा बताओ? रो का वैल्यू रखोगे तो one upon R A upon L, इसको आगे सॉल्व करोगे तो इसे क्या लिख सकते हो? One upon R L upon A. ये बात याद रखना, ये फार्मूला। इसका भी मात्रक पूछा जाता है, मात्रक, मात्रक, मात्रक। इसका मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक वही होता है जो आप जानते हो, क्या? ओम इनवर्स सेमी इनवर्स होता है, या फिर इसे हम लोग लिख सकते हैं महो, महो जिसे हम लोग एम एच ओ कहते थे, महो सेमी इनवर्स लिख सकते हैं, या फिर इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं बताओ? महो सेमी इनवर्स भी लिख सकते हैं इसको, या फिर हम लोग इसे लिख सकते हैं सीमेंस, सीमेंस सेमी इनवर्स भी कर सकते हैं। अब देखो एग्जाम में क्वेश्चन यहां से बहुत मेहनत किए तो एक छोटे मोटे क्वेश्चन बनते हैं अब तक के टॉपिक से। जैसे ये क्वेश्चन देखो, देखो अच्छे चालकता वाले विलयन होते हैं, मैंने बताया भाई प्रबल विद्युत अपघट जो हंड्रेड परसेंट आयनित हो जाते हैं उसी को अच्छे चालकता वाले विलयन कहेंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा?
ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा बताओ। अच्छे चालकता वाला विलयन कौन होते हैं बताओ भाई बताओ। तो प्रबल, प्रबल विद्युत अपघट्य अच्छे चालकत्व वाले विलयन होते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। प्रबल विद्युत अपघट्य अच्छे चालकत्व वाले विलयन होते हैं। और देखो यहाँ पे विद्युत अपघट्यों में कौन सा कथन सही नहीं है, ये आगे आप लोग पढ़ेंगे, टेंशन मतलब। देखो विशिष्ट चालकत्व का मात्रक क्या, विशिष्ट चालकत्व का मात्रक क्या होता है, सेमी इनवर्स, ओम इनवर्स होता है, यही होता है ना, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अभी ये क्वेश्चन हम लोग करेंगे, टेंशन मत लो। देखो यहाँ पे हालांकि ये क्वेश्चन भी अभी हम लोग करेंगे, टेंशन मत लो, ये सब चीजें हम लोग करेंगे, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चन बहुत थोड़ा मोड़ा क्वेश्चन इधर से पूछा जाता है। चलिए आगे की ओर चले हम लोग, बताओ पहले इसे नोट कर लो सभी लोग, फिर आगे की ओर चलते हैं हम लोग, ठीक है। तो आगे <clears throat> तो आगे चला जाए, चलिए आगे की ओर चलते हैं हम लोग, है ना। तो अगला हेडिंग डालिएगा सभी लोग, सेल स्थिरांक। क्या? सेल स्थिरांक, सेल कांस्टेंट इसे इंग्लिश में कहा जाता है, सेल स्थिरांक। सेल स्थिरांक क्या होता है? आसान बात है, फिर से हम लोग मार्केट जाएंगे, एक बैटरी उठाएंगे जिसमें दो इलेक्ट्रोड लगा हो, इस तरह से ये बैटरी है, बैटरी के विषय में बात करते हैं, ठीक है। इसमें क्या लगा हो? इलेक्ट्रोड लगा हो, ये इलेक्ट्रोड लगा हुआ है, ठीक है। ये क्या लगा हुआ है? इलेक्ट्रोड लगा हुआ है। इस इलेक्ट्रोड का जो क्षेत्रफल है इसको मान लेते हैं ए है, ये क्या है आपका क्षेत्रफल, ये ए हम मान लेते हैं कि ये क्या आपका, और इन दोनों इलेक्ट्रोड के बीच की ये दूरी जो है इसको यल मान लेते हैं। के बीच की इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी को हम लोग क्या मानते हैं, इसको हम लोग मध्य की दूरी, ठीक है, है ना। अगर पूछा जाए सेल स्थिरांक किसे कहते हैं, तो सेल के दो समांतर इलेक्ट्रोड के मध्य की दूरी और इसके क्षेत्रफल के अनुपात को सेल स्थिरांक कहते हैं, है ना। बात समझना सभी लोग, सेल स्थिरांक क्या होता है। देखो सेल स्थिरांक जो होता है, मैं पहले फार्मूला लिखता हूं फिर परिभाषा आप लोग भी लिख लोगे, मैं भी लिख दूंगा। सेल स्थिरांक जो होता है, इसके मध्य की जो दूरी यल है, इसकी दूरी को यल मानो आप, दूरी को देखो नीली वाली दूरी इसके मध्य, यानी इसके मध्य की जो दूरी, दोनों ये समांतर इलेक्ट्रोड है, इस इलेक्ट्रोड के मध्य की दूरी यल और इनके बीच का जो क्षेत्रफल ए है, इसके अनुपात को हम लोग क्या कहते हैं, सेल स्थिरांक कहते हैं। ये परिभाषा सभी लोग लिख लोगे क्या, दो लाइन परिभाषा हम तो लिखेंगे लेकिन आप लोग लिख लोगे कि नहीं, ये बताओ मुझे, बताओ।
हाँ? तो क्या लिखोगे परिभाषा किसी सेल के, परिभाषा क्या लिखोगे बताओ, परिभाषा क्या लिखोगे बताओ। किसी सेल के, किसी सेल के, किसी सेल, सेल, सेल के दो समांतर इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड के मध्य की दूरी तथा इलेक्ट्रोड के तथा इलेक्ट्रोड के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के अनुपात को क्या कहते हैं? सेल स्थिरांक कहते हैं, सेल स्थिरांक कहते हैं। लिख लोगे क्या सभी लोग परिभाषा ना? लिख लिया परिभाषा सर, लिख लोगे नहीं, लिख लिया, लिख लो सभी लोग। सभी को ये डिफिनीशन याद हो गया? ये डिफिनीशन क्यों पढ़ रहे हो, क्यों पढ़ रहे हो, हम्म? क्यों? क्योंकि एग्जाम में इसका डिफिनीशन पूछा जाता है कभी-कभी, सेल स्थिरांक किसे, तो ये बता देना सभी। सेल स्थिरांक का सूत्र ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, तो अगर ऑब्जेक्टिव में चार पांच फार्म दे देगा, मान लो सेल स्थिरांक इस तरह से पूछ के आपसे कि सेल स्थिरांक इस तरह से क्वेश्चन पूछ दे, सेल स्थिरांक है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ दे और चार ऑप्शन दे दे आपके, एल अपान ए दे दे, ए अपान एल दे दे, एल ए दे दे, या फिर एन ओ टी, यानी इसमें से कोई नहीं दे दे, तो आप क्लियर कर लोगे कौन सा सही है बताओ, है ना। ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, मैं क्वेश्चन टाइप नहीं करवा पाया, लेकिन है ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। बताओ कर लोगे क्लियर इस क्वेश्चन को, है ना? ठीक है, चलो बताओ एक बार हाँ या ना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। लो चलो, और हम लोग सेल स्थिरांक का एक और फार्मूला होता है, वो भी आपको याद करना पड़ेगा, कभी-कभी एग्जामिनर उसे भी पूछ देता है। आप लोग जानते हो, क्या जानते हो कि सेल स्थिरांक की जानते हो कि kappa K is equal to, kappa K is equal to क्या होता है, one upon R is equal to L upon A. ये कप्पा के क्या, के का फार्मूला होता है, है ना। कप्पा के का फार्मूला ये होता है ना, है ना। तो ध्यान देना, आपको पता है कि एल अपान ए को लिखा जाता है यक्स सेल स्थिरांक। अरे अभी आपने पढ़ा सेल स्थिरांक की X is equal to L upon A, ये होता है। तो हम लोग इस समीकरण नंबर एक इसे मान दें, इसमें क्या हम लोग इस एल अपान ए के जगह पर यह यक्स लिखने की गुस्ताखी कर सकते हैं क्या, हिम्मत कर सकते हैं ना। चलो यहाँ पे रख देते हैं।
चलो तो हम यहाँ पे रख देते हैं कप्पा के इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपान आर आर, और देखो ये यक्स रखेंगे तो यहाँ पे यक्स हो जाएगा। यहां से इसको सॉल्व करोगे kappa K into R is equal to x, kappa K into R is equal to x हो जाएगा। ये कप्पा के का kappa K into R is equal to X, यानी एक सेल स्थिरांक का नया फार्मूला निकल के आता है। ये भी कभी कभी एग्जामिनर पूछ लेता है, जहां पे कप्पा के क्या है, विशिष्ट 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 चालकत्व है, विशिष्ट चालकत्व इंटू प्रतिरोध, प्रतिरोध is equal to X. X का मतलब क्या, सेल स्थिरांक। ये भी फार्मूला बनता है, तो इसे भी याद कर लेना साथ साथ में, याद ही करना है तो इसे भी कर लेना, है ना, याद ही करना है तो इसे भी कर लेना, ठीक है। क्लियर है सभी को? वो थोड़ा सा हिल गया था इसलिए बंद हो गया, ठीक है। अभी तो क्लियर है सभी को ना, ठीक है। अब हम लोग एक नया टॉपिक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां से मोस्ट मोस्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, वह स्टार्ट करने जा रहे हैं, मोलर चालकता। क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं? मोलर चालकता स्टार्ट करने जा रहे हैं। हेडिंग करना सभी लोग, मोलर चालकता पूछा जाता है एग्जाम में कभी कभी, इससे न्यूमेरिकल क्वेश्चन। मोलर चालकता, मोलर चालकता क्या होता है? देखो यहां पे भी हम लोग मार्केट जाएंगे और एक ऐसा सेल लेकर आएंगे। देखो यहां पे मार्केट से ऐसा ऐसा सेल लेकर आते हैं, ऐसा एक बैटरी लेकर आएंगे, ऐसा एक सेल लेकर आएंगे जिसके दो, जिसमें भी दो इलेक्ट्रोड, तो सब में दो ही होता है, इसमें भी इलेक्ट्रोड वही रहेगा, एक दो इलेक्ट्रोड यहाँ पे हम लोग डाल रहे हैं। लेकिन इसका कंडीशन समझना, ये आपका सेल है, इस सेल में, इस सेल में क्या है, इस सेल में हम लोग ऐसा कंडीशन लेते हैं कि ये जो इलेक्ट्रोड है, इसका जो क्षेत्रफल है, इस इलेक्ट्रोड का जो क्षेत्रफल है, यह क्षेत्रफल कितना है, क्षेत्रफल ए का वैल्यू कितना है, एक सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। और इन दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य की दूरी कितनी है, हम मानते हैं इनके मध्य की दूरी एक सेंटीमीटर है, है ना। और इसे जिस विलयन में डुबोया गया है, जिस विलयन में इसे रखा गया है, इस विलयन की सांद्रता, इस विलयन की सांद्रता, इस विलयन की सांद्रता जो है हम लोग ये मानते हैं, इस विलयन की सांद्रता हम लोग ये मानते हैं कि, इस विलयन की सांद्रता हम लोग ये मानते हैं कि एक मोलर है, एक मोलर है। इस विलयन की सांद्रता हम लोग क्या मानते हैं कि एक मोलर सांद्रता, यानी एक मोल सांद्रता इस विलयन। तो इस विलयन की सांद्रता है एक मोलर माने हैं, एक मोलर माने। तो इस विलयन की जो चालकता होगी उसी को हम लोग उसी को हम लोग क्या कहेंगे, मोलर चालकता का। क्या लिख सकते हैं परिभाषा, एक सेंटीमीटर अनुप्रस्थ काट वाले क्षेत्रफल का एक इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड जिनके मध्य की दूरी एक सेंटीमीटर हो, ठीक है, एक मोलर सांद्रता या एक मोल सांद्रता के विद्युत अपघट्य में अगर विलयन की जो चालकता होती है उसे ही मोलर चालकता कहते हैं, है ना। लिख सकते हो परिभाषा, क्या लिखोगी परिभाषा? देखो इसके अलावा मेरे पास एक छोटा सा भी परिभाषा है, क्योंकि मोलर चालकता की डेफिनेशन भी बोर्ड एग्जाम में पूछी जाती है, वो भी आपको मैं बताऊंगा, लेकिन पहले ये वाला परिभाषा लिखने की कोशिश करो, बड़ा वाला। क्या होता है, एक सेंटीमीटर स्क्वायर, एक सेंटीमीटर स्क्वायर का अनुप्रस्थ, का अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ कैसे लिखा जाता है भाई, अनुप्रस्थ काट, अनुप्रस्थ काट, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल, के क्षेत्रफल, क्षेत्रफल के दो इलेक्ट्रोड जिनके मध्य की दूरी एक सेंटीमीटर हो, है ना, जिनके मध्य की दूरी क्या हो, एक सेंटीमीटर हो, और उसे, और उसे, और उसे एक मोलर विद्युत अपघट्य के विलयन में, विलय, विलयन में रखा गया है, तो जो चालकता होती है, चालकता क्या कहलाती है, मोलर चालकता कहलाती है, मोलर चालकता कहलाती है। बात समझ में आई? मोलर चालकता समझ में आई सभी को? हाँ, यहां से न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, यहां से पूछे जाते हैं। यानी एक सेंटीमीटर अनुप्रस्थ काट वाले क्षेत्रफल के दो इलेक्ट्रोड जिनके मध्य की दूरी एक सेंटीमीटर हो और एक मोलर के, एक मोलर विद्युत अपघट्य के विलयन में रखा गया है, तो उस विलयन की जो चालकता होगी उसी को हम लोग मोलर चालकता कहेंगे।
है ना। और मोलर चालकता को लैम्डा यम से प्रदर्शित किया जाता है, ये भी लिख लेना सभी लोग। इसे जो हम लोग किससे पढ़ते हैं, लैम्डा यम से, या फिर इस तरह से यम से या प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, लैम्डा यम से प्रदर्शित करते हैं ना। लेकिन सर ये परिभाषा तो ठीक है, है ना, इतना बड़ा याद कौन करेगा, कुछ मेरा भी जुगाड़ कर दो, कुछ लोग कहेंगे। लेकिन अगर एग्जाम में इस तरह से डिफिनीशन और इस तरह से आप फिगर बना के लिख दिए, क्या हो रहा है, एक मिनट रुकना भाई, लेकिन ये डिफिनीशन तो बहुत बड़ा है सर, याद कैसे होगा, कुछ लोगों के दिमाग में चल रहा है। तो देखो इसका एक शॉर्ट डिफिनीशन भी लिख सकते हो आप लोग। वह शॉर्ट डिफिनीशन क्या है बताओ, इसका शॉर्ट डिफिनीशन क्या है। एक मोल विद्युत अपघट के विलयन की जो चालकता होती है उसी को मोलर चालकता कहते हैं। आप यहां पे लिख सकते हो एक मोल विद्युत, एक मोल विद्युत अपघट वाले विलयन, एक मोल विद्युत अपघट वाले विलयन, एक मोल विद्युत अपघट वाले विलयन की चालकता जो होती है, की चालकता क्या होती है, मोलर चालकता कहलाती है, मोलर चालकता कहलाती है। एक मोल विद्युत अपघट विलयन की जो चालकता होती है उसी को मोलर चालकता कहते हैं। एक मोल विद्युत अपघट के विलयन की जो चालकता होती है, है ना, इसी को मोलर चालकता कहते हैं। ऐसे विलयन जिसमें एक मोल विद्युत अपघट घुला हो उस विलयन की चालकता को मोलर चालकता कहते हैं। ये भी छोटा मोटा डिफिनेशन लिख सकते हो। अब देखो मोलर चालकता lambda M is equal to होता है, lambda M is equal to formula लिखना सभी लोग, क्या होता है ध्यान देना सभी लोग, कप्पा के इंटू एक हजार बटे यम। देखो ये फार्मूला होता है, इस फार्मूले पे क्वेश्चंस बनते हैं कभी कभी, हालांकि इसकी मात्रक भी पूछा जाता है, अभी मैं बताऊंगा। यम क्या है, यम है बताओ, कप्पा के क्या है आपके पता ही है, कप्पा के किसे कहा जाता है, यम क्या है विद्युत अपघट की, बताओ यम को क्या कहोगे बताओ, बताओ यम को क्या कहोगे? आपको पता है यहाँ पे कि कप्पा के क्या है? कप्पा के है विशिष्ट चालकत्व, और यम क्या है? यम है मोलर सांद्रता, मोलर सांद्रता, ठीक है। कप्पा के है विशिष्ट चालकत्व, यम है मोलर सांद्रता, ठीक है। यहां तक सभी को क्लियर है? सभी को बताओ। हम्म, यम मोलर सांद्रता, हाँ मास नहीं है, मास कुछ मोलर सांद्रता यानी मोलरता एक तरह से आप लोग कह सकते हो, ठीक है, यह है। अब देखो मोलर चालकता का मात्रक लिखते हैं, मोलर चालकता का मात्रक, मोलर चालकता का मात्रक, मोलर चालकता का मात्रक क्या होता है आपको पता है? Lambda M is equal to formula क्या होता है? कप्पा के इंटू एक हजार अपान यम होता है। मात्रक लिखोगे तो कप्पा के का मात्रक लिखना पड़ेगा। अब कप्पा के का मात्रक क्या होता है? ओम होता है, ओम इनवर्स सेमी इनवर्स होता है, इसीलिए मैंने मात्रक लिखवाया था, इसीलिए कप्पा के को मैंने लिखवाया था। तो यहाँ पे एक हजार होगा ना, यहाँ पे क्या करोगे? सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है ना, उधर कोई आ गया था, काम था, ठीक है। यहाँ पे इसका आ, ये हो गया सेंटीमीटर इनवर्स, है ना, है ना, अपान यम का मात्रक क्या होता है बताओ? मोल, यम का मात्रक क्या लिखोगे? मोल लिखोगे, मोल, मोल अपान क्या लिखोगे? मोल बटे क्या लिखोगे बताओ? सेंटीमीटर क्यूब या लीटर का मात्रक इधर सेंटीमीटर क्यूब भी होता है। अब यहां से इसका मात्रक लिखोगे तो मात्रक निकल के आ जाएगा क्या बताओ? यहां से मात्रक लिखोगे तो मात्रक निकल के आ जाएगा क्या? Ohm inverse CM inverse centimetre cube, है ना, मोल इनवर्स, ठीक है, मोल इनवर्स ये आएगा। अब ध्यान दो ये centimetre centimetre, ohm inverse centimetre centimetre क्या सीएम स्क्वायर हो जाएगा, सीएम स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे मोल इनवर्स का मोल इनवर्स ही रहेगा, ठीक है, ये मोल इनवर्स का मोल इनवर्स ही रहेगा। समझ में आया बात सभी को? सेंटीमीटर, सीएम मतलब चीफ मिनिस्टर नहीं है, सेंटीमीटर है, ठीक है। हाँ समझ में आया सभी को?
बताओ। एक हजार, एक हजार ऐसा बंदा है जिसका नहीं कोई मात्रक होता नहीं कोई बीमा होता है। जैसे आप लोग पढ़ाई नहीं करोगे तो नहीं आपका शादी होगी, नहीं दहेज मिलेगा, है ना, नहीं नौकरी मिलेगी, नहीं छोकरी मिलेगी, कोई बात है, ठीक है। हो गया क्लियर सभी को? चलिए, ये तो हो गया मोलर चालकता के बारे में। अब हमारे पास एक ऐसा सिस्टम है, ऐसा मंत्र है कि मैं इस मोलर चालकता को तुरंत तुल्यांकी चालकता बना सकता हूं, है ना, तुरंत तुल्यांकी चालकता बना सकता हूं, क्योंकि मोलर चालकता तुल्यांकी चालकता दोनों सेम ही होता है, कुछ डिफरेंस नहीं होता है। लेकिन आपको करना पड़ेगा बड़ा मेहनत ये चीज को करने के लिए। ऐसा मंत्र है मेरे पास, इस मोलर चालकता को तुल्यांकी चालकता बना देता है ना। बनाया जाए तुल्यांकी चालकता मोलर चालकता को, जादू देखोगे। देखो अब हम लोग क्या करते हैं, तुल्यांकी चालकता पढ़ते हैं। इसको तुल्यांकी चालकता, यहाँ पे हेडिंग पे मैंने मोलर चालकता मिटाकर यहाँ पे तुल्यांकी चालकता लिख दी, तुल्यांकी चालकता। अब देखो तुल्यांकी चालकता क्या होती है, है ना। कुछ लोग पूछ रहे हैं सर कप्पा के का मात्रक बता दीजिए, इसके लिए आपको एक आध घंटे पीछे जाना पड़ेगा, पीछे मैंने बताया था, ठीक है, है ना। तुल्यांकी चालकता क्या होता है, एक ऐसा विलयन हमारे पास है जिसमें एक, जिसमें क्या हो, जिसमें क्या हो, जिसमें जिसके अंदर हम लोग विलयन में एक ग्राम तुल्यांक घुला हो, विद्युत अपघट जो एक ग्राम तुल्यांक हो, क्या हो, एक ग्राम तुल्यांक हो, इसी को तुल्यांकी चालकता कहते हैं। एक सेंटीमीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के दो इलेक्ट्रोड जिनके मध्य की दूरी एक सेंटीमीटर हो और इसमें ऐसे विलयन में डाला गया है, ऐसे विलयन में उपस्थित है जिसमें एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य हो, तो विलयन की जो चालकता होती है उसे तुल्यांकी चालकता कहते हैं। यहाँ पे ऐसे विलयन में रखा गया है जिसके अंदर क्या हो, हो और हो और उसे एक ग्राम तुल्यांक, एक ग्राम तुल्यांक से युक्त विलयन में रखा गया है। एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट के विलयन में, विद्युत अपघट के विलयन में है, तब जो चालकता होती है उसे क्या कहते हैं, तुल्यांकी चालकता कहते हैं, तुल्यांकी चालकता कहते हैं, चालकता कहते हैं, ठीक है। उसे क्या कहते हैं, तुल्यांकी चालकता कहते हैं। तुल्यांकी, एक ग्राम तुल्यांक का मतलब क्या होता है, इसके लिए मैं कहूंगा इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब यह है कि आप लोगों ने चैप्टर टू नहीं पढ़ा है, जिसमें तुल्यांकी चालकता पढ़ाया गया था नॉर्मलता में। देखो तुल्यांकी चालकता जो होती है इसको लैम्डा ई क्यू से प्रदर्शित करते हैं। किससे? लैम्डा ई क्यू से प्रदर्शित करते हैं, या फिर ऐसे करके ई क्यू से प्रदर्शित करते हैं। दोनों चीजें सेम है एकदम। और इसका साठ में जो डिफिनेशन होगा, एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट के विलयन की चालकता तुल्यांक की चालकता कहलाती है। एक ग्राम तुल्यांक, एक ग्राम तुल्यांक वाले विद्युत अपघट की चालकता यहाँ पे लिख सकते हो, एक ग्राम तुल्यांक वाले विद्युत अपघट की चालकता जो होती है, एक ग्राम तुल्यांक वाले विद्युत अपघट की जो चालकता होती है उसे तुल्यांक की चालकता कहते हैं। उसे तुल्यांक की चालकता, उसे क्या कहते हैं? यहाँ पे भाई नंबर चेंज, नाम चेंज कर दो यार, चोरी पकड़ी जाएगी। उसे क्या कहते हैं? तुल्यांकी चालक, तुल्यांकी चालक। फार्मूले में क्या डिफरेंस आएगा? फार्मूले में यहाँ लैम्डा ई क्यू हो जाएगा, ठीक है, और यम के यहाँ हो जाएगी नॉर्मलता यन, ठीक है, नॉर्मलता यन हो जाएगी। यहाँ पे यम क्या हो जाएगी? यहाँ पे नॉर्मलता यन है जो कि तुल्यांकी चालकता, तुल्यांकी लैम्डा यम है जो कि तुल्यांकी चालकता है। अब सब में फार्मूला में यहाँ पे क्या हो जाएगी? यहाँ पे अगर मात्रक पूछा जाए तो यन हो जाएगा, और मोलर चालकता का मात्रक यहाँ हो जाएगा तुल्यांकी चालकता का मात्रक, तुल्यांकी चालकता का तुल्यांकी चालकता का मात्रक यन हो जाएगा। और यन, यन जो है सीधी सी बात है, बताओ यहाँ पे नीचे जहां पे सब कुछ सेम रहेगा, है ना, जहां पे आपका मोल है वहां पे हो जाएगा ग्राम तुल्यांक, है ना, सब कुछ सेम हो जाएगा, ठीक है। मात्रक भी सेम ही होगा लमसम। मात्रक क्या होगा बताओ? हाँ इसे भी लिखना है, दोनों सेम है। अब देखो क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं ये मैं आपको बता रहा हूं। क्या मात्रक डायरेक्ट लिख दो, जहां पे मोल लिखा था वहां पे तुल्यांक लिख दो, मात्रक हो जाएगा, ठीक है। हम भी ऐसा कर लें, बिल्कुल कर लो आप भी ऐसा, दोनों सेम ही है ना, है ना, दोनों सेम है तो आप भी ऐसा ही कर लो। ऐसा इसलिए बताया मैंने ताकि एक पढ़ने के बाद दूसरा अपने आप तैयार हो जाए। अगर इसका मात्रक लिखोगे तो क्या लिखोगे बताओ? इसका मात्रक लिखोगे ओम इनवर्स, है ना, ohm inverse semi square, semi square, centimetre square, centimetre square. जहां वहां पे मोल इनवर्स था यहां पे हो जाएगा ग्राम तुल्यांक इनवर्स, इसका मात्रक हो जाएगा तुल्यांक इनवर्स हो जाएगा, ये इसका मात्रक हो जाएगा।
हाँ, एक पढ़ो तो दूसरा तैयार हो जाएगा। सर लेकिन दोनों तो बता दिए, इसका क्वेश्चन कैसे बनता है? देखो क्वेश्चन दो तरीके से बनता है कि तुल्यांकी चालकता से आप क्या समझते हो, ऐसे क्वेश्चन बनता है। मोलर चालकता से क्या समझते हो, ऐसे क्वेश्चन बनता है। या कभी-कभी एग्जाम में इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल भी ऐसे पूछे जा सकते हैं, ऐसे न्यूमेरिकल भी पूछे जा सकते हैं, जिसको हम लोग अभी लगाएंगे। उससे पहले कि आप सभी लोग इसे नोट कर लो। अगला वाला भी लिख लीजिए सभी लोग। तो ये लिख लिए सभी लोग। तो एक क्वेश्चन मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, ये क्वेश्चन देखना कोशिश करना। देखो ये क्वेश्चन है, इसकी तुल्यांकी चालकता क्या होगी। देखो मैंने बहुत ढूंढ के क्वेश्चन लाया, अब क्वेश्चन ऐसे ही बनता है फार्मूला से रिलेटेड। तुल्यांकी चालकता मतलब लैम्डा ई क्यू पूछ रहा है, lambda E Q equal to क्या होता है बताओ, कप्पा के इंटू एक हजार बटे एन, ये लैम्डा ई क्यू है। कप्पा के का वैल्यू कितना दिया है, देखो ये कप्पा के का वैल्यू दे रखा है, ये किसका वैल्यू है, कप्पा के का वैल्यू कितना zero point zero zero five है, इंटू एक हजार हो जाएगा अपान एन, एन का वैल्यू कितना zero point zero zero one, sorry zero point one N हो जाएगा। ठीक है, यहां से इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा बताओ, zero point zero zero five into एक हजार बटे, देखो इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटे सौ लिख सकते हैं, और सौ ऊपर जाएगा तो यहाँ पे सौ गुणा हो जाएगा, मतलब मैं डायरेक्ट कर दूं इसको सौ को नीचे से ऊपर चला जाएगा, इस तरह से लिख सकता हूं मैं। ठीक है, है ना। अब देखो जब इसे सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, एक दो तीन, तीन शून्य इस तीन दशमलव से कट जाएगा, तो यहाँ पे 500 आंसर आएगा। 500 मात्रक क्या मैंने बताया था, mole, ohm inverse, semi square तुल्यांक या ग्राम तुल्यांक इनवर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा, है ना, है ना, हाँ यन होगा, ठीक है, सी सही जवाब हो जाएगा। तो ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछे तो कर सकते हो क्या, हाँ या ना बताओ। अब कभी कभी क्या होता है, क्वेश्चन को बड़ा बनाना होता है तो एग्जाम में दिमाग लगा देता है। इसमें दिमाग क्या लगाता है, इतना बड़ा कर देता है कि आपको नॉर्मलता देता ही नहीं है। यहां पर नॉर्मलता आपको निकालना पड़ता है चैप्टर थ्री से। चैप्टर थ्री वाला चैप्टर आप लोग पढ़े हो ना, वहां से नॉर्मलता निकाल के यहां पे रखना पड़ता है। क्वेश्चन को बड़ा बनाए, अरे भाई आप यम लिखे, यहाँ पे यन कैसे लिख दिया, मेरा मर्जी इसलिए लिख दिया। देखो मैंने यन लिखा है, यहाँ पे यन लिखा है, कहाँ पे दिमाग रहता है बाबू, जिसका दिमाग में है कि यम लिखवाया आपने, यन कैसे लिखा, देखो यहाँ पे यन लिखा हूं और मैं यहाँ पे यम लिखा हूं, तो यहाँ पे यह मोलर चालकता पूछेगा तो यम रहेगा, तुल्या तुल्यांकी चालकता पूछेगा तो यन रहेगा। इस बात को ध्यान रखना चाहिए आपको।
क्या यार, अगर आपको क्वेश्चन को बड़ा बनाना होगा एग्जामिनर को तो क्या करेगा, इस या जो, जो आपको डायरेक्ट यहाँ पे क्वेश्चन, देखो मैं ऐसा क्वेश्चन मैं देखा हूँ नीट वगैरह में पूछा जाता है, जो क्वेश्चन डायरेक्ट यहाँ पे यन दे रखा है ना, यहाँ पर आपको यन न दे के रॉ मटेरियल दे देगा आपको नॉर्मलता निकालने के लिए, नॉर्मलता निकाल के तब आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा, तब जाके आंसर आएगा। ठीक है, क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जाएगा, कर लोगे आप लोग, मुझे पता है। देखो ये क्वेश्चन आपके सामने, हम्म? एक चालकता जिसकी इकाई है सीमेंस ना, पात्र में क्षेत्रफल में उपस्थित सांद्रता के समानुपाती होता है, पात्र की लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो चालकता का मात्रक होगा। बताओ इस क्वेश्चन का जवाब बताओ, चालकता का मात्रक आपसे पूछा है। हम्म? ये क्वेश्चन का जवाब जरा बताओ कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन क्या रहा, चालकता जो होता है, चालकता यहाँ पे यस, चालकता जिसका इकाई यस होता है, है ना, चालकता जिसका इकाई यस है, ठीक है, यस है, ठीक है, है ना। पात्र के क्षेत्रफल, पात्र के क्षेत्रफल मतलब ए के अनुक्रमानुपाती तथा लंबाई एल के व्युत्क्रमानुपाती है, है ना, ठीक है। पात्र के क्षेत्रफल तथा इसमें उपस्थित विलयन की सांद्रता के समानुपाती है, पात्र के क्षेत्रफल और इसमें उपस्थित विलयन की सांद्रता सी के समानुपाती है, है ना, और लंबाई एल के व्युत्क्रमानुपाती है। तो बताओ इसमें क्या है, इस, इस चालकता का मात्रक क्या हो जाएगा? किसी को आ रहा है? हम्म, कोई कर सकता है इसे? सी इकाई क्या होगा? Siemens metre square mole inverse. Sir ये सब कुछ नहीं, मुझे चालकता का मात्रक क्या होगा ये बताओ। सी बता रहे हैं, सी एन डी सही होगा, बिल्कुल सही बात, सी एन डी सही हो जाएगा, है ना, मोल इनवर्स होगा, सांद्रता मोल इनवर्स हो जाएगा। हम्म, देखो बच्चों का आंसर आने लगा। सर आप ही ने तो अभी बताया था, मैं कहाँ से आंसर दे सकता हूँ, मुझे कुछ नहीं पता था, आपने बताकर हम ही से पूछ रहे हो ना, अभी यहीं पे मात्रक सात्रक लिखवाए तो थे आप, है ना, है ना। सीमेंस स्क्वायर नहीं होगा, सीमेंस होगा। ये सब मात्रक उन्हीं को प्रॉब्लम होगा जो स्टार्टिंग का एक आध घंटा जो है नहीं देखा है, स्टार्टिंग वाला है जो मैंने पढ़ाया था, वहां पे इसका मात्रक लिखवाया था, मैंने समझाया था, बताया था। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही इसका मतलब आपने नहीं देखा है, ध्यान से देख लो जाके, सब क्लियर हो जाए। दोनों ऑप्शन सेम है इसलिए दोनों सही हो जाए, ठीक है।
ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलेंगे। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, बहुत अच्छा टॉपिक है, है ना। चलो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग लिखते हैं, क्या नेक्स्ट टॉपिक लिखते हैं कि विद्युत अपघट्य में चालकता को प्रभावित करने वाले कारक, विद्युत अपघट्यों के चालकता को प्रभावित करने वाले कारक, विद्युत अपघट्यों की चालकता को प्रभावित करने वाले। देखो ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन कभी-कभी बन जाता है, क्योंकि सिलेबस में है इसलिए मुझे पढ़ाना पड़ रहा है, लेकिन क्वेश्चन बहुत ज्यादा यहां से नहीं पूछा जाता है ना। हम्म, ठीक है, तो विद्युत अपघट्य को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से फैक्टर होते हैं, कौन-कौन से ऐसे रीजन होते हैं जिसके कारण विद्युत अपघट्य प्रभावित होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। प्रभावित होने का मतलब क्या होता है, जैसे आप लोगों की पढ़ाई, आप पढ़ रहे हो, बगल में डीजे बजने लगे, वही आ, कौन सा है इसमें, कौन सा गाना चल रहा है भोजपुरी में अच्छा खासा, यार मुझे कोई बताए तो कोई गाना चल रहा है, आ, कहीं आ, कहीं कैसे कैसे गाना है, बहुत बढ़िया गाना है यार, है ना, कभी कभी मैं भी सुना हूँ उस गाना को, है ना, ठीक है। आ, अरे यार भोजपुरी का कोई गाना चलने लगे अच्छा खासा, तो पढ़ाई में आप लोग दिक्कत होगी ना, वो पढ़ाई को प्रभावित करने वाले कारक है। तो चलो उन्हीं पढ़ाई को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, है ना, उसी तरह से विद्युत अपघट्य को प्रभावित, ये विद्युत अपघट्य की चालकता को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला कारक होता है अंत अंत आयनिक आकर्षण बल। हम्म? देखो पहले पहला कारक क्या लिखेंगे, अंत। देखो ये पूछा कम जानता है, अंत है ना, अंत आयनिक आकर्षण बल, आयनिक आकर्षण बल, अंत आयनिक आकर्षण बल, यानी आयनों के मध्य में जो आकर्षण बल होता है उसी को अंत आयनिक आकर्षण बल कहते हैं। जैसे ये आयन है और ये आयन, इसके मध्य जो आकर्षण होगा उसे क्या कहेंगे, अंत आयनिक आकर्षण बल। अगर मान लो अंत आयनिक आकर्षण बल बढ़ा देंगे तब चालकता क्या होगा, घटेगा ना भाई, सीधी सी बात है। चालकता मतलब चलना, दौड़ना, चालकता का मतलब दौड़ना समझना। अगर आकर्षण बल आयनों आयनों के मध्य की आकर्षण बल ज्यादा हो जाए तो आप चल सकते हो क्या तेजी से? नहीं चल सकते हो। तो ये बात हम लिखवाना चाहते हैं कि अंत आयनिक आकर्षण बल बढ़ने के साथ साथ चालकता घटती है। लिख देना, अंत आयनिक आकर्षण बल बढ़ने के साथ साथ क्या होता है, चालकता घटती है, चालकता घटती। अंत आयनिक आकर्षण बढ़ने के साथ साथ चालकता क्या होती है, घटती है। भाई साहब है ना, हाँ कमरिया करे लाले पाप, कोई भी गाना बन जाए तो आप लोग डिस्टर्ब हो जाओगे, वही बात जो भी समझो, ठीक है। तो अंतर आयनिक आकर्षण बल मतलब अणुओं के मध्य का जो आकर्षण बल जैसे जैसे बढ़ेगा चालकता घटेगी, चलने की क्षमता घटेगी, पहला हो गया ना। दूसरा, विद्युत अपघट को प्रभावित करने वाला कारक होता है विद्युत अपघट की प्रकृति। विद्युत अपघट की प्रकृति क्या होता है, विद्युत अपघट की प्रकृति, ध्यान देना यार, बहुत आसान है, आप सभी लोग समझ सकते हो। देखो प्रबल विद्युत अपघट क्या होता है, हंड्रेड परसेंट आयनित हो जाता है। जब जहां पे हंड्रेड परसेंट आयनित हो जाएगी उसकी चालकता तो अधिक हो जाएगी ना, है ना, है ना भाई, ज्यादा आयन होगा चालकता ज्यादा होगा। अरे यार कहीं जाना है, जितना लोग रहेंगे उतना तेजी से हंसी खुशी बात करते हुए चले जाओगे ना। तो प्रबल विद्युत अपघट जो होता है उसकी चालकता अधिक होती है क्योंकि वो हंड्रेड परसेंट आयनित होता है। दुर्बल विद्युत अपघट की चालकता कम होती है। तो इस बात को लिख सकते हो कि प्रबल विद्युत अपघट है, अगर प्रबल विद्युत अपघट मिल रही है, प्रबल विद्युत अपघट की चालकता क्या होती है, अधिक होती है, अधिक है, है ना, दुर्बल विद्युत अपघट से, दुर्बल विद्युत अपघट, ठीक है, प्रबल विद्युत अपघट की चालकता जो होती है अधिक होती है दुर्बल विद्युत अपघट से। हाँ, नेक्स्ट है ताप बढ़ाने पर, ताप। दूसरा नेक्स्ट लिख सकते हो ताप। ताप, सिर्फ ताप का मतलब क्या है, सीधी सी बात है भाई, अगर आपको दौड़ना होगा, अगर आपको मैं गर्म कर दूं या डंडे से मार दूं, मतलब, मतलब सीधी सी बात है, हमारे सामने एक लड़का है, उसको दौड़ाना है तेज, तो हम क्या करेंगे बताओ, नहीं दौड़, नहीं दौड़ेगा। अगर पीछे से गर्म से गर्म लोहा, लोहा होता ना, वो सरिया छड़ जिसे होता जो घरवा बनता उसी को गर्म करके, है ना, गर्म करके भाई चूल्हे में डाल के गर्म कर दूं और उसके बाद लेके मारने के लिए दौड़ूं तो कस के दौड़ के भागेगा ना, वही बात होती है। यानी चालकता ताप बढ़ाने के साथ साथ बढ़ती है, है ना। क्या लिख सकते हो, ताप बढ़ाने के साथ साथ विलयन की चालकता बढ़ती है। लिखते हैं ना सभी लोग, ताप बढ़ाने के साथ साथ विलयन की, विलयन की क्या होती है, चालकता क्या होती है, बढ़ती है। विलयन की चालकता क्या होती है, बढ़ती है। ताप बढ़ाने के साथ साथ विलयन की चालकता बढ़ती है, है ना। अब किसी को यही नहीं पता होगा सर प्रबल विद्युत अपघट्य क्या होता है, दुर्बल विद्युत अपघट्य क्या होता है, नहीं समझ में आएगा ना, नहीं समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि वो पढ़ा नहीं प्रबल विद्युत अपघट्य, क्योंकि इससे पहले मैंने पढ़ा रखा है। तो ताप जैसे जैसे बढ़ाओगे चालकता बढ़ेगी। विलयन की सांद्रता, विलयन की सांद्रता, सांद्रता क्या होती है मैं बता रहा हूं, गाढ़ापन होता है। विलयन की सांद्रता, विलयन की सांद्रता, सांद्रता क्या होती है, एक तरह से गाढ़ापन होता है, गाढ़ापन। जैसे अगर मैं करूं आपको दौड़ना है, ठीक है, हवा में दौड़ने के लिए कह दूं दौड़ जाओगे। अगर आपसे कहूंगा चलो ठीक है हवा में दौड़ लिए तुम, अगर तुम्हें मान लो कहूंगा तैरना है, अगर कह दूं आपको नदी में तैरने के लिए जिसमें पानी भरा हो, तो आप बहुत तेजी से तैरोगे, है ना, खूब तैरते हो, हम जानते हैं तुम लोग नदी उदी में जाते हो खूब तैरते होगे, इसमें से काफी लोगों को तैरने आ रहा होगा, है ना, है ना, तैरते हो। अगर आपसे मैं कह दूं गाढ़ा से गाढ़ा सीरा, जिसमें जिसमें सीरे में नहीं आप देखते हो वो गुलाब जामुन, है ना, ये सब डाला जाता है, सीरे में दौड़ने के लिए कह दूं या सीरे में तैरने के लिए कह दूं, क्या आप नदी इतना तेज तैर सकते हो? क्या नहीं तैर सकते, क्योंकि ज्यादा गाढ़ा है। तो श्यानता बढ़ने के साथ साथ चालकता क्या होती है, घटती है। आप लिख सकते हो क्या, श्यानता, श्यानता बढ़ने से चालकता क्या होती है, श्यानता बढ़ने से चालकता क्या होती है, घटती है। हम्म हम्म हम्म।
अब जिसको नहीं तैरने आता है तो पोखरी में जाके तैर लो, सीख लो भाई, हम क्या कर सकते हैं, हम तैरने तो नहीं सिखाऊंगा, ऑनलाइन तो तैरने कभी नहीं सिखाया जा सकता। हालांकि यूट्यूब पे देखो कुछ लोग महानुभाव तैरने सिखा रहे होंगे आप, लेकिन ऑनलाइन तैरने नहीं सिखाया जा सकता। नोट कर लो इसे सभी लोग, पहले लिख लिया आप लोगों ने। अब देखो, अब हम लोग नेक्स्ट कारण जो पढ़ेंगे सांद्रता, हम्म, सांद्रता पढ़ेंगे। सांद्रता, सांद्रता का मतलब क्या होता है? कंसंट्रेशन, एक तरह से यही होता है ना। अगर देखो किसी भी विलयन की सांद्रता अगर हम बढ़ाएं, सांद्रता बढ़ाएंगे तो क्या होगा उसमें, जैसे मान लो आप सांद्रता बढ़ाने का मतलब मैं समझा रहा हूं आपको गांव की भाषा में, आ, मैं समझा रहा हूं आपको सांद्रता बढ़ाने का मतलब मैं समझा रहा हूं। ये बीकर लिया मैं, ये क्या है? बीकर। ये क्या है? बीकर है, है ना। इस बीकर में पहले हमने एक चम्मच डाला, एक चम्मच नमक डाला, है ना। अगर मैं कह दूं ये बीकर छोड़ो, हाँ चलो बीकर ही रहने दो, इसमें एक चम्मच नमक डाला, ये कम सांद्र है तनु कहा जाएगा। अगर इसमें हम 10 चम्मच नमक डाल दें या 50 चम्मच नमक डाल दें तो ये ज्यादा सांद्र हो जाएगा। जितना नमक बढ़ाएंगे उतना सांद्रता बढ़ेगी। और जब भी सांद्रता बढ़ती मतलब इसमें पानी के अलावा एक चीज और आ जा रहा है, क्या? नमक, नमक आ जा रहा है। अगर आपको तैरने के लिए कह दिया जाए तो पानी में आप तेज तैरोगे, लेकिन नमक डालने के बाद आप थोड़ा स्लो हो जाओगे। अगर 100 चम्मच नमक डाल दें तैर तो एकदम स्लो हो जाएगा, क्योंकि इसमें दो अणु आए, पहले इसमें पानी के अणु थे, इसमें एक नया अणु आ गया, वह है नमक के अणु। तो सांद्रता बढ़ाने के साथ साथ विलयन की जो चालकता होती है वह क्या होती है बताओ? घटती है, है ना, ना? बताओ, सांद्रता बढ़ाने पर विलयन की चालकता घटती है। भाई आप चल पाओगे क्या ऐसे विलयन में जिसमें 200-300 चम्मच नमक हो? आपको चलने के लिए एक चींटी को तैरने के लिए डाल दिया जाए, एक चींटी को तैरने के लिए डाल दिया जाए तो चल पाओगे क्या आप? नहीं चल पाओगे, नहीं चल पाओगे। तो क्या लिख सकते हो आप लोग बताओ? हम्म, क्या लिख सकते हो आप कि सांद्रता बढ़ाने पर विलयन की चालकता क्या होती है? घटती है।
घटती है। सांद्रता बढ़ाने नहीं चल पाओगे यार, सीधी सी बात है। इस पानी में अकेले पानी था तो तैरना आसान था, लेकिन इसमें अगर 100, 200, 400 चम्मच नमक डालोगे तो इसमें पानी के अलावा नमक भी तो आ जाएंगे, नमक के अणु भी आ जाएंगे और चलना थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी, आसानी से नहीं कर पाओगे। तो ये क्या हो, सांद्रता बढ़ाने के साथ साथ विलयन की चालकता क्या होगी, घटती है। लेकिन हाँ, ये तो हम आपको समझा दिए, लेकिन ऑफिशियल भाषा में इसे इस तरह से समझाया जाता है कि सांद्रता जैसे जैसे बढ़ाएंगे उसमें आयनों की संख्या बढ़ती है। जब आयनों की संख्या बढ़ेगी तो जब भाई 10 लोग रहेंगे तो आकर्षण बल ज्यादा होता है, 100 लोग हो जाएंगे तो आकर्षण बल कम हो जाएगा ना। जब आकर्षण बल कम हो जाएगा है ना, तो आकर्षण बल ज्यादा हो जाएगा, सॉरी आयनों की संख्या जब बढ़ेगी तो आकर्षण बल क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगा। जब ज्यादा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, चालकता कम हो जाएगा। इस तरह से आप समझा। हम्म? अगर हम आपसे पूछें कि तनुता बढ़ाने पर क्या हो, नेक्स्ट हेडिंग डाल लेना तनुता। तनुता मतलब सांद्रता तनु, तनु करने पर मतलब हल्का करने पे, तनुता बढ़ाने पर क्या, तनुता बढ़ाने पर यानी सांद्रता घटाने पर, या आप लिख सकते हो तनुता बढ़ाने या फिर सांद्रता घटाने, बढ़ाने पर क्या, तनुता बढ़ाने यानी कि सांद्रता घटाने पर, तनुता बढ़ाने यानी सांद्रता घटाने पर क्या हुआ भाई साहब, जब तनुता बढ़ा रहे हैं मतलब पानी को हल्का कर रहे हैं, जब हल्का करेंगे तो चालकता बढ़ेगी ना, तनुता मतलब हल्का, हल्का से हल्का करेंगे तो चालकता बढ़ेगी, सीधी सी बात है। आप लिख सकते हो तनुता बढ़ाने पर चालकता क्या होती है, बढ़ती है, विलयन की चालकता बढ़ती है। तनुता बढ़ाने पर विलयन की चालकता क्या होती है, बढ़ती है, बढ़ती है, है ना, ठीक है। तनुता चालकता बढ़ेगी, सीधी सी बात, हल्का हो जाएगा। अरे भाई सांद्रता बढ़ाएंगे तो गाढ़ा होगा, गाढ़े पानी में दौड़ना आसान नहीं होता है, तो सांद्रता बढ़ाने पे विलयन की चालकता घटेगी, तनुता बढ़ाने पे विलयन की चालकता बढ़ेगी, क्योंकि हल्का हो जाएगा, हल्के में दौड़ना आसान हो जाएगा। तो तनुता बढ़ाने पे चालकता क्या होगी, है।
है ना। लिखो सभी लोग इसे। चलिए एक क्वेश्चन मैं दिखाता हूं, क्वेश्चन करना सभी लोग इस पे। तो इस पे क्वेश्चन कम पूछी जाती है, लेकिन जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन एक साथ बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया गया था, काफी लोग डिस्टर्ब हो गए ना कि क्वेश्चन करेंगे कैसे। विद्युत अपघट के लिए कौन सा कथन सही नहीं है बताओ। विलयन की चालकता आयनों के आकार पर निर्भर करती है, चालकता विलयन की सांद्रता पर निर्भर करती है, चालकता विलयन में उपस्थित विलेयता पर निर्भर नहीं करती है, चालकता ताप से के साथ साथ बढ़ती है। इसमें कौन सा सही नहीं है बताओ? हाँ? इसमें कौन सा सही है बताओ भाई, है ना। तो इसमें ये वाला सही है, चालकता जो है विलयन में उपस्थित आयनों की विलेयता पे निर्भर नहीं करती है, आयनों पे निर्भर करती है, विलेयता पे निर्भर नहीं करती है, ये आपका सही हो जाएगा, है ना, ये आपका सही हो जाएगा। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है, ये सब क्वेश्चन तो आप कर ही लोगे ना। प्रबल विद्युत अपघट की चालकता कब बढ़ती है? तनुता बढ़ाने पे बढ़ जाती है, तनुता घटाने पर, या तनुता परिवर्तित नहीं होती है, विद्युत अपघट के घनत्व पर निर्भर नहीं करती है। बताओ इसका, बताओ इसका कौन सा सही हो जाएगा? पढ़ के बताओ मुझे। तनुता बढ़ाने पर विद्युत अपघट की चालकता कब बढ़ती है? अरे बताओ, तनुता बढ़ाने पर, तनुता घटाने पर, इसका बताओ। तनुता बढ़ाने पर थोड़ी सी बढ़ जाती है, है ना, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं बोर्ड एग्जाम में, तो अगर इस टॉपिक को बढ़िया से पढ़े रहोगे तो क्वेश्चन कर लोगे, है ना। अब आगे चला जाए, ये टॉपिक अच्छा से पढ़े रहोगे तो क्वेश्चन कर लोगे। आगे चला जाए, मैंने क्वेश्चन भी दिखा दिया कैसे पूछती है, ऑब्जेक्टिव ही पूछती है ना, सब्जेक्टिव बहुत कम पूछता है यहां से, ठीक है। हम्म, देखो आ, अब नेक्स्ट हेडिंग डालना सभी लोग कि विशिष्ट चालकता पे तनुता का प्रभाव। इसका विशिष्ट, विशिष्ट चालकता, विशिष्ट चालकता पर तनुता का प्रभाव।
विशिष्ट चालकता पे तनुता का प्रभाव क्या होता है? विशिष्ट चालकता पे तनुता का प्रभाव देखो, सांद्रता घटाने या तनुता बढ़ाने पर विशिष्ट चालकता में कमी आता है ना। तनुता बढ़ाने पर क्या होता है? विशिष्ट जो चालकता होता है, चालकता में क्या होता है? कमी आता है, कमी होता है। भाई साहब याद करना, चालकता तनुता बढ़ाने पे बढ़ती है, लेकिन विशिष्ट चालकता तनुता बढ़ाने पे घटती है, है ना। इस बात थोड़ा टॉपिक रिलेटेड है, ध्यान से सुन लो आप लोग। विशिष्ट चालकता जो होती है तनुता बढ़ाने पे घटती है, जबकि चालकता तनुता बढ़ाने पे बढ़ती है, है ना। तो इस बात को ध्यान रखना, है ना। बात समझ में आई क्या सभी को? बतिया समझ में आई क्या? विशिष्ट चालकता तनुता बढ़ाने पर कमी होता है। इसका वजह होता है कि एक सेंटीमीटर क्यूब में उपस्थित आयनों की संख्या जो होता है कमी हो जाती है तनुता बढ़ाने पर, इसलिए तनुता बढ़ाने पर एक सेंटीमीटर क्यूब में आयनों की संख्या कमी होने के कारण ये विशिष्ट चालकता घटती है। विशिष्ट चालकता मतलब कप्पा के की बात हो रही है, कप्पा के की बात हो रही है, कप्पा के की बात हो रही है, हम्म, है ना। अब नेक्स्ट लिखो, नेक्स्ट लिखो सभी लोग, नेक्स्ट लिखना सभी लोग। क्या? तुल्यांकी चालकता व मोलर चालकता पर तनुता का प्रभाव। तुल्यांकी चालकता, तुल्यांकी चालकता की चालक मोलर तनुता।
तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता पे तनुता का प्रभाव क्या होता है, ध्यान देना, तनुता का प्रभाव क्या होता है। तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता पे तनुता का क्या प्रभाव होता है, ध्यान देना। तुल्यांकी चालकता हो चाहे मोलर चालकता हो, सभी की सभी चीजें तनुता बढ़ाने के साथ साथ बढ़ती है। लिख लेना सभी लोग। अब इसका रीजन बताने लगूंगा तो ज्यादा हो जाएगा। तनुता बढ़ाने पर, बढ़ाने पर तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता न घटती है, घटती है। यानी तनुता बढ़ाने पे तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता क्या होती है, घटती है। तो चलिए इसके आगे चलते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग अब पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। एक चीज ध्यान देना, थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ पे। क्या होता है, ध्यान देना यहाँ पे सभी लोग इस चीज को ध्यान देना। तनुता बढ़ाने के साथ साथ तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता क्या होती है, बढ़ती है, घटती नहीं है, <coughs> बढ़ती है। इस पॉइंट को याद रखना सभी लोग। क्या होता है, यह तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है। चलिए आगे की ओर चलते हैं हम लोग। अब हम लोग एक फालतू की चीज पढ़ेंगे जो कि कभी पूछता नहीं है, लेकिन चूंकि सिलेबस में है तो थोड़ा सा ध्यान दे देते हैं, नोट्स में रहेगा तो अच्छा लगेगा ना। चलिए लिखना सभी लोग, प्रबल वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता में संबंध, हेडिंग डालना सभी लोग, प्रबल वैद्युत अपघट्य, प्रबल वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, मोलर चालकता सांद्रण के साथ संबंध, ठीक है। ये पूछता नहीं है कभी। देखो इसको, इस संबंध को एक साइंटिस्ट थे जिनका, जिनका नाम था डेबाई हकल, उन्होंने दिया था। एक साइंटिस्ट है डेबाई, दूसरा हकल ओनसागर, ये दोनों लोग मिलकर दिया था, इसलिए इस समीकरण का नाम डेबाई हकल समीकरण भी कहते हैं, डेबाई हकल समीकरण भी कहते हैं, कहते हैं। कौन सा समीकरण है? डेबाई हकल समीकरण भी कहा जाता है। समीकरण क्या होता है, ध्यान देना, समीकरण आपका बहुत छोटा सा है, lambda M is equal to lambda M infinity है ना, माइनस ए रूट सी, यही होता है डेबाई हकल समीकरण। इस समीकरण को याद रखना, कभी कभी ऑब्जेक्टिव में मान लो एग्जामिनर मनसा आ गया, टफ पेपर बनाने के मूड में आया, तो डेबाई हकल समीकरण के नाम से पूछ लेगा आपसे।
आसान है, कुछ नहीं। यहाँ पे लैम्डा एम क्या है, सी सांद्रण विलयन पे मोलर चालकता है, है ना। लैम्डा एम यहाँ पे क्या है, लैम्डा एम है क्या, मोलर चालकता, मोलर, मोलर चालकता है कब, सी सांद्रता पर, सी सांद्रता पर मोलर चालकता है। और लैम्डा इंफिनिटी क्या है, लैम्डा इंफिनिटी है जो है, अरे यार ये क्या ना, ये है क्या, मोलर चालकता है अनंत तनुता पर, अनंत तनुता पर, अनंत तनुता मतलब एकदम आप ज्यादा ज्यादा तनुता कर देंगे तब इसका मोलर चालकता है। बात समझ में आया? और लास्ट में जो है ये क्या है, ये एक स्थिरांक है, ये स्थिरांक है, ये स्थिरांक है, ठीक है। बात समझ में आई सभी को? हाँ, ये होता है डेबाई हकल ओनसागर समीकरण। इस समीकरण को लिख लेना इसी तरह, डेबाई हकल समीकरण भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है, वैद्युत अपघट के मोलर सांद्रता और सांद्रण के साथ संबंध होता है। कभी कभी बन सकता है, कभी ऐसे ही पूछेगा क्वेश्चन, डेबाई हकल समीकरण लिखिए तो लिखना lambda M infinity, lambda M is equal to lambda M infinity minus A lambda root three, यही होता है, ठीक है। नोट कर लो सभी लोग। ये है आपका क्या, डेबाई हकल समीकरण। ये पूछा जाता है एग्जाम में आपके, ठीक है। कभी कभी छोटे छोटे कभी कभी पूछ लिया जाता है, कभी कभी इसका ग्राफ भी पूछा जाता है, लेकिन ग्राफ बनाया जाए नहीं बनाते हैं ग्राफ, छोड़ो जाने दो। अब बहुत इंपॉर्टेंट नियम पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, कोलराउश का नियम। इसका नियम, कोलराउश का नियम कि ग्राफ बना लिया जाता है। देखो मैं ग्राफ बना देता हूं, देखो ये समीकरण है आपका, है ना, देखो ध्यान लो, ग्राफ बनाई देते हैं। समीकरण क्या है आपका, lambda, lambda M is equal to lambda M infinity minus A root C, ये आपका समीकरण है, ठीक है। इस समीकरण से अगर हमें ग्राफ बनाना है, किसके किसके बीच, ध्यान देना, ये, यह है आपका, इसमें ग्राफ बनाना है तो देखो ये लैम्डा इंफिनिटी इधर, यम इधर रख देते हैं और रूट सी सांद्रता इधर, यानी अनंत तनुता तथा सांद्रता के मध्य अगर ग्राफ खींचोगे तो ऐसा ग्राफ बनता है। ये जो यम है, जो प्रवणता है, ये माइनस रूट माइनस ए है, प्रवणता यहाँ पे क्या है, माइनस ए है।
ठीक है। <coughs> ये अब ये ग्राफ केवल मैथ वालों को समझ में आ सकता है, जिनको जो पढ़े हैं y बराबर, ये ग्राफ किसको समझ में आ सकता है, केवल मैथ वालों को, जो पढ़े हैं y बराबर mx प्लस सी, यही नहीं लोगों को ग्राफ समझ में आ सकता है और किसी को नहीं समझ में आएगा। और दूसरी बात, अगर ग्राफ खींच दें किसके किसके मध्य, देखो आपको समझने के लिए मैं दिखा रहा हूं, ये जो है दुर्बल विद्युत अपघट के मध्य ग्राफ खींच दें, दुर्बल विद्युत अपघट, अपघट के मध्य ग्राफ खींच दें तो ग्राफ क्या बनता है, ध्यान देना। ग्राफ देखो, इधर आपका लैम्डा एम और इधर आपका जो रहेगा रूट सी के बीच में ग्राफ जो रहेगा यह ऐसे बनता है इस तरह से। अब ऐसा क्यों होता है ये सब चक्कर मत पड़ो, ग्राफ बन गया। हाँ, ये यम को प्रवणता बोला जाता है, ठीक है, टेन थीटा या यम को प्रवणता बोला जाता है, है ना। बात समझ में आई क्या सभी को? हम्म, चलो अब नेक्स्ट नियम पढ़ते हैं, क्या, कोलराउश का नियम। इसको मैं अब नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग कोलराउश का नियम। हेडिंग डालना सभी लोग, कोलराउश का नियम इंपॉर्टेंट है, लिख लेना। कोलराउश, कोलराउश का नियम। सर जी क्या होता है कोलराउश का नियम, बताओ मुझे। देखो बहुत आसान है, कोलराउश कोई साइंटिस्ट वाइंटिस्ट नहीं था, बस एक क्या करोगे, पुराने समय में जब साइंटिस्ट नहीं था तो एक छोटी सी नियम देकर अपना नाम बना लिया, है ना, ठीक है। आ, तो कोलराउश का जो नियम है ये अनंत तनुता पे, देखो बहुत मजेदार नियम है, बहुत आसानी से आप कर लोगे, लास्ट में मैं बता दूंगा क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है इतना जान लेना, ठीक है। देखो इसमें कोलराउश के नियम पर हम लोग अनंत तनुता पे निकालते हैं। अनंत तनुता का मतलब होता है किसी विद्युत अपघट की वह तनुता जिस पर विद्युत अपघट पूर्ण रूप से वियोजित हो जाए, है ना, उसे अनंत तनुता कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रहा हूं, देखो है ना, आप NaCl ले लो, आप CL ले लो, चलो NaCl, NaCl का अनंत तनुता वह होगा जब Na प्लस और Cl माइनस या NaCl, Na प्लस और Cl माइनस के रूप में पूर्ण रूप से वियोजित हो जाएगा, वही अनंत तनुता कहलाएगा। बात समझ में आ रही है? अनंत तनुता का मतलब क्या होता है? अनंत तनुता एक ऐसी तनुता होती है विद्युत अपघट की, वह तनुता होती है जिस पर विद्युत अपघट जो है पूर्ण रूप से 100% वियोजित हो जाए, उसी को अनंत तनुता कहा जाता है।
तो कोलराउश का जो नियम है यह अनंत तनुता पे लिया जाता है, यानी इसमें तोड़ने वाला, मतलब समझ सकते हो, दो लोग हैं, एक, एक फ्रेंड है एक गर्लफ्रेंड, मतलब आपके फ्रेंड है आप गर्लफ्रेंड, इन दोनों को इतना चढ़ा दो, इतना चढ़ा दो, दोनों एक दूसरे को देखना, शकल नहीं देखना पसंद करें, है ना, तोड़ दो दोनों को, तो वही हो जाएगा अनंत एकदम, अनंत कर दो एकदम ना, लास्ट कर दो अंतिम तक। भाई फ्रेंड को पढ़ाना भी है, अगर तोड़ दोगे, चूंकि गर्लफ्रेंड की वजह से फ्रेंड पढ़ नहीं पा रही है, तोड़ना तो अच्छी ही बात है, क्योंकि लड़कियां पढ़ने कहाँ देती हैं, नहीं पढ़ने देती है ना, वही बात है। मेरे कहने का मतलब अनंत तनुता का मतलब आप लोग समझ चुके हो, एक ऐसी तनुता, एक ऐसी तनुता जिस पर हंड्रेड परसेंट विद्युत अपघट्य आयनित हो जाए उसे अनंत तनुता कहा जाता है, या पूर्ण रूप से वियोजित हो जाए अपने आयनों के रूप में उसे अनंत तनुता कहा जाता है। तो लिख सकते हो परिभाषा क्या, अपने अनंत, देखो कोलराउश के नियम का हम परिभाषा नहीं लिखवा रहे हैं, हम अनंत तनुता बता रहे हैं। अनंत तनुता क्या होता है उसको बता रहे हैं, क्योंकि कोलराउश का नियम पूरा अनंत तनुता पे ही चलेगा और अनंत तनुता नहीं जानोगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। अनंत तनुता क्या होती है, किसी विद्युत अपघट्य की अनंत तनुता वह तनुता होती है जिसपे विद्युत अपघट्य पूर्ण रूप से वियोजित हो जाता है, उसे कहते हैं अनंत तनुता। हम्म, क्या लिखोगे, किसी विद्युत अपघट्य, अपघट्य, किसी विद्युत अपघट्य की वह तनुता, की वह तनुता जिस पर, जिस पर विद्युत अपघट्य पूर्ण रूप से क्या हो जाए, वियोजित हो जाता है, अनंत तनुता कहलाता है, अनंत तनुता कहलाता है, अनंत तनुता कहलाता है, है ना, अनंत तनुता कहलाता है। तो हमें अनंत तनुता नहीं पढ़ना है, ये हमें पढ़ना ही नहीं है, बस कोलराउश का नियम पढ़ना है। और कोलराउश के नियम को पढ़ने से पहले अनंत तनुता आपको समझ में आना जरूरी है। अब हम लोग बात करते हैं, अभी कोलराउश का नियम ऊपर से उड़ा देते हैं, अनंत तनुता आप लोगों को समझ में आ गया। अब हम लोग नेक्स्ट पेज पे कोलराउश का नियम पढ़ते हैं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो गए। कोलराउश का नियम पूछेगा तो अनंत तनुता मत लिख देना वहां पे, क्या होता है कोलराउश का नियम।
कोलराउश के नियम के अनुसार क्या होता है, ध्यान देना, बहुत आसान सा नियम है। कोलराउश के नियम के अनुसार क्या होता है, बहुत ही आसान सा नियम है, ध्यान देना इधर सभी लोग। इनके अनुसार अनंत अनुताप पर किसी विद्युत अपघट की मोलर चालकता उनके आयनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। सीधी सी बात है भाई, अगर हम किसी का वेट करना हुआ, देखो देखो देखो, मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूं। एक गुड्डा लाते हैं, टेडी, लड़कियां टेडी को बहुत लव करती हैं, है ना, ऐसी बात होती है। टेडी, ये टेडी है, ये टेडी का हाथ है, है ना, ध्यान दो। इस टेडी को हम लोग तोड़ देते हैं, है ना। टेडी कितना है, 50 किलो का है, है ना। इस टेडी को हमने क्या कर दिया, तोड़ दिया अनंत तनुता पर। इस टेडी का मुंडी अलग कर दिया, है ना, इस टेडी का मुंडी अलग कर दिया और इसका धड़ अलग कर दिया, है ना, इसके नीचे का चीजें अलग कर दिया। अब इसका वेट करेंगे तो इसका मुंडी कितना के ले, 250 ग्राम नहीं, हाँ 10 किलो का मुंडी था, 40 किलो का यह था, ये भी 50 किलो का। बस यही तो कह रहा है कोलराउश का नियम, यही कह रहा है अनंत तनुता पर। इसका हाथ भी बना देते हैं भाई, हाथ, ये हाथ है। कोलराउश का नियम क्या करता है, अनंत तनुता पर किसी भी विद्युत अपघट की मोलर चालकता उसमें उपस्थित आयनों के अलग-अलग मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। बस यही कोलराउश का नियम कह रहा है। अब लिखते हैं, आपको जैसे एग्जाम्पल बता देते हैं। देखो एग्जाम्पल के तौर पे मैं लैम्डा यम इंफिनिटी, मतलब ये इसका मतलब हो गया अनंत तनुता, ठीक है। लैम्डा यम इंफिनिटी पे हम लेते हैं NaCl, इसको तोड़ते हैं। जब इसको तोड़ेंगे तो अलग-अलग आयन, जैसे अलग-अलग आयन का मतलब lambda M infinity Na plus plus lambda M infinity Cl minus के अलग-अलग जो आयनों के का जो मोलर चालकता उसकी योग के बराबर हो जाए। सीधी सी बात, इसमें नियम कुछ नहीं है। इसका NaCl का जो मोलर चालकता अनंत अनुता पे होगा, वो इसमें जो अलग-अलग आयन है Na plus और Cl minus, इनके मोलर चालकताओं के योग के बराबर होगा। यही कोलराउश का नियम है, यही कोलराउश का नियम। इसमें क्या अलग है? नहीं, ये लड़कियों वाला टेडी है, लड़कों को नहीं समझ में आएगा। लड़के पूछे सर ये कैसा टेडी है? टेडी है लड़कियों वाला है, लड़कों को नहीं समझ में आने वाला है। मत समझने के चक्कर में पड़ो ना आप, क्यों समझने के चक्कर में पड़े हो पटेल जी आप? हाँ, पॉइंट पर आओ, कोलराउश का नियम समझो। कोलराउश का नियम समझ में आ जाए ये जरूरी है। कोलराउश का नियम समझ में आ गया सभी लोग? किसी भी विद्युत अपघट, ये विद्युत, इसकी जो मोलर चालकता होगी, इसमें उपस्थित जो आयन है, आयनों के अलग अलग आयनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होगा। ये कोलराउश का नियम है।
बात समझ में आई क्या सभी को? बात समझ में आई क्या? हम स्टेटमेंट लिख सकते हैं, अनंत अनुताप पर किसी विद्युत अपघट की मोलर चालकता उसके आयनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है, यह कोलराउश का नियम है। करो, बोलो हाँ या ना, एक बार हाँ या ना कुछ बोल दो भाई। जैसे मैंने यहाँ पे इसकी मुंडी किया, इसमें ये इसके मुंडी और धड़ दोनों की योग के बराबर हो गया, इसकी जो वजन था इतना केजी था, इसका अलग अलग मैंने जोड़ दिया केजी, ये केजी हो गया। हाँ क्लियर है? तो लिखा देते हैं जब क्लियर है तो इसको मिटा देते हैं, नहीं कोई देखेगा तो क्या क्या मास्टर पढ़ा देता है, है ना। <laughs> लेकिन मुझे समझाने के लिए बताना पड़ा, ठीक है। चलो इसको लिखवा देते हैं हम लोग, इस स्टेटमेंट को मैं लिखवा देता हूँ, ठीक है, स्टेटमेंट को लिखवा देता हूँ। चलो लिखो स्टेटमेंट को। स्टेटमेंट क्या है कि अनंत तनुता पर, अनंत तनुता पर, अनंत तनुता पर, अनंत तनुता पर किसी विद्युत अपघट की, किसी विद्युत अपघट की मोलर की मोलर चालकता, किसी विद्युत अपघट की मोलर चालकता जो होती है, किसी विद्युत अपघट की मोलर चालकता उसके, उसके आयनों के मोलर चालकता, मोलर चालकता, मोलर चालकताओं, मोलर चालकताओं लिख दो, आयनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। है? ये आ गया कोलराउश का नियम। क्लियर है? यही तो स्टेटमेंट है, लिख सकते हो आप लोग। मैं अभी क्वेश्चन बताऊंगा कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये लिख सकते हो सभी लोग, बताओ। लेकिन इसमें कुछ टेक्निक है, मैं तीन चार आयन बता रहा हूं, है ना, उन सभी का लिख कर मुझे बताना जरा। हम्म, मैं आपके सामने सी ए सी एल टू का था अनंत तनुता पे मोलर चालकता लिख के बताना, कौन कौन लिख लेगा। सी ए सी एल टू का अनंत तनुता पे मोलर चालकता लिख के बताना, और A L C L three का अनंत तनुता पे मोलर चालकता लिख के बताना, है ना, और K four F P C N six, अरे यार क्या लिखा गया, के फोर K four F E C N six का लिख के जरा मुझे बताना। इनका जरा आप लोग अनंत अनुतापे मोलर चालकता लिख के बताना। इसमें जरा थोड़ा एक टेक्निक है, एक ट्रिक है ना। ट्रिक क्या है मैं अभी आपको बता रहा हूं, है ना, इसीलिए मैं तीन तीन लिया और मुझे उम्मीद है कि इतना से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो पहले मैं पहले पे ट्रिक पे काम करता हूं। देखो जब अभी इसको तोड़ के पहले लिखा करो, कोई भी आयन दे इसको तोड़ने सिखा करो। तोड़ोगे कैसे? देखो अभी आपको नहीं आएगा लेकिन आगे आगे चल के आने लगेगा। ठीक है, तोड़ने आपको आने लगेगा। ठीक है, कुछ नहीं करना है, सी ए सी एल टू इसको तोड़ना है। तोड़ोगे कैसे? C A plus plus two C L minus में टूटेगा। सर ये आपको कैसे पता है ऐसे टूट जाएगा? ये मुझे पता है, आगे भी आपको पता। देखो काफी लोग तोड़ के दिखा दे रहे हैं, इस तरह से तोड़ गया। जब ये टूट गया इसकी मोलर चालकता लिखने का टाइम आएगा, जब जिसको तोड़ने आ गया वो मोलर चालकता लिख लेगा। कुछ नहीं करना है, लैम्डा इसके आगे लगा देना है, लैम्डा एम इन्फिनिटी लगा देना है, यहाँ पे सी ए सी एल टू हो जाएगा। एकदम ध्यान से इधर देखना, जिंदगी में यही है और कुछ नहीं है। जिंदगी में तोड़ना जोड़ना ही है, कभी किसी से तोड़ोगे किसी में जोड़ोगे, यही काम करोगे। देखो यहाँ पे तोड़ दिए, यहाँ पे लैम्डा एम इन्फिनिटी जोड़ दिए और यहाँ पे भी लैम्डा एम इन्फिनिटी जोड़ दोगे, सी ए प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे भी लैम्डा एम इन्फिनिटी जोड़ दोगे, टू सी एल माइनस हो जाएगा, है ना। आपकी अनंत अनुतापीय मोलर चालकता हो जाएगी। लेकिन सच्चाई यह है कि इस तरह से इसको नहीं लिखा जाता है, थोड़ा सा यहाँ पे चेंज किया जाता है। देखो lambda M infinity two C L minus नहीं लिखा जाता है, इसको इस तरह से लिखा जाता है, टू को आगे कर लिया जाता है। अरे यार ये क्या हो गया, टू को आगे कर लिया जाता है, टू यहां पे हो जाता है, सी एल माइनस लिखा जाता है। ये आपका अनंत अनुतापीय मोलर चालकता हो गया सी ए सी एल टू का ना। अगर आपको जिंदगी में तोड़ने आ गया तो जोड़ने भी आ जाएगा, कुछ दिक्कत नहीं है। जिंदगी में तोड़ना जोड़ने के अलावा कुछ नहीं रखा है, जिंदगी एकदम खत्म है। इसको भी तोड़ सकते हो। कैसे तोड़ोगे? ए एल बताओ, ए एल बताओ, three plus plus three C L minus में टूटेगा। अब इसकी अगर मोलर चालकता लिखनी पड़े तो क्या लिखोगे? इसके आगे लैम्डा यम इन्फिनिटी लिखोगे, है ना, A L, A L C L three लिखोगे, है ना। ये टूटेगा किसमें? Lambda M infinity A L three plus plus three, देखो थ्री थ्री बाहर आ जाएगा और लैम्डा यम इन्फिनिटी हो जाएगा और सी एल माइनस हो जाएगा। जिंदगी में तोड़ना जोड़ना के अलावा कुछ नहीं बचा है, है ना।
है ना। जिंदगी में तोड़ना जोड़ना है, तोड़ जोड़ के लिख लोगे। अरे हाँ या ना ये बताओ, लिख लोगे कि नहीं लिख लोगे? तोड़ोगे फिर सबके आगे लैम्डा एम इन्फिनिटी लगा दोगे। अब इसको तोड़ने की बात आई, इसको भी कुछ लोग तोड़ ही दिए हैं, कमेंट बॉक्स में मुझे देखने को मिल रहा है, लेकिन हम तोड़ के दिखा देते हैं। देखो जिंदगी में तोड़ने जोड़ने के अलावा कुछ नहीं है, जिंदगी एकदम खत्म है। देखो कुछ नहीं करना है आपको, एकदम आसान काम करना है। देखो ये तोड़ोगे तो इस तरह से, भाई साहब सर जी आप तोड़ने हमको नहीं आ रहा, बाकी सब कुछ आ जा रहा है। मैं कहूंगा अभी सब कुछ सीख लो, तोड़ना आपको आगे आगे आ जाएगा ना, टेंशन मत लेना, ठीक है। तोड़ना आपको आ जाएगा आगे, अभी सीख लो कैसे लिखा जाता है, तोड़ने तो आ ही जाएगा, जिंदगी में तोड़ने जोड़ने के अलावा है ही क्या, है ना। चलो यहाँ पे क्या लिखना है ना, के फोर, यहाँ पे इसमें क्या हो जाएगा, F E C N six four minus, इस तरह से आएगा। अब इसका जब तोड़ जोड़ लोगे, इसका अगर इंफिनिटी के रूप में लिखोगे तो क्या लिखोगे यहाँ पे बताओ, लैम्डा यम इंफिनिटी लिखोगे, K four F E C N six, है ना। इसको जब लिखोगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान देना यहाँ पे कुछ नहीं करना है। देखो यहाँ पे फोर बाहर आ जाएगा, फोर हो जाएगा lambda M infinity K four plus plus यहाँ पे क्या हो जाएगा, lambda M infinity F E C N six four minus हो जाएगा। एल पे तीन प्लस कैसे आया, कुछ लोगों के दिमाग में यह आ रहा है बाबू यही तो है जिंदगी में तोड़ना जोड़ना। भाई एल एल्युमिनियम जो होता है, आप लोग बचपन में पढ़े हो, एल्युमिनियम पे तीन प्लस होता ही है, सोडियम पे टू प्लस होता है, है ना, एक प्लस होता है, सोडियम पे एक प्लस होता है ना, वन प्लस होता है, कैल्शियम पर टू प्लस होता है, है ना, है ना। ये तो जिंदगी की बातें हैं यार, वही कहा जिंदगी में तोड़ना जोड़ना के अलावा कुछ नहीं है। इसमें क्या मैंने अलग किया सर, चार। अगर आपको तोड़ने नहीं आ रहा तो टेंशन मत देखना, बस आप ये सीखना कि आपको कैसे लैम्डा लिखकर आगे के काम कर देना है, ये आपको आना चाहिए। बाकी ये के फोर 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 कैसे आया, ये तोड़ने वाला काम नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, तोड़ना सीख जाओगे, क्योंकि आपके चैप्टर में नौवां चैप्टर ऐसा है जिसमें आपको उपसहसंयोजक यौगिक पढ़ना है, जिसमें पूरा यही पढ़ना है, तोड़ने जोड़ना, तो वहां पे आप सीख जाओगे तोड़ना जोड़ना। अभी ये सीखो कि कैसे लिखना है, तोड़ना तो आ ही जाएगा। चार कैसे आया, माइनस चार कैसे आया, ये सब चीजें आपको अपने समय पे आ जाएंगी, क्योंकि उपसहसंयोजक यौगिक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड नाम का एक चैप्टर है आपकी किताब में, उस चैप्टर में आपको ये सब चीजें पढ़ाई जाएगी, ये सब चीजें पढ़ाई जाएगी।
तो अभी ट्राई करने से कोई फायदा भी नहीं है, अभी पढ़ के क्या ही फायदा जब वहां पे पूरा अच्छे से पढ़ना है। अभी सीख लो कि तोड़ना कैसे जाता है, तो सीख लो कि कैसे ये लैम्डा एम इन्फिनिटी लिखा कैसे जाता है, ये सीख लो। अभी बताने लगूंगा तो एक डेढ़ घंटा फालतू लग जाएगा उसे बताने में, बेसिक से तोड़ने जोड़ने वहां सीख जाना। अभी यहां, यहां जो कोलराउश का नियम सीखना है वो सीख लो। हम्म, क्लियर है? अरे बात क्लियर हुई कि नहीं, है ना? अब ये बताओ कि ये तोड़ने जोड़ने के अलावा चीजें समझ में आएंगी नहीं आएगी? समस्या तोड़ना नहीं है, हम लोग पढ़ रहे हैं कोलराउश का नियम, समस्या कोलराउश का नियम सीखना है। जब तोड़ना सीखेंगे तो तोड़ना आप ही आ जाएगा, कोई बात थोड़ी ना है। ये बताओ ये कर पाओगे नहीं कर पाओगे, है ना? ठीक है, ये कर लोगे कि नहीं ये बताओ। हाँ। पेपर में तोड़ने के लिए आएगा तो चैप्टर नौवां पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अभी देखो आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये सब आपको करना है, आप पूछे जाते हैं एग्जाम में इस लेवल के क्वेश्चन आपको करना है, है ना, ठीक है, है ना। अभी ये सब चीजें आएगा, अगर आपको तोड़ने नहीं आया कोई दिक्कत नहीं, आपको ये कैसे लिखा गया तोड़ने के बाद ये आना चाहिए, तोड़ना वहां पे सीख जाओगे आप लोग, धीरे धीरे सीख जाओगे, है ना। तोड़ने नहीं आया कोई दिक्कत नहीं, है ना, इस पे दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी तोड़ना नहीं, हम लोगों का फोकस नहीं है। ये कोलराउश का ये नियम हो गया क्या, ये मोलर चालकता के लिए नियम है। अब हम लोग तुल्यांकी चालकता के लिए नियम पढ़ेंगे, हेडिंग डालना, तुल्यांकी चालकता के लिए हम लोग कोलराउश का नियम पढ़ेंगे, लिखना सभी लोग। तो अब हम लोग किसके पढ़ेंगे, तुल्यांकी चालकता के लिए पढ़ेंगे। सेम स्टेटमेंट है, कोई अलग नहीं है।
है ना, सेम स्टेटमेंट है, कुछ भी अलग नहीं है, है ना, है ना, सेम स्टेटमेंट है। इधर ध्यान दें, कुछ अभी अलग नहीं है। देखो अनंत तनुता पे तुल्यांकी, अनंत तनुता पर जो तुल्यांकी चालकता होता है, तुल्यांकी चालकता क्या होता है, अनंत तनुता पे तुल्यांकी चालकता जो होता है, अनंत, यहाँ पे विद्युत अपघट, अनंत तनुता पर किसी विद्युत अपघट्य की तुल्यांकी चालकता जो होती है, अनंत तनुता पर किसी विद्युत अपघट्य की तुल्यांकी चालकता जो होती है, है ना, ये कोलराउश का तुल्यांकी चालकता के लिए नियम है। तुल्यांकी चालकता होती है क्या, उन विलयन में उपस्थित किसी विद्युत अपघट्य की जो तुल्यांकी चालकता होती है वो किसके बराबर होती है, बताओ किसके बराबर, वही सेम सेम टू सेम आपको स्टेटमेंट में है। जैसे यहां पर हमने क्या लिखा था कि उसके आयनों के, विद्युत अपघट्य के आयनों, क्या उसके आयनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है, यहां पे लिखेंगे विद्युत अपघट्य के आयनों के तुल्यांकी चालकताओं के योग के बराबर होती है। वही स्टेटमेंट है, विद्युत अपघट्य के आयनों के तुल्यांकी चालकताओं के योग के बराबर होता है। ठीक है, आसान सा नियम है। अब जिसके दिमाग में यही नहीं आएगा सर तनु क्या होता है, तो मैं कहूंगा बाबू मैं इसको स्टार्ट करने से पहले अनंत तनुता में पढ़ाया था क्या होता है, तो इतना हमें नहीं, हर चीज बता के ही क्लास स्टार्ट होती है, है ना। अब इसमें भी वही होता है, कुछ नहीं होता, थोड़ा सा यहाँ पे चीजें चेंज होती हैं, अभी बता रहा हूँ। तो लैम्डा ई क्यू इन्फिनिटी, अब जैसे एन ए सी एल को लिखना पड़े आपको, एन ए सी एल का अनंत तनुता पे तुल्यांकी चालकता निकालना पड़े तो एन ए प्लस और प्लस सी एल माइनस के बराबर होगा। ठीक है, अब इनके अलग अलग आए, मतलब जैसे lambda M sorry lambda E Q हो जाएगा, ये तुल्यांकी चालकता में ई क्यू लिखा जाता है ना। एन ए सी एल जो होगा ये बराबर किसके होगा बताओ, सीधी सी बात है, यहाँ पे ये बराबर हो जाएगा lambda E Q infinity N A plus plus lambda E Q infinity C L minus के बराबर होगा। ये आपका स्टेटमेंट है।
आया बात समझ में क्या? इस तरह से बराबर सेम चीजें हैं। अब रहेगी बात सर कोलराउश का नियम पूछेगा तो कौन सा लिखेंगे। देखो ये जो मैंने बताया ना इतना लफड़ा, ये आपको आगे से क्वेश्चंस कुछ आएंगे उसको सॉल्व करने का लफड़ा बताया। लेकिन अगर आपसे कोलराउश का नियम पूछेगा तो आपको बस दो ही चीज लिखना है, ये लिखना है और ये लिखना है। आपको ये सब चीजें क्वेश्चंस आगे आएंगी, इस टाइप का क्वेश्चन, इस टाइप का क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए मैं बताया हूं, ठीक है। चलो कुछ इसमें भी चीजें आप लोग एक्स्ट्रा जान लो जो कि आपके लिए जानना जरूरी है। तीनों चीजों का फिर से तोड़ के लिखते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा नियम चेंज हो जाता है। ये सी एल टू को तोड़ते हैं, ठीक है, और A L C L three को तोड़ते हैं, ठीक है, सी ए सी एल टू को तोड़ते हैं, ए एल सी एल थ्री को तोड़ते हैं और A L two S O four thrice को तोड़ते हैं। ये तीन तोड़ोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। आओ तोड़ते हैं, सभी को तोड़ते हैं और लैम्डा इंफिनिटी लिखते हैं। देखो ध्यान देना, बहुत आसान है। देखो इसको तोड़ोगे तो C A plus two plus C A two plus plus two C L minus आएगा, ठीक है, इसको तोड़ोगे तो। और लैम्डा इंफिनिटी पे इसका वैल्यू निकालोगे लैम्डा ई क्यू का, देखो इस तरह से आएगा E Q C A C L two. ध्यान देना यहाँ पे नियम चेंज हो जाता है, ये जो दो है ना, ये जो दो है यहाँ पे आ जाता है, एक बटे दो हो जाता है, लैम्डा ई क्यू हो जाता है, सी ए टू प्लस हो जाता है। ये थोड़ा सा टिपिकल चीजें हैं। और यहाँ पे जो एक है ये एक बटे एक यहाँ हो जाता है सी एल, और लैम्डा ई क्यू हो जाता है, सी एल माइनस हो जाता है। इस तरह से लिखा जाता है। नियम यहाँ पे नियम थोड़ा सा चेंज हो जाता है, यहाँ पे ये दो नीचे आ जाता है। मैं ट्रिक बता दे रहा हूं आपको, क्लियर होना चाहिए, हाँ, थोड़ा सा चेंज हो जाता नहीं है। अगर इसका लिखना चाहोगे, इसको पहले तोड़ोगे, जब तोड़ोगे तो कैसे टूटेगा, A L, A L three plus plus three C L minus में टूटेगा, है ना, है ना, थ्री सी एल माइनस में टूटेगा। और इसका जब लैम्डा ई क्यू लिखोगे, लैम्डा ई क्यू लिखोगे जब A L C L, A L C L three लिखोगे तो कैसे लिखोगे बताओ, बहुत आसान है। देखो ये जो तीन है ना, ये तीन नीचे आ जाएगा, इसके साथ एक बटे तीन हो जाएगा, लैम्डा ई क्यू हो जाएगा। देखो ये तीन यहां पे आ गया और ए एल क्या हो जाएगा, ए एल थ्री प्लस हो जाएगा, प्लस देखो यहाँ पे एक है ना, एक यहां से जाएगा यहाँ पे और एक बटे एक हो जाएगा, है ना, है ना, एक यहां से एक बटे एक हो जाएगा, lambda E Q C L minus हो जाएगा।
ई क्यू क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि भाई तुल्यांकी चालकता को लैम्डा ई क्यू ही लिखा जाता है। एक गलती कर रहा हूं यहाँ पे, सबके साथ यहाँ पे इंफिनिटी होना चाहिए, है ना, इंफिनिटी पे ही निकाला जाता है, अनंत तनुता पे ही निकाला जाता है, तो यहाँ पे इंफिनिटी होना चाहिए। तो थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है नियम में, ये आपको समझ में आया कहाँ हुआ है, इस तरह से हुआ है। अगर इसका लिखना पड़े तो कैसे लिखोगे बताओ, कैसे लिखोगे? कुछ नहीं करना आपको, देखो इसको पहले तोड़ोगे, तोड़ो तो तोड़ोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, two A L three minus plus S O four three S O four two minus आएगा। जब इसका लैम्डा ई क्यू लिखोगे तो कुछ नहीं करना बाबू, lambda E Q infinity A L two S O four, S O four thrice Gibbs out देगा तो क्या देगा, देखो देखो ये जो तीन है ना यहां पे आ जाएगा ए एल के साथ, एक बटे तीन हो जाएगा ना, ए एल थ्री माइनस, ठीक है, sorry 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 यहाँ पे लैम्डा ई क्यू नहीं लिखा, हो जाएगा। और ये दो जो है ना, ये जो दो है ना, ये जो दो है ना यहाँ पे आ जाएगा, दो जो है यहाँ पे आ जाएगा और एक बटे दो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा लैम्डा ई क्यू इन्फिनिटी, है ना, लैम्डा ई क्यू इन्फिनिटी और एक बटे दो यहाँ पे आ जाएगा और एस ओ फोर टू माइनस हो जाएगा। इस तरह से लिखा जाता है। अगर लैम्डा यम होगा तो ये डायरेक्ट लिखा दिया जाएगा। लैम्डा यम का मतलब मोलर चालकता, लैम्डा ई क्यू का मतलब तुल्यांकी चालकता, जो कि आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो। इसके पहले मैंने मोलर चालकता तुल्यांकी चालकता पढ़ा के ही ये कोलराउश का नियम स्टार्ट किया। अरे बात थोड़ा थोड़ा दिमाग में आई या नहीं आई ये बताओ मुझे। देखो ए एल टू और ए एल थ्री में जिसको कंफ्यूजन है, बदबू आप एकदम नहीं पढ़े हो कक्षा नौ दस में। देखो एल्युमिनियम होता है इस पे तीन चार थ्री प्लस होता है, अगर आप सोडियम लोगे तो इस पे एक प्लस होता है, अगर आप पोटेशियम, अगर आप कैल्शियम लोगे तो इस पे टू प्लस होता है। ये बचपन की चीजें हैं जो कि आपको आनी चाहिए यार, है ना। ये थोड़ा सा नियम चेंज है जो कि थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, बाकी सब चीजें वही है। आपको ऐसा इसलिए लिखवा रहा हूं क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो वहां पे आपको ऐसे लिखना आना चाहिए, है ना।
अब जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है, है तो बहुत आसान, लेकिन बता दूंगा तो आसान हो जाएगा। ये क्वेश्चन उससे भी ज्यादा आसान है, है ना। और ऐसे ही क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, ये क्वेश्चन उससे भी ज्यादा आसान है, लेकिन हाँ भाई इसको लगाना पड़ेगा, है ना, तो करना पड़ेगा, है ना। अब इसे नोट कर लो सभी लोग। अब हम लोग जान लेते हैं कि एग्जाम में इससे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। एग्जाम में दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कोलराउश के नियम लिखिए तथा इसके अनुप्रयोग लिखिए। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है। कोलराउश क्वेश्चन देखो इस तरह से पूछा जाता है, और आप लोग इसे लिख के प्रैक्टिस करना, ठीक है। कोलराउश का नियम लिखिए, कोलराउश का नियम लिखिए तथा कोलराउश का नियम क्या है, कोलराउश का यार लिखिए तथा कोलराउश कोलराउश के नियम नियम का अनुप्रयोग लिखिए, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम। और, और इसके अलावा जो क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, ऐसे पूछे जाते हैं, ऐसे पूछे जाते हैं, जो कि हम लोग क्वेश्चन आगे डिस्कस करेंगे, है ना। चलो अब हम लोग पढ़ लेते हैं कि कोलराउश के नियम का अनुप्रयोग, ये पढ़ लेते हैं हम लोग, ठीक है। लिख लेना कोलराउश के नियम का अनुप्रयोग, जो कि जानना है आपको, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में दो ही चीज तो पूछा जाता है सबसे ज्यादा, थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछना होता है। एक तो कोलराउश का नियम, एक फैराडे का नियम। उसमें भी फैराडे का नियम ज्यादा पूछा जाता है, कोलराउश का नियम बहुत कम पूछा जाता है। इन दोनों पूछा जाने वाला क्वेश्चन, ठीक है, इस चैप्टर में। और सब बकवास है और कुछ नहीं पूछा जाता है। लिखना हेडिंग डाला कोलराउश के नियम का अनुप्रयोग, कोलराउश के नियम का अनुप्रयोग। अनुप्रयोग क्या क्या होता है, पहला अनुप्रयोग देखो, पहला अनुप्रयोग देखो, प्रबल विद्युत अपघट्यों की सहायता से दुर्बल विद्युत अपघट्यों की मोलर चालकताएं ज्ञात करना। इसका हम दिखाएंगे भी कैसे ज्ञात किया जाता है। पहला अनुप्रयोग क्या है, प्रबल विद्युत अपघट्य की सहायता से दुर्बल विद्युत अपघट्य अपघट्यों का मोलर चालकताओं का ज्ञात, हाँ, पहला इसका उपयोग, ठीक है। हम्म हम्म मोलर चालकताओं का ज्ञात करना। बात ये ऐसी होती है कि प्रबल विद्युत अपघट्य में क्या होता है, ये पूर्ण रूप से आयनित हो जाते हैं। प्रबल विद्युत अपघट्य क्या होते हैं, पूर्ण रूप से आयनित हो जाते हैं, जिससे आसानी से इसमें कोलराउश का नियम लग जाता है। जबकि दुर्बल विद्युत अपघट्य पूर्ण रूप से आयनित नहीं होते, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, इसलिए इसमें कोलराउश का नियम आसानी से नहीं लगता, लेकिन इसके सहायता से हम लोग उसका यूज करके निकाल लेते हैं, है ना। दूसरा दूसरा नियम क्या है, दूसरा नियम उन्होंने बताया, दूसरा है वियोजन की मात्रा की गणना करना। वियोजन की मात्रा का गणना दूसरा नियम है। तीसरा अनुप्रयोग इसका यह है कि अल्प विलेय लवणों की विलेयता ज्ञात करना। अल्प विलेय लवणों की विलेयता, ये तीन अनुप्रयोग इसके लिख लीजिए सभी। हो गया सभी का, लिख लीजिए। ये तीन अनुप्रयोग होता है। हालांकि ये पहला अनुप्रयोग ही है, जैसे N H four O H, ये दुर्बल क्षार है एक तरह से, इसका हमने प्रबल अम्लों का यूज करके या लवणों का यूज करके हम लोग इस दुर्बल क्षार का हम लोग यहाँ पे क्या निकालें, तुल्यांकी चालकता या मोलर चालकता अनंत अनुताप में ज्ञात किए हैं। ये भी एक उसका अनुप्रयोग ही है और इसमें कैसे यूज किया जाता है ये सब चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे। अभी आप लोग इसे नोट कर लो और इस क्वेश्चन को लिख के प्रैक्टिस कर लेना सभी लोग। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई इस चैप्टर का, है ना, यही क्वेश्चन तो पूछा जाता है यहाँ से। तो होमवर्क मैं दे रहा हूं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है इस चैप्टर में। दो ही क्वेश्चन तो इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक यह, एक है आपका आगे पढ़ोगे वैद्युत अपघटन संबंधित फैराडे का नियम। बाकी सब बकवास है, बाकी सब तो सपोर्टिव है। होता है ना जिंदगी में दो ही लोग काम आते हैं, है ना, ना कौन कौन दो लोग आते हैं, इधर से आवाज आने लगी, बताओ कौन कौन दो लोग आते हैं, है ना, मम्मी और पापा, बाकी सब लोग मोह माया है। इसी तरीके से।
पूरे चैप्टर में यही दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा, बाकी सब कुछ मोह माया है ना, बाकी सब कुछ बकवास है, ठीक है। बस पढ़ोगे तब ये चीजें आएंगी। जैसे मम्मी पापा के सहयोग के लिए बाकी सब लोग हैं, है ना। जैसे आप लोग जानते हो शादी करोगे बीवी आएगी, वो भी आपके मम्मी पापा के सहयोग के लिए ही है, आपके सहयोग के लिए। नहीं, सच्चाई यह है कि आजकल लड़कियां ये नहीं कर रही, जो कि गलत है, करना चाहिए। वो लोग बाहर रहना चाहते हैं, एक अकेले रहना चाहते हैं। बाबू जब आप लोग बूढ़े हो जाओगे तो आपको भी अकेले कोई छोड़ दे। तो इसी तरह से इस चैप्टर में दो ही चीज मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक कोलराउश जो कि आप लोगों ने पढ़ चुके हैं, एक वैद्युत अपघटन संबंधित फैराडे का नियम जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, बाकी सब कुछ मोह माया है। बाकी ये दोनों लॉन्ग क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, अच्छे नंबर में पूछे जाते हैं, बाकी सब कुछ एक नंबर दो नंबर में पूछ लिया जाता है। कभी कभी बाई चांस पूछा गया तो पूछा गया, नहीं तो नहीं पूछा जाता है, है ना। और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे फोकस करना सभी लोग, इसे लिख के प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। क्लियर है सभी को, है ना। अरे गलत गलत होती ही है, इसलिए मैं गलत समझता हूं, सच्चाई यही है। अभी मैं आप रोड पे खड़ा होके पूछ लो, हंड्रेड परसेंट लोग कहेंगे गर्ल्स ही गर्ल्स को गलत कहती है। आप ही में से कुछ लोग होंगे जो कहते होंगे अरे वो बहुत गंदी है, उसका नेचर सही नहीं है, वो लड़, ये बात करती है ऐसे ऐसे करती है। गर्ल्स ही गर्ल्स को गलत कहते हैं, लड़के लड़कियों को कभी गलत नहीं कहते हैं। लड़के गलत होते ही नहीं, उनके कंधों पे जिम्मेदारियां होती हैं, है ना, उनके कंधों पे सब चीजें करनी होती है, सबको खिलाना होता है, पेट भरना होता है, ठीक है, ठीक है, चलो, ठीक है, चलो, ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। तो अब हम लोग ये ऐसे क्वेश्चंस करेंगे जो कि ऑब्जेक्टिव के रूप में भी पूछता है, सब्जेक्टिव के रूप में भी पूछता है, मतलब कभी-कभी न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चंस। तो बेसिक से शुरू करेंगे, सबसे पहले सबसे आसान क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद उससे टफ, उससे टफ की ओर जाएंगे। अब बहुत आसान तरीके से क्वेश्चंस आप लोग कर लोगे, कुछ करना नहीं होता इसमें, है ना, ना, ठीक है, करना नहीं होता है कुछ इसमें। जैसे आपके सामने एक क्वेश्चन है कि C A C L two और M G S O four का लैम्डा ई क्यू जीरो का परिकलन कीजिए, जबकि दिया है, क्या क्या दिया है देखो, दे रखा है आपको लैम्डा C A plus two plus infinity पे कितना इसका वैल्यू दे रखा है, 119.0 दे रखा है, है ना। और लैम्डा Cl माइनस इंफिनिटी पर 76.3 दे रखा है, और लैम्डा SO4 3 माइनस पर इंफिनिटी पर 160 दे रखा है, और lambda Mg plus two plus infinity पर कितना दे रखा है, 106 दे रखा है। ये सभी चीजें दे रखी हैं आप, एकदम आसान क्वेश्चन है, इससे आसान क्वेश्चंस आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन एक बार आपको ट्रिक समझना पड़ेगा, एक बार ध्यान देना पड़ेगा। एक बार ध्यान दे लिए तो आसानी से आप कर ले जाओगे। बस एक बार ध्यान दे दो, आओ सभी लोग, एक बार तो ध्यान देना बनता है। जिंदगी में कुछ भी सीखने के लिए एक बार एटलीस्ट एक बार फोकस करना पड़ता है, एक बार सीखना पड़ता है। आओ सीखते हैं। देखो सबसे पहले CaCl2 का हम लोग मोलर चालकता ज्ञात करेंगे, मतलब लैम्डा यम इंफिनिटी ज्ञात करेंगे, है ना। ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, ध्यान देना, क्या करेंगे, ये ज्ञात करने से पहले हमें CaCl2 को तोड़ने आना चाहिए। CaCl2 को तोड़ने का तरीका मैंने बताया था क्या, Ca2 plus plus two Cl minus में टूटता है CaCl2। ये तोड़ने का तरीका आपको नहीं भी आता है कोई दिक्कत नहीं, अभी आप क्वेश्चन करने सीखो, तोड़ना आगे सीख जाओगे, आगे चैप्टर में तोड़ना जोड़ना है, ठीक है। ध्यान देना यहाँ पे ना, ये ना, ये तोड़ने, अगर ये तोड़ने नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं बाबू, बस क्वेश्चन सीखो। अभी एक साथ सब चीजें सीखी नहीं जा सकती हैं, पहले एक सीखने पे जोर दो, बाकी आगे सीख जाओगे आप लोग कैसे तोड़ा जाता है। मेरी हाथ जोड़ के निवेदन है, माइनस टू कैसे आया, प्लस टू कैसे आया, ये सब चीजें हालांकि आप लोग बचपन में पढ़ चुके हो, कक्षा 9 में पढ़ाया जाता है, 10 में पढ़ाया जाता है, 11 में पढ़ाया जाता है, तब 12 में आए हो आप लोग, डायरेक्ट 12 में नहीं आए हो, फिर भी नहीं आ रहा है, टेंशन ना लो, 12 के चीजों को सीखो, ये तोड़ने वाला टॉपिक हम लोग अलग से कभी सीख लेंगे, ठीक है। चलो इधर ध्यान दो सभी लोग ना, इधर ध्यान दो, है ना। देखो यहां पे क्या करना है बाबू, देखो इसको जब तोड़ोगे तो सीधे सीधे क्या, यहां लैम्डा यम इंफिनिटी लिखोगे, Ca2 प्लस लिखोगे, ठीक है, प्लस है। देखो यहां पे क्या है, टू लैम्डा यम इंफिनिटी लिखोगे, Cl माइनस लिखोगे। अगर इसका आपको ज्ञात करना मोलर चालकता lambda M infinity CaCl2 का ज्ञात करना है, बहुत आसान है। देखो Ca2 प्लस का वैल्यू रखेंगे कितना है यहाँ पे, देखो ये दे रखा है आपके सामने, ये दे रखा है, सब चीजें दे रखा है। देखो ये Ca2 प्लस का क्वेश्चन में दे रखा है, यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन में दे रखा है, ये क्वेश्चन में दे रखा है Ca2 प्लस का, यहाँ पे रख देंगे Ca2 प्लस क्या 119 प्लस कर देंगे। और क्वेश्चन में ही दे रखा है आपको 76.3, किसका दे रखा है सर, ये दे रखा है आपको Cl माइनस का, तो ये भी रख देंगे Cl माइनस का, लेकिन Cl माइनस के पहले दो है तो टू इंटू लिखेंगे यहाँ पे। देखो वैल्यू इसका दे रखा है ना, तो इसका वैल्यू कितना दे रखा है, लैम्डा एम इन्फिनिटी में छिहत्तर पॉइंट तीन दे रखा है, तो यहाँ पे रखेंगे हम लोग छिहत्तर पॉइंट तीन, ठीक है। अब इसे गुणा गुणा भाग कर देंगे, इसका वैल्यू आ जाएगा नहीं, इसका गुणा भाग करेंगे आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा आंसर, शायद दो सौ इकहत्तर पॉइंट सिक्स आएगा, दो सौ छिहत्तर नहीं इकहत्तर, इकहत्तर पॉइंट सिक्स आंसर आएगा। इतना आसान तरीके इसे से लगाना है ना, इतना आसान तरीके से इसको लगाना है। हाँ, एस ओ फोर टू माइनस होगा, बिल्कुल भाई यहाँ पे टू माइनस ही होगा, हमसे गलती हुई लिखने में, हो जाती इसलिए मिस्टेक लिखने में, लेकिन इससे क्या लेना देना है ना। ये इस तरह से आपको करना है। अगर हम कह दें यहां पे नहीं समझ में आया सर, कुछ नहीं दिक्कत है सर, नहीं समझ में आया तो एक बार और थोड़ा सा इधर ध्यान देना। पहली बार में कबूतर खड़ा लिखने नहीं आया था, बहुत मेहनत करना पड़ा था उसे एबीसीडी कैसे कैसे करके लिखना सीखना था, है ना। अब M G S O four का निकालते हैं, M G S O four पहले तोड़नी तोड़ा तोड़ी तोड़ा काम करेंगे, एक साथ रहेगा तो निकलेगा नहीं। तो M G two plus plus S O four two minus के रूप में टूटेगा। अब इसका अगर लैम्डा ई क्यू निकालना है तो क्या करेंगे, लैम्डा ई क्यू निकालो इसका, lambda M infinity M G S O four निकालोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, इसको कैसे टूटेगा ये बताओ। Lambda M infinity M G two plus plus lambda M infinity S O four two minus में आएगा, टू माइनस में आएगा, है ना, टू माइनस में आएगा ना। अब सबका वैल्यू दे रखा है यहाँ पे, कहां दे रखा सर, आपको दिखाई दे रहा है लेकिन मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। दिखाई तब देगा जब नजरें यहाँ पे होंगी, नजरें किसी और के पास होंगी ना तो नहीं दिखाई देगा। देखो यहाँ पे दे रखा है lambda M S O four, मैंने यहाँ पे भी लिख रखा है, और lambda M M G H two plus, ठीक है, ये दोनों का वैल्यू दे रखा है, बस वैल्यू ही रखना है, यहाँ पे रख दो इस वैल्यू, तो lambda M infinity M G S O four का वैल्यू आ जाएगा, आसानी से आ जाएगा, कुछ नहीं करना है। एक सौ छह, इसका वैल्यू कितना एक सौ छह, इसका वैल्यू कितना है एक सौ साठ, जोड़ दो आंसर आ जाएगा, है ना। समझ में नहीं आया तो कोई टेंशन नहीं बाबू, बहुत सारे क्वेश्चन मेरे पास समझ आने के लिए है, यही थोड़ी ना है, इसी के भरोसे थोड़ी ना है। अरे यार ये नहीं तो कोई और सही, है ना, ये नहीं तो कोई और सही, वहां से समझ लेना, पहले देख लो इसको, लिख लो भाई, इतना भी इसका इंतजार मत करो, ठीक है। तो इतना कितना हो जाएगा, एक दो सौ छाछठ आंसर आएगा, इसका मात्रक यहां पे हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल काफी लोगों का आंसर आने लगा। चलो इस क्वेश्चन को करते हैं। इसमें अनंत अनुताप पर इसकी तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता दोनों ज्ञात करनी, जबकि सब चीजें दे रखी हैं आपके सामने।
लेकिन यह क्वेश्चन बताने से पहले मैं आपको एक चीज बताने चाहता हूं, हालांकि इसे मुझे पहले बता देना चाहिए था, नहीं अभी से मैं बता देना चाहता हूं। तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चा, आ, मोलर चालकता में संबंध है ना, ये क्वेश्चन से पहले बता देता हूं क्योंकि ये काम देगा आपको। देखो लिखना सभी लोग, एक ट्रिक है समझ लो, तुल्यांकी, तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता में संबंध। तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता में संबंध क्या होता है? संबंध, संबंध बहुत आसान होता है। तुल्यांकी चालकता देखो, मोलर चालकता lambda M is equal to होता है N into lambda E Q, ये होता है N into lambda E Q, यही होता है। अब देखो यहां पे लैम्डा एन क्या है, एन आपका वही है, एन क्या है वही है, अम्लता क्षारकता क्या क्या बताया था मैंने वही है। एन क्या है एक तरह से अम्लता है, मैंने चैप्टर टू में बताया था अम्लता, विलयन वाले चैप्टर में क्षारकता है ना, यही सब है एन। और क्या है एन, यही सब है एन, यही सब एन है, ठीक है। ये संबंध होता है, हालांकि इस संबंध का कोई जरूरी नहीं है, यहाँ पे हमें क्वेश्चन करना है, इस क्वेश्चन को करेंगे ना, है ना। या फिर संयोजकता, संयोजकता सजी बताया था, संयोजकता होता है, ये सब होता है एन का मान ना। इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो अनंत अनुताप पे ए एल थ्री प्लस और एस ओ फोर आयनों की आयनिक चालकताएं एक सौ नवासी और एक सौ साठ है। अनंत अनुताप पर A L two S O four की तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता दोनों ज्ञात कीजिए। देखो पूछा जाए या न जाए सिलेबस में तो जान लो, हमारा क्या है, कहोगे तो नहीं पढ़ाऊंगा, अभी आगे चल दूंगा मैं, है ना, सीधी सी बात है, पढ़ लो अच्छा रहेगा ना, ठीक है। कभी कभी पूछा जाता है तो अच्छे अच्छे लोग धाराशाही हो जाते हैं ना। देखो क्या है, अनंत अनुताप पर ए एल थ्री प्लस का जो तुल्यांकी चालकता है, है ना, कितना है, वन एट्टी नाइन है, ठीक है। और एस ओ फोर टू माइनस का जो तुल्यांकी चालकता है कितना है, वन सिक्सटी है, ठीक है। अब आपको ज्ञात क्या करना है, आपको A L two S O four thrice का ज्ञात करना है तुल्यांकी चालकता तथा मोलर चालकता। पहले इसको तोड़ेंगे, तोड़ो, तोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, A L two A L three point three plus हो जाएगा, plus three S O four two minus हो जाएगा ना, इस तरह से। और इसकी तुल्यांकी चालकता ज्ञात करनी तो बहुत आसान है, लैम्डा ई क्यू निकालेंगे इंफिनिटी पर A L two S O four thrice ना, मैंने आपको बता रखा है कई बार, इसको कई बार समझा रखा है कैसे करेंगे। ये तीन वाला यहाँ पे आ जाएगा, एक बटे तीन हो जाएगा, लैम्डा ई क्यू हो जाएगा इंफिनिटी पर A L three plus plus देखो ये दो वाला यहाँ पे आ जाता है एसओ फोर के साथ, मैंने पिछली मतलब पीछे भी बता रखा जब कोलराउश का नियम बताया था, एसओ फोर क्या हो जाएगा टू माइनस। कुछ नहीं करना बाबू, बहुत आसान है, एकदम आसान है यार, कुछ नहीं करना, बस इस देखो यहाँ पे जो वैल्यू दे रखा है ना बाबू, ये वैल्यू दे रखा है ना, ये वैल्यू दे रखा है ना एल का, ये वैल्यू यहाँ पे दे रखा है ना, ये वैल्यू दे रखा है और ये वैल्यू दे रखा है, बस वैल्यू को यहाँ पे रखना है, रख दो यहाँ पे, एक बटे तीन हो जाएगा। और देखो एल थ्री प्लस का वैल्यू कितना है, एक सौ नवासी है, प्लस करेंगे एक बटे दो हो जाएगा। और एस ओ फोर का वैल्यू कितना है, एक सौ साठ है, है ना। इसको जोड़ो, तीन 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 छह अट्ठारह, तीन तिहाई नौ, तिरसठ, और ये आठ दूनी सोलह, अस्सी, तिरसठ अस्सी कितना हो जाएगा बताओ, तीन छः छः बारह, दो चौदह, एक सौ तिरालीस, एक सौ तिरालीस शायद इसका आंसर आएगा। हम्म, एक सौ तिरालीस इसका आंसर आएगा। यहाँ पे मात्रक लिख देना, मात्रक मैं लिख दे रहा हूं, मात्रक आप लिख देना अपने से। हाँ देखो सभी का आंसर आ गया एक सौ तिरालीस, एक सौ तिरालीस, बहुत बढ़िया। हाँ अब, अब आपका काम है मोलर चालकता ज्ञात करना। देखो मोलर चालकता भी आंसर आ रहा है सबका, तो ये अच्छा लगता है पढ़ाने में सबको, जब खुद से आंसर आने लगा कि आठ सौ अट्ठावन होगा, और काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है, काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है, ये अच्छा लगा मुझे देख के, काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, है ना, काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। चलो ठीक है, इसी के आगे हमें इसका मोलर चालकता की जगह तुल्यांकी चालकता भी ज्ञात, सॉरी तुल्यांकी चालकता हो गया, अब मोलर चालकता भी ज्ञात कर सकते हैं। देखो lambda M infinity A L two S O four thrice, इसका वैल्यू क्या होगा, मैं डायरेक्ट लिख दूं यहां से देख के, डायरेक्ट लिख देता हूं टू, देखो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं क्योंकि आज मैं इसको कई बार बता चुका हूं, ठीक है। लैम्डा ई की यम, देखो नहीं भाई आप लोगों से आधे लोग तो किस सर के ऊपर से उड़ जाएगा। अगर तुल्यांकी चालकता ज्ञात करनी है तो A L two S O four thrice को फिर से मैंने तोड़ा, फिर से तोड़ा, फिर तोड़ा, two A L three plus में टूटेगा, ये टूटेगा तो ऐसे ही three S O S O four minus two minus में टूट गया। टूटने के बाद है ना, अब इसका लैम्डा यम इन्फिनिटी पे A L two S O four thrice निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, two lambda M A L three minus plus टू लैम्डा यम इन्फिनिटी पर A L three minus three plus plus three lambda M infinity पर S O four two minus, यह आएगा, है ना। अब सबका वैल्यू रख दो यहाँ पे, सबका वैल्यू रख दो। देखो लैम्डा यम इन्फिनिटी पे इसका वैल्यू कितना है बताओ, टू इंटू कितना हो जाएगा बताओ, इसका वैल्यू कितना है यहाँ पे वन एट नाइन है, प्लस थ्री इंटू इसका वैल्यू कितना है एक सौ साठ है। करोगे तो काफी लोगों का आंसर आ रहा था, वही आंसर आएगा आठ पांच आठ मात्रक ना, यही पांच आठ मात्रक मत लिखो भाई, मात्रक का मतलब तुल्यांकी चालकता का मात्रक लिखना है, मैंने पीछे बता रखा है। ये मात्रक हमने मात्रक लिखा था, सभी मात्रक लिखने लगे। तुल्यांकी चालकता का मात्रक क्या होता है बताओ, ohm inverse semi square mole inverse, ये होता है, इसको लिख भाई। हाँ ये दोनों वैल्यू दे रखे हैं, है ना, ठीक है, बस गुणा भाग करना है, आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यार। तो ऐसे क्वेश्चंस कर लोगे ना अगर एग्जाम ना, देखो भाई आपको मैं कैपेबल बना दिया कि आप पढ़ ही नहीं सकते, पढ़ा भी सकते हो। अब देखो कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस की साइड मैं ले जा रहा हूं, जो कि आपकी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन को कैसे किया जाता है, है ना। ऐसे क्वेश्चंस भी इसी तरह से बहुत आसान है, कोई कुछ करना नहीं है। ये क्वेश्चन एक तरह से आपके सामने उसी टाइप के क्वेश्चन का एक एग्जाम्पल भी है, अगर वो कर लोगे, ये क्वेश्चन भी करना है आप कर सकते हो खुद से, बहुत आसान क्वेश्चन है, है ना। मैं आपको एक बार ये क्वेश्चन समझाने की प्रयास करने जा रहा हूं, ये वाला क्वेश्चन कर समझाने की कोशिश करने जा रहा हूं। सेम क्वेश्चन है जो ऊपर वाला क्वेश्चन था वही मैं यहाँ पे आधे पेज पे ये लिखा हुआ है, ठीक है। सेम क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन सेम है, पढ़ो, है ना, दोनों क्वेश्चन सेम है। बाकी जिसको सीखना था वो सीख चुके हैं, जिसको नहीं सीखना था वो कमेंटबाजी के चक्कर में रह चुके हैं, इसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, उनको अपने आप पे सीखना होगा। कुछ लोग कह रहे हैं सर मोलर चालकता नहीं आया, मैं कितना बार बता दिया कि मोलर चालकता इसी तरह से लिखा जाता है, इसमें बस वैल्यू रख के गुणा भाग करना है, नहीं आ रहा है तो क्या ही कर सकते हैं ना। यहाँ पे भी मैं वही चीज बताया, यहाँ पे भी कि मोलर चालकता की लैम्डा कैसे लिखा जाता है, हो सकता है आप पीछे नहीं पढ़े हो, वो नहीं समझ में आ रहा है इसलिए, ठीक है, है ना। बिल्कुल सभी का आंसर आ रहा है। उतारने दो, नहीं उतारने नहीं दूंगा, ये कहीं कहीं मैं करने नहीं दूंगा काम उतारने वाला। इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग, ठीक है। देखो इसमें क्या पूछा है आपसे, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो कैसे किया जाता है। लैम्डा यम, ध्यान देना यहाँ पे, लैम्डा यम इधर ध्यान देना सभी, एन एच फोर ध्यान किधर है आपका, इधर होना चाहिए ओ एच, इसका आप इसके बराबर क्या होगा यह आपसे पूछा जा रहा है।
है ना, इसके बराबर क्या होगा यह आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। बहुत आसान है, कुछ नहीं करना है बाबू, एकदम दिल खोल के ध्यान देना, सब चीजें क्लियर हो जाएंगी, सब चीजें क्लियर हो जाएंगी, सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। दिल इधर ध्यान देना बस ना, इसका ज्ञात करना है। देखो ये प्राप्त करने के लिए हमें इसको कैसे तोड़ना होगा ना, इसके बराबर हमें क्या लिख, अब तो इतना लिख सकते हैं ना, हमें NH4OH को तोड़ने आना चाहिए। देखो मैं इतना बड़ा लिख रहा हूं, लेकिन आप इसे देख के कर सकते हो अगर आपके दिमाग में बैठ गया तो। OH को तोड़ने आना चाहिए, तोड़ोगे तो कैसे टूटेगा, NH4 plus plus OH minus में टूटेगा। अब ध्यान दो, अब ध्यान दो सभी लोग, है ना, इसका जो है वैल्यू क्या आ जाएगा यहाँ पे, lambda M infinity NH4 plus lambda M infinity OH minus, ये आएगा, ठीक है, है ना, लिखोगे ना तोड़ने के बाद लैम्डा एम इंफिनिटी यही आएगा। हमें कुछ नहीं पता इसमें से कौन ऐसा चीज है जिसमें गुणा भाग करके हम ये ला सकते हैं। पहले ऑप्शन की ओर चलते हैं। देखो तोड़ने अब आपको अपने से आना चाहिए। देखो काफी लोगों का सी आंसर ए आंसर आ रहा है, हम लोग पहले ऑप्शन से तोड़ने आना चाहिए। बाकी जिसके लास्ट में हमको ये मिलेगा वही हमारा सही जवाब होगा, जिसके लास्ट में ये मिलेगा वही हमारा ये सही जवाब होगा। पहले ऑप्शन को तोड़ते हैं, ऑप्शन नंबर ए को तोड़ते हैं। देखो ऑप्शन नंबर ए को तोड़ते हैं और डायरेक्ट तोड़ेंगे हम, है ना, क्योंकि इतना तो प्रैक्टिस करा दिया हूं। NH4OH को टूटता कैसे, देखो lambda M infinity NH4 plus lambda M OH minus के रूप में टूटेगा ना, प्लस यहां पे हो जाएगा lambda M NH4 plus lambda M Cl minus के रूप में टूटेगा, और यहां से घटेगा, है ना, क्या घटेगा यहां पे बताओ, lambda M H minus lambda M Cl. ये सबको तोड़ दिया मैंने इस तरह से, है ना, सी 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 सबका जवाब आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, इस तरह से तोड़ दिया मैंने। लेकिन जब इसको तोड़ेंगे ना, देखो क्या आ रहा है, देखो ये Cl minus इस Cl plus से कट जाएगा और H plus कहीं नहीं कट रहा है, और ये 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 वैल्यू नहीं आ रहा जो होना चाहिए, कट पिट का हमें ये मिलना चाहिए था, यानी कि पहला ऑप्शन गलत हो गया, पहला ऑप्शन सही नहीं, क्योंकि कट पिट के हमको ये मिलना चाहिए था, सब कट जाना चाहिए था, केवल यही बचना चाहिए था। तो पहला ऑप्शन गलत है, पहला ऑप्शन सही नहीं है। अब दूसरे ऑप्शन की तरफ चलते हैं, इसको रब करते हैं।
दूसरे ऑप्शन को तोड़ने का मैं अब सटीक तरीका आपको बता रहा हूं, एकदम आंख देख के तोड़ सकते हो। देखो NH4Cl है, यहाँ पे NaOH है और यहाँ पे NaCl है। अच्छा जी देखो यहाँ पे ध्यान दो, मैं ऑप्शन से ही तोड़ने सिखा रहा हूं आपको। देखो Na है, Na है बाबू, Na है, Na है, कौन है बाबू? Na है और Na है। यहाँ पे Na है वो भी माइनस में, ये माइनस Na होगा और ये प्लस Na है, तो Na Na से कट जाएगा, लेकिन ये Cl जो है इससे कट जाएगा, और जब Cl Cl से ही कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा क्या? NH4OH बचेगा, है ना? बचेगा कि नहीं बचेगा बताओ भाई, ध्यान दो इधर, समझ में आया कि नहीं बात आया? हाँ? सही है कि नहीं बात बताओ। देखो मैं तोड़ देता हूं, देखो मैं लैम्डा सैम्डा नहीं लिखता हूं, लैम्डा सैम्डा लिखने में टाइम वेस्ट होता है, मैं डायरेक्ट तोड़ के दिखा देता हूं। देखो आपके सामने NH4 है और Cl है, ये टूटेगा तो ऐसे टूटेगा, ठीक है। और यहाँ पे NaOH है, आपके सामने Na है और OH है, और ये यहाँ पे NaCl है, माइनस Na हो जाएगा, क्योंकि माइनस है यहाँ पे इसलिए माइनस लिख रहे हैं, माइनस Cl हो जाएगा। देखो सीधी सी बात है, ये गुणा भाग की तरह है, ये Cl Cl से कटेगा, Na Na से कटेगा, बचेगा क्या? NaOH बचेगा। यह NH4 है और यह OH है, ये क्या हो जाएगा? NaOH, NH4OH बन जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखो इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, और मेनली यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको तोड़ने आना चाहिए, तोड़ के जोड़ के निकाल सकते हो, ठीक है। बी वाला होगा, बीबी वाली होगी, है ना। इस तरह से तोड़कर आप निकाल के आंसर दे सकते हो, ये एक तरीका है इस क्वेश्चन को करने का। लेकिन एग्जाम में कभी-कभी एग्जामिनर इससे हाईएस्ट चला जाता है, और कभी-कभी एग्जामिनर हाईएस्ट जाता है ना, तो चीजों को थोड़ा ब्रॉड करके आपके एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लेता है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है। मैं दिखा रहा हूं, ये करने ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है। आपके सामने अनंत तनुता पे दे रखा है HCl का, NaCl का और CH3CONa का, पूछ रहा है एसिटिक अम्ल का समतुल्य चालकत्व पूछ रहा है, एसिटिक अम्ल का चालकत्व पूछ रहा है। कितना गंदा काम दे रखा है आपके सामने, किसका किसका दे रखा है बताओ, आपके सामने किसका किसका दे रखा है बताओ, किसका किसका दे रखा है आपके सामने बताओ, आपके सामने दे रखा है, लिखो सबको जिसका जिसका दे रखा है। आपको लैम्डा यम इंफिनिटी ना, तनुता लैम्डा यम का वैल्यू दे रखा है, HCl का दे रखा है, कितना दे रखा है भाई, HCl का कितना दे रखा है, तीन सौ अस्सी पॉइंट फाइव, तीन सौ अस्सी पॉइंट फाइव, और NaCl का दे रखा है एक सौ नौ पॉइंट एट, NaCl लैम्डा एम NaCl का दे रखा है कितना, 109.8, ठीक है। और ये CH3CONa का दे रखा है कितना, लैम्डा एम CH3CONa का दे रखा है कितना बताओ, 78.5 दे रखा है। अब आपसे पूछ रहा है एसिटिक अम्ल के समतुल्य चालकत्व या अनंत अनुताप क्या होगा, यानी आपसे पूछ रहा है इसमें कि CH3COH का कितना होगा। एसिटिक अम्ल का यही फार्मूला होता है, एसिटिक, एसिटिक अम्ल का यही फार्मूला होता है, यही है एसिटिक अम्ल। इसका पूछ रहा है आपसे, दे रखा है इन सभी का, अब पूछ रहा है एसिटिक अम्ल का। इसका मतलब हम लोग एसिटिक अम्ल इन सभी का यूज करके प्राप्त कर सकते हैं। कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इसका आसान तरीका है। एसिटिक अम्ल हम लोग कैसे लिख सकते हैं, बहुत आसान है। देखो CH3COOH ये एसिटिक अम्ल है, इसको प्राप्त करने के लिए ध्यान देना इधर भाई, अगर ध्यान नहीं दोगे तो चीजें नहीं समझ में आएंगी। मैं सीरियसली बोल रहा हूं यार, सीरियसली बोल रहा हूं, आप लोग ध्यान क्यों भटकाते हो इधर उधर, ध्यान देना इधर, उसके बाद कमेंटबाजी करना। एक ही स्टेप है, समझ गए तो काम हो जाएगा एक स्टेप में। देखो यहां पे हमें CH3COH चाहिए, मतलब हमें CH3COH, हमें मतलब कि ये चाहिए, ये चाहिए, इसलिए मैं इसको पहले लिखता हूं। देखो CH3COH हो गया, नहीं सॉरी Na हो गया, लेकिन इसके साथ Na आ गया है गंदगी के रूप में। इस Na को निकालना है तो Na को निकालने के लिए हम अगर NaCl को माइनस कर देंगे तभी तो निकलेगा Na, है ना। लेकिन इसको माइनस करने से पहले हमें एक चीज और देखना पड़ेगा कि हमें H भी चाहिए, है ना, H भी चाहिए। H कहां है, इसमें H है, तो इसको भी जोड़ देंगे हम, जोड़ो HCl हो जाएगा। अब हमें ध्यान देना, हमें तो चाहिए क्या क्या, जैसे मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान देना, इधर फोकस करना। देखो हमें चाहिए CH3COOH, जिसके दिमाग में आ रहा है सर माइनस कैसे आया, तो भाई माइनस ऑलरेडी दे रखा है ऑप्शन में। देखो ध्यान से, कहां है क्वेश्चन, देखो बाबू ये क्वेश्चन के ऑप्शन में माइनस दे रखा है और माइनस इसलिए आया, आप लोग क्वेश्चन देखते नहीं हो इसलिए आपको दिक्कत आता है। माइनस ऑलरेडी दे रखा है इसलिए ऐसे आया, है ना? ठीक है, बात समझ में आई क्या? माइनस दे रखा है इसलिए आया, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन जो डिस्कस कर रहे हैं इस पे चलते हैं। हमें चाहिए CH3COOH, जिसमें पहले CH3COOH में पहला CH3COOH इसको लिख के हमने प्राप्त कर लिया। अब H प्राप्त करने के लिए HCl लिख देते हैं, प्लस HCl लिखते हैं, प्लस क्या करते हैं, यह H प्राप्त करने के, अरे यार यह H प्राप्त करने के लिए हम यहाँ पे HCl लिखते हैं। जब HCl लिख दिया मैंने तो ध्यान देना इधर, है ना। अब इसमें से हम लोग कुछ घटाएंगे। क्यों घटाएंगे? क्योंकि देखो इसमें ये फालतू का आ गया Na और यहां से ये फालतू का आ गया ये Cl, ये दोनों फालतू का आ गया, तो हम यहां से ये NaCl वाले को घटा देंगे तो इसमें से NaCl निकल जाएगा बाहर, बचेगा क्या? हमने CH3COH बचेगा। बस इन सभी का वैल्यू रख देना, आंसर आ जाएगा। कुछ नहीं करना आपको इस क्वेश्चन को करने के लिए। यहाँ पे देखो इसका वैल्यू 78.5 इसका वैल्यू रख देना, प्लस में HCl का वैल्यू तीन सौ अस्सी पॉइंट तीन सौ अस्सी पॉइंट फाइव इसका वैल्यू रख देना, माइनस कर देना एक सौ नौ पॉइंट एट कर देना, आंसर आ जाएगा। काफी लोगों का आंसर आने लगा है, है ना। बस ऐसे ही करके आप क्वेश्चन का आंसर ला सकते हो ऐसे क्वेश्चन का। लेकिन हाँ एक चीज ध्यान रखना, एग्जाम में जब करना ना, इसके आगे आगे लैम्डा लैम्डा लगा देना, ठीक है, लैम्डा लैम्डा लगा देना, ठीक है, तभी सही होगा, अन्यथा फिर गलत हो जाएगा ना। इसके सभी के आगे लैम्डा लैम्डा रहेगा। कुछ बातें दिमाग के नीचे उतरी हैं कि नहीं उतरी हैं? हमें तो चाहिए था C H three C O H, हमने इसलिए पहले इसको रखा फिर इसको रखा, यहां से C H three C O H O ले लिया और यहां से एच ले लिया, और फालतू के यहाँ पे एन ए और यहाँ पे सी एल, ये दो चीजें फालतू की हैं इसलिए एन ए सी एल को निकाल दिया यहां से। चीजें क्लियर हुई या नहीं हुई, ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। अब बाकी मैं सभी क्वेश्चंस होमवर्क के रूप में देने वाला हूं, खुद से करके ट्राई करना आप लोग, ठीक है, है ना। नहीं समझ में आया तो एक बार और देख लेना, और नहीं समझ में आया तो छोड़ भी देना, कोई जरूरी नहीं है समझना सभी को, है ना, कोई जरूरी नहीं सभी को समझे, सभी लोग समझे, है ना, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि सभी को आ जाए, <laughs> लेकिन मेरी कोशिश है कि एक एक बच्चे को आ जाए, ठीक है। जब आप लोग फोकस करोगे तभी आने के लिए थोड़ा सा क्लियर करना है। काफी लोगों को क्लियर हो चुका है, मुझे खुशी आ रही, काफी कमेंट में सभी का आ रहा है कि हाँ क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है और क्लियर है, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन ट्राई करना अपने से, ये क्वेश्चन अभी मैं कराऊंगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक विद्युत अपघटन पे। ये सब, ये सब क्वेश्चन ट्राई करना, ठीक है। अब बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ट्राई कर लेना, ठीक है, है ना। एन ए बी आर का प्राप्त करना है, और तो मैं इसको थोड़ा सा और आपको बता दूं, ठीक है। देखो यहाँ पे एन ए बी आर को प्राप्त करना है, एन ए बी आर को कैसे प्राप्त करोगे, है ना, है ना, है ना, एन ए बी आर का प्राप्त करना है यहाँ पे। कहो तो मैं एन ए बी आर का एक एग्जांपल के तौर पे बता देता हूं कैसे आएगा। देखो डायरेक्ट मैं आपको समझा रहा हूं। देखो यहाँ पे हमें एन ए बी आर का प्राप्त करना है और यहाँ पे एन ए सी एल दे रखा है, के सी एल और के बी आर और के सी एल दे रखा है, मतलब हमें दे रखा है क्या क्या दे रखा है। चलो एक बार और प्रैक्टिस करा देता हूं, जिसको नहीं समझ में आया एक बार और ट्राई करो, समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। देखो हमें दे रखा है एन ए सी एल दे रखा है, के बी आर दे रखा है। देखो मैं बस ट्रिक बता देता हूं क्या होगा, बाकी जोड़ घटाव तो आप खुद से करिएगा। के सी एल दे रखा है और हमें प्राप्त करना है किसका, N A B R. N A B R लाना है। एन ए बी आर कैसे लाएंगे? सबसे पहला काम हमें एन ए लाना होगा। एन ए हम कहां से लाएंगे बाबू? एन ए हम लोग लाएंगे यहां से, इसे एन ए लाएंगे, यानी हम लोग यहां पे एन ए सी एल लिखेंगे, ठीक है। अब हमें बी आर लाना है। बी आर कहां से लाएंगे? बी आर बिहार से नहीं लाएंगे, बी आर भाभी के घर से तो नहीं लाएंगे, बी आर यहां से लाएंगे, यहां से के बी आर यहां से ला देंगे, ठीक है। और हमें यहाँ पे फालतू के क्या क्या चीजें आ गई, फालतू की क्या क्या चीजें हैं, तो एक सी एल फालतू का है, एक के फालतू का है, यानी सी एल और के फालतू का है, इसे घटा देंगे के सी एल, जो फालतू वाला चीजें के सी एल के रूप में निकल जाएगा। हाँ सीधी सी बात है, बाकी सबका वैल्यू दे रखा है, आंसर देकर निकाल देना। इतना आसान न्यूमेरिकल कोई नहीं कराता है बच्चों को। अरे बाबू अगर पढ़े रहोगे तो घाटा थोड़ी नहीं करेगा। एक बात ध्यान रखना, दिमाग को तेज करने का एक ही तरीका है, मैक्सिमम दिमाग पे लोड दो। इस माइंड को जितना हथौड़े मानोगे ना उतना ही दिमाग तेज होगा, ये बात ध्यान रखना सभी लोग। इसलिए आपको मैक्सिमम दिमाग पे लोड दो, आपके लिए सही रहेगा। क्वेश्चन करो, क्वेश्चन मजा आएगा, है ना। जब पढ़ने में मजा आने लगेगा ना तब, कब जब क्वेश्चन करने लगोगे तब। थियरी पढ़ने में मजा नहीं आता, मुझे भी पढ़ाने में मजा नहीं आता। नीट वगैरह पढ़ाना होता तो और मजे से पढ़ाता मैं, ठीक है ना। पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो, आप लोगों को पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। ये, ये सब क्वेश्चन है, कुछ प्रैक्टिस के लिए कर लेना आप सभी लोग। इसमें से काफी सारे क्वेश्चंस आप कर लोगे, है ना, काफी सारे क्वेश्चंस मैं करा चुका हूं। चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक, वैद्युत अपघटन पे, है ना। वैद्युत अपघटन की ओर चलता हूं, ठीक है। क्या होता है वैद्युत अपघटन? वैद्युत अपघटन, वैद्युत अपघटन, ठीक है। अब मुझे नहीं पता आंसर कितना आएगा, मैंने लगा के थोड़ी देखा है। देखना सभी लोग, वैद्युत अपघटन क्या होता है। वैद्युत अपघटन ध्यान देना, इलेक्ट्रोलाइसिस वह प्रक्रिया जिसमें लवण के गलित अवस्था में या जलीय विलयन में वैद्युत धारा प्रवाहित करके उसे विघटित, विघटित मतलब उसे तोड़ दिया जाता है, इस प्रक्रिया को वैद्युत अपघटन कहा जाता है।
हम्म, अरे आंसर देने के चक्कर में ना पड़ो, कहो तो स्टार्ट करूं। लिखना है लिख लो भाई, जिसको लिखना है लिख लो। कौन सा लिखोगे भाई? बहुत सारी चीजें लिखा दिया हूं, क्या लिखोगे बताओ, क्या लिखोगे? ये लिखना है, क्या लिखना है? ये लिखना है, कौन सा लिखोगे बताओ? लिख लेना पीडीएफ से बाद में, रोक के रोक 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 के वीडियो लिख लेना, पहले समझ लो, ठीक है। इसी को लिखना है, लास्ट में तो ये पढ़ाया मैं, लिख लो, लिखना है लिखना है कर रहे हो, लिख लो। स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए। चलो अब स्टार्ट करें विद्युत अपघटन। देखो देखो विद्युत अपघटन एक तरह की ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें हम लोग रासायनिक ऊर्जा, इसमें क्या होता है, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। पहली प्रकार विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। इसमें करते क्या है, कोई भी विद्युत अपघट्य है, जैसे आपको मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं एक विद्युत अपघटन के लिए, यहां पर एक मैं इस तरह से पात्र ले रहा हूं, इसमें एक इलेक्ट्रोलाइट्स यानी कि विद्युत अपघट्य डालता हूं NaCl। क्या डालता हूं? Na, ध्यान देना सभी लोग, NaCl डालना। और NaCl जब डाला, और जब NaCl मैंने डाला तो देखो ये दो इलेक्ट्रोड इसमें है, दो इलेक्ट्रोड, एक तो ये कलर का हो गया, एक रेड कलर का इलेक्ट्रोड डाल देता हूं, एक दूसरा रेड कलर, ये दो इलेक्ट्रोड यहाँ पे, ठीक है, ध्यान देना, है ना? ये दो इलेक्ट्रोड डाला। देखो विद्युत अपघटन में क्या होता है, इसमें हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, तो इसमें जो NaCl है ना अपने आयनों के रूप में टूट जाता है। यानी इसमें क्या होता है, ध्यान देना, इसमें जो NaCl है ना, NaCl है ना बाबू, ये टूट जाता है किसमें, अपने आयनों के रूप में। और NaCl टूटता है किसमें, Na प्लस में टूट जाता है और Cl माइनस में, अरे यार कहाँ है, Cl माइनस में टूट जाता है। और जो Na प्लस वाला होता है ना, ये जाता है कहीं पे, Na प्लस वाला भी जाता है कहीं पे, तो Na प्लस वाला जो है ना, ये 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 Na प्लस वाला एक इलेक्ट्रोड पे जाता है और Cl माइनस वाला एक इलेक्ट्रोड पे जाता है। कौन कहां पे जाता है ये डिपेंड करता है कौन क्या है।
बात समझ में आई क्या कुछ? ये टूटता किसमें है? NaCl और Cl, Na plus और Cl minus. क्यों टूटता है? क्योंकि इसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है। क्यों क्यों टूटता है? क्योंकि यहां से जोड़कर विद्युत धारा इसमें प्रवाहित किया जाता है। इसमें क्यों टूटता है? क्योंकि यहां से जोड़कर विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, है ना। तो यहां पे ध्यान देना, जो Na plus है यह आपका धनावेशित है और यह एक पे चला जाता। मान लो Na plus वाला ये टूटने के बाद इस पे चला गया, और Cl minus जो है ये टूटता है तो इस पे चला जाता, टूटता है तो इस पे चला जाता है ना। ध्यान देना इधर सभी लोग, इधर ध्यान देना, ध्यान दोगे इधर तो बढ़िया रहेगा आपके लिए, ठीक है। देखो Na plus एक पे चला जाता, Cl minus एक पे चला जाता है। देखो एक चीज जान दो, इसमें ये दोनों दो डाला गया ना, इसे हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोड। हालांकि इलेक्ट्रोड के बारे में हम लोग आगे बहुत अच्छे से समझेंगे। इसमें ये दोनों दो डाला गया है, इसे क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इलेक्ट्रोड कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। और ये इलेक्ट्रोड जो होता है दो प्रकार का होता है, एक होता है एनोड, एक होता है कैथोड। आगे आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। अभी विद्युत अपघटन पढ़ाना है, क्योंकि इस चैप्टर में दो ही चीज महत्वपूर्ण है। एक तो कोलराउश का नियम जो हमने पढ़ लिया, जो कि विद्युत अपघटन संबंधित, अब हम फैराडे का नियम पढ़ेंगे। तो फैराडे का नियम इंपॉर्टेंट, ये विद्युत अपघटन इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फैराडे के नियम पढ़ाने के लिए आपको विद्युत अपघटन पढ़ाना हो तभी तो समझ में आएगा, नहीं तो कहां समझ में आएगा, ठीक है। फिर से समझना सभी लोग, मैं इसको पूरा डिलीट कर दे रहा हूं ना, मैं पूरा डिलीट करके फिर से चीजों को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं आपके सामने, आपके लिए, ठीक है। आपके सामने आपके लिए एक यह आपका एक डब्बा है जिसमें दो इलेक्ट्रोड डाले हैं। एक इलेक्ट्रोड यह है, इसको मान लो ये कलर दे दो, और दूसरा इलेक्ट्रोड ये डालो, ठीक। इलेक्ट्रोड ये है, दूसरा इलेक्ट्रोड इसको मैंने डाल दिया, ठीक है। और इसमें हमने क्या डाला ना, इसमें डाल दिया हमने NaCl डाला। जब NaCl डाला तो NaCl टूट गया। इसमें हम लोग यहां से जोड़ के विद्युत धारा प्रवाहित करवाए, यहां से जोड़ के विद्युत धारा प्रवाहित कराए। जब यहां से जोड़ के विद्युत धारा प्रवाहित कराए तो Na plus और Cl minus में टूट गया NaCl। अब ध्यान दो, अब ध्यान दो, Na plus जो है ना बाबू, ये कहां पे जाएगा? ये मान लो यहां पे चला गया, और Cl minus जो है ये यहां पे, मान लो, एक मिनट, Cl minus को दूसरे कलर से करता हूं, Cl minus यहां पे चला। जो मैं चीज बताने जा रहा हूं, बताने चाहता हूं, उस चीज को थोड़ा सा ध्यान देना सभी लोग, थोड़ा सा ध्यान देना, बहुत अच्छी बात है। ये NaCl का इसमें विलयन है, ये पानी है NaCl, इसमें NaCl नमक है। क्यों टूटा? क्योंकि हमने यहां से प्लस माइनस करके विद्युत धारा प्रवाहित किया। क्या दिया? विद्युत धारा प्रवाहित की, इसलिए ये टूटा। विद्युत धारा प्रवाहित की इसलिए ये टूट गया। किसमें टूटा? अपने आयनों के रूप में टूटा। क्यों टूटा? क्योंकि हमने इसमें क्या धारा का प्रवाहित किया था? विद्युत धारा प्रवाहित किया था। अब देखो भाई, ये अपने मनमौजी नहीं है कि NaCl यहां चले जाएगा, Na वहां चले जाएगा और Cl minus यहां चला जाएगा। इसके जाने का एक पैटर्न होता है। पैटर्न यह होता है कि इसमें जो Cl minus होता है, है ना, जो Cl minus होता है यह कहां जाता है? माइनस वाला जो होता है एनोड पे जाता है और प्लस वाला जो होता है कैथोड पे जाता है, है। यानी कि ये माइनस वाला इस पे जा रहा है तो ये क्या है? एनोड है, और ये क्या है? कैथोड है। नहीं समझ में आया भाई? कैथोड है। माइनस वाला इस पे क्यों गया? क्योंकि यहां पर हमने इसको प्लस चार्ज दे रखा था, इसीलिए तो माइनस वाले को अपने ओर खींच गया, है ना। तो इलेक्ट्रोड क्या होता है इसके बारे में आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम बता रहे हैं एक धातु की छड़ की होती है, आवेशित छड़ होती है, उसी को इलेक्ट्रोड कहते हैं। और ये इलेक्ट्रोड हमने एक सेल में डाला, मतलब एक बैटरी में एक इस डाला, इसमें इसमें NaCl का विलयन डाला। NaCl के विलयन डालने के बाद NaCl टूट गया विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, है ना, विद्युत धारा प्रवाहित करने में टूटा, है ना, विद्युत धारा प्रवाहित करने में टूटा। तो Na जो है यहां पे गया, Cl यहां पे गया। Na कहां पे गया? Na cathode पे गया। क्यों? क्योंकि Na होता है प्लस इसलिए, और Cl minus होता है इसलिए एनोड पे गया। बात अभी कुछ भी नहीं समझ में आई तो कोई दिक्कत नहीं, समझने की समय लगेगा थोड़ा सा कि ये नहीं है। आप ABCD क ख ग घ एक दिन में नहीं सीखे थे, अपनी वो औकात जान लो, कच्छा शिशु वाला जो गधैया वाला है ना, तो एक दिन में तो नहीं सीखे थे, तो ये भी चीजें नहीं है तो हो सकता है सीखने में दिक्कत आए। तो ध्यान देना, ध्यान देना, कैथोड वाले पे हमने बैटरी का माइनस सिरा लगाया है, तभी तो यहां पे माइनस है और यहां पे प्लस। ये प्लस वाला जो है ना एनोड पे लगा है, माइनस वाला जो है कैथोड पे लगा है। और ये जो Na है जो कि प्लस है, ये कैथोड पे जा रहा है, Cl minus anode पे जा रहा है। कैथोड पे बैटरी का माइनस सिरा लगा है, और चूंकि ये पूरा कैथोड माइनस है तभी तो प्लस को आकर्षित कर रहा है। ये पूरा कैथोड क्या है? माइनस है, है ना, तभी तो ये Na को आकर्षित कर रहा है। और Cl plus है, ये पूरा एनोड प्लस है, तभी तो Cl को आकर्षित कर रहा है, करता क्यों? तभी तो Cl को आकर्षित किया, तभी तो Cl को आकर्षित किया, नहीं तो करता क्यों? देखो हमा हमें ये सब पढ़ाने की कोई जरूरत नहीं, मुझे पढ़ाना है फैराडे का नियम, लेकिन हाँ ये चीजें नहीं आएंगी तो फैराडे का नियम नहीं कर पाओगे। हम्म, बात समझ में आई क्या बताओ? तो हमें थोड़ा सा परिभाषा लिख देते हैं कि विद्युत अपघटन होता क्या है। देखो विद्युत अपघटन क्या होता है? विद्युत अपघटन वह प्रक्रिया है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करके किसी भी विद्युत अपघट को वियोजित किया जाता है, हम्म, है ना। विद्युत लिख देना सभी लोग, विद्युत अपघटन वह प्रक्रिया है, वह प्रक्रिया है जिसमें विद्युत धारा, जिसमें क्या करते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करके, प्रवाहित करके, करके जो विद्युत धारा प्रवाहित करके किस क्या करते हैं हम लोग ना, प्रवाह से या प्रवाहित करके विद्युत अपघट्य को विघटित करते हैं। विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य क्या है यहाँ पे, NaCl है। तो देखो मैं अपने शब्दों में लिखवाया हूं, वो क्या करते हैं, आयनों के रूप में या आयनों, आयन रहने दो, को विघटित करते हैं या वियोजित करते हैं, वियोजित करते हैं, तब तो अच्छा रहेगा ना। क्या करें, विघटन, विद्युत अपघट को विघटन करते हैं। या मैं अपने शब्दों में लिखवा है, बुक में नहीं दिया हुआ, ठीक है। विद्युत अपघटन क्या है, वह प्रक्रिया है जिसमें, जिसमें विद्युत धारा प्रवाह करके विद्युत अपघट को विघटन करते हैं, है ना। विद्युत अपघट को क्या करते हैं, विघटन करते हैं। हमने NaCl एक विद्युत अपघट लिया था, इसमें विद्युत धारा, ये NaCl क्या है एक तरह से विद्युत अपघट है, इसमें हमने विद्युत धारा प्रवाहित करके इस विद्युत अपघट को हमने विघटित कर दिया। किसमें तोड़ कर दिया सर जी, इसमें Na plus और Cl minus में कर दिया। Na plus कहां गया, कैथोड की तरफ, Cl minus कहां गया, एनोड की तरफ। एसीडीसी धारा के चक्कर में ना विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, एसीडीसी के चक्कर में ना पड़ो, ठीक है। बात समझ में आई क्या ना, बात कुछ समझ में आई क्या? ये यहां से कुछ बातें क्लियर हुई क्या, है ना? कुछ तो क्लियर हुई होंगी ना दिमाग में, कुछ तो सेट हुई होंगी, अच्छी बात है। चलो कुछ और पॉइंट जान लेते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें एक चीज होता है, क्या होता है, एक चीज होता है, कौन सी चीज होती है सर, मैं बता रहा हूं इसमें क्या होता है।
इसमें क्या होता है ना, इसमें क्या होता है, वियोजन लिख सकते हैं, विघटित लिख सकते हैं। अब ये अच्छी बात होती है, हमारे बच्चे हम ही को बता रहे हैं सर क्या लिख सकते हैं, भाई तोड़े हैं तो कुछ लिख सकते हैं ना, उसको विघटन लिख सकते हैं, वियोजन लिख सकते हैं। आप लोग खुद ही हिंदी जानते हो, मैं खुद ही हिंदी नहीं जानता हूं, ठीक है, क्या ही बताऊं, है ना। अब देखो इसमें एक चीज कर सकते हैं, यह लिख सकते हैं हम लोग कि विद्युत अपघटन में क्या होता है, विद्युत ऊर्जा जो है रासायनिक ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होती है, है ना, ना। इस प्रक्रम में क्या होती है, इस प्रक्रम में जो विद्युत ऊर्जा होता है, विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक रासायनिक ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होता है, के रूप में परिवर्तन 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 लिख सकते हैं। विद्युत ऊर्जा, मैंने यहां पे विद्युत ऊर्जा लगाया, ये टूट के रासायनिक ऊर्जा बना दिया, तो विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में परिवर्तन होता है। विद्युत ऊर्जा इस प्रक्रम में क्या होता है, आप लिख सकते हो, मैं विद्युत ऊर्जा पूरा लिख देता हूं, है ना, पूरा लिख देता हूं। इस प्रक्रम में लिख सकते हो यहाँ पे, इस प्रक्रम में, इस प्रक्रम में क्या होता है, विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में टूट जाता है ना, परिवर्तन होता है। और ये जो पूरी क्रिया जिसके अंतर्गत होती है उसे कहा जाता है क्या, विद्युत अपघटनी सेल। यानी ये डब्बा जो है ना, हमने देखते देखते ही आपके सामने क्या बना दिया, विद्युत अपघटनी सेल बना दिया, अपघटनी सेल बना दिया। यह प्रक्रिया जिसमें होती है उसको क्या कहा जाता है, विद्युत अपघटनी सेल कहा जाता है। यानी ये डब्बा क्या है आपके लिए, हमारे लिए विद्युत अपघटनी सेल है। ये डब्बा किस क्या है आपके लिए, हमारे लिए विद्युत अपघटनी सेल है ना, विद्युत अपघटनी सेल है, है ना। ये जो प्रक्रिया जिस डब्बे में होती है उसे विद्युत अपघटनी सेल कहते हैं। क्या कहते हैं इस डब्बे को, क्या कहते हैं, विद्युत अपघटनी सेल कहते हैं। कुछ क्लियर हुआ बात मेरी समझ में आई?
ये डायग्राम जो बना है ये विद्युत अपघटनी सेल का बना हुआ है। आपको पता चला इतना आसान होता है विद्युत अपघटनी सेल बनाना। एक सेल है, इसे कहते हैं विद्युत अपघटनी, है ना। यहां तक सभी को क्लियर है? बताओ। एनोड पर क्या जाता है? क्लोरीन जाता है, माइनस वाला जाता है। कैथोड पे क्या जाता है? प्लस वाला जाता है, सोडियम। क्लियर है सभी को? क्लियर है तो नोट कर लो फटाफट इसे। तो आगे की ओर चलते हैं हम लोग, इसके आगे की चीजें देखते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग आगे चलेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार हम आप सभी लोगों से आ, कुछ कंसेप्ट जो कि कक्षा ग्यारह में आप लोग पढ़ चुके थे, कक्षा दस में पढ़ चुके थे, कक्षा नौ में आप लोग पढ़ चुके थे, उन कंसेप्ट को रिवाइज कराना चाहूंगा। वह कंसेप्ट क्या है? ऑक्सीकरण तथा अपचयन से। मैं आपके भरोसे नहीं करूंगा, मैं खुद बताऊंगा, ठीक है। ऑक्सीकरण क्या होता है बताओ? ऑक्सीकरण किसे कहते हैं? ऑक्सीकरण किसे कहते हैं भाई बताओ, बताओ। ऑक्सीकरण में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन का निकलना। देखो ऑक्सीकरण का तो बहुत बड़ा आप लोग पढ़े हो कक्षा नौ में, मैं उतना नहीं बता रहा हूं, जितना मुझे जरूरत है यहाँ पे उतना ही बता रहा हूं। देखो इलेक्ट्रॉन का निकलना, का निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है, कहलाता है। इलेक्ट्रॉन का निकलना क्या कहलाता है? ऑक्सीकरण कहलाता है। जैसे आपके सामने एक रिएक्शन दे रहा हूं, जिंक, ये जिंक है, जिंक से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाए, जिंक से क्या हो जाए, एक इलेक्ट्रॉन या दो इलेक्ट्रॉन निकल जाए और ये जिंक हो जाएगा Z N two plus में, ठीक है। जब जिंक से दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है तो zinc Z N two plus में हो जाता है और ये क्रिया कहलाती है क्या? ऑक्सीकरण कहलाती है, ऑक्सीकरण कहलाती है, ठीक है। यही नहीं, आपको मैं बता रहा हूं, ध्यान देना, ये जिंक, जिंक है ना, यहां से जाएगा तो देखो Z N two plus plus two electron है ना, Z N two plus plus two electron, इधर जाके प्लस टू में हो जाएगा। तो ये भी आप तरह इस ऑक्सीकरण को इस तरह से भी लिख सकते हैं। ये कक्षा ग्यारह नौ में पढ़े होंगे आप लोग, हाँ? ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कटता वो भी कर सकते हो, है ना। चलो आगे चलते हैं, हम लोग अपचयन के बारे में जानते हैं। अपचयन क्या होता है? बहुत आसान होता है अपचयन की क्रिया, इसमें कुछ नहीं करना होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन का जुड़ता है, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना अपचयन कहलाता है, अपचयन कहलाता है।
कहलाता है। इसमें क्या होता है ध्यान से देखना है, इलेक्ट्रॉन का जुड़ाव होता है। जैसे आपके सामने कॉपर टू प्लस है, इसमें से दो इलेक्ट्रॉन अगर कॉपर ले लेगा, जुड़ जाएगा तो कॉपर जीरो में आ जाएगा। बात समझ में आया है ना। इसका यहाँ पे कॉपर का क्या हुआ है, अपचयन हुआ है, अपचयन हुआ है। कॉपर का क्या हुआ है, अपचयन हुआ है, है ना। हाँ, वो ऑक्सीजन वाला परिभाषा आप लोग याद रखो, नहीं आएगा, कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरी नहीं है ऑक्सीजन वाला परिभाषा, आप इस परिभाषा पे डिपेंड रहो, ठीक है। ये, ये इससे आपका कभी यहाँ के क्वेश्चंस लगेंगे, हम्म, इससे आपका क्वेश्चंस यहाँ के लगेंगे। अच्छा जी, इन दोनों रिएक्शन को अगर एक साथ लिख दिया जाए तो उस रिएक्शन को कहा जाता है रेडॉक्स अपक्रिया। रेडॉक्स अपक्रिया क्या कहा जाता है, रेडॉक्स अपक्रिया, रेडॉक्स अपक्रिया। रेडॉक्स अपक्रिया क्या होता है, है ना। इसमें देखो, इसमें क्या होता है, ऑक्सीकरण तथा अपचयन दोनों साथ साथ होता है। इसमें ऑक्सीकरण तथा अपचयन दोनों क्या होता है, साथ साथ होता है रेडॉक्स अपक्रिया में। इसमें देखो, इसमें दोनों रिएक्शन को एक साथ लिख दे, Z N plus C U two plus gives out Z N two plus plus C U, ये क्या हो जाएगा, रेडॉक्स अपक्रिया हो जाएगा। जिसमें देखो यह जो जेड एन है इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, है ना, ठीक है। और ये जो कॉपर है इसका क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, अपचयन हो रहा है, है ना, है ना। इसे क्या कहा जाता है, रेडॉक्स अपक्रिया कहा जाता है। नोट कर लो इसे सभी लोग, फिर हम लोग आगे की ओर चलते हैं। इसका पूछा नहीं जाएगा लेकिन इसका यूज पड़ेगा आगे आप लोगों को, इसे भी नोट कर लो आप लोग, फिर चलते हैं आगे की ओर। चलिए भाई, अब ध्यान देना, हम आपको कुछ चीजें बताने जा रहे हैं, ठीक है। देखो फिर से आते हैं अपने टॉपिक पर, है ना। अपने टॉपिक का मतलब कहाँ पे, अपने आ, जो पढ़ रहे थे हम लोग विद्युत अपघटन पे। विद्युत अपघटन ही सेल है यह, इसमें हम लोग इलेक्ट्रोड एनोड कैथोड डाल देते हैं। यह एनोड है, ये कैथोड है।
है ना, ये एनोड है, ये कैथोड है। हम्म? एनोड में देखिए ये, आ, मतलब यहाँ पर अगर NaCl डालते हैं तो ध्यान देना यहाँ पे, या ये Cl minus जो है, Cl minus कहाँ पे जाएगा, एनोड पे जाएगा, है ना, इधर जा रहा है। और Na plus जो है ये कहाँ पे जा रहा है, कैथोड पे जा रहा है, यहाँ पे जा रहा है। यह आपका क्या है, कैथोड है, यह आपका क्या है, एनोड है। ठीक है, मेरे कहने का मतलब यह है कि कैथोड पे जो क्रिया होती है और एनोड पे जो क्रिया होती है उसको हम लोग लिखेंगे। जैसे आपका NaCl का, NaCl जब इसका विद्युत अपघटन होता है तो Na plus और Cl minus में होता है इसका विद्युत अपघटन। अब ध्यान देना यहाँ पे ये जो Cl minus है, ये जो Cl minus है ये टूटता है, है ना, ये टूटता है। और Cl minus किसमें टूटता है, एक बटे दो Cl two plus electron में। अब ये बताओ यहाँ पे क्या हो रहा, ऑक्सीकरण या अपचयन। इसी तरह से यहाँ पे ध्यान देना, Na जो है सोडियम जो है, Na जो है सोडियम, ये भी एक इलेक्ट्रॉन लेता है, है ना, और ये टूटता है Na plus में, ठीक है। यहाँ पे बताओ किसमें आयनो, तो किसमें ऑक्सीकरण हो रहा है, किसमें, सॉरी किसमें अपचयन हो रहा है। यहाँ पे बताओ किसमें ऑक्सीकरण हो रहा है, किसमें अपचयन हो रहा है, बताओ। हाँ? ना, किसमें ऑक्सीकरण हो रहा है, किसमें अपचयन हो रहा है। देखो इसमें यहाँ पे जो हो रहा है, ये जो हो रहा है क्रिया, इसमें एक तरह से ऑक्सीकरण हो रहा है, क्योंकि देखो माइनस से जीरो में जा रहा है। इसमें ऑक्सीकरण में एक चीज आप लोग पढ़े होंगे, ऑक्सीकरण संख्या में क्या होता है, वृद्धि होती है, है ना। यहाँ पे माइनस वन ऑक्सीकरण संख्या था, यहाँ पे जीरो ऑक्सीकरण संख्या हो जा रहा है। ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि होती है, ऑक्सीकरण में आप लोग पढ़े होंगे, तो यहाँ पे ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है। और इसमें देखोगे तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्लस में था, ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन था, और यहाँ पे आके जीरो हो गया, मतलब यहाँ पे कमी हो रही है ऑक्सीकरण संख्या में, है ना, प्लस से जीरो हो गया, है ना, एक तरह से कमी हो रही है। यहाँ पे क्या वृद्धि हो रही है और यहाँ पे कमी हो रही है। देखो माइनस क्यों के पास कर्जा में रहे, क्यों कर्जा में रहे भाई, उसके पास जीरो हो जाए कर्जा, तो उसकी पैसा में वृद्धि होगा तभी तो जीरो होगा। यहाँ पे माइनस से जीरो हुआ, एक माइनस मतलब कर्जा में था, ये जीरो हुआ, तो इसका मतलब यहाँ पे ऑक्सीकरण हुआ और यहाँ पे अपचयन हुआ है, अपचयन हुआ है। मेरे कहने का मतलब यह है कि जो ऑक्सीकरण क्रिया होती है यहाँ पे, यह जो क्लोरीन का होता है और क्लोरीन का जो ऑक्सीकरण होता है यह एनोड पर होता है। कहां पे? एनोड पर, है ना। और अपचयन क्रिया जो होती है यहाँ पे सोडियम का होता है अपचयन, और सोडियम का जो अपचयन होता है ये कहां पे होता है? कैथोड पे होता है, कैथोड पे होता है, कैथोड पे होता है।
अरे बात समझ में आई क्या? हाँ बात समझ में आई क्या? आपको याद रखना पड़ेगा कि एनोड पर ऑक्सीकरण और कैथोड पे अपचयन होता है। किसमें? यह विद्युत अपघटनी सेल में। यह विद्युत अपघटनी सेल है। ये क्या है? विद्युत कौन सा सेल है? यह है विद्युत सेल है। ये क्या है? विद्युत अपघटनी सेल है। आई बात समझ में क्या? हम्म? इसे लोन ट्रिक से भी याद कर सकते हो, लेकिन लोन ट्रिक यहाँ पे याद करोगे तो आगे दिक्कत होगा ना। अब जिसके दिमाग में नहीं आ रहा कि एनोड क्या होता, तो मैंने इसको यहाँ पे एनोड कैथोड के बारे में बहुत अच्छा से समझा दिया था, तब मैं आपको यहाँ तक बता रहे हैं। चलो अब नेक्स्ट लिखते हैं हम लोग कि विद्युत अपघटनी, विद्युत अपघटन को प्रभावित करने वाले कारक। यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। क्या लिखना हमको? विद्युत अपघटन, विद्युत अपघटन जो होता है, अ, निम्न कारकों पर निर्भर करता है, निर्भर करता है, निम्न कारकों पे निर्भर करता है, जिसमें पहला कारक है, लिखना सभी लोग, जिसमें पहला कारक है, पहला कारक क्या है बताओ? विद्युत अपघट के प्रकृति पर। हम्म? पहला कारक क्या है? विद्युत अपघट्य की प्रकृति पर। भाई कौन सा विद्युत अपघट्य आप यूज कर रहे हो उस पर भी डिपेंड करता है। दूसरा कारक यह आती है यहाँ पे विद्युत अपघट्य की सांद्रता पर, विद्युत अपघट्य की सांद्रता पर, विद्युत अपघट्य की सांद्रता पर। तीसरा कारक यहाँ पे यह है कि प्रभाव, प्रभावित, प्रवाहित आवेश घनत्व की दिशा पर, प्रवाहित आवेश घनत्व की दिशा पर, प्रवाहित आवेश घनत्व की दिशा पर। चौथा कारक लिखना सभी लोग, है ना, इलेक्ट्रोड की प्रकृति पर इस पे निर्भर करता है। इन सभी चीजों पे यह निर्भर करता है क्या, विद्युत अपघट्य की जो हो, जो होता है कारक। ठीक है, हो गया, नोट करो इसे। अब आगे सभी लोग हेडिंग डालिएगा, विद्युत अपघटन का उपयोग या फिर विद्युत अपघटन का उपयोग कहाँ कहाँ पे किया जाता है, किस काम का है विद्युत अपघटन मानव जीवन में। तो हेडिंग डालिएगा विद्युत अपघटन का उपयोग। उपयोग का मतलब कि किस काम का है विद्युत अपघटन, यह आपको जानकारी लेना है। सबसे पहला उपयोग जो कि मोस्टली किया जाता है धातुओं को संक्षारण से बचाने के लिए। सबसे पहला उपयोग क्या होता है, धातुओं के संक्षारण से बचाने के लिए। धातुओं, धातुओं के संक्षारण से बचाने के लिए क्वेश्चन पूछा नहीं जाता तब वो हम लिखवा दे रहे हैं लिए पहला उपयोग किया जाता है। दूसरा उपयोग यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोग है कि जल के विद्युत अपघटन में यह जल, जल जो होता है, जल जैसे हाइड्रोजन का निर्माण जहां पे करना होता है, है ना, जहां पे भी हाइड्रोजन का निर्माण करना होता है वहां पे जल का क्या किया जाता है, जल का विद्युत अपघटन, जल का विद्युत अपघटन द्वारा हाइड्रोजन गैस के निर्माण, गैस का निर्माण, जल का जो विद्युत अपघटन किया जाता है उसमें हाइड्रोजन गैस का निर्माण किया जाता है। जल के विद्युत अपघटन द्वारा हाइड्रोजन गैस का निर्माण, मतलब एच टू ओ जैसे आपका जल है, इसका जब विद्युत अपघटन करेंगे तो एच प्लस और ओ एच माइनस बनेगा। और इसमें अगर पूछ दे आपसे कि कैथोड पर एनोड पर यानी ऑक्सीकरण होने वाली कैथोड पर कौन सी क्रिया होगी, तो कैथोड पे देखो, कैथोड पर हाइड्रोजन बनता है।
कैथोड पे बनता है। और कैथोड पे होगा क्या, एक बटे दो एच टू ना, प्लस टू इलेक्ट्रॉन लेगा, ठीक है, है ना, और ये बना देगा H two gas, H two gas बना देगा, गैस बना देगा। हम्म? और इसका उपयोग है ना आ, बहुत ज्यादा उपयोग किया जाता है। आप लोगों के सिलेबस में एक चैप्टर था, है ना, उस जगह अभी भी है, वह चैप्टर का नाम है विद्युत शोधन वाला जो है ना, जिसमें हम लोग शोधन करते हैं। तो कम क्रियाशील धातुओं का शोधन करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। कम क्रियाशील धातुओं का शोधन करने में, कम क्रियाशील धातुओं का शोधन करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। कम क्रियाशील धातुओं का हम लोग शोधन करेंगे, इसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कम क्रियाशील धातु कौन होता है, जैसे सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, एयू मतलब गोल्ड होता है, है ना, पीबी हो गया, इन सभी धातुओं के शोधन में भी इसका उपयोग किया जाता है, है ना। बात समझ में आई क्या, बताओ, यहां तक क्लियर है सभी को? और एक दो क्रिया इसमें और होता है, जैसे आपको डी टू ओ, डी टू ओ भारी जल जिसे कहा है, डी टू ओ के बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है, है ना, समझे। और विद्युत लेपन में भी इसका उपयोग किया जाता है, विद्युत लेपन में, लेपन में भी इसका उपयोग किया जाता है, विद्युत लेपन में भी इसका उपयोग किया जाता है, समझे, है ना, बात समझ गए। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे विद्युत अपघटन संबंधित फैराडे का नियम, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हेडिंग डालना, विद्युत अपघटन संबंधित फैराडे का नियम, विद्युत अपघटन संबंधित फैराडे विद्युत अपघटन संबंधित फैराडे का हेडिंग हो गया। सोडियम क्या है? सोडियम एक धातु होता है बाबू, है ना। विद्युत लेपन मतलब कि किसी पे विद्युत द्वारा लेपन किया जाता है, बहुत धातुओं पे, उस तरह से विद्युत लेपन ही कहते हैं उसको, ठीक है, है ना। इसे नोट कर लो, फिर आगे चलते हैं हम लोग। हो गया सभी का? तो ध्यान देना, माइकल फैराडे एक साइंटिस्ट थे, कौन? माइकल फैराडे, माई माइकल फैराडे एक साइंटिस्ट थे, कौन? माइकल फैराडे, ठीक है। माइकल फैराडे ने 1834 ईस्वी में, कब? 1834 में विद्युत अपघटन कराया। विद्युत अपघटन कैसे होता है आपको इतना पता है कि विद्युत अपघटन में इस तरह से एक पात्र होता है जिसमें हम लोग भर देते हैं क्या? विद्युत अपघट्य। ये विद्युत अपघट्य ही भरे हैं, विद्युत अपघट्य भरे हैं। तो विद्युत अपघट्य में दो इलेक्ट्रोड होता है, इस तरह से इलेक्ट्रोड होता है, और इस इलेक्ट्रोड पर हम लोग क्या करते हैं, इस इलेक्ट्रोड पर हम लोग क्या करते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, है ना। इलेक्ट्रोड पर क्या करते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। इलेक्ट्रोड में हम लोग क्या करते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। बात समझ में आ रही है क्या, है ना, समझे? इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। यहाँ पे जो विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, मान लो यहाँ पे जो विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, है ना, इस विद्युत धारा के प्रवाह की वजह से इस पे कुछ पदार्थ यहाँ पे जो है विक्षेपित हो जाते हैं नीचे की साइड में। तो विद्युत धारा जो प्रवाहित किया उसमें और जो नीचे पदार्थ ये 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 इलेक्ट्रोड से जो पदार्थ निक्षेपित हुए थे, विक्षेपित हुए थे, जो पदार्थ का मतलब निक्षेपित हुआ था, उस पदार्थ के मात्रा के बीच में संबंध उन्होंने बताया ये अपने नियमों में। उन नियमों को क्या कहा जाता है? माइकल फैराडे का नियम कहा जाता है या फैराडे का नियम कहा जाता है। हाँ, बात समझ में आई क्या? माइकल फैराडे के नियम में क्या हुआ? 1834 ईस्वी में माइकल फैराडे ने विद्युत अपघट की क्रिया कराई और प्रवाहित धारा तथा में प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा तथा प्रवाहित धारा तथा इलेक्ट्रोड से निक्षेपित पदार्थ की मात्रा के मध्य में संबंध स्थापित किया। वह संबंध ही कहा जाता है फैराडे का नियम कहा जाता है। क्यों, बात समझ में आई सभी को? अरे बताओ हाँ या ना, बात समझ में आ गई सभी को? इस सम, इस संबंध को क्या कहा जाता है? फैराडे का नियम कहा जाता है।
क्लियर है यहां तक सभी को? क्लियर है? हाँ, तो फैराडे ने दो नियम दिया। कितने नियम दिया? फैराडे ने दो नियम दिया, दो नियम दिया। किसके लिए दिया? इसमें प्रवाहित धारा तथा निक्षेपित पदार्थ के मात्रा के बीच संबंध के लिए दो नियम दिया। दोनों नियमों को पढ़ेंगे। अब मोस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, कहा जाता है ना। देखो इस चैप्टर में बाकी सब मोह माया है, जो पूछा जाता है एग्जाम में ये फैराडे का नियम ही है जो कि सबसे ज्यादा पूछा जाता है। उन्होंने पहला नियम बताया कि फैराडे का प्रथम नियम मैं लिख रहा हूं यहां पे, ध्यान देना। प्रथम नियम, प्रथम नियम, प्रथम नियम के अनुसार क्या उन्होंने बताया? प्रथम नियम के अनुसार, फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार, फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार विद्युत अपघटन की क्रिया में इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाला जो पदार्थ होता है सेल में प्रवाहित धारा के या सेल में प्रवाहित आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है। लिख सकते हो यह प्रथम नियम कि विद्युत अपघटन, अपघटन की प्रक्रिया में, में विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में सेल पर जो विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड पर या क्रिया में इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ, इलेक्ट्रोड पर मुक्त या फिर मुक्त या फिर एकत्रित होने वाला पदार्थ, एकत्रित या फिर एकत्रित, एकत्रित होने वाला पदार्थ, होने वाला पदार्थ, एकत्रित होने वाला पदार्थ जो होता है, एकत्रित होने वाला पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा, एकत्रित होने वाले पदार्थ की मात्रा, एकत्रित होने वाली पदार्थ की मात्रा जो होती है प्रवाहित आवेश के क्या होता है, समानुपाती होता है। प्रवाहित आवेश के क्या होता है, समानुपाती होता है। देखो भाई सीधी सी बात है, विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड पर मुक्त या एकत्रित होने वाला जो पदार्थ होता है, पदार्थ की मात्रा होती है, वह प्रवाहित आवेश के समानुपाती होता है। एकत्रित होने वाली पदार्थ की मात्रा प्रवाहित आवेश के समानुपाती होता है, है ना।
बात समझ में आई सभी को? परिभाषा प्रथम नियम यह है कि विद्युत अपघट्य की प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड पर मुक्त या एकत्रित होने वाला जो पदार्थ होता है, पदार्थ की मात्रा होती है वह प्रवाहित आवेश के समानुपाती होता है। यह परिभाषा तभी आपको याद रहेगा जब आप लोग इसे लिखोगे। ना हो तो कमेंट बॉक्स में सभी लोग इस परिभाषा को जरूर लिख दो, नहीं अपने कॉपी पे लिखो, लेकिन लिखो जरूर, एक बार लिखो सभी लोग, फिर मैं इसके आगे की चीजें बता रहा हूं क्योंकि बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। यह क्या होता है नियम, एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं और आप सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में इसे टाइप कर दो कि विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड पर होने वाला, इलेक्ट्रोड पर होने वाला या इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ या एकत्रित होने वाला पदार्थ जो होता है, पदार्थ की मात्रा जो होती है उसमें प्रवाहित आवेश के समानुपाती होता है। एकत्रित होने वाला पदार्थ की मात्रा, मान लो एकत्रित, एकत्रित पदार्थ की मात्रा जो है स्मॉल डब्ल्यू है, इसमें प्रवाहित आवेश जो होता है क्यू, इसके समानुपाती होगा। ये जो आवेश होता है, आवेश क्यू के क्या होगा, समानुपाती होगा, है ना, आवेश क्यू के समानुपाती होता है। आप लोग पढ़े हो फिजिक्स में कि क्यू इज इक्वल टू होता है I T, महत्वपूर्ण फार्मूला में भी मैंने बताया, ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे इसी से कि W is proportional to I T के भी प्रोपोर्शनल कर सकते हैं, I T के भी प्रोपोर्शनल कर सकते हैं, समानुपाती कर सकते हैं। देखो यहाँ पे ये जो अपसालन नाट है ना, इसे कहा जाता है समा, या इसको हटाने के लिए यहाँ पर एक जेड नाम का नियतांक का यूज करेंगे ना, तो Z W is equal to हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, जेड आई टी भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, W is equal to Z I T भी लिख सकते हैं। W इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, जेड आई टी भी लिख सकते हैं, है ना, है ना। तो W इज इक्वल टू क्या हो जाता है, जेड आई सी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, जेड आई सी लिख सकते हैं। अब देखो जेड जो होता है यहाँ पे, जेड को कहा जाता है, ध्यान देना, जेड को कहा जाता है, जेड को क्या कहा जाता है, जेड को कहा जाता है विद्युत रासायनिक तुल्यांक। जेड को क्या कहा जाता है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक। क्या कहा जाता है जेड को, विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहा जाता है। जेड को विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहा जाता है, है ना।
ना, जेड को क्या कहा जाता है? विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहा जाता है। तो परिभाषा फिर से समझेंगे क्या होता है कि विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड पर मुक्त या एकत्रित होने वाला जो पदार्थ होता है, पदार्थ की मात्रा होती है, उसमें प्रवाहित आवेश के समानुपाती होता है और आवेश W जो होता है Q के समानुपाती होगा। और यहां से हम लोग इस W समानुपाती Q को होगा तो यहां से हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि Q is equal to I T होता है, तो Q is equal to I T रख देंगे तो W समानुपाती I T के हो जाएगा। अब देखो ये समानुपाती चिन्ह है, उसको हटा देंगे तो W is equal to Z I T आपका बन जाएगा। बात समझ में आई क्या सभी को? चलो अब हम लोग थोड़ा सा एक परिभाषा देखेंगे, आ, ये जो Z का मान है उसका, ठीक है। W is equal to क्या है, W is equal to क्या है, Z I T है। ये W is equal to क्या है, Z I T है। तो Z is equal to I T होता है, है ना, Z I T होता है। तो इस Z की परिभाषा हम लोग लिखेंगे, इस Z की परिभाषा लिखेंगे कैसे होता है, आपको पता है Q is equal to I T होता है। ये Q का वैल्यू यहां पे रखेंगे हम लोग तो Z की परिभाषा निकलेगा। ये Q का वैल्यू जो है यहाँ पे रख देंगे I T के पास, तो यहाँ पे परिभाषा यह निकलेगा कि W is equal to क्या, Q Z Q हो जाएगा, है ना। अगर हम यहाँ पे आसानी से अगर हम Q का मान एक कुलाम मान लें, Q का मान कितना माने, एक कुलाम मान लें, तो W जो है ये Z के बराबर हो जाएगा। तो परिभाषा क्या लिख सकते हो बताओ, परिभाषा यह लिख सकते हो कि जब किसी विद्युत अपघटनी सेल में एक कुलाम प्रवाहित आवेश किया जाता है तो इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाला पदार्थ को विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहते हैं। इस परिभाषा को लिख सकते हो कि जब किसी जब किसी विद्युत अपघटनी विद्युत अपघटनी सेल में जब किसी विद्युत अपघटनी सेल में सेल में एक कुलाम आवेश एक कुलाम आवेश प्रवाहित एक कुलाम आवेश प्रवाहित एक कुलाम आवेश प्रवाहित किया जाता है जाता है एक कुलाम आवेश प्रवाहित किया जाता है एक कुलाम आवेश प्रवाहित किया जाता है तो क्या होता है, इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाला पदार्थ।
मुक्त होने वाला पदार्थ वाला पदार्थ जो होता है, इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाला जो पदार्थ होता है, पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की जो मात्रा होती है, पदार्थ की मात्रा को ही हम लोग विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहते हैं। पदार्थ की मात्रा को उसकी विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहते हैं। पदार्थ की मात्रा को उसकी विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहते हैं, है ना, है ना। जेड बराबर डब्ल्यू, है ना। इसका मतलब कि एक कूलाम का आवेश अगर प्रवाहित करेंगे तो जो पदार्थ की मात्रा इलेक्ट्रोड पर आएगी वही विद्युत रासायनिक तुल्यांक के बराबर होगी। इसे फटाफट लिख लीजिए, उसके बाद हम लोग द्वितीय नियम पे चलते हैं, फिर इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं। देखो अब हम लोग दू-, दूसरे नियम पे चलते हैं और ये दोनों नियम इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है, आगे मैं बताऊंगा, ठीक है। दूसरा नियम चलते हैं, द्वितीय नियम। द्वितीय नियम, द्वितीय नियम क्या हो है इनका, देखो दो हम लोग इसमें पदार्थ लेते हैं, क्या दो, दो ठे विद्युत अपघटनी सेल लेते हैं, छोटा ना हो गया जरा, दो हम लोग विद्युत अपघटनी सेल दो लेते हैं, दो विद्युत अपघटनी सेल लेते हैं। इन दोनों विद्युत अपघटनी सेल में यहाँ पे क्या लेते हैं, दो, दो विद्युत अपघटनी सेल लेते हैं, क्या लेते हैं, दो विद्युत अपघटनी सेल लेते हैं, है ना। दोनों में हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रोड लगा देते हैं, जैसे इलेक्ट्रोड लगाया जाता है इस तरह से, ये इलेक्ट्रोड हमने लगा दिया, दोनों विद्युत अपघटनी सेल में हमने क्या कर दिया, इलेक्ट्रोड लगा दिया। तो विद्युत अपघटनी सेल में अगर दो विद्युत अपघटनी सेल में समान धारा प्रवाहित करें, इसमें दोनों में क्या करें, समान धारा प्रवाहित करें, दोनों में क्या करें, समान धारा जो है प्रवाहित करें, समान धारा प्रवाहित करें तो इलेक्ट्रोड पे मुक्त होने वाला जो पदार्थ होगा वह उनके विद्युत रासायनिक तुल्यांक के समानुपाती होगा। मान लो इसमें पदार्थ जो उत्पन्न हो रहा है ये W1 है, इसमें जो पदार्थ है W2 है, ये W1 W2 जो है ये इसके विद्युत रासायनिक तुल्यांक E1 और E2 के समानुपाती होगा। यही आपका द्वितीय नियम कहता है। अगर दो विद्युत अपघट्यों में समान धारा समान समय तक प्रवाहित किया जाए तो विक्षेपित या निक्षेपित होने वाला या मुक्त होने वाला पदार्थ या इलेक्ट्रोड पे मुक्त होने वाला पदार्थ क्या होता है, उनके तुल्यांकी भारों या विद्युत रासायनिक तुल्यांकों के समानुपाती होता है। ये द्वितीय नियम है, है ना। फैराडे का द्वितीय नियम क्या है, लिख सकते हो, है ना। क्या लिख सकते हो इसमें, जब विभिन्न विद्युत अपघट्यों में, जब जब विभिन्न विद्युत अपघट्यों में, जब विभिन्न विद्युत अपघट्यों में समान धारा, समान धारा, समान, समान धारा प्रवाहित, समान धारा प्रवाहित, समान धारा प्रवाहित किया जाता है, किया जाता है, समान धारा प्रवाहित किया जाता है तो किया जाता है तो किया जाता है तो क्या होता है, इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ की मात्रा, तो इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ की मात्रा जो होता है, इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ की मात्रा जो होती है, इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ की मात्रा उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है। इलेक्ट्रोड में मुक्त पदार्थ की मात्रा क्या होती है, पदार्थ की मात्रा जो होती है उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है, उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती, उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है ना। ठीक है, तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है। समझ में आया सभी को यहां तक? उनके किसके समानुपाती होता है, उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है। जो पदार्थ की मात्रा, मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा होती है, उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है। आई क्या बात समझ में सभी को बताओ? मुक्त होने वाला जो पदार्थ की मात्रा होती है W, मान लो W1 पदार्थ की मात्रा है तो E1 के समानुपाती हो जाएगा, W2 है तो E2 के समानुपाती हो जाएगा। ठीक है, हम्म, बात समझ में आई क्या सभी को? मतलब हमरे कहने का मतलब यह है, जब विभिन्न विद्युत अपघट्यों में समान धारा प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्ट्रोप, इलेक्ट्रोड रहेगा यहाँ पे, इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ की मात्रा उनके विद्युत, उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होता है। ये नियम है।
है ना, समान धारा समान समय तक, है ना, जब विद्युत अपघट्यों में समान धारा, यहाँ पे समान समय तक हुआ, समान समय समय की समान समय के लिए क्या होता है, प्रवाहित किया जाता है तो लिए प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा उसके तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है। ठीक है, समान समय के लिए प्रवाहित किया जाएगा तब ना। तो ध्यान देना, इसको मान लो समीकरण नंबर एक, इसे मान लो समीकरण नंबर दो। ठीक है, तो हम लोग यहां से क्या करते हैं, समीकरण एक में दो से क्या भाग देने क्या हो जाएगा यहाँ पे बताओ, W one upon W two is equal to E one upon E two हो जाएगा, E one upon E two हो जाएगा, है ना। और आप लोग जानते हो कि क्या जानते हो, ये जानते हो कि W is equal to क्या होता है, जेड आई टी होता है। यहाँ पे आप लोगों ने पढ़ रखा है W is equal to Z I T, है ना, जेड आई टी. यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ पे डब्ल्यू वन के यहाँ क्या हो जाएगा, डब्ल्यू वन लिखेंगे तो जेड वन यहाँ पे आई ही रहेगा और टी ही रहेगा, क्योंकि समान धारा समान समय तक प्रवाहित किया जाता है। और डब्ल्यू टू टू का वैल्यू क्या हो जाएगा, जेड टू आई ही रहेगा, टी ही रहेगा, क्योंकि समान धारा समान समय तक प्रवाहित किया जाता है, है ना, है ना। थोड़ा सा आई है और टी ही रहेगा दोनों के दोनों, ठीक है, अलग नहीं रहेगा डब्ल्यू वन। क्यों सर? क्योंकि देखो भाई ये कहा क्या रहा है, दोनों में डब्ल्यू वन वाले में और डब्ल्यू टू वाले में समान धारा समान समय तक प्रवाहित किया जाता है, समान धारा समान समय तक प्रवाहित किया जाता है, दोनों की दोनों समान होंगे। अगर इसकी समीकरण नंबर तीन मान लो तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, समीकरण नंबर तीन से।
समीकरण नंबर तीन से क्या हो सकता है, समीकरण नंबर तीन से क्या हो सकता है, ध्यान देना यहाँ पे, समीकरण नंबर तीन से क्या हो सकता है, बहुत आसानी से आप लोग ना इसमें W1 W2 का वैल्यू रख सकते हो, W1 is equal to Z one I T लिख सकते हो और W2 is equal to Z two I T लिख सकते हो, is equal to E one upon E two लिख सकते हो। यहाँ पे ध्यान देना सभी लोग, ये Z one I T cut जाएगा, है ना, है ना, और यहाँ पर आपका बराबर हो जाएगा किसके, है ना, यहाँ पे बराबर हो जाएगा किसके भाई, बराबर यहाँ पे हो जाएगा किसके, Z one upon Z two is equal to E one upon E two is equal to, अगर यहां से लिखना चाहें तो आप ये भी लिख सकते हैं W one upon W two, समीकरण नंबर तीन से ये भी लिख सकते हैं, is equal to W one upon W two भी लिख सकते हैं, ये तीनों लिख सकते हैं, है ना, ये तीनों के तीनों लिख सकते हैं। लिख लो सभी लोग इसे, लिख लो, इस नियम को लिख लो, है ना, इस नियम को लिख लो। हो गया नोट आप लोगों का। चलिए देखिए एक नोट लिखिए, फिर मैं आपको बता रहा हूं एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। नोट करिए, नोट लिख के देखो, यहाँ नोट लिख के मुझे यह लिखाना है कि जो विद्युत रासायनिक तुल्यांक है जेड का मान, जो विद्युत रासायनिक तुल्यांक है ई का मान जो है ये प्रोपोर्शनल होता है जेड के, ठीक है, ये प्रोपोर्शनल होता है जेड के, और ये यहां से स्पष्ट है प्रोपोर्शनल होगा। यहाँ पे ये प्रोपोर्शनलिटी चिन्ह जो है यहाँ पे एफ लगाते हैं, एफ जेड हो जाता है। और यहां से ध्यान देना, जो मुझे बताना है, जो आपको याद रखना है, बताना यह है आपको मुझे कि एफ इज इक्वल टू होता है छियानवे हजार पांच सौ coulomb. F is equal to क्या होता है, छियानवे हजार पांच सौ कूलाम, है ना। रासायनिक तुल्यांक, विद्युत रासायनिक तुल्यांक एफ इज इक्वल टू छियानवे हजार पांच सौ होता है। तो यहां से ई का एक नया फार्मूला निकल के आता है, ई इज इक्वल टू छियानवे हजार पांच सौ इंटू जेड ये होता है, इज इक्वल टू छियानवे हजार पांच सौ इंटू जेड होता है, ये विद्युत रासायनिक तुल्यांक के बराबर, ठीक है। यहां तो हम लोग ये भी लिख सकते हैं Z is equal to ई अपान छियानवे हजार पांच सौ, ये भी हम लोग लिख सकते हैं। Z is equal to E upon छियानवे हजार पांच सौ, ऐसा भी लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं। हालांकि अब एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है यह आता है। एग्जाम में सबसे पहले जो सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है सब्जेक्टिव के रूप में, है ना, और आपको ये होमवर्क के रूप में भी दे रहा हूं कि फैराडे का विद्युत अपघटन संबंधित नियम लिखिए। क्वेश्चन इसी पूछता है कि फैराडे का विद्युत अपघटन संबंधित नियम लिखिए, नियम लिखिए, फैराडे का विद्युत अपघटन संबंधित नियम लिखिए, ऐसा क्वेश्चन पूछता है, है ना, ऐसा क्वेश्चन पूछता है। तो आपको ये दोनों नियम लिख देना है। अब आपकी मर्जी की बस स्टेटमेंट लिख कर आओगे और एक आध लाइन नीचे से लिख दोगे, या फिर पूरा जैसे जैसे मैंने समझाया ऐसे लिख कर आओगे। मैं इसलिए समझाया क्योंकि मुझे आगे इसका क्वेश्चन कराना है, ठीक है। आप नोट कर लो, फिर मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूं। तो ध्यान देना सभी लोग, क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे तो जाते हैं, यहां से अच्छे अच्छे पूछे जाते हैं। हम सभी टाइप के क्वेश्चंस लेकर आए हैं आपके सामने। देखिए ये, ये क्वेश्चन आपके सामने सबसे पहले A L two O three से एक मोल एल्युमिनियम प्राप्त करना है, तो आवश्यक आवेश की मात्रा क्या होगी, यह आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। देखो मैं आपको डायरेक्ट हाई लेवल के क्वेश्चन पे लेके जा रहा हूं, एक बार में नहीं समझ में आया तो परेशान मत होना, आगे लो लेवल के क्वेश्चन वो अपने आप आ जाएंगे। देखो A L two O three, देखो भाई तोड़ना बहुत बड़े काम की चीज है, अगर जो तोड़ने नहीं आता जिसको ना उसको कैसे क्वेश्चन करने आएगा। लेकिन फिर भी परेशान मत होना, अभी क्वेश्चन करने पे फोकस करना, तोड़ने पे नहीं, ठीक है, है ना। हो सकता है कहीं कहीं बुक में 1832 दिया, लेकिन मैंने जहां एनसीईआरटी में पढ़ा वहां पे 1834 दिया है, इसलिए आप कंफ्यूजन मत, मत रहो, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान दो, A L two O three को जब तोड़ोगे तो two A L three plus आएगा plus three O two minus ये आएगा, ओ टू माइनस, ठीक है, इस तरह से आता है, ठीक है। जब इसको तोड़ा जाता है तो इस तरह से आता है। बात समझ में आई? इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करते हैं बताओ, आप क्या करोगे? कोई है जो बता सकता है? कोई है जो बता सकता है मुझे इसको अब आगे कैसे करेंगे? हम्म, है ना, कैसे करेंगे? देखो बाबू, हमको इन सभी चीजों से नहीं मतलब, हमको ये पता होना चाहिए कि एल्युमिनियम जो होता है इसमें एल्युमिनियम जो है थ्री प्लस है, बस हमको इतना ही पता है। अगर हमको कुछ भी नहीं पता है तो हमको इतना पता होना चाहिए कि एल्युमिनियम जो होता है, एल्युमिनियम ये थ्री प्लस होता है, थ्री प्लस होता है। अब ये एल्युमिनियम जो थ्री प्लस है, इससे हमको एल्युमिनियम प्राप्त करना है, कितना यहां पे दे रहा है, एल्युमिनियम प्राप्त करना है।
एल्युमिनियम प्राप्त करना है, ठीक है। एल्युमिनियम थ्री प्लस से एल्युमिनियम प्राप्त करने के लिए क्या करोगे, एल्युमिनियम थ्री प्लस से तीन इलेक्ट्रॉन और इसमें से जोड़ोगे या नहीं, है ना, जोड़ोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल्युमिनियम प्राप्त हो जाएगा, एल्युमिनियम जीरो हो जाएगा। भाई ये तीन प्लस है, तीन प्लस को खत्म करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन और लेगा तभी तो माइनस होगा। भाई साहब ये बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? भाई साहब किसी में अगर किसी के ऊपर किसी के मान लो ए है, ए के ऊपर एक प्लस करने के लिए इसमें से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना पड़ता है, यह आपको पता होना चाहिए, है ना। एक इलेक्ट्रॉन ये जब तक बाहर नहीं निकालेगा तब तक नहीं एक प्लस होगा। अगर दो प्लस करना पड़ेगा तो दो इलेक्ट्रॉन यहां से बाहर निकालना पड़ेगा, एक को तीन प्लस करना पड़ेगा तो तीन इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना पड़ेगा। ये तो आप पढ़े हो ना, जितना इलेक्ट्रॉन किसी पिंड से बाहर निकालते हैं तो उतना ही प्लस आता है। अब उसके विपरीत अगर इसको ए को एक माइनस करना पड़ेगा तो यहां पे क्या करना पड़ेगा, एक इलेक्ट्रॉन जोड़ना पड़ेगा। दो माइनस करना पड़ेगा तो दो, दो इलेक्ट्रॉन जोड़ना पड़ेगा, तीन माइनस करना पड़ेगा तो तीन इलेक्ट्रॉन जोड़ना पड़ेगा। वही तो काम किए, एल थ्री प्लस है, तीन इलेक्ट्रॉन जोड़ दिया तो एल माइनस में हो गया, जीरो में हो गया, ठीक है। अब देखो यहां पे बात यह आती है इस क्वेश्चन में कि तीन एक मोल प्राप्त करने के लिए आवश्यक आवेश कितना है, थ्री कुलाम है, है ना। आवश्यक आवेश कितना है, एक मोल, यहां से क्या बनेगा, एल्युमिनियम एक मोल बन जाएगा, यहां से एक मोल बन जाएगा, एक मोल बन जाएगा। और इसे प्राप्त करने के लिए आवश्यक जो है, आवश्यक आवेश कितना है, ये थ्री कुलाम है, कितना है, थ्री कुलाम। अरे थ्री क्या है, तीन इलेक्ट्रॉन है। तीन इलेक्ट्रॉन को हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पे चूंकि सब फैरेड में दिया है तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा तीन फैरेड। कितना आसान क्वेश्चन था, है ना। इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसे नोट करो एक बार, सभी लोग फैराडे का नियम रिवाइज करो, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा रहे हैं। दो पांच मिनट का समय देता हूं आप लोगों का, एक दो मिनट का समय, आधे एक मिनट का समय देता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पे क्या है, Cu2 plus को चार ग्राम तुल्यांक कॉपर धातु को अपचयित करने के लिए कितने फैराडे की संख्या की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पे क्या है, Cu plus का कितना है, चार ग्राम तुल्यांक है। देखो मैं न्यूमेरिकल इसलिए कराता हूं, हालांकि न्यूमेरिकल यहां से नाम मात्र का पूछा जाएगा, एक ही क्वेश्चन इससे पूछा जाता है कि फैराडे के नियम का उल्लेख कीजिए या फैराडे के नियम को बताइए, यही क्वेश्चन पूछा जाता है। Cu plus का यहाँ पे कितना है, चार ग्राम तुल्यांक है। ऐसे क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन मैं पढ़ा दे रहा हूं, बता दे रहा हूं, बाई चांस पूछ लिया गया तो दिक्कत नहीं हो। चार ग्राम तुल्यांक यहाँ से Cu plus है, इससे अगर आपको प्राप्त करना पड़ेगा, है ना, फैराडे, कितने फैराडे की आवश्यकता पड़ेगी, है ना, इससे प्राप्त करना पड़ेगा, तो आपको पता है W is equal to Z के बराबर होता है।
ये आपको पता ही नहीं, W is equal to मतलब जितने भी प्रवाहित करोगे है ना, जितने भी ग्राम तुल्यांक प्राप्त होता है W is equal to Q के बराबर होता है ना, या जेड क्यू के बराबर होता है। या आपको पता होना चाहिए, पता है भी है ना, जितना ग्राम तुल्यांक होता है वही तो होता है क्यू, मतलब जितना आवेश प्रवाहित करेंगे उतना ही ग्राम तुल्यांक प्राप्त होगा ना। यहाँ पे मतलब चार फैराडे आवेश प्रवाहित करेंगे। अरे प्रथम नियम के अनुसार चार फैराडे आवेश प्रवाहित करेंगे प्रथम नियम के अनुसार। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चार फैराडे कुलाम आवेश प्रवाहित करेंगे। क्यों, कैसे? कि जितना डब्ल्यू का मात्रा होता है, मैंने आपको प्रथम नियम में भी बताया ना, इलेक्ट्रोड पर निक्षेपित होने वाला पदार्थ उसमें प्रवाहित आवेश के समानुपाती होता है या बराबर होता है। यहाँ पे चार ग्राम प्राप्त होता है तो चार के समानुपाती होगा या बराबर होगा। देखो अगला क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के रूप में ऐसा भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, किसी विद्युत अपघटन में विद्युत अपघटन में आयनों की संख्या समानुपाती किसके होता है बताओ, प्रवाहित धारा के, विद्युत अपघट के, विद्युत रासायनिक तुल्यांक के, बताओ इलेक्ट्रॉनों के भार के और प्रयुक्त समय के, किसके समानुपाती होता है बताओ, है ना। तो किसके, प्रवाहित विद्युत धारा की मात्रा के समानुपाती होता है। ऐसा क्वेश्चन फैराडे के नियम से पूछा जाता है। देखो एक क्वेश्चन एकदम आसान वाला, देखो इस टाइप के आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन क्या है, तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित किया जाता है। यहां पे अगर देखोगे तो आई का वैल्यू कितना है, आई का वैल्यू है तीन एम्पियर। तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित किया जाता है कितने समय तक, टी इज इक्वल टू पचास मिनट तक। पचास मिनट को अगर सेकंड में चेंज करोगे तो पचास इंटू साठ सेकंड मतलब छह पच्चीस तीस और तीन हजार सेकंड हो जाएगा ना, सेकंड तक प्रवाहित किया जाता है। तो एक ग्राम धातु संग्रहित होता है। डब्ल्यू का वैल्यू क्या है, डब्ल्यू का वैल्यू क्या है, एक है ना, one point eight, one point एक ग्राम धातु है। डब्ल्यू का वैल्यू क्या है, वन पॉइंट एट ग्राम है, है ना, है ना, वन पॉइंट एट ग्राम है। काफी लोगों का सी आंसर आ रहा है, सी सही है क्या बताओ, जिसका सी आंसर आ रहा है उनका सही है क्या सी? हाँ सी सही है क्या? आपको पता है W is equal to क्या होता है, W is equal to Z I T होता है, है ना, ना। यहां से क्या पूछा है, धातु का तुल्यांकी भार बताइए। आपको मैंने नोट करके लिखवाया था, क्या नोट करके लिखवाया था, नोट करके लिखवाया था कि E is equal to क्या लिखवाया था, जेड अपान छियानवे हजार पांच सौ, ये लिखवाया था। तो यहां पे लिखेंगे, है ना, यहां पे लिखेंगे, वो देखने के लिए नहीं लिखवाए थे, लिखने के लिए लिखवाए थे, है ना।
अरे यार ये क्या लिख दिया मैंने, क्या लिखवाया था आपको, है ना, Z is equal to, अरे यार मैंने लिखवाया था Z is equal to E upon छियानवे हजार पांच सौ लिखवाया था, है ना। तो ये देखने के लिए नहीं लिखवाया था, लिखने के लिए लिखवाया था। देखो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, छियानवे हजार पांच सौ, है ना। आई का वैल्यू कितना है, तीन एम्पियर गुणे तीन एम्पियर, और टी का वैल्यू कितना है, तीन हजार, ठीक है, सेकेंड। अब आपको गुणा भाग करके सॉल्व करना है। डब्ल्यू का वैल्यू ऑलरेडी दे रखा है one point eight gram, one point eight gram. तो यहां से इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा, गुणा भाग करोगे तो आंसर कौन सा आएगा बताओ, हम्म, गुणा भाग करोगे तो आंसर कौन सा आएगा, चलो गुणा भाग करके देखते हैं, बताओ। जब गुणा भाग करोगे तो आंसर कौन सा आएगा, हाँ देखो वन पॉइंट एट इंटू छियानवे हजार पांच सौ, है ना, अपान हो जाएगा यहाँ पे तीन इंटू छह पच्चीस तीस, तीन हजार, है ना, तीन हजार इज इक्वल टू ई, ये आंसर आएगा। देखो अब इसको काटोगे पीटोगे तो कौन सा आंसर आएगा बताओ, आ, ये दोनों सुन्ना सुन्ना से कट जाएगा, है ना, और तीन छह अट्ठारह पॉइंट सिक्स यहां से आएगा, और तीन छह पांच ग्यारह नौ, ग्यारह नौ बीस ना, ये जो काट पीट के देख लेना आंसर आपका आएगा यहाँ पे उन्नीस पॉइंट तीन कुछ लोग बता रहे हैं, मतलब ऑप्शन नंबर बी, अगर जो ऑप्शन नंबर बी बता रहा है देख लेना, हमने नहीं सॉल्व किया है, ऑप्शन नंबर बी काफी लोग बता रहे हैं। तो इस तरह से तुल्यांकी भार से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ लेता है। देखो यहां पर सेम टाइप के क्वेश्चंस हैं, ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के प्रैक्टिस के लिए है, है ना, प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जो नहीं आएगा तो हमसे क्लास में पूछ लीजिएगा, है ना, ठीक है, है ना। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करें। ये सभी क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए आंसर के साथ में दिया हुआ है, ठीक है भाई, क्यों बात समझ में आई सभी को, हाँ या ना? हालांकि मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं, ये सब जो क्वेश्चंस मैं आपको दिखा रहा हूं बहुत हाई लेवल क्वेश्चंस हैं। मैं उतना बता दिया हूं कि अगर आप अपने से ट्राई करोगे तो लग जाएगा, अगर नहीं भी लगता तो ये मत सोचना कि आपको नहीं आ रहा है, बोर्ड में कैसे परसेंटेज आएगा, बोर्ड में ये सब पूछा ही नहीं जाता। बोर्ड में कभी-कभी पूछा गया है तो ऑब्जेक्टिव टाइप का छोटा-छोटा क्वेश्चन इस टाइप का पूछा गया है, नहीं तो बोर्ड में मैक्सिमम आपसे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पूछा जाता है कि फैराडे के नियम का उल्लेख कीजिए, फैराडे के नियम किसे कहते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसके लिए टेंशन मत लेना कि बोर्ड में आपका परसेंटेज नहीं आएगा, बोर्ड में ये क्वेश्चन ही नहीं पूछेगा, परसेंटेज कैसे नहीं आएगा, परसेंटेज आएगा, ठीक है। ये मैं स्पष्ट रूप से बोल दे रहा हूं, अगर नहीं आया है तो परेशान मत होना, ठीक है। आगे की ओर चलते हैं, अब हम लोग इसका पार्ट टू स्टार्ट करेंगे।
ठीक है, पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। पार्ट टू का मतलब अभी तक हमने जो विद्युत अपघटन, हाँ हाँ, E is equal to M upon N वाले फार्मूले से, बिल्कुल बहुत बढ़िया। पार्ट टू में अब हम लोग सेल के बारे में पढ़ेंगे, है ना। किसके बारे में पढ़ेंगे? सेल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। किसके बारे में पढ़ेंगे? सेल के बारे में। बड़ा सा सेल लिख देता हूं, सेल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग सेल के बारे में पार्ट टू में पढ़ेंगे। किसके बारे में? सेल के बारे में। सेल क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, है ना। तो अब हम लोग सेल के बारे में पढ़ाई करेंगे। क्या होता है सेल? तो सेल आप लोग जानते हो, सब लोग सेल के बिना जिंदगी समझ लो अधूरी है। मोबाइल में सेल है, है ना, आपके आ, आ, कोई भी चीज ले लो, है ना, हर जगह सेल है। जैसे मेरे रिमोट में भी देखिए यहाँ पे सेल है। तो सेल करता क्या है? सेल देखो एक ऐसी युक्ति होती है जो कि विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में और रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। दोनों का दोनों काम कर सकता है सेल। सेल क्या होता है? सेल लिखना सभी लोग, सेल, सेल क्या करता है, ध्यान देना। सेल जो है, सेल परिभाषा क्या लिखोगे सेल का? देखो सेल का परिभाषा पूछा नहीं जाता है। सेल एक ऐसी युक्ति है, है जो विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, रासायनिक ऊर्जा में तथा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा में क्या करता है? परिवर्तित करता है। सेल एक प्रकार की ऐसी युक्ति है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में तथा विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक है, बात समझ में आई सभी को। सेल एक ऐसी युक्ति होती है जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में तथा विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, है ना, है ना, समझे। अब देखो सेल के बारे में पढ़ने से पहले सेल में जो चीजें प्रयोग होती हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। जैसे आप लोग क्या करते हो कि लड़की को, है ना, या किसी को, जैसे आप लोग कुछ लोग यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, यूपीएससी की तैयारी करने से पहले यूपीएससी में क्या-क्या पढ़ना पड़ता है, कैसे करना पड़ता है, जान लेते हो, समझ लेते हो, फिर आप सोचते हो कि हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। हालांकि आदमी कुछ भी चाहे कर सकता है।
चाहे जो चाहे सब कुछ कर सकते हो। करने के बाद तब आप घर से बाहर निकलते हो, दिल्ली वगैरह जाते हो, मुखर्जी नगर में जाते हो, फिर रह के बढ़िया से पढ़ाई करते हो। अगर आपको नीट आईआईटी की तैयारी करनी है तो आप क्या करो, नीट आईआईटी की पहले जानकारी लेते हो कि क्या होता है, कैसे होता है, कितना एग्जाम होता है, कब कब एग्जाम होता है, क्या क्या उसमें प्रयोग किया जाता है, सब कुछ जानकारी लेते हो। उसके बाद घर से आप बाहर निकलते हो या घर में रहकर अच्छे से अच्छे ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेकर पढ़ाई करते हो। सेम ईयर हमें सेल के बारे में पढ़ाई करनी है, लेकिन सेल में पढ़ने से पहले सेल में कौन-कौन सी चीजें यूज होती हैं उन सभी चीजों को हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले सेल में जो प्रयोग किया जाता है वह क्या होता है, इलेक्ट्रोड होता है। इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ेंगे। इलेक्ट्रोड क्या होता है? इलेक्ट्रोड जब किसी धातु के छड़ को उसी धातु के लवण के विलयन में डुबोया जाता है तो धातु की छड़ पे धनावेश या ऋणावेश आ जाता है और विलयन में समान प्रकृति का आवेश उत्पन्न हो जाता है विपरीत दिशा में, ठीक है। इस छड़ को इलेक्ट्रोड कहते हैं। जैसे आपकी एग्जाम, एग्जाम्पल से समझना, एक धातु का छड़ है, एक छड़ है, ठीक है, ध्यान देना, ये, ये धातु का छड़ है, ठीक है। इस धातु का छड़ इस विलयन में ये डाला गया है, इस विलयन में डाला गया। ये धातु का छड़ क्या है, कॉपर का छड़ है, कॉपर का, यू कॉपर का छड़ है। तो ये विलयन क्या किसका डालेंगे, यहाँ पे विलयन मान लो डाल दिया हम लोग यहाँ पे कॉपर सल्फेट का, सी यू एस ओ फोर का। तो ध्यान देना, जब कोई धातु का छड़ है, है ना, जब कोई धातु का छड़ है उसी धातु के लवण के विलयन में डाला जाता है, इस धा, धातु के छड़ पर या तो धनावेश आ जाता है या फिर ऋणावेश आ जाता है। अगर इस पे धनावेश आएगा तो विलयन पे ऋणावेश आएगा, अगर विलयन पे ऋणा, अगर इस पे ऋणावेश आएगा तो विलयन पे धनावेश आएगा, विपरीत दिशा में आवेश उत्पन्न हो जाता है। इस पूरे सिस्टम को, इस पूरे छड़ को हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। आप इस परिभाषा को ले सकते हैं, जब किसी धातु के छड़ को, जब किसी धातु के छड़ को उसी, उसी, उसी के लवण के विलयन में, उसी के लवण के विलयन, विलयन में, उसी के लवण के विलयन में डुबोया जाता है, डुबोया जाता है, डुबोया जाता है, डुबोया जाता है तो धातु पर ऋणावेश या धनावेश उत्पन्न हो जाता है। तो धातु पर क्या, धातु पर ऋणावेश या फिर धनावेश उत्पन्न हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है। धातु पर ऋणावेश या धनावेश उत्पन्न हो जाता है, कुछ भी उत्पन्न हो सकता है। और जो विलयन है, विलयन में समान मात्रा में विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है, है ना। विलयन में क्या हो जाता है, विलयन में समान मात्रा में क्या हो जाता है, विपरीत, विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है, हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है। समान मात्रा में क्या हो जाता है, आवेश उत्पन्न हो जाता है। बात समझ में आई? समान मात्रा में विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है, समान मात्रा में विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है, है ना। समान मात्रा में विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है। इस प्रकार के छड़ को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। इस प्रकार के छड़ को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं ना। इस प्रकार के छड़ को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। जब किसी धातु के छड़ को उसी धातु के लवण के विलयन में क्या किया जाता है, डुबोया जाता है। जब डुबोया जाता है, धातु के छड़ पर धनावेश या ऋणावेश उत्पन्न हो जाता है और विलयन में समान मात्रा में विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है। इस प्रकार के छड़ को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। आपके सामने फिगर बना दिए हैं, है ना। देखो इलेक्ट्रोड होते हैं दो प्रकार के। इलेक्ट्रोड क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। इलेक्ट्रोड जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, आपको पहले भी मैं बता दिया हूं। इलेक्ट्रोड दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एनोड, दूसरा होता है कैथोड। ठीक है, हालांकि इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, हम्म, इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, है ना। इसके बारे में क्या करेंगे हम लोग आगे पढ़ेंगे, एनोड कैथोड के बारे में डिटेल से हम लोग आगे पढ़ेंगे। ठीक है, दो प्रकार का होता है, है ना। अब हम लोग जानेंगे किसके बारे में, इलेक्ट्रोड विभव के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी लोग इसे नोट कर लीजिए, नोट करते चलिए सभी लोग। अब हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रोड विभव के बारे में। किसके बारे में, इलेक्ट्रोड विभव के बारे में।
इलेक्ट्रोड विभव के बारे क्या होता है इलेक्ट्रोड विभव? बहुत आसान है। देखो किसी भी, देखो यहाँ पे धातु के छड़ में धातु के लवण के विलयन में डाले हैं तो इस इलेक्ट्रोड पर अगर कोई भी विभव उत्पन्न हो जाएगा उसी को इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। हम्म, बात समझ में आई क्या, है ना? क्या होता है इलेक्ट्रोड विभव, बात समझ में आई क्या सभी को बताओ? तो आप एक शब्द में यह भी लिख सकते हैं इसको इलेक्ट्रोड विभव को कि इलेक्ट्रोड पे जो विभव उत्पन्न होता है उसी को हम लोग इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। साठ बार में लिख सकते हो इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड पर उत्पन्न विभव को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। यानी इलेक्ट्रोड के विभव, इलेक्ट्रोड पर जो उत्पन्न विभव होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। बात समझ में आई क्या? हाँ? इलेक्ट्रोड विभव बात समझ में आया। और इलेक्ट्रोड विभव को ई से प्रदर्शित करते हैं। इसे जो है, इसे ई से क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं। ई से प्रदर्शित करते हैं। इसे ई से प्रदर्शित करते हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं? ई से प्रदर्शित करते हैं। अब देखो ये इलेक्ट्रोड विभव दो प्रकार का होता है, अपचयन विभव तथा ऑक्सीकरण विभव दो प्रकार का होता है। हम दोनों के बारे में पढ़ेंगे और दोनों जरूरी है आप सभी लोगों के लिए ना। इलेक्ट्रोड विभव कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। विभव दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का। एक तो होता है अपचयन विभव, दूसरा होता है ऑक्सीकरण विभव। क्या होता है? एक अपचयन विभव विभव, दूसरा होता है ऑक्सीकरण विभव। एक होता है अपचयन विभव, दूसरा क्या होता है? ऑक्सीकरण विभव होता है। हम्म, इलेक्ट्रोड विभव दो प्रकार का होता है, एक ऑक्सी अपचयन विभव, दूसरा ऑक्सीकरण विभव। ठीक है, बात समझ में आई सभी को? इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है? दो प्रकार का विभव होता है, एक अपचयन विभव, दूसरा ऑक्सीकरण विभव होता है। समझ में आ गया? चलो आगे की ओर चलते हैं हम, है ना। इलेक्ट्रोड विभव समझ में आ गया तो आगे की ओर चलते हैं, है ना। अब देखो ऑक्सीकरण विभव क्या होता है, अपचयन विभव क्या होता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे, है ना। तो ध्यान देना, पहले इसे बना लो आप सभी लोग, बना ही लो। चलिए नोट करते हैं ऑक्सीकरण विभव, पहले अपचयन विभव लिखते हैं।
बहुत आसान है। देखो छड़ है, छड़ को इसी विलयन में डाला गया है, हम्म, ये विलयन है, ठीक है। इस विलयन में डालने पर इस छड़ पे अगर ऑक्सीकरण होता है, है ना, अगर इस छड़ पर क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, इस छड़ को इस लवण के विलयन में डाला गया है और इस छड़ पर अगर ऑक्सीकरण होता है, क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है या अपचयन होता है, तो जो भी होगा वही उस पर विभव होगा। मतलब हम अगर अपचयन विभव की बात कर रहे हैं, इस छड़ को इस लवण के विलयन में डाला गया है, तो इस छड़ पर अगर अपचयन के कारण अपचयन हो रहा है, अपचयन, मैंने पहले बता दिया आपको ऑक्सीकरण अपचयन क्या होता है, अपचयन हो रहा है, अपचयन के कारण यहाँ पे विभव उत्पन्न हो रहा है, तो इसे क्या कहेंगे, अपचयन विभव कहेंगे। बात समझ में आई क्या सभी को, है ना, बात समझ में आई क्या सभी को? जब छड़ को उसी लवण के विलयन में डुबोने पर अपचयन के कारण विभव उत्पन्न होता है तो उसे क्या कहते हैं, अपचयन विभव कहते हैं। क्या लिखोगे सभी लोग? जब किसी छड़ को उसी के लवण के विलयन, विलयन में डुबोने पर, डालने पर या डुबोने पर ना, डुबोने पर अपचयन के कारण विभवांतर, अपचयन, अपचयन के कारण, अपचयन के कारण विभव उत्पन्न, अपचयन के कारण विभव उत्पन्न होता है तो उसे क्या कहते हैं, अपचयन विभव कहते हैं। अपचयन के कारण विभव उत्पन्न होता है तो उसे क्या कहते हैं, अपचयन विभव कहते हैं, अपचयन विभव कहते हैं, कहते हैं, अपचयन विभव कहते हैं, है ना। इसे क्या कहते हैं, रे रे अपचयन विभव कहते हैं। देखो बोर्ड एग्जाम में न तो ऑक्सीकरण विभव पूछा जाता है, नहीं अपचयन विभव पूछा जाता है। पूछा क्या जाता है मैं अभी आपको बता रहा हूं। यहाँ पे जो विभव उत्पन्न हो रहा है अपचयन के कारण विभव उत्पन्न हो रहा है। अपचयन के कारण विभव उत्पन्न क्या मतलब, मतलब यहाँ पे जो अपचयन अपक्रिया होती है, मतलब कि यहाँ पे क्या होता है, एम प्लस के रूप में होता है, एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके यम जीरो की ओर में हो जाता है, मतलब यहाँ पे ऑक्सीकरण संख्या में कमी होती है, अपचयन के कारण यहाँ पे विभव उत्पन्न होता है, तो इसे अपचयन विभव कहते हैं। इसी का एकदम सेम टॉपी है, सेम टू कॉपी है, क्या, ऑक्सीकरण विभव। इसी को मिटा के हम लिख लेते हैं ऑक्सीकरण विभव, है ना, क्या ऑक्सीकरण विभव।
ऑक्सीकरण विभव। ऑक्सीकरण विभव क्या होता है? अगर अपक्रिया में ऑक्सीकरण के कारण, किसके कारण? ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न होता है। किसके कारण? ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न हो तो उसे क्या कहते हैं बताओ? उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ऑक्सीकरण विभव। क्या कहते हैं उसे? ऑक्सीकरण विभव कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? ऑक्सीकरण विभव कहते हैं। यहाँ पे क्या होगा? ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न होगा। क्या होगा यहाँ पे? ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न होगा। अगर ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न हो रहा है तो उसे ऑक्सीकरण विभव कहते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे अगर लिखना चाहेंगे तो क्या लिख सकते हैं बताओ? M minus electron gives out M, M minus electron gives out M plus, यहाँ पे इसका ऑक्सीकरण हुआ है। अपचयन के कारण विभव उत्पन्न होता है तो अपचयन विभव, और ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न होता है तो ऑक्सीकरण विभव कहते हैं। दोनों में थोड़ा सा अंतर है, बस आप समझ सकते हो दोनों की बातों को, ठीक है। नोट कर लो सभी लोग अपचयन विभव और ऑक्सीकरण विभव। फिर हम लोग पढ़ते हैं मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है ना। बात सीधी सी बात है, ऑक्सीकरण के कारण विभव उत्पन्न होता था ऑक्सीकरण विभव कहते हैं, अपचयन के कारण विभव उत्पन्न होता था अपचयन विभव कहते हैं। बात समझ में आई? यहां तक क्लियर है सभी को? चलो क्लियर है, आगे चले, चले आगे, आगे चला जाए। चलिए ठीक है, ओके चला जाए आगे। अच्छा नोट करना है, नोट कर लो। चलिए इसके आगे चलते हैं, मानक इलेक्ट्रोड विभव के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। नाम ही क्या, मानक इलेक्ट्रोड विभव ना, तो उसके बारे में बढ़िया से पढ़ते हैं क्या होता है मानक इलेक्ट्रोड विभव। मानक इलेक्ट्रोड विभव, अब हेडिंग डालिएगा क्या, मानक इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव। देखो ये क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में, देखो इधर जो चीजें मैं लिखवा रहा हूं बोर्ड एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी-कभी मानक इलेक्ट्रोड विभव पूछा जाता है। तो मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है इससे जानने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, जो कि हमने पहले पढ़ चुके हैं। क्या पढ़े हैं कि किसी इलेक्ट्रोड पे जो विभव उत्पन्न होता है उसी को हम लोग इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। लेकिन मानक इलेक्ट्रोड विभव में क्या होता है, थोड़ा सा चेंजमेंट हो जाता है, ध्यान देना यहाँ पे क्या चेंजमेंट होता है। हम लोग एक इलेक्ट्रोड लेकर आएंगे, हम लोग क्या लेकर आएंगे, एक इलेक्ट्रोड लेकर आएंगे, यह आपका इलेक्ट्रोड है ना, हम लोग एक इलेक्ट्रोड लेकर आएंगे जो कि आपका इलेक्ट्रोड यह है। इसको हम लोग नापेंगे, इसका इलेक्ट्रोड विभव नापेंगे कब, जब इसमें जो हम लोग ये विलयन डाले हैं, इसमें जो ये विलयन डाले हैं, इस विलयन की सांद्रता, इस विलयन की सांद्रता वन एम हो और टेम्परेचर जो इसका हो ये 25 डिग्री सेंटीग्रेड हो, तब का जो विभव होगा उसी को हम लोग मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, ध्यान देना सभी लोग, है ना। मानक इलेक्ट्रोड विभव 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर, है ना, वन एम सांद्रता वाले लवण के विलयन में धातु के छड़ को डुबाया जाए तो उत्पन्न विभवांतर को मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, या उत्पन्न विभव को मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। लिख लेना सभी लोग, ये पूछा जाता है एग्जाम में कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर, ताप पर वन एम सांद्रता वाले, वन एम सांद्रता वाले 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वन एम सांद्रता वाले लवण के विलयन में, वन एम सांद्रता वाले लवण के विलयन में धातु, लवण के विलयन में धातु को डुबोया जाए, धातु को क्या किया जाए, डुबोया जाए, तब, तब धातु को डुबोया जाए तब उत्पन्न विभवांतर को क्या कहते हैं, मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। तब उत्पन्न विभवांतर, उत्पन्न विभवांतर को क्या कहते हैं, मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, कहते हैं। तब जो उत्पन्न विभवांतर है उसी को मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। बात समझ में आई क्या सभी को? बात समझ में आई क्या सभी को? बताओ, मानक इलेक्ट्रोड विभव किसे कहते हैं? 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप होना चाहिए, वन एम सांद्रता होना चाहिए। लवण के विलयन में कोई धातु का छड़ डुबोया जाए तो धातु के छड़ पे जो विभवांतर या जो विभव उत्पन्न होता है उसे मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। नोट करो सभी लोग फटाफट इसे। तो 25 डिग्री उत्पन्न विभव को क्या कहते हैं? यहाँ पे विभवांतर नहीं, विभव होना चाहिए। उत्पन्न विभव को वो क्या कहते हैं? मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। नोट हो गया। वन एम का मतलब वन एम सांद्रता होना चाहिए, मोलरता है वन एम होना चाहिए, है ना, सांद्रता का मतलब हो गया, ठीक है, मोल नहीं सांद्रता। अरे मोलरता को कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं, मैंने बताया था आपको, ठीक है। चलो अब हम लोग पढ़ते हैं, इसी का छोटा भाई है मानक अपचयन विभव, लेकिन उससे जा पढ़ने से पहले हम लोग नोट के रूप में लिखते हैं कि इसे जो है, इसे ई नॉट से प्रदर्शित किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है, किया जाता है, ई से ई नाट से प्रदर्शित किया जाता है। यह सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखो अगर आप मानक इलेक्ट्रोड विभव नहीं होगा, इलेक्ट्रोड विभव होगा तो उसे ई से प्रदर्शित किया जाएगा। मैं पीछे बता चुका हूं कि इलेक्ट्रोड विभव जो होता है, ध्यान देना सभी लोग, इलेक्ट्रोड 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 विभव जो होता है, इलेक्ट्रोड विभव जो होता है इसे ई से प्रदर्शित किया जाता है, और मानक इलेक्ट्रोड विभव को, मानक इलेक्ट्रोड विभव को ई नाट से प्रदर्शित किया जाता है। ये मैंने आपको पिछले पीछे से बता चुका हूं ना। तो मानक इलेक्ट्रोड विभव को ई नाट से प्रदर्शित करते हैं और इलेक्ट्रोड विभव को ई से प्रदर्शित करते हैं। इस बात को ध्यान देना क्योंकि यह जरूरी है आप लोगों को जानना, ठीक है, है ना, ये जरूरी है आपको जानना, ठीक है, है ना, ठीक है, ये जरूरी है आपको जानना कि इलेक्ट्रोड विभव को ई से प्रदर्शित करते हैं और मानक शब्द लग जाएगा तो यहां पे ई नाट लग जाएगी, ई नाट लग जाएगी। जैसे ही मानक शब्द लगेगा वैसे यहां पे ई नाट शब्द लग जाएगा। यहां तक क्लियर है सभी को? अब हेडिंग डालिएगा मानक अपचयन विभव, है ना। नेक्स्ट टॉपिक पढ़िएगा सभी लोग, मानक अपचयन विभव, मानक अपचयन विभव। आप लोगों ने अपचयन विभव पढ़े हो ना, बस उसमें अगर हम लोग अपचयन विभव पढ़े हो, सेम चीज को यहां पर भी होता है, बस यहां पे सिस्टम यह होता है 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वन एम सांद्रता वाले विलयन की, जो विलयन वाले में धातु के छड़ को डुबोया जा, अगर उस पर अपचयन के कारण जो विभव उत्पन्न होता है उसे मानक अपचयन विभव कहते हैं। बात समझना, 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वन एम सांद्रता वाला विलयन है, आपके सामने मैं बना देता हूं। यह एक आपके साथ क्या है, बैटरी है ना, बैटरी में यह है आपका इलेक्ट्रोड है ना, इसको इलेक्ट्रोड है, इसमें मुझे मापना है, ठीक है, इसे हमें मापना है। तो इसे मापने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम लोग 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप लेते हैं, पच्चीस, 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप लेते हैं। इसका ताप जो है कितना लेते हैं, 25 डिग्री सेंटीग्रेड लेते हैं। और इसके विलयन में जो सांद्रता लेते हैं वह वन एम का सांद्रता लेते हैं। तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वन एम सांद्रता वाले विलयन में कोई इलेक्ट्रोड स्थित है, अगर इस पे अपचयन के कारण विभव उत्पन्न होता है तो उसे मानक अपचयन विभव कहते हैं। आप इस परिभाषा को लिख लेना कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वन एम सांद्रता वाले 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर 1 एम सांद्रता वाले विलयन में वाले विलयन 1 एम सांद्रता वाले विलयन में धातु की छड़ पर, धातु की छड़ पर, धातु की छड़, छड़ को, धातु की छड़ को डुबोने पर अपचयन के कारण उत्पन्न विभव को क्या कहते हैं? मानक अपचयन विभव कहते हैं, विभव कहते हैं, हाँ, मानक अपचयन विभव कहते हैं। 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप 1 एम सांद्रता वाले विलयन में जब अगर हम लोग कोई छड़ डुबे तो उसमें अपचयन के कारण अगर कोई विभव उत्पन्न हो तो उसे मानक अपचयन विभव कहेंगे, है ना। उसे क्या कहते हैं? मानक अपचयन विभव कहेंगे, है ना। उसे क्या कहेंगे? मानक अपचयन विभव कहेंगे। बात यही है, जैसे क्या होता है, आदमी सब एक समान होता है, है ना। जैसे आप हो, हम हैं, सब लोग एक समान, है ना। अगर हम बचपन में पड़ोसी की रोटी चुरा लें, पड़ोसी से कुछ चुरा चुरा के खा के बढ़े, अगर आगे चल के हम कोई बड़ा आदमी बन जाए, जैसे आप कोई बड़ा आदमी बन जाए, अच्छा ठीक है छोड़ो, आ, मोदी जी हैं, है ना, चाय बनाते बनाते प्रधानमंत्री बन गए। अगर वो प्रधानमंत्री नहीं बने होते तो उनको कोई नहीं जानता कि ये चाय बनाने वाला प्रधानमंत्री है। चाय बनाने वाले हजारों लोग हैं, है ना, सबको कोई जानता है क्या? नहीं जानता है। चाय बनाने वाला जो प्रधानमंत्री बना है उसी को जानते हैं, कोई बात है। तो मानक अपचयन विभव उसी पे क्या आगे लगेगा जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर निकलेगा और वन, वन एम सांद्रता पे निकलेगा। जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पे निकलेगा, 1 एम सांद्रता पे निकलेगा, उसी को मानक अपचयन विभव होगा। मानक शब्द उसी के आगे लगेगा। अगर मानक ऑक्सीकरण विभव की बात करें तो सब कुछ सेम रहेगा यहाँ पे, है ना, सब कुछ सेम रहेगा, इसलिए मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूं। यहाँ पे मैं ऑक्सीकरण चेंज कर देता हूं, बस ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण यहाँ पे ऑक्सीकरण कर देता हूं, है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर 1 एम सांद्रता वाले विलयन में धातु की छड़ को डुबोने पर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण के कारण, किसके कारण, किसके कारण भाई, ऑक्सीकरण के कारण, ऑक्सीकरण के कारण उत्पन्न विभव को मानक क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण विभव कहते हैं।
ऑक्सीकरण विभव, मानक ऑक्सीकरण विभव कहते हैं, मानक ऑक्सीकरण विभव कहते हैं। बात समझ में आई सभी को, है ना। ये मानक ऑक्सीकरण विभव हो जाएगा, बस कुछ नहीं चेंज करना है। 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वन, वन एम सांद्रता वाले विलयन में कोई धातु का छड़ डुबोया जाए तो ऑक्सीकरण के कारण जो उत्पन्न विभव होता है उसे को मानक ऑक्सीकरण विभव कहते हैं, है ना। सिंपल बात है ना, इसे भी लिख सकते हो, है ना। अब एक चीज आपको मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान देना इधर सभी लोग, ठीक है। ये दोनों हो गया आप लोगों का। देखो मानक, मानक इलेक्ट्रोड विभव जो होता है, मानक, मानक इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड विभव जो होता है, मानक इलेक्ट्रोड विभव ये बराबर होता है मानक अपचयन विभव के। ये किसके बराबर होता है? ये बराबर होता है मानक अपचयन विभव के। ये बराबर होता है मानक अपचयन विभव के, ये मानक अपचयन विभव के बराबर होता है, ठीक है। मतलब मेरे कहने का मतलब यह है कि मानक इलेक्ट्रोड विभव, जिसको हम लोग S standard electrode potential S E P कहते हैं ना, ये बराबर होता है किसके, ध्यान देना, यस रिडक्शन, अपचयन को रिडक्शन कर आर पी के बराबर। और ये जो होता है ये बराबर होता है, ये बराबर किसके होता है, बस ध्यान देना सभी लोग, मानक इलेक्ट्रोड विभव जो है मानक अपचयन विभव के बराबर होता है। और ये जो मानक अपचयन विभव है ये बराबर होता है किसके बराबर होता है, ध्यान देना इधर सभी लोग, है ना, ये किसके बराबर होता है, ये माइनस, एक देखो चिन्ह यहाँ पे माइनस लगता है, माइनस चिन्ह होता है ऋणात्मक में मानक, इस पे क्वेश्चन बनता है, मानक ऑक्सीकरण विभव के बराबर होता है, ऑक्सीकरण विभव के बराबर, विभव के बराबर होता है। मतलब इसको हम लोग लिखते हैं यस ओपी के बराबर होता है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल के बराबर होता है, वो भी माइनस आगे लगा होता है, वो भी आगे क्या लगा होता है, माइनस लगा होता है, माइनस लगा होता है। मतलब समझे क्या, मतलब कि कहने का मतलब यह है कि यस ईपी जो है ये बराबर होगा यस आर पी के, और ये बराबर होगा, ये बराबर होगा माइनस यस ओ पी के बराबर होगा, यस ओ पी के बराबर होगा। बात समझे क्या?
ये बराबर होगा, ठीक है। एसओपी का मतलब ऑक्सीडेशन विभव। मैंने कहने का मतलब यह है कि आपके सामने एक क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं, क्वेश्चन का जवाब बना बताना। एक क्वेश्चन है, एक धातु, एक क्या है, धातु है, धातु का मानक अपचयन विभव नहीं, मानक इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव जो है, एक धातु जिसका मानक इलेक्ट्रोड विभव कितना है, एक धातु जिसका मानक इलेक्ट्रोड विभव 10 वोल्ट है, वोल्ट है, तब धातु का मानक ऑक्सीकरण विभव तथा मानक अपचयन विभव ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न है, ये प्रश्न है, बताइए तो कितने लोग कर लेंगे, बताओ। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका धातु का मानक ऑक्सी मानक इलेक्ट्रोड विभव 10 वोल्ट है, तो धातु का मानक ऑक्सीकरण विभव तथा मानक अपचयन विभव ज्ञात कीजिए। कौन कर लेगा सर? आप ही तो बताया आपको कि स्टैंडर्ड इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होता है, मतलब जो विभव होता है, वह जो होता है मानक रिडक्शन यानी स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जो होता है, मतलब मानक अपचयन विभव के बराबर होता है, लेकिन माइनस में बराबर होता है मानक ऑक्सीकरण विभव, है ना। तो सिंपल है सर, इसका अगर बात करें मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान कितना है सर, 10 वोल्ट है। यही तो वैल्यू होगा, ये तो बराबर होगा किसके, मानक मानक अपचयन अपचयन विभव के सर बराबर होगा। बिल्कुल सर ठीक है, लेकिन सर ये मुझे बताओ कि मानक ऑक्सीकरण विभव क्या होगा? अरे इसी का माइनस हो जाएगा ना, माइनस मानक ऑक्सीकरण विभव की बात करें सर, विभव की बात करें तो बस इसके आगे माइनस लग जाएगा, ठीक है, माइनस लग जाएगा, है ना। एसआरपी का मतलब स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है फुल फॉर्म, ठीक है, है ना, बात समझ में? इसके आगे माइनस लग जाएगा, इसके आगे क्या लग जाएगा, माइनस लग जाएगा।
है ना, माइनस लग जाएगा। मतलब कि इलेक्ट्रोड विभव और मानक अपचयन विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव और मानक अपचयन विभव दोनों बराबर होते हैं 10 वोल्ट के, लेकिन ऑक्सीकरण विभव जो होता है उसके आगे माइनस लग जाता है। कभी भी क्वेश्चन में दिया होगा तो अपचयन विभव और इलेक्ट्रोड विभव दोनों बराबर होते हैं, ऑक्सीकरण विभव में क्या लग जाता है, माइनस लग जाता है। इस बात को ध्यान रखना, ऑक्सीकरण विभव में माइनस लग जाता है। इस बात को दिमाग में सेट करके लिख लेना जरूरी है आप लोगों के, जरूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। ऐसे नोट कर लो सभी लोग फटाफट। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अब हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रोड विभव किन किन कारकों पे निर्भर करता है। ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछता है कि निम्नलिखित में से इलेक्ट्रोड विभव किस पे निर्भर नहीं करता, इस तरह से क्वेश्चन। तो हेडिंग करना है इलेक्ट्रोड विभव को प्रभावित करने वाले कारक, है ना, इलेक्ट्रोड विभव, या फिर लिखना है इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव निम्न कारकों पर निर्भर करता है, निम्न कारकों पे निर्भर करता है, जिसमें पहला कारक आपके सामने है। सबसे पहला कारक इलेक्ट्रोड विभव जो होता है विलयन की सांद्रता पे निर्भर करता है। अरे निर्भर तो करेगा ना, विलयन, विलयन की सांद्रता पर, सांद्रता पर निर्भर करता है, पहला कारक है भाई। निर्भर तो करेगा ना, करना ही पड़ेगा निर्भर, क्योंकि विलयन की अगर वनियम सांद्रता करते थे तो उसका मानक ऑक्सीकरण विभव हो जा रहा था, है ना। 25 के अलावा दूसरा टेम्परेचर रखेंगे तो और सांद्रता अलग हो जाएगा। तो विलयन की सांद्रता पे तो पहले निर्भर करता है, नंबर एक बात। नंबर दूसरी बात किस पे निर्भर करता है? नंबर दूसरी बात धातु के प्रकृति पर भी निर्भर करता है। कौन सा धातु, धातु की प्रकृति पर भी निर्भर करता है, कौन सी धातु आप डाल रहे हो उस पर निर्भर करता है। जैसे आपके सामने, ये आपके सामने यहाँ पे बना हुआ इलेक्ट्रोड है, है ना, ये बना हुआ इलेक्ट्रोड है, इसमें कौन सी धातु आप डाल रहे हो इस पे भी डिपेंड करता है। पहली बात, इसमें कौन सा पानी डाले हो, कौन सा विलयन डाले हो, कौन सी विलयन डाले हो, इस पे निर्भर करता है, इसकी सांद्रता पे। दूसरी बात, इस धातु की प्रकृति पे डाल भी निर्भर करता है, इसमें कॉपर की धातु डालो हो कि एल्युमिनियम की धातु डाले हो कि जिंक की धातु डालो हो, इस पे भी निर्भर करता है। तो धातु के प्रकृति पर भी निर्भर करता है। तीसरी बात ध्यान लेना सभी लोग, तीसरी बात विद्युत अपघट के प्रकृति पर भी निर्भर करता है ना। विद्युत अपघट्य की प्रकृति, भाई साहब अगर विद्युत अपघट पर की प्रकृति अगर इस ऐसा हो कि 100% आयनित हो, मतलब प्रबल विद्युत अपघट्य हो, तो इसकी सांद्रता अधिक हो जाएगी, सॉरी इसका आयनन अधिक होगा तो इसका विभव ज्यादा होगा, दुर्बल विद्युत अपघट्य होगा तो विभव कम होगा, कम आयनित होगा। तो, तो विद्युत अपघट की प्रकृति पर भी यह निर्भर करता है।
है ना, है ना। और चौथा, चौथा बात, चौथा बात किस पे निर्भर करता है? ताप तथा दाब पे निर्भर करता है, ताप तथा दाब पे निर्भर करता है ना, पर निर्भर करता है। भाई साहब अगर इसका ताप 25 डिग्री सेंटीग्रेड नहीं रहेगा तो इलेक्ट्रोड विभव कहलाएगा। जैसे इसका ताप 25 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाए, सांद्रता वन एम हो जाए, मानक इलेक्ट्रोड विभव कहलाएगा। तो इलेक्ट्रोड विभव जो है ताप और दाब पे भी निर्भर करता है। बात समझ में आया? यहां तक क्लियर है सभी को? अरे क्लियर है कि नहीं है ये बताओ। क्लियर है तो लिख लो सभी लोग फटाफट। फिर हम लोग पढ़ते हैं मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। हाँ या ना, कुछ बोल नहीं रहे हो तुम लोग। अब आगे की ओर चलते हैं, हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, है ना, हाइड्रोजन, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, जिसे हम लोग एस एच ई भी कहते हैं। मानक, इसको मोटा अक्षर से लिखें और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब मैं बता रहा हूं क्या है। मानक, मानक हाइड्रोजन, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, इसके बारे में पढ़ते हैं। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, है ना। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ते हैं, क्या होता है, ध्यान देना। देखो बाबू होता क्या, कहानी समझो, कहानी समझो क्या होता है मैटर, है ना। आ, समस्या यह था ना, साइंटिस्टों ने बता दिया गांव के सभी बच्चों के लिए कि भाई इलेक्ट्रोड इस तरह से बनता है और इलेक्ट्रोड बना के तुम सेल बना सकते हो, है ना। साइंटिस्टों ने, वैज्ञानिकों ने, सबने बता दिया कि भाई इस तरह से इलेक्ट्रोड बनता है और इलेक्ट्रोड बना के आप सेल बना सकते हो। कैसे बनता है, सीधी सी बात, एक धातु लेना है और उसी धातु में उसी धातु की, मतलब एक धातु लेना है और उस धातु में एक धातु है आपके सामने, इस धातु में हम लोग एक, अ, इलेक्ट्रोड डालेंगे। क्या डालेंगे, एक इलेक्ट्रोड डालेंगे और जिस धातु का इलेक्ट्रोड, मान लो इस इलेक्ट्रोड कितना, जिंक का, तो जिंक के लवण का यहाँ पे विलयन डाल देंगे, है ना। यहाँ पे मान लो ये जिंक का इलेक्ट्रोड है और यहाँ पे क्या करेंगे, जिंक के लवण का क्या डाल देंगे, विलयन डाल देंगे।
है ना, जिंक के लवण का विलयन डाल देंगे, ध्यान देना, जिंक क्या का धातु लिए और यहाँ पे जिंक की धातु के लवण का विलयन डाल दिए हम। इसी जिंक के धातु का लवण का विलयन, इसका जिंक के धातु Z N S O four डाल दिए लवण का विलयन, तो इस जिंक के धातु पर विभव उत्पन्न हो गया, है ना। और इस विभव को क्या कहा गया, इस जिंक के धातु पे क्या उत्पन्न हो गया, विभव उत्पन्न हो गया। इस जिंक के धातु पर क्या उत्पन्न हो गया, विभव, विभव उत्पन्न हो गया। और इस जिंक के धातु के पे जो विभव उत्पन्न हुआ, इस विभव को हम लोग मानक इलेक्ट्रोड, मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। सॉरी मानक नहीं, बस इलेक्ट्रोड विभव कहा जाएगा ना। 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप रहेगा तब तो इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव कहा जाएगा। इसे क्या कहा गया, इलेक्ट्रोड विभव कहा गया, इलेक्ट्रोड विभव कहा गया, इलेक्ट्रोड विभव कहा गया। ठीक है, इस पे जो विभव उत्पन्न हुआ उस विभव को हमने क्या कहा, इलेक्ट्रोड विभव कहा। लेकिन बात यह हुआ ना, कुछ गांव के बच्चे जो है बहुत बदमाश थे, वो अपना अपना इलेक्ट्रोड बना बना के लेके आ रहे थे। साइंटिस्ट चचा से पूछा, ए चचा, ओ चचा, ये बताओ इसका हमारे इलेक्ट्रोड विभव का मान कितना होगा। मान तो पता करना होगा ना, 5 वोल्ट है, 3 वोल्ट है, 4 वोल्ट है, 6 वोल्ट है, 10 वोल्ट है, है ना। इस तरीके से सब लोग ला ला के पूछ रहे थे बार बार, ए चचा हमारे वाले के कितना इलेक्ट्रोड विभव है, है ना। इसी तरह से कोई नया बना के लाया, हो हमारे वाले के इलेक्ट्रोड विभव बता दो, है ना। इस तरह से सब के सब ला ला के ला ला के इलेक्ट्रोड विभव पूछ रहे थे, है ना। तब समस्या आ गई सामने साइंटिस्टों के कि कुछ ऐसा बना दिया जाए कि इन लोगों के पूछने वाला झंझट ही खत्म हो जाए, पूछने वाला झंझट ही खत्म हो जाए, है ना। खुद से नाप लें कि मेरे इलेक्ट्रोड का कितना विभव है। तब उन्होंने मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड नाम का एक ऐसा यंत्र बनाया जो कि किसी भी इलेक्ट्रोड के विभव को नाप सकता है, बता सकता है। तो पहला प्रश्न एग्जाम में यह बनता है कि मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड किस लिए यूज किया जाता है। तो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोडों के इलेक्ट्रोड विभव को ज्ञात करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। बात समझ में आया, है ना? तो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का प्रयोग किस लिए किया जाता है? मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का प्रयोग जो है विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रोड विभव को ज्ञात करने में प्रयोग किया जाता है। भाई अब कोई अपने सर से छुटकारा पा लिया, एक बना दिया मशीन मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, नापते रहो, 10 बार मापो, क्या दिक्कत है? बार बार आके चचा चचा मत चिल्लाओ, मैं दिन में सोया हूं तो सोने दो, रात में सोया हूं तो सोने दो, खटखटाओ मत, है ना। ये कंडीशन था। बात, बात समझ में आई यहां तक सभी को? हाँ, ठीक है, तो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का काम क्या है? इलेक्ट्रोड विभव को मापना। एक शब्द है इलेक्ट्रोड विभव को मापना। नंबर एक पॉइंट लिख लेना सभी लोग, विभिन्न प्रकार के लिख लेना, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड द्वारा, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड द्वारा, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड जिसको हम लोग एस एच ई कहते हैं, मान, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड द्वारा जो है क्या करते हैं, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड द्वारा है ना, विभिन्न प्रकार के विभिन्न विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोड विभव को विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोडों का इलेक्ट्रोडों का इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड विभव विभव ज्ञात करते हैं। विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोडों का इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करते हैं। विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोडों का इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करते हैं, है ना। मतलब मानक इलेक्ट्रोड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड यानी एस एच ई द्वारा विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोडों का इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करते हैं, ज्ञात करने के लिए इसे बनाया गया। अब ये बना कैसा है, कैसे ज्ञात करते हैं, ये सभी चीजें हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। इसको हम रब कर देते हैं, है ना। इलेक्ट्रोड विभव, इसका इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करने के लिए मैं डायग्राम भी बना देता हूं। इसका इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करने के लिए, है ना, इसका इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करने के लिए, ज्ञात कैसे करेंगे, ज्ञात करने के लिए, करने के लिए इसका यूज करेंगे, एस एच ई का यूज करेंगे। एस एच ई का मतलब, एस एच ई का मतलब मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करने के लिए किसका यूज करेंगे, एस एस एच ई का यूज करते हैं, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का यूज करते हैं। इसको कहा जाता है एस एच ई भी कहा जाता है, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी कहा जाता है। बात समझ में आया? इसे कहा जाता है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी कहा जाता है ना, एस एच ई मानक स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी कहा जाता है। क्लियर है यहां तक सभी को? बताओ। अब हम इसकी संरचना, है ना, एस एच ई का प्रयोग करेंगे, का प्रयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं।
भाई एकदम क्लियर है यहाँ तक बात बताओ। नहीं, ये पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। यानी कि मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एच एच ई द्वारा विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रोडों का इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करते हैं, इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात किया जाता है। क्लियर है सभी को यहाँ तक? हाँ या ना कुछ बोलो यार, बहुत परेशानी से पढ़ा रहा हूं आप लोगों को, नहीं पढ़ा रहे हो यार, हाँ या ना करो। ये क्लियर है कि नहीं क्लियर है कि मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का यूज किस लिए किया जाता है? मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? किसी भी इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड विभव को ज्ञात करने में किया जाता है, ठीक है, इसलिए बनाया गया। चलो अब बना लेते हैं संरचना कैसी होती है, इसकी संरचना क्या होती है, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का संरचना, संरचना क्या, संरचना पे बात करते हैं। देखो भाई यहाँ पे क्या होता है, इस तरह से हम बना रहे हैं इसकी संरचना, ठीक है, ये संरचना आपका, ठीक है। इस संरचना में हम लोग यहाँ पे क्या डालेंगे, आ, देखो अभी मैं बता रहा हूं, इसमें हम लोग डाले हैं ये जो विलयन डाले हैं, इस विलयन, पहले तो हम लोग ये विलयन डालेंगे, हम लोग इसमें विलयन डालते हैं, एक विलयन डालते हैं यार, ठीक है, ये विलयन डालते हैं, ये विलयन, ये विलयन है। इस विलयन में, इस विलयन में, इस विलयन में हम लोग ना क्या करते हैं, ध्यान देना, इस विलयन में क्या करते हैं, एच सी एल का, H C L, H C L का नाम सुने हो ना, हाइड्रोजन क्लोराइड का विलयन होता है, का विलयन होता है, का विलयन डालते हैं, ध्यान देना, का विलयन, एच सी एल का विलयन डालते हैं। और इसकी जो सांद्रता होती है, इसकी जो सांद्रता होती है, यह सांद्रता कितनी होती है, वन यम होती है, सांद्रता वन यम होती है। और जो टेम्परेचर होता है, ताप जो होता है, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड रखते हैं। ताप जो होता है ये कितना रखते हैं, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड रखते हैं। और इसमें क्या करते हैं हम लोग, इसमें एक देखो, इसमें इस तरह से आपके सामने इसमें एक तरह से ना क्या करते हैं, इसमें ध्यान देना, इसमें हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे ध्यान देना, इससे कुछ उड़ा दें, ठीक है यार, ये क्या हो गया।
इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें क्या करते हैं हम लोग, ध्यान देना इधर सभी लोग, है ना, इस तरह से ध्यान देना, ऐसे आपको ये बनाने आना चाहिए, इसलिए मैं आपके सामने बना रहा हूँ। मेरे पास बहुत अच्छा ऑप्शन था कि मैं एक छोटा सा वो लगा के बना सकता था, मतलब एक पीपीटी बना दिया होता, उसमें सब कुछ बना बनाया रहा होता, है ना, इस तरह से, ठीक है, और आपका मेरा काम हो गया होता, लेकिन आप बनाने नहीं सीख पाते, ठीक है। यहाँ से ये प्लेटिनम का जो है, ये प्लेटिनम का ये जो तार है ना, इस तार किसका है, ये तार किसका भाई, ये प्लेटिनम का तार है, पीटी का जो है ये प्लेटिनम का तार है, ये प्लेटिनम का तार है। इस प्लेटिनम के तार में हम लोग, हाँ ये प्लेटिनम का तार यूज करते हैं बाबू यहाँ पे, ठीक है। इसके बीच में यहाँ पे ध्यान देना, अरे यार ये व्हाइट क्यों चल रहा है, यहाँ से, यहाँ से इसमें से ये प्लेटिनम का तार होता है, ये प्लेटिनम का तार होता है। प्लेटिनम के बीच में यहाँ से हम लोग प्रवाहित करते हैं कौन सा gas, hydrogen gas. Hydrogen gas प्रवाहित करने का मेन वजह यह होता है कि ये प्लेटिनम पे जाके अधिशोषित होता है, प्लेटिनम के तार के ऊपर जाके बैठ जाता है, है ना, प्लेटिनम के तार के ऊपर जाके बैठ जाता है। प्लेटिनम का तार इस तरह से नाली में लपट, मतलब हम लोग लटकी रहती है। और नली का जो दाब होता है, इसका जो क्या होता है, देखो आपको बनाने आना चाहिए, इसका जो क्या होता है भाई, इसका जो दाब होता है, मैं दाब कैसे लिखूं, दाब किस कलर से लिखूं, चलो इसे लिखता हूं। इसका जो दाब होता है, ये दाब जो होता है इसका नली का दाब कितना होता है, ध्यान देना, नली का जो दाब होता है, दाब होता है यह वन एटीएम होता है। दाब को कितना रखते हैं, वन एटीएम रखते हैं। हम्म, दाब को कितना रखते हैं, वन एटीएम दाब को रखते हैं। अब देखो भाई यहां से कर लिए, है ना, और इसका जो है इलेक्ट्रोड विभव, इसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे मुख्य बात लिखने जा रहा हूं, इसका इलेक्ट्रोड विभव जो है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव जो है, हम लोग मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव शून्य मानते हैं, जीरो मानते हैं। हम लोग मानते हैं कि मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव कितना है, शून्य है, जीरो है, यह हमने मान लिया यहाँ। अब देखो यहाँ से क्या करते हैं बाबू, इसको ध्यान देना, इसको ध्यान देना, ऐसे करते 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 यहाँ पे पहुंचते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक लगाते हैं वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर जिसे हम लोग भी से प्रदर्शित, ठीक है, वोल्ट मीटर लगाते हैं। और इस वोल्ट मीटर, इस वोल्ट मीटर को, इस वोल्ट मीटर को हम लोग, है ना, क्या करते हैं, उस इलेक्ट्रोड में लगा देते हैं जिस इलेक्ट्रोड का हमें इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करना होता है। उस इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव हम लोग ज्ञात कर लेते हैं, लगा देते हैं जिस इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव हमें ज्ञात करना होता है, जो हमारे घर से लाया होता है, जो बच्चा बार बार ला के देता है, उस इलेक्ट्रोड को लगा देते हैं। मान लो हमने यहाँ पे उस इलेक्ट्रोड का लगा दिया, उस सेल को लगा दिया ना, ये इसमें लगा दिया, तो इसका तो जीरो है। अब जो विभव ये बताता है वोल्ट मीटर, वो इसी का विभव माना जाता है। एटीएम मतलब दाब का मात्रक होता है, समझे बात समझ गए? इसका तो जीरो माना गया है, लेकिन जो विभव बताएगा ये वोल्ट मीटर है, वो किसका विभव होगा? इसका होगा, क्योंकि इसका ऑलरेडी जीरो मान लिया गया है। बस यही काम होता है। संरचना में आपको लिखना है तो लिख सकते हो, एक बर्तन में, संरचना में क्या लिख सकते हो, एक बर्तन में लिखना सभी लोग, एक बर्तन में, एक बर्तन में क्या करते हैं, एक बर्तन में HCl का विलयन, HCl का विलयन, एक बर्तन में HCl का विलयन भरकर, भरकर जिसकी सांद्रता, जिसकी सांद्रता वन एम हो, HCl का विलयन हम लोग भरते हैं जिसकी सांद्रता क्या हो, वन एम है, वन एम है, ठीक है। और तथा ताप सांद्रता वन एम है तथा ताप, ताप 25 डिग्री सेंटीग्रेड है। ताप कितना है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, होता है 25 डिग्री सेंटीग्रेड होता है ताप, ठीक है। इस विलयन के में कांच की नली, इस विलयन में क्या करते हैं, एक कांच की नली, इस विलयन में एक कांच की नली द्वारा, द्वारा पीटी प्लेटिनियम, कांच की नली द्वारा प्लेटिनियम का एक तार, प्लेटिनियम के तार को क्या किया जाता है, प्लेटिनियम के तार को, प्लेटिनियम के तार को, प्लेटिनियम के तार से, प्लेटिनियम के तार से लटकी, प्लेटिनियम के तार से, प्लेटिनियम के तार से क्या करते हैं, प्लेटिनियम के तार से जो है, प्लेटिनियम के तार से पीटी का, प्लेटिनियम का ही एक प्लेट जो है, प्लेटिनियम का प्लेट का एक प्लेट जो है, प्लेटिनियम का एक प्लेट जो है लटकी होती है, लटकी होती है। प्लेटिनियम का एक प्लेट क्या होता है, लटकी होती है। कांच की नली में वन एटीएम का दाब होता है। जो कांच की नली में कितना दाब होता है, कांच की नली में वन एटीएम का दाब होता है। कांच की नली में वन एटीएम का दाब होता है। कितना दाब होता है, वन एटीएम का दाब होता है। और हाइड्रोजन गैस ऊपर से भरी जाती है। फिर यहां से हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस क्या होता है, ऊपर से, ऊपर से, वहां से ऊपर से भरी जाती है, ऊपर से क्या होती है, भरी जाती है। हाइड्रोजन गैस ऊपर से यहाँ पे भरी जाती है। बात समझ में आया यहां तक सभी को? हाँ, हाइड्रोजन गैस ऊपर से भरी जाती है इसमें। तो क्या होता है, एक बर्तन में HCl का विलयन भरकर जिसकी सांद्रता वन एम है और ताप 25 डिग्री सेंटीग्रेड है, इस विलयन में एक कांच की नली द्वारा प्लेटिनियम के तार को लटका देते हैं। ठीक है, तार को लटका देते हैं और लटक, लटकी जो तार है उसमें दाब एक एटीएम और हाइड्रोजन गैस को ऊपर से डाला जाता है। वही सब चीजें लिखें। इसका ताप कितना रखना है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड नियत ताप रखना है। ठीक है, अब इसमें क्या करते हैं, आपको मैंने पूरा क्रियाविधि बता दिया। इसमें हम लोग एस एच ई यानी मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का, मानक हाइड्रोजन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का का इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव शून्य माना जाता है, शून्य माना जाता है। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव क्या माना जाता है, शून्य माना जाता है ना, इसमें शून्य माना जाता है। ये तो मैंने आपको ही बता दिया। एटीएम दाब का एक मात्रक होता है, जिसे दूरी का मात्रक मीटर होता है, उसे एटीएम दाब का एक मात्रक होता है। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान देना सभी लोग। ठीक है, अब इसमें कुछ नहीं करते हैं, इसका क्रियाविधि क्या, देखो संरचना हो गया, अब क्रियाविधि लिखेंगे हम लोग। क्रियाविधि, क्रियाविधि में क्या लिखेंगे बताओ? सिंपल वही बात कि हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक सिंपल छोटा सा जिसको हमें ज्ञात करना होता है वो इलेक्ट्रोड को यहाँ पे जोड़ते हैं, नया इलेक्ट्रोड को यहाँ पे क्या करते हैं, नया नया इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड को यहाँ पे जोड़ते हैं और इस नया इलेक्ट्रोड का को हम लोग इस तरह से वोल्ट मीटर से करते हुए इसमें जोड़ देते हैं। किसमें, जो हाइड्रोजन एसएचई बना है, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव जो बना है उसमें जोड़ देते हैं। जैसे ही इसको जोड़ते हैं इसका तो जीरो होता है इलेक्ट्रोड विभव, और यहाँ पे जो रीडिंग आती है वो नया वाले इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव हो जाता है। सिंपल तरीके से आप ऐसा लिख सकते हो, सिंपल तरीके से आप इसको ऐसा लिख सकते हो, है ना। सिंपल तरीके से आप ऐसा लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो बाबू, ये बताओ, है ना, लिख सकते हो, ठीक है। सिंपल सिंपल तरीके से आप इसे, इस पूरे लाइन को लिख सकते हो आप, है ना, है ना। अब हम लोग चलते हैं क्रियाविधि पे, ठीक है। अब वही क्रियाविधि क्या करते हैं उसी को हम लोग लिखेंगे। चलिए लिखते हैं क्रियाविधि। तो देखो क्रियाविधि मैंने पूरा लिख दिया। जिस भी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करना होता है, जैसे मुझे इसका ज्ञात करना था, इसे क्या करते हैं, एसएचई के बराबर, मतलब ये मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को एसएचई कहा जाता है, इसके बराबर हम लोग रख देते हैं, बराबर रख देते हैं। और दोनों के मध्य में यहाँ पे देखो वोल्ट मीटर लगा दिए हैं ना, ये वोल्ट मीटर है, दोनों के मध्य में वोल्ट मीटर जोड़ दिया जाता है और वोल्ट मीटर की जो रीडिंग होती है वह इलेक्ट्रोड, नए वाले इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव होता है। यहाँ पे जो वोल्ट मीटर का रीडिंग होता है ये नया वाले इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव होता है। ये स्पष्ट रूप से आप लिख सकते हो, पढ़ सकते हो, इसे बना के लिख लो सभी लोग। ये मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। चलो आगे चलते हैं आप लोग, ये सब तो लिख ही लिए होगे आप लोग। अब हम लोग एक क्वेश्चन आपको दे रहे हैं, करो इसको, क्वेश्चन दे रहे हैं छोटा सा, करो इसको। चलो क्वेश्चन करो, कौन कर सकता है? जो क्वेश्चन कर लेगा उसको मैं यहां से पचास पैसे फोन पे करूंगा, है ना, पचास पैसे, पचास रुपया नहीं, ध्यान देना, पचास पैसे। कॉपर से कॉपर टू प्लस, ठीक है, में जा रहा है ना, का जो है ई नाट जो है दिया हुआ है कितना, है ना, zero point, zero point three four volt, zero point three four volt है, है ना, वोल्ट है। इसका, इसका मानक, इसका मानक अपचयन, मानक अपचयन, मानक अपचयन, इसका जो है मानक अपचयन विभव व मानक ऑक्सीकरण विभव बताइए, विभव व मानक ऑक्सीकरण विभव ज्ञात कीजिए। ये हो गया, ठीक है। ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या है, Cu से Cu2 plus कितना है, 0.34 वोल्ट है, है ना। इसका मानक अपचयन विभव तथा मानक ऑक्सीकरण विभव बताना है। कौन बता सकता है? 50 पैसे की बात है, 50 पैसे की बात है, कौन बता सकता है? कोई है जो बता सकता है इस क्वेश्चन को? मैं बता रहा हूं। देखो इसका ऑक्सीकरण, यहाँ पे इसका ऑक्सीकरण कितना था, इसका सॉरी इसका ऑक्सीकरण संख्या 0 था और यहाँ पे 2 हो गया, मतलब ऑक्सीकरण संख्या में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। इसका मतलब ये जो वैल्यू दिया है ये किसका वैल्यू दिया है, ऑक्सीकरण विभव का दिया है, मानक, मानक ऑक्सीकरण विभव दिया है, विभव दिया है, ये जो वैल्यू दिया है मानक ऑक्सीकरण विभव दिया है। अब हमें क्या ज्ञात करना है, मानक ऑक्सीकरण विभव ज्ञात करना और मानक अपचयन विभव। आपको पता है, मैंने अभी अभी आपको बताया था कुछ टाइम पहले कि मानक इलेक्ट्रोड विभव जो होता है मानक अपचयन विभव के बराबर होता है और माइनस होता है मानक ऑक्सीकरण विभव के। यानी कि अब ये जो विभव है ना, ये जो विभव दिया ऑक्सीकरण विभव दिया, अगर इसको अपचयन विभव में चेंज करना है तो कुछ नहीं करना, इसके आगे माइनस जीरो पॉइंट थ्री फोर लगा दो, ये मानक क्या हो जाएगा, अपचयन विभव हो जाएगा, अपचयन विभव हो जाएगा, विभव हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आई क्या? हाँ, है ना, है ना। ये मैं सही लिखा हूं क्या? नहीं, सही नहीं है, सही नहीं है। देखो भाई, इसको आप मत देखा करो, ऐसे लगाओगे तो गलत हो जाएगा, ये गलत है, मैं बता रहा हूं। देखो यह मानक ई नाट का वैल्यू दे रखा है कितना, ई नाट का वैल्यू दे रखा है कितना, मानक अपचयन विभव दे रखा है, ये मानक, मानक अपचयन, एक मिनट में आपको मैं दे रहा हूं, लगाओ इसको तो लगाओ, फिर मैं बता रहा हूं। सही है, सही है, लगाओ लगाओ लगाओ, फिर मैं बता रहा हूं। अब इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे, ठीक है। ये होमवर्क मैं देता हूं, सोच समझ के आंसर देना। ऐसा क्वेश्चन बनता, हालांकि इधर से नहीं बनता, आगे हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे वहां से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, है ना। ये होमवर्क है आप लोगों के लिए। तो चलिए इसके आगे चलते हैं, ठीक है।
तो अब हम लोग पढ़ेंगे, हालांकि इस टॉपिक से क्वेश्चन ना मात्र के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, एकदम नहीं पूछे जाते हैं समझ लीजिए, लेकिन फिर भी हम आपको बताने जा रहे हैं, है ना, जानकारी के लिए अच्छा रहता है, क्योंकि ये दैनिक जीवन में सब लोग बैटरी की यूज करते हैं, बिना बैटरी का कोई काम नहीं होता है, इसलिए एग्जामिनर भी कभी-कभी मनसा जाता तो एक आध क्वेश्चन पूछ लेता है क्योंकि सिलेबस में है, इसलिए पढ़ना जरूरी है, ठीक है। पढ़ेंगे क्या हम लोग विद्युत रासायनिक सेल के बारे में। किसके बारे में? विद्युत रासायनिक सेल के बारे में। सर जी क्या होता है विद्युत रासायनिक सेल, ये मुझे आप बता दो। बिल्कुल मैं बताऊंगा। देखो आ, बात ऐसी है कि हमने अभी तक दो प्रकार के सेल के बारे में पढ़ लिया है। एक तो इसके पहले हमने पढ़ा विद्युत अपघटनी सेल, आप लोग जानते हो विद्युत अपघटनी सेल, है ना, सेल के बारे में पढ़ा। अब उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, है ना, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे विद्युत रासायनिक सेल, सेल, ठीक है। विद्युत अपघटनी सेल और विद्युत रासायनिक सेल के बीच में डिफरेंस थोड़ा सा है, आप लोगों को पता होगा। विद्युत अपघटनी सेल जो होता है मेन रूप से किस लिए काम आता है, यह विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। विद्युत अपघटनी सेल क्या करता है, आपको मैंने बताया था, यह विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, रासायनिक, रासायनिक ऊर्जा को ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। बात समझ में आई क्या? ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जबकि विद्युत रासायनिक सेल क्या करता है, यह विद्युत ऊर्जा को, ऊर्जा को सॉरी ये रासायनिक ऊर्जा को, रासायनिक ऊर्जा को, ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऊर्जा में परिवर्तित करता है। मतलब विद्युत अपघटनी सेल का जस्ट उल्टा होता है विद्युत रासायनिक सेल। जैसे आपके आ, मोबाइल में आ, ये ये देखो, ये मोबाइल में ये बैट, ये, ये इसमें रिमोट में ये बैटरी लगी हुई है, एक तरह से ये एग्जाम्पल है विद्युत, अरे यार गिर गया, हाँ, एक तरह से ये एग्जाम्पल है किसका, विद्युत अपघटन, सॉरी विद्युत रासायनिक सेल का, क्योंकि इसमें एक कोई रासायनिक पदार्थ होता है जो कि इसके अंदर भरा होता है और ये रासायनिक पदार्थ हमको विद्युत ऊर्जा देती है, है ना। तो सिंपल सा डिफिनीशन की तरफ हम लोग जाएंगे कि विद्युत रासायनिक सेल एक ऐसी युक्ति होती है, एक ऐसी व्यवस्था होता है जो कि विद्युत सॉरी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। सिंपल सी परिभाषा की टाइप हम लोग जाएंगे।
ना। और एक चीज आप बताओ, देखो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में जो ये विद्युत अपघटनी सेल परिवर्तित करता है ना, ये जो होता है यह अस्वतः प्रक्रिया होती है, अस्वतः प्रक्रिया होती है। इसका मतलब क्या होता है सर, अभी मैं बता रहा हूं। यह जो होता है अस्वतः प्रक्रिया होती है, जबकि यह विद्युत रासायनिक सेल वाली प्रक्रिया जो होती है यह स्वतः होती है। स्वतः, भाई साहब स्वतः का मतलब मैं दे रहा हूं एग्जांपल। देखो इस बैटरी को जैसे ही रिमोट में लगाएंगे वैसे रिमोट काम करने लगता है, है ना। ऐसा नहीं होता है कि इस बैटरी में कोई ऑन ऑफ का बटन हो, नहीं ना, जैसे इसको रिमोट में लगाए बैटरी रिमोट काम करने लगता है, स्वतः काम करने लगा। बैटरी हमेशा चार्ज रहती है तो काम चलने लगता है। जबकि विद्युत अपघटनी सेल में तभी काम होता था जब हम लोग इलेक्ट्रोड पर ऊपर से विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे, तभी विद्युत अपघटनी सेल काम कर रहा था, अन्यथा फिर काम नहीं कर रहा था। तो विद्युत अपघटनी सेल जो होता है, मैंने आपको बहुत ही बढ़िया से बताया है कि विद्युत अपघटन में, कि विद्युत अपघटनी सेल के बारे में बहुत बढ़िया से आपको बताया है। इस तरह से होता था विद्युत अपघटनी सेल, है ना, इस तरह से विद्युत अपघटनी सेल होता था। आप लोग रिवीजन विजन कर रहे हो ना, इन्हें कि पढ़ते जा रहे हो, पीछे का रिवीजन नहीं कर रहे हो। इस तरह का विद्युत अपघटनी सेल होता है, है ना, इस तरह का होता है, मैंने आपको बताया था। इसमें, इसमें जो है ये, है ना, इसमें मैंने वहां पे एग्जाम्पल लिया था, है ना, वहां पे एग्जाम्पल लिया था कि इसमें जो है इस तरह से यहाँ पे ये क्या भरा होता है, यहाँ पे भरा होता है, इसमें क्या भरा होता है, इसमें भरा होता है NaCl भरा होता है, NaCl भरा होता है। और यहां से हम लोग ये वैद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे, तब यह NaCl अपने आयनों के रूप में टूटता था, तो Cl anode पर और Na cathode पे जा रहा था। यानी कि यहाँ पे विद्युत धारा प्रवाहित करना पड़ रहा था तब यह क्रिया हो रही थी, यानी ये अपने मन से काम नहीं कर रहा था। अगर हम विद्युत धारा प्रवाहित करना बंद कर देना तो ये काम नहीं करेगा, है ना। यानी कि यह अस्वतः प्रक्रिया है, हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तभी यह विद्युत अपघटनी सेल काम करेगा, अगर हम विद्युत धारा प्रवाहित नहीं करेंगे तो वह विद्युत अपघटनी सेल काम नहीं करने वाला है। उसी तरीके से जब आपके ऊपर डंडा पड़ता है, परीक्षा सामने रहती तब आप पढ़ाई करते हो, है ना। परीक्षा सामने नहीं है, डंडा नहीं पड़ेगा तो मस्ती करोगे, चिल करोगे, मजे लोगे, मूवी देखोगे, क्रिकेट आईपीएल वगैरह देखोगे। तो वही कंडीशन आपके लिए यहाँ पे है, है ना। ये मैंने आपको पढ़ाया था, है ना। इसमें यह बताया था कि विद्युत धारा प्रवाहित करने Na plus कहाँ जाता है, Cl minus कहाँ जाता है, कौन सा की, मतलब सब कुछ मैंने आपको समझा दिया था, है ना, विद्युत अपघटनी सेल के बारे में, ना ना ये जो सेल होता है ना, इसके बारे में बहुत बढ़िया से आपको बताया था मैंने। तो यहाँ पे विद्युत धारा जब लगा रहे थे तब यह टूट रहा था, तब यह काम कर रहा था, तब यह टूट रहा था, तब यह काम कर रहा था। अगर धारा नहीं लगाएंगे तो नहीं टूटेगा, नहीं काम करेगा। इसीलिए मैंने यहां पे लिखा कि विद्युत अपघटनी सेल अस्वतः प्रक्रिया होती है, जबकि विद्युत रासायनिक सेल स्वतः प्रक्रिया होती है, अपने आप काम करता है। ये याद रखना, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ये सब बकवास नहीं पूछी जाती है, बोर्ड एग्जाम में सीधे पूछी जाती है एग्जाम में कि अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है तो विद्युत अपघटनीय सेल तथा विद्युत रासायनिक सेल में अंतर बताइए। अंतर तभी बात जानोगे जब चीजें बेसिक से पढ़ोगे, हर चीज पे ध्यान दोगे, है ना। तो यहां से आपको ध्यान से ध्यान देना कि विद्युत अपघटनीय सेल में क्या होता है, यह अस्वतः प्रक्रिया होती है, जबकि विद्युत रासायनिक सेल स्वतः प्रक्रिया होती है। बैटरी आप अगर ना, मैं बता रहा हूं आपको एक एग्जांपल, मैं एक, एक प्रैक्टिस बता रहा हूं, सही बता रहा हूं। इस बैटरी को निकाल के आप ऐसे जीभ पे लगाएंगे ना, करंट मारेगा। क्यों करंट मांगता है? क्योंकि ऑलरेडी इसमें कोई मतलब कुछ करना नहीं है, हमेशा ऊर्जा देती रहती है, है ना। बात समझ में आई सभी को? हाँ? बताओ, बात समझ में आई कि नहीं यहां तक? हाँ बताओ भाई। तो इसमें क्या होता है विद्युत रासायनिक सेल में बताओ? यह स्वतः प्रक्रिया होती है या रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है, है ना। यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है? परिवर्तित करता है, ठीक है। और विद्युत अपघटनीय सेल क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। परिभाषा लिखवाने की कोई जरूरत नहीं है, आप सीधे सीधे लिख सकते हो ना कि यह एक ऐसी प्रकार की युक्ति है, ऐसी प्रकार का मतलब व्यवस्था है जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। परिभाषा लिखवाने की जरूरत नहीं, आप लोग लिख सकते हो अपने से चार लाइन, नहीं फिर भी मैं लिखवा देता हूं, नहीं कुछ लोग कहेंगे सर परिभाषा नहीं लिखवाए थे, ठीक है। तो यहां पे लिखना विद्युत रासायनिक सेल क्या होता है। विद्युत रासायनिक सेल बताओ, पीछे का ध्यान से पढ़ा करो, जब तक नहीं दिमाग रहेगा तो आगे चीजें नहीं समझ में आएगी ना। विद्युत रासायनिक सेल क्या होता है, क्या लिखोगे सिंपल भाषा में, इसकी परिभाषा बताओ, बताओ। विद्युत रासायनिक सेल एक ऐसी व्यवस्था होती है, विद्युत रासायनिक सेल एक ऐसी व्यवस्था व्यवस्था होती है होती है जो कि रासायनिक ऊर्जा को, को वैद्युत ऊर्जा में वैद्युत ऊर्जा में ऊर्जा में क्या करता है, परिवर्तित करता है। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, है ना। बात समझ में आई क्या सभी को, है ना, है ना।
ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। लिख लो सभी लोग, तो नोट कर लिया आप लोगों ने। आगे चलते हैं, एक महत्वपूर्ण पॉइंट देखो आगे। अभी हम लोग इसका सेल का स्ट्रक्चर मैं बनाऊंगा, डेनियल सेल जिसे कहा जाता है, गैल्वेनिक सेल होता है, ठीक है। लेकिन हाँ, अ, अभी मैं आपको एक बात बता देता चाहता हूं कि सेल के अंदर जो होता है, सेल के अंदर के अंदर ध्यान देना, सेल के अंदर और सेल के बाहर की कुछ बातें बता देता हूं। सेल के अंदर क्या होता है, सेल का अंदर और सेल का बाहर, सेल के बाहर, दो चीजें याद रखना, यह ऑब्जेक्टिव में हो सकता है आप पूछ ले कभी आपसे। तो सेल के अंदर जो होता है इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर जाता है। सेल के अंदर इलेक्ट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉन कैसे जाता है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन जो होता है यह एनोड से कैथोड की ओर जाता है, एनोड से कैथोड की तरफ जाता है। पहली बात सेल के अंदर की बात है। सेल के बाहर जो इलेक्ट्रॉन होती है, इलेक्ट्रॉन ये कैथोड के से एनोड की ओर जाता है, है ना, बात समझे ना। लेकिन बात यहां पे उल्टी होती है, ध्यान देना, आपको याद कराने का ट्रिक यह है। सेल के अंदर एनोड से कैथोड इलेक्ट्रॉन जाएगा ना तो बात अलग हो जाएगी। जैसे आप गांव में किसी के दरवाजा खटखटाओ, ठक ठक ठक, अंदर से आई भाई के, हाँ पता नहीं कौन है भाई, कौन है, क से क्या होता है कैथोड। तो सेल के अंदर क्या होता है, ये क्रिया नहीं होती है एनोड से कैथोड। कभी दिमाग में आए सेल के अंदर एनोड से कैथोड इलेक्ट्रॉन जाता है, तो आप ये ट्रिक याद रखना कि सेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है ये कैथोड से, सेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है ये कहां से कहां जाता है, यह जो है कैथोड से, ये जो इलेक्ट्रॉन जो होता है ये कहां से कहां जाता है, ये कैथोड से एनोड की तरफ जाता है, ठीक है, इस तरह से याद रखना। और सेल के बाहर एनोड से कैथोड की ओर जाता है। बात समझ में आई क्या सभी को? अरे हाँ यार, यार ना, बात समझ में आई क्या?
है ना। सेल के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति क्या कैथोड से एनोड की ओर होती है। जैसे किसी का दरवाजा खटकाओ तो अंदर से क्या आवाज आती, कौन है, क से कैथोड, क से कौन है, याद रख सकते हो। सेल के बाहर इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर, है ना। अब डेनियल या इस सेल का सबसे ज्यादा सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो होता है लाइट की बैटरी होती है, है ना, इसका एग्जाम्पल होता है। वो बात तो अपनी जगह है। अब हम लोग डेनियल सेल बनाएंगे, डेनियल सेल कैसे बनता है इसको देखेंगे, क्या होता है डेनियल सेल, ध्यान देना। इस तरह से होता है डेनियल। देखो इसमें दो डब्बा होता है, डेनियल सेल में कितना डब्बा होता है, विद्युत अपघटनी सेल में तो एक ही था, लेकिन यहाँ पे दो डब्बा होता है, दो डब्बा होता है। यहाँ पे क्या होता है, दो डब्बा होता है। दो डब्बा में क्या होता है, ध्यान देना, एक तो ये डब्बा है, दूसरी डब्बा क्या है, दूसरी डब्बा क्या भाई, दूसरी डब्बा ये, दूसरी डब्बा ये, ये तो ये डब्बा है, दूसरी डब्बा क्या है ये ना। ये जो पहला डब्बा ध्यान से देखना कैसे होती, क्या होता है, है ना, एकदम ध्यान से देखना, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। ये डेनियल सेल मैं बना रहा हूं, सेल बनाने वाली बात है, सीख जाओगे तो घर की बैटरी खुद से बनाओगे, है ना, खुद से बना लोगे भाई। अब आपको इसमें क्या करना होगा कि देखो इस डब्बे में हमें भरना है, इस डब्बे में हमें ये भरना क्या, इस डब्बे में हमें भरना है two S O four, sorry नहीं नहीं नहीं, एच टू एस ओ फोर नहीं होता, Z N S O four, zinc sulphate का विलयन इसमें भरना है, है ना। तो दूसरे डब्बे में सर जी क्या भरना होगा, दूसरे डब्बे में देखो क्या भरना होगा, ये भी मैं बता रहा हूं। देखो मार्केट से इसमें भी लेकर आना कॉपर सल्फेट का विलयन, इसमें जो भरना होगा कॉपर सल्फेट का विलयन, इसमें जिंक सल्फेट का, उसमें क्या कॉपर सल्फेट का, है ना, बात समझना, है ना, जिंक सल्फेट का और इसमें कॉपर सल्फेट का, ठीक है। इसका जो कलर है मैं चेंज कर देता हूँ, इसका कलर का कुछ और कलर ले लेता हूँ, कौन सा कलर लूँ, कौन सा लूँ, चलो रेड ले लेता हूँ, ठीक है, है ना। ये जिंक सल्फेट है और कॉपर सल्फेट का विलयन है। होता क्या है यहाँ पे, ध्यान देना, ये जो छड़ होता है ना, ये भी जिंक का ही छड़ होता है, तभी तो इलेक्ट्रोड बनेगा। मैंने क्या कहा था, इलेक्ट्रोड क्या होता है, एक धातु का छड़ होता है और उसी धातु के लवण के विलयन में से डुबोया होता है। धातु का छड़ जिंक, जिंक है और इसी धातु के लवण का विलयन जिंक के ऊपर इसमें डुबोया गया है। यहाँ पे धातु का छड़ यह क्या हो जाए, कॉपर हो जाए। इसमें होता क्या है कि ये जो जिंक है ना, ये अपना इलेक्ट्रॉन यहीं पे छोड़कर, अपना इलेक्ट्रॉन जो है कहां पे छोड़कर, इसी, इसी इलेक्ट्रोड पे छोड़कर कहां चला जाता है, इलेक्ट्रोड पर अपना इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया और इलेक्ट्रॉन छोड़कर यही ये चला जाता है इस विलयन में। जब विलयन में जाएगा, भाई साहब जिंक है, जिंक अपने में से, जिंक जेडएन जो है अपने में से दो इलेक्ट्रॉन निकाल कर विलयन में जाएगा। भाई कोई अपने ऊपर से दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालता है तो क्या आता है उस पे, पॉजिटिव चार्ज आता है सर जी, पॉजिटिव चार्ज आता है। तो यहाँ पे जिंक जेडएन टू प्लस विलयन में जाए, जेडएन टू प्लस विलयन में जाए, जेडएन टू प्लस विलयन में जाएगा। और ये क्रिया कैसे होती है, यहां से क्या बन जाएगा, जेडएन टू प्लस, दो इलेक्ट्रॉन निकाल के जाता है, जेडएन टू प्लस बन जाएगा। और इस क्या हम अच्छा लगने के लिए ये जो माइनस टू इलेक्ट्रॉन है इसको इस साइड लाके प्लस टू इलेक्ट्रॉन नहीं कर सकता हूं क्या? कर सकता है सर, बिल्कुल कर सकते हैं आप, बिल्कुल। मैं यहाँ पे माइनस टू को इधर लाके प्लस टू इलेक्ट्रॉन कर दिया, ठीक है, है ना। ये जिंक की बात है, जिंक अच्छा लगने के लिए दो इलेक्ट्रॉन निकाल के इस पे कर दिया, ऐसा काम कर दिया। जिंक सल्फाइड, जिंक सल्फेट का विलयन है, सल्फाइड का नहीं, है ना। अब क्या करते हैं, ध्यान देना, ये जो इलेक्ट्रॉन होता है इसको हम लोग एक तार के माध्यम से इसको ऐसे जोड़े होते हैं, तो इससे तो इलेक्ट्रॉन खाली नहीं बैठता यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बैठता नहीं, इलेक्ट्रॉन यहाँ जो है इस तरह से मूव कर जाता है। इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, यहाँ पे इस तरह से इलेक्ट्रॉन वहां से कुछ निकल कर यहाँ पे चल आता है। कहाँ पे चल आता है, इस कॉपर के साथ चल आता है, है ना। और कॉपर के साथ आता, देखो ऐसा कुछ होता नहीं है, मैं आपको याद करने के लिए बता रहा हूं ताकि आपके दिमाग में एक फिगर बना रहे इसको याद रखने के लिए। मैं डायरेक्ट बता देता कि ऐसे ऐसे हो जाता है तो आपको समझ में नहीं आता, याद करने के लिए मैं आपको क्लियर करा रहा हूं, ठीक है। ध्यान देना, ये इलेक्ट्रॉन यहां से निकल के आता है कॉपर के साथ, और कॉपर यहां पे क्या होता है, ध्यान देना, कॉपर यहां पे, ये कॉपर की छड़ टू प्लस के रूप में होती है और ये दो इलेक्ट्रॉन लेता है यहां से और ये कॉपर का छड़ बना देता है।
बात समझ में आई क्या यहाँ पे? सर जी यहाँ पे कॉपर टू प्लस क्यों रहती है, यहाँ पे आपने जिंक को टू प्लस क्यों नहीं माना? देखो भाई अभी याद कर लो, चीजें धीरे धीरे समझ में आ जाएंगी। अचानक साइंटिस्ट कोई नहीं बनता है, ये आराम आराम से सीखनी चाहिए ना। अभी जो मैं बता रहा हूं इतना ध्यान दो, कॉपर सल्फेट का विलयन होता है तो यहां से कॉपर टूटता है सी you two plus में और एस ओ फोर टू माइनस में टूटता है, तब यहां से कॉपर टू प्लस होता है और ये दो इलेक्ट्रॉन लेकर जीरो हो जाता है। बात समझ में आई क्या, है ना? ये टूटता है यहाँ पे, तब ये दो इलेक्ट्रॉन लेकर जीरो हो जाता है। ये कॉपर का छड़ जो है, ये कॉपर का छड़, यू का छड़, और यहाँ पे ये जिंक का छड़ है। बात समझ में आई क्या यहां तक सभी को? यहां से इस तार के माध्यम से ये जुड़े होते हैं। और इलेक्ट्रॉन का गमन कैसे होता है बताओ, बताओ। इलेक्ट्रॉन इस तरह से जाता है, मतलब इधर से इलेक्ट्रॉन इधर जाता है, इधर से इलेक्ट्रॉन इधर जाता है। हम्म, अब हम क्या करने वाले हैं, ध्यान देना। एक इसमें एक चीज का यूज होता है, है ना, इन दोनों के बीच में, जिसे हम लोग लवण सेतु कहते हैं, और उसी लवण सेतु को बनाने जा रहे हैं। इस तरह से एक ना लवण सेतु नाम से एक ऐसा करके ना इस तरह से जोड़ा जाता है। तो ये क्यों जोड़ा जाता है इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, और इसका नाम होता है लवण सेतु, ठीक है। ये क्यों जोड़ा जाता है इसके बारे में पढ़ेंगे आगे ना। अभी जान लो इसका नाम क्या होता है, लवण सेतु। इसका नाम होता है लवण सेतु, लवण सेतु, लवण सेतु इसका नाम होता है। कैसे तोड़ रहे हैं भाई, तोड़ना मत सीखो, पहले ये देखो कि कैसे हो गया, टूट गया, याद कर लो अभी ना, अभी है ना, अभी आप ये सीखो कि कैसे होता है ना, बाकी उसके बाद देख लेना, तोड़ा थोड़ा तो इस बाद में भी सीख सकते हो ना, पहले सीखो जुड़ता कैसे है, ठीक है, कैसे काम होता है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, चूंकि ये किसी का नाम अगर मान लो है ना, किसी का नाम क्या है, नित्यानंद सागर, नित्यानंद सागर, तो हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें से बताओ, नित्या को अलग कर सकते हैं, नित्यानंद को अलग कर सकते हैं और सागर को अलग कर सकते हैं। तो नित्यानंद सागर में नित्यानंद का जो नाम है इसे क्या कहेंगे, अर्ध नाम कहेंगे, क्या आधा नाम है। सेम काम यहाँ पे, क्योंकि आधी बैटरी इधर है आधी बैटरी इधर है, तो इसको कहते हैं अर्ध सेल। क्योंकि यह जिंक से बना है इसलिए कहते हैं जिंक, जिंक का अर्ध सेल, जिंक अर्ध सेल।
ये जिंक से बना है इसलिए जिंक अर्धसेल कहते हैं। ये कॉपर से बना है इसलिए कॉपर का अर्धसेल कहते हैं, कॉपर का अर्धसेल, है ना, है ना। तो यहां से इलेक्ट्रॉन, अब देखो चीजें को अब हम लोग समराइज करते हैं जो चीजें हुई हैं। देखो दो चीजें हुई यहाँ पे। पहली बात देखो, ये बताओ यहाँ पे ऑक्सीकरण हो रहा है कि अपचयन? सर जी यहाँ पे जीरो ऑक्सीकरण संख्या, यहाँ पे प्लस टू हो जाता है, जीरो से प्लस टू जा रहा है सर जी, तो ये तो एक तरह से क्या हो रहा है सर जी, यहाँ पे एक तरह से क्या हो रहा है, यहाँ पे ऑक्सीकरण हो रहा है सर जी, ये क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो जीरो से प्लस टू में। सर जी यहाँ पे प्लस टू है और ये प्लस टू से जीरो आ जा रहा है, ये क्या है, अपचयन है, ठीक है, है ना। ऑक्सीकरण संख्या में कमी हो रही है, अपचयन हो रहा है, ठीक है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? अब देखो भाई सीधी सी बात है, क्योंकि मैंने आपसे बताया था, यहीं पे बताया था कि एनोड वाला जो छड़ होता है उस पर ऑक्सीकरण होता है और ऋणात्मक होता है, कैथोड वाला छड़ होता है जो कि अपचयन होता है और वो धनात्मक होता है। तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से देखना कि यह ऑक्सीकरण हो रहा मतलब ये क्या होगा, एनोड का छड़ होगा ये, यानी कि ये आपका जो है एनोड का छड़ है, और यहाँ पे ये अपचयन हो रहा मतलब ये कैथोड का छड़। अब ध्यान देना, इन सभी चीजों को हम लोग समराइज करके लिखते हैं, है ना, है ना, है ना? देखो समराइज इस तरह से करते हैं। देखो यहाँ पे, यहाँ पे जिंक का जो छड़ है, जिंक का क्या है, छड़ है, ये किसमें डाला हुआ है, जिंक एसओ फोर के विलयन में, है ना। ये किसमें डाला हुआ है, जेड एन एसओ फोर के विलयन में, विलयन में डला हुआ है। जिंक एसओ फोर मतलब जेड एन एसओ फोर के विलयन में डला हुआ। और जिंक का जो छड़ है इस पे क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे मैंने बोला ना क्या हो रहा है, यहाँ पे हो रहा ऑक्सीकरण हो रहा, ऑक्सीकरण हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। और ऑक्सीकरण में क्या हो रहा है, एनोड। ऑक्सीकरण ये किस पे हो रहा है, ये एनोड पे हो रहा है ना। ऑक्सीकरण क्रिया किस पे हो रही है, मैं वही लिख रहा हूं, एनोड पे हो रही है, एनोड पे हो रही है। और एनोड क्या है यहाँ पे, ऋणात्मक है, क्योंकि भाई इस पे इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन है तो इसलिए ऋणात्मक ही होगा ना। ये इलेक्ट्रॉन है इसका मतलब ये एनोड है, एनोड है तो इसका मतलब ऋणात्मक है।
बात समझ में आई क्या यहां तक, है ना, है ना? आ, ये जो है सेकेंड स्टेज में क्या हुआ, सेकेंड स्टेज यहाँ पे क्या हुआ है, ध्यान देना। दूसरा स्टेज में, दूसरा स्टेज में यहाँ पे लिख रहा हूं, यहाँ पे कापर का छड़ है और ये डूबा हुआ किसमें बताओ, कापर का छड़ जो है ये डूबा किसमें हुआ है, का छड़ ये डूबा किसमें है भाई, copper C U S O four के विलयन में डूबा है, विलयन में डूबा है, C U S O four के विलयन में डूबा हुआ है। तो मेरे कहने का मतलब भाई यहाँ पे है, है ना, है ना, है ना, है ना, C U S O four के विलयन में है, तो कापर का छड़ जो है C U S O four के विलयन में डाला गया। मैंने यहां पे लिखा कापर का छड़ C U S O four के विलयन में डाला गया, और इस कापर के छड़ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे अपचयन हो रहा है। मैंने ऑक्सीकरण अपचयन पूरा तरीके से आपको पढ़ाया है पहले, अगर आप उसे नहीं देखे हो तो डाउट होगा ना, क्लियर होगा। आप जो आज का पांच सात घंटे मैं पढ़ा चुका हूं इस चैप्टर में, आप पांच सात घंटे बाद पढ़ रहे आ रहे हो, बीच का दो घंटा भी आप गायब की हो तो नहीं समझ में आने वाला आपको, ऑक्सीकरण अपचयन का कंसेप्ट ही नहीं समझ में आएगा, तो कैसे कर पाओगे तुम, गलती तो आप करते हो ना, है ना। अब ध्यान दो, यहां पे क्या होता है, इस पे, इस पे क्या हो रहा है, इससे अपचयन हो रहा है, अपचयन, इस पे क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। अपचयन में क्या होता है, अपचयन कहां पे होता है, कैथोड पे होता है, कैथोड पे होता है। और कैथोड क्या होता है, धनात्मक, धनात्मक होता है। कैथोड क्या होता है, यहाँ पे मैंने लिखा ना यहाँ पे कि कैथोड यहाँ पे धनात्मक होता है और कैथोड पे अपचयन होता है, है ना? और इन दोनों के बीच में एक काम करने वाला यहाँ पे होता है, एक काम करने वाला एक विलयन होता है, इन दोनों के बीच में काम करने वाला एक विलयन होता है लवण सेतु। इनके बीच में क्या बना होता है, इनके बीच में यहाँ पे देखो ना, उन्हीं चीजों को मैं लिख रहा हूं शॉर्टकट में, है ना। अगर आपको लिखने के लिए कभी तो कहेगा नहीं बोर्ड एग्जामिनर, हाँ, लेकिन समझ, यहाँ पे एक लवण सेतु होता है, है ना। इन दोनों के बीच में क्या होता है, लवण सेतु होता है, लवण सेतु होता है ना। ये जो बीच में है इसको, इसको लवण सेतु कहते हैं। लवण सेतु क्या होता है इसके बारे में अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। ये फिगर बना लो, जो मुझे लिखवाना था मैंने लिखवा दिया, इसमें कोई परिभाषा नहीं लिखवाऊंगा क्योंकि इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। गैल्वेनिक सेल या डेनियल सेल में ऑक्सीकरण किस पे होता है, अपचयन किस पे होता है, कौन धनात्मक होता है, कौन ऋणात्मक होता है, ऐसे ही क्वेश्चन बनता है। तो ये आप अगर इसे समझे होगे तो कर लोगे, बाकी जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो बाकी की बची हुई चीजें आपको अपने आप समझ में आ जाएगी, ठीक है। इसे नोट कर लो आप लोग।
अच्छा एक चीज ध्यान देना, ये जो गैल्वेनिक सेल होता है ना, इसका जो सेल का विभव होता है 1.1 वोल्ट होता है। सेल का विभव क्या होता है यहाँ पे, गैल्वेनिक सेल का सेल का विभव जो होता है, विभव जो होता है, इसका विभव जो होता है, मैं यहां लिख रहा हूं सेल का विभव, कहां लिखूं, है ना, आ, सेल का विभव, जो सेल का विभव होता है, सेल का विभव जो होता है कितना होता है, 1.1 वोल्ट होता है। सेल का जो विभव होता है 1.1 वोल्ट होता है। सेल का विभव कितना होता है, 1.1 वोल्ट होता है, है ना। सेल का जो विभव होता है ये भी पूछा जाता है कभी बोर्ड एग्जाम में, हाँ? सेल का जो विभव होता है ये बोर्ड एग्जाम पूछा जाता है कितना होता है, याद कर लो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लो सभी लोग कि 1.1 वोल्ट होता है, है ना। कितना सेल का विभव होता है, 1.1 वोल्ट होता है। आज जो मैंने पढ़ाया है इसको आपको एक बार रिवीजन करने की बहुत जरूरी है, अभी अभी जो मैंने पढ़ाया है, क्योंकि ये चीजें काफी नई होती हैं आप लोगों के लिए और आप लोगों को काफी कंफ्यूजन करता है। अच्छा जी, इसमें बताओ इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या है। इलेक्ट्रॉन की दिशा कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है कि गैल्वेनिक सेल में इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या होती है। हाँ, अभी इलेक्ट्रॉन की दिशा प्रश्न पूछता है, इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या होती है इस सेल में बताओ। इलेक्ट्रॉन की दिशा यही है ना, देखो इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, मैंने कहा इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जाता है, मतलब इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या है, एनोड से कैथोड की तरफ है, है ना। सेल की बाहर की बात है ना, एनोड से कैथोड की तरफ है, एनोड से किधर है, कैथोड की तरफ। कभी कभी क्या होता है एग्जामिनर, है ना, कभी कभी एग्जामिनर क्या होता है ना, थोड़ा सौंक जाता है, वो पूछता है कि बताओ कॉपर से जिंक की तरफ है या फिर जिंक से कॉपर की तरफ है, है ना, ऐसे भी पूछ लेता है, जिंक से कॉपर की तरफ है। तो आपको याद होना चाहिए कि इसमें जो एनोड की छड़ होती है जिंक की छड़ होती है और कैथोड की छड़ कॉपर की होती है, और इलेक्ट्रॉन की दिशा एनोड से कैथोड की तरफ है। देखो इलेक्ट्रॉन इधर मैं दिखाया ना, इलेक्ट्रॉन इधर से इधर जाता है, इसलिए यहाँ पे याद होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन की दिशा एनोड से कैथोड की तरफ होती है और ये कॉपर से जिंक से कॉपर की ओर होती है। ये भी आपको याद होना चाहिए, कभी कभी एग्जामिनर यहाँ पे भी फंसा देता है एनोड से कैथोड की तरफ। अच्छा जी, अगर आपका, अगर आप भी एग्जामिनर यहाँ पे भी नहीं मानता है, चालाकी तो यहाँ पे भी करता है ना, धारा की दिशा कभी कभी पूछ लेता है। अच्छा जी, धारा की दिशा क्या होगा बताओ, धारा की दिशा क्या होगा बताओ, उल्टा हो जाएगा। आपको पता है इलेक्ट्रॉन के दिशा के विपरीत में धारा चलती है, फिजिक्स के चैप्टर थ्री में दिशा आपको बताया था ना, इलेक्ट्रॉन ऐसे जाता धारा ऐसे जाएगी ना, यानी कि इसका उल्टा हो जाएगा, कैथोड से एनोड की तरफ हो जाएगा, कैथोड से एनोड की तरफ, या फिर कॉपर से जिंक की तरफ, ये हो जाएगा धारा।
ना। अब देखो भाई, मैंने यहाँ पे लिखाया था कि सेल के बाहर इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या होता है, एनोड से कैथोड की तरफ। आपको स्पष्ट होना चाहिए सेल का बाहर का ही कंडीशन है और ये एनोड से कैथोड की ओर जा रही है। सेल के अंदर की बात अभी नहीं बताया, आपको याद होना चाहिए सेल के अंदर इसके जस्ट उल्टा होता है, है ना। ये दोनों क्वेश्चन ट्रेंडिंग में होता है, कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन टफ बनाना होता है तो पूछ लेता है ना, ठीक है, है ना। कभी-कभी क्वेश्चन को टफ बनाना होता है तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेता है ना, ठीक है। ये भी आपको याद होना चाहिए। हम्म। बात समझ में आई यहां तक सभी को, क्लियर है, है ना। इसको अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना सभी लोग, है ना। फिगर बना लीजिए, ध्यान देना। अब हम लोग इस जो लवण सेतु दिखाई दे रहा है, ये यू आकार की नली, इसके बारे में पढ़ेंगे ना, बहुत आसान होता है, ध्यान देना। और ये पूछा जाता है लवण सेतु के बारे में, है ना, लवण सेतु के बारे में पूछा भी जाता है ना। देखो लवण सेतु जो होता है इस टाइप का होता है। देखो यू आकार की नली होती है, इस तरह से यू आकार की नली होती है लवण सेतु। आपने देखा ना, ये दोनों सेतु का मतलब पुल होता है, क्या होता है पुल, और दोनों में ब्रिज का काम करती है, इसे कहते हैं क्या, लवण सेतु। लवण, ये क्या कहते हैं, लवण सेतु कहते हैं, इसे कहते हैं लवण सेतु। मतलब कि ये एक तरह से पुल होता है। लवण सेतु का मतलब क्या होता है, लवण सेतु का काम क्या होता है, ये किस चीज का बना होता है। देखो यह अक्रिय विद्युत अपघट्य इसमें भरा होता है। इसमें क्या भरा होता है, अक्रिय, अक्रिय विद्युत अपघट्य भरा होता है, भरा होता है। इसमें क्या भरा होता है, अक्रिय विद्युत अपघट्य भरा होता है। अक्रिय विद्युत अपघट्य का मतलब जैसे एग्जाम्पल के लिए के सी एल, ठीक है, यह आपका एक अक्रिय विद्युत अपघट्य है, K N O three, K N O three, K I, ये सभी के सभी क्या है, अक्रिय विद्युत अपघट्य हैं, है ना।
ना, इसे क्या कहते हैं, अक्रिय विद्युत अपघट्य कहते हैं। इस लवण सेतु में यही भरा होता है। सर जी लवण सेतु क्यों इतना बता रहे हो? क्योंकि देखो ये डेनियल सेल वगैरह ज्यादा नहीं पूछा जाता है ना, सेल ज्यादा नहीं पूछा जाता है। इसमें एक आध दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने बताया, यहां से बन जाता है एनोड कैथोड इलेक्ट्रॉन की दिशा उषा से, ठीक है। लेकिन जो मैक्सिमम पूछा जाता है लवण सेतु के बारे में सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। मैं आगे दिखाऊंगा, लिखूंगा कि लवण सेतु के बारे में सब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे बनते हैं, है ना, ठीक है, है ना, यह मैं आगे दिखाऊंगा। अक्रिय, अक्रिय विद्युत अपघट्य का मतलब क्या होता है? अक्रिय विद्युत अपघट्य का मतलब यह होता है कि ध्यान देना, आ, आ, ये ऐसा होते हैं कि यह ऐसे होते हैं, यह ऐसे होते हैं, कैसे होते हैं कि विलयन से क्रिया न करें। विलयन जो होता है उससे, विलयन से क्रिया न करे, ना करे, ऐसा विलयन होता है, है ना। या ऐसा विलयन होता है कि विलयन से यह क्रिया नहीं करे, है ना, है ना, ऐसा विलयन होता है कि यह विलयन से क्रिया ना करे, ठीक है। मतलब ये लवण सेतु में ऐसा विलयन डाला जाता है। अक्रिय का मतलब आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा क्योंकि मैं, मुझे एक्सपीरियंस है ना, पिछले साल मैं बच्चों को पढ़ा था, उनको अक्रिय का मतलब नहीं समझ में आया। अक्रिय का मतलब ये होता है ऐसे विद्युत अपघट्य जो विलयन से, भाई साहब इन दोनों के बीच में सेतु बनाने के लिए किया गया, आ, इसमें ऐसा विलयन डालो कि इन दोनों से क्रिया कर ले, तो ऐसी चीजें नहीं है यह ना, ऐसी चीज डालेंगे जो इन दोनों से क्रिया ना करे, ठीक है। तो इसमें अक्रिय, अक्रिय पदार्थ, ऐसा अक्रिय विलयन डाला, ऐसे पदार्थ डाला जाता है जो कि विलयन से क्रिया ना करे, है ना, ये चीजें हैं, ठीक है, है ना। अब देखो हम लोग लवण सेतु के बारे में थोड़ा मोड़ा आपको जानकारी दे दिया कि लवण सेतु यू आकार की नली होती है, इसमें अक्रिय विद्युत अपघट्य भरा होता है, जैसे K C L, K N O three, K I, यानी पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम नाइट्रेट या पोटेशियम आयोडाइड, ये मैंने आपको बता दिया, है ना, है ना, ठीक है। और लवण सेतु का अब मेन रूप से काम क्या होता है, लवण सेतु किस लिए लगाया जाता है, है ना, इसके लिए इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। ये पूछा जाता है एग्जाम में कि लवण सेतु का कार्य लिखिए या लवण सेतु का मतलब गुण लिखिए, ठीक है, है ना, ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो हेडिंग डाल लेना, लवण सेतु का कार्य, लवण सेतु का कार्य तथा गुण। चलो भाई, पहला गुण इसका क्या होता है बताओ। पहला गुण आ, ये अगर अगर का बना होता है, एक अगर अगर पदार्थ होता है, एक तरह से घास होता है। ये जो लवण सेतु इसमें डाला जाता है पोटेशियम क्लोराइड या पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, लेकिन ये बना किससे होता है ये पहले जान लो। ये किससे बना होता है, पहला पॉइंट ये लिखना, यह अगर अगार, इसे मुझे नहीं समझ में अगार होता क्या है, लेकिन ना अगार अगार का बना होता है, ठीक है, अगार का बना होता है। कौन बना होता है? हम नहीं, नहीं, ये लवण सेतु बना होता है। ये मत सोचना मैं आगार आगार का बना होता है, नहीं, ये लवण सेतु आगार आगार का बना होता है। पहली बात, ये दोनों इनका पहल दूसरा, इनका जो दूसरा काम ये होता है, दूसरा महत्वपूर्ण गुण ऐसा होता है, यह जो है यह क्या करती है, यह क्या करते हैं, दोनों अर्ध सेल जो होते हैं उनको जोड़ने का काम करते हैं, जोड़ने का कार्य करते हैं। ये दोनों अर्ध सेल जो हैं, देखो यहाँ पे ये दोनों अर्ध सेल है ना, इनको जोड़ने का काम किया है ना लवण सेतु, तो ये दूसरा कार्य उसका होता है, दोनों अर्ध सेलों के जोड़ने का काम करता है। और यह जो लवण सेतु होता है एक तरह से परिपथ को पूर्ण करता है। भाई यहां से यहां जोड़ेगा तभी तो परिपथ पूर्ण होगा, है ना। तो तीसरा पॉइंट यह लिख सकते हैं, यह जो है ना परिपथ को, को क्या करता है, पूर्ण करता है। यह क्या करता है, परिपथ को क्या करता है, पूर्ण करता है, है ना। चौथा पॉइंट ये इसका काम क्या होता है, यह जो होता है ना संधि विभव, संधि विभव, संधि विभव जो होता है, यह जो काम का इसका काम संधि विभव को रोकता है। यह संधि विभव को क्या करता है, रोकता है। यह संधि विभव को क्या करता है, रोकता है। यह संधि विभव को क्या करता है, रोकता है। पहला काम, यह अगर आगार का बना होता है, अगार मुझे भी नहीं पता, कोई समुद्री घास वगैरह ऐसा कुछ चीज का होता है, उसी का बना होता है, मुझे भी उतना आइडिया नहीं है, मतलब आइडिया क्या, मैं देखा थोड़ी ना होगा अगर अगार ना, कि मैं बताऊं कि यही होता है, ठीक है। अगार अगार का बना होता है, यह अर्ध सेल को जोड़ने का काम करता है, है ना। दूसरी पॉइंट ये कि परिपथ को पूर्ण बनाता है और संधि विभव को जो होता है उसको रोकता है। संधि विभव को क्या करता है, विभव को रोकता है। और दो विलयन को उदासीन बनाए रखने में बनाए रखता है। ये दोनों जो विलयन है इसको उदासीन बनाए रखता है। तीसरा चौथा कार्य, पांचवा कार्य क्या है, यह दोनों विलयनों को क्या करता है, उदासीन, उदासीन बनाए रखता है, रखता है। दोनों विलयनों को क्या करता है, उदासीन बनाए रखता है, है ना। ये क्या, दोनों विलयनों को उदासीन बनाए रखता है। और लवण सेतु हटा देने पर, अगर लवण सेतु हटा देना तो क्या होगा, वोल्टता इसका शून्य हो जाएगा, है ना। लवण सेतु को अगर हटा देना इसका वोल्टता शून्य हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई सभी को? हाँ, लवण सेतु का अगर कूड़ या कार्य लिखने के लिए कहेगा तो क्या, ये किससे बना होता है, अगार अगार का बना होता है। अर्ध सेलों को जोड़ने का काम करता है, परिपथ को पूरा कराता है और विलयनों को उदासीन बनाए रखता है, है ना। और इसमें क्या है?
बिल्कुल डाउट कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा सर संधि विभव क्या होता है? भाई जब दो चीजें जुड़ती है ना वहां पे एक विभव उत्पन्न हो जाता है। क्यों विभव उत्पन्न होता है? क्योंकि इनके बीच में है ना विभवांतर है तो विभव उत्पन्न होता है, उसी को संधि विभव कहते हैं। इनके जोड़ पे कोई विभव न उत्पन्न हो उसी को संधि विभव कहते हैं। और संधि विभव को रोकने के लिए यहाँ पे लवण सेतु का यूज करते हैं। बात समझ में आई क्या सभी को यहाँ तक बताओ, है ना? अगर का मतलब कुछ नहीं, याद कर लो चुपचाप कि अगर आगार का बना होता है। ओके, हम्म, क्लियर है? क्लियर है यहां तक सभी को? स-, अब देखो आ, यह जो लवण सेतु है इसमें जो हमने ये डाला है ना विलयन, पोटेशियम आयोडाइड, पोटेशियम क्लोराइड, ये सब जो विलयन डाला है इसका क्या गुण है इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा पढ़ेंगे, क्योंकि ये भी जरूरी है आप लोगों के लिए ना। यहाँ पे लिखना, हेडिंग डालना सभी लोग, हेडिंग डालना सभी लोग। लवण सेतु में उपस्थित विद्युत अपघट्य के गुण। लवण सेतु में उपस्थित विद्युत विद्युत के लवण सेतु में उपस्थित विद्युत अपघट्य के गुण क्या होता है? नंबर एक गुण, नंबर एक गुण है ना, नंबर एक गुण, नंबर एक गुण क्या होता है? जो विद्युत अपघट्य होता है, है ना, उसके धनायन और ऋणायन दोनों पे आवेश समान होना चाहिए, है ना। पहला विद्युत, पहली बात यह है जो विद्युत अपघट्य जैसे पोटेशियम क्लोराइड है, पोटेशियम आयोडाइड है, पोटेशियम नाइट्रेट है NO3, इसमें धनायन और ऋणायन दोनों पे आवेश समान होना चाहिए। परिपथ का मतलब सर्किट होता है। जो ये पूरा परिपथ, कुछ लोग पूछ रहे हैं सर परिपथ का मतलब क्या होता है, ये जो पूरा बना हुआ है ना इसी को परिपथ कहते हैं हम लोग, सर्किट, ठीक है, है ना। ये जो विलयन है, जो विद्युत अपघट्य है, इस पे धनायन और ऋणायन का जो मात्रा है ये समान होना चाहिए। एक धनायन तो एक ही ऋणायन होना चाहिए, एक धनायन तो एक ही ऋणायन होना चाहिए। पहला गुण ये है, ठीक है। पहला गुण इसका यह होना चाहिए कि विद्युत अपघट्य में धनायन व ऋणायन का आवेश समान होना चाहिए। लिख सकते हो, विद्युत अपघट्य में धनायन तथा ऋणायन का जो धनायन तथा ऋणायन का जो आ, आ, आकार क्या होना चाहिए, समान रहना चाहिए। नंबर एक, नंबर दो बात, नंबर दो बात, नंबर दूसरी बात है ना, नंबर दूसरी बात, ठीक है, नंबर दूसरी बात क्या होना चाहिए, विलयन के में जो धनायन है जो ऋणायन है दोनों की गतिशीलता समान होनी चाहिए, मतलब समान गति से इसे गति करना चाहिए। और कोई का वेग अधिक हो जाएगा तो धनायन पहले जाएगा, ऋणायन धीरे जाएगा, तो उससे भी दिक्कत हो जाती है। यानी कि जो विद्युत अपघट्य है, विद्युत अपघट्य के धनायन तथा ऋणायन की जो गतिशीलता होना चाहिए, गतिशीलता समान रहनी। ये पूछा जाता है कि लवण का क्या गुण होना चाहिए, तीसरा गुण लिखना, वो दोनों बात समझे, गतिशीलता समान होना चाहिए और सेल में कोई ऐसा आयन नहीं होना चाहिए जो कि इन विद्युत अपघट से क्रिया कर ले। ऐसे होने पर इन विद्युत अपघट का यूज नहीं करते। बात समझे, ये जो सेल में कोई ऐसा आयन नहीं होना चाहिए जो इस विद्युत अपघट से क्रिया कर ले, है ना। तो इस बात को लिख सकते हो क्या, यदि सेल में कोई ऐसा आयन हो जो विद्युत अपघट से क्रिया कर ले तो उस विद्युत अपघट का प्रयोग नहीं करते हैं। हम्म, है ना। क्या लिखेंगे यहां पर, यदि यदि सेल में कोई ऐसा आयन हो जो विद्युत अपघट्य से क्रिया कर ले तो ऐसे विद्युत अपघट्य तो ऐसे विद्युत अपघट्य का प्रयोग नहीं करते। ठीक है, हम्म, ऐसा कोई आयन हो जिसके वजह से विद्युत अपघट से वह क्रिया कर ले तो ऐसे विद्युत अपघट्य का प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे एजी होता है, सिल्वर, चांदी, पीबी मतलब लेड आदि का प्रयोग हम ना आ, हम नहीं करते। जैसे बात समझिए, देखो बात क्या होता है, अगर विलयन में एजी एजी प्लस हो जाए या फिर एच जी प्लस हो जाए या फिर पीबी प्लस हो जाए, ऐसे आयन होंगे, या फिर टीएल प्लस हो जाए, ऐसे ऐसे आयन होंगे, होने पर ये केसीएल का प्रयोग नहीं करते हैं, होने पर केसीएल का प्रयोग नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि केसीएल इससे क्रिया कर लेता है। अच्छा, केसीएल इससे क्रिया कर लेगी तो बढ़ जाएगा भाई, काम गड़बड़ा जाएगा। कि लवण सेतु क्या होना चाहिए भाई, उदासीन होना चाहिए, ना इससे क्रिया करे ना इससे क्रिया करे, और किसी से क्रिया करेगा तो उधर का विभव कम बेसी कर देगा, पूरा सिस्टम खराब कर देगा, बैटरी खराब हो जाएगी। तो यही बात है। तो विद्युत अपघट जो इसमें प्रयोग किया गया उसका ये सभी प्रॉपर्टी होना चाहिए, ये सभी गुण होने चाहिए। बात समझ में आया? अब हम लोग चलने वाले हैं मोस्ट वांटेड क्वेश्चन की तरफ, जो कि बोर्ड एग्जाम द्वारा बहुत ज्यादा पूछा जाता है। मोस्ट वांटेड क्वेश्चन सर क्या है? वह क्वेश्चन यह है कि विद्युत अपघटनी सेल तथा विद्युत रासायनिक सेल या गैल्वेनिक सेल में अंतर बताइए। दोनों में से क्वेश्चन पूछा जाता है, विद्युत अपघटनी सेल गैल्वेनिक सेल में अंतर या फिर विद्युत अपघटनी सेल विद्युत रासायनिक सेल में अंतर, दोनों का मतलब एक ही होता है। उसके बाद हम लोग उसके साइड में चलने जा रहे हैं। तैयार हैं सभी लोग चलने के लिए? इसे नोट कर लो एक बार सभी लोग। एक ट्रिक हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं, है ना। ट्रिक यह बताने जा रहे हैं, लोन का एक ट्रिक होता है, वो हम आपको बताने जा रहे हैं, उसके बाद हम लोग आपको हम वो बताएंगे, ठीक है। लोन का ये ट्रिक जो है बहुत फेमस ट्रिक है, काफी लोग इसे बताते हैं और हम भी बताने जा रहे हैं, ठीक है। लोन का ट्रिक क्या है, ध्यान देना इसमें ना, ध्यान देना। लोन का ट्रिक, एक लोन नाम का ट्रिक होता है, लोन, जिससे आपका पूरा काम खत्म हो जाएगा। L O A N loan, ठीक है। हालांकि काफी लोग बहुत पहले ही कर रहे थे बताने के लिए, मैंने सोचा कि पहले बता के क्या करूंगे, धीरे धीरे बताऊंगा। लोन का मतलब होता है लेफ्ट, यल का मतलब क्या होता है, L E F T, left, ठीक है, ये होता है। ओ से मतलब होता है ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन का हिंदी में मतलब क्या होता है, ऑक्सीकरण, ओ एक्स आई, ठीक है, ऑक्सीडेशन होता है। और ए जो होता है इसे एनोड कहते हैं। एन जो होता है वह निगेटिव होता है। यह आपका काम एकदम हल्का कर देगा। बात यह है, यल का मतलब लेफ्ट, यानी इस, इस बैटरी को कभी भी सेट, सेट करेंगे, अभी हम आगे सेल प्रदर्शन आपको बताएंगे। इस बैटरी में हमेशा लेफ्ट साइड वाला यानी बाएं साइड वाला, देखो मैं ऐसे खड़ा हूं, इसका बाएं साइड इधर है, है ना, तो ये वाला हमेशा क्या होगा, हमेशा ये वाला भाई क्या होगा, आ, एनोड होगा, और इस पे ऑक्सीडेशन होता है और ये निगेटिव होता है। इस तरह से आप याद रख सकते हो। ये मैंने बहुत पहले आपको बता देना चाहिए था, है ना। ये आपके लिए लोन का ट्रिक है। हालांकि इस ट्रिक का सही उपयोग कुछ टाइम बाद आपको समझ में आएगा, अभी नहीं, कुछ टाइम बाद, ठीक है, है ना। चलो अभी पहले हम चलते हैं, कुछ जो मैं क्वेश्चन बता रहा था, जो मोस्ट वांटेड क्वेश्चन है, वह क्वेश्चन दो तरीके से पूछी जाती है, उसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन यह है कि क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि विद्युत अपघटनी, विद्युत अपघटनी सेल तथा दो टाइप का क्वेश्चन है, एक ही शब्द को चेंज करता है, गैल्वेनिक सेल तथा galvanic cell, galvanic cell, galvanic में अंतर, ये क्वेश्चन पूछ लेता है। या कभी-कभी इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लेता है जो कि मोस्ट वांटेड है कि विद्युत, और मैं कह रहा हूं इसको लिख के प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, विद्युत अपघटनी सेल सेल तथा विद्युत रासायनिक सेल में अंतर, कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है ना, कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है, है ना। तो इसको हम लोग करेंगे, ध्यान देना। मैं एक लाइन खींच लेता हूं और मैं ज्यादा लिखवाऊंगा नहीं, आपको अपने से लिखना पड़ेगा क्योंकि सब लोग आप लोग जानते हो। इधर आ, मैं लिख देता हूं विद्युत अपघटनी सेल, अपघटनी सेल, और इधर लिख लेता हूं गैल्वेनिक सेल, गैल्वेनिक सेल लिख देता हूं। दोनों में अंतर लिख रहा हूं। सबसे पहला अंतर ध्यान देना सभी लोग, सबसे पहला अंतर, सबसे पहला अंतर, फर्स्ट अंतर, सबसे पहला अंतर विद्युत अपघटनी सेल जो होता है यह विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को कहां चेंज करता है, रासायनिक ऊर्जा में चेंज करता है, ऊर्जा में चेंज करता है। जबकि गैल्वेनिक सेल जो होता है यह रासायनिक ऊर्जा को, रासायनिक ऊर्जा को, ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में चेंज करता है ना। पहला अंतर ऊर्जा में चेंज, पहला अंतर है। दूसरा अंतर बताना जरा सभी लोग, तो अंतर तो बता ही सकते हो, बहुत सारे अंतर जानते हो। यह जो होती है विद्युत रासायनिक सेल या विद्युत अपघटनी सेल, यह अस्वतः होता है, अस्वतः काम करता है, है ना। यह अस्वतः प्रक्रिया, जबकि यह क्या होता है, स्वतः प्रक्रिया है, है ना। तीसरी बात, तीसरी बात, तीसरी बात क्या है बताओ, तीसरी बात क्या है बताओ। इसमें क्या होता है, आप लोग देखे होंगे इस तरह से होता है ना, ऐसे मैं इसको मिटा के थोड़ा बड़ा बना रहा हूं, इस टाइप से होता है ऐसे, है ना। इसमें क्या होता है, दोनों के दोनों इलेक्ट्रोड एक ही विलयन में होते हैं। आप इस टाइप से देखे होंगे भाई कि दोनों इलेक्ट्रोड एक ही में थे, ये दोनों इलेक्ट्रोड एक ही में होते हैं ना। इसमें क्या होता है, इसमें आ, इसमें क्या होता है, इसमें दोनों इलेक्ट्रोड, क्या होते हैं इलेक्ट्रोड, दोनों इलेक्ट्रोड एक ही विलयन में होते हैं, विलयन में होते हैं। इसमें दोनों इलेक्ट्रोड क्या एक ही विलयन में होते हैं, है ना। इसे आप दूसरा लिख दें, ठीक है, यहाँ पे पहला। और जबकि इसमें क्या होता है भाई, आप लोग जानते हो, आप लोग इतना पढ़े हो कि इसमें क्या होता है भाई बताओ, इसमें दोनों इलेक्ट्रोड अलग अलग विलयन में होते हैं, इस तरह से होता है, और इसमें लवण सेतु लगा होता है इस तरह से ना, देखो ऐसे होता है, इसमें एक इसमें होता है, दूसरा इस, दूसरे देखो इसमें ऐसे होता है, और इनके मध्य एक लवण सेतु लगा होता है, है ना, ऐसे लवण सेतु लगा होता है ऐसे करके, है ना, और इसमें एक इलेक्ट्रोड यहाँ होता है, दूसरा इलेक्ट्रोड यहाँ होता है। तो भाई फिर से बना दो, ये तो नहीं समझ में आएगा इन लोगों को, गधे हैं सब, इतने जल्दी भूल गए होंगे। एक इलेक्ट्रोड यहाँ होता है, एक इलेक्ट्रोड यहाँ होता है, है ना, क्यों भाई, है ना। इसमें क्या होता है, दोनों इलेक्ट्रोड, दोनों इलेक्ट्रोड अलग अलग विलयन में होते हैं, अलग अलग विलयन में होते हैं। बात समझ में आई क्या बाबू? तीन तीन अलग बता दिया। अच्छा, एक एक बहुत महत्वपूर्ण अंतर बता रहा हूं इन दोनों के बीच में। वो अंतर यह होता है कि आपको पता होना चाहिए, चौथा अंतर लिखना सभी लोग, आपको अपने आप अंतर बताना चाहिए, चौथा या पांचवा। इसमें जो एनोड होता है ये पॉजिटिव होता है और कैथोड, कैथोड जो होता है ये निगेटिव होता है। और यहां पे क्या होता है, है ना, इसमें जो एनोड होता है आपको पता है ये निगेटिव होता है, और कैथोड जो होता है ये क्या होता है, पॉजिटिव होता है। यानी कि ये जो लोन वाला ट्रिक है ये गैल्वेनिक सेल के, क्या कि यहाँ पे एनोड क्या है, निगेटिव है, है ना, इसलिए है, है ना, है ना, सीधी सीधी बात है। इसमें एनोड पॉजिटिव, कैथोड निगेटिव, क्या एनोड निगेटिव कैथोड पॉजिटिव, ठीक है। पांच हो गया। छठवां अंतर लिखिए भाई, अंतर बहुत सारा है, है ना। आ, इसमें लवण सेतु नहीं होता है, इसमें लवण सेतु कहाँ होता है, लवण, लवण सेतु नहीं होता है, नहीं होता है, आप लिख सकते हो। अरे भाई इसमें लवण सेतु कहाँ होता है, एक ही में दोनों होता है और इसमें लवण सेतु नहीं होता है। और जबकि इसमें छठवां अंतर लिख सकते हो, इसमें क्या होता है, लवण सेतु होता है।
आप ये सब अंतर लिख सकते हो, ठीक है, ये अंतर पूछा जाता है ना। इसमें क्या होता है, विद्युत ऊर्जा देनी पड़ती है और इसमें विद्युत ऊर्जा देनी नहीं, विद्युत ऊर्जा प्राप्त होता है, ये भी लिख सकते हो ना। ना फिगर बना दोगे अंतर में तो अच्छा नंबर मिलेगा, ठीक है। इसमें क्या, इसमें क्या होता है, इसमें विद्युत ऊर्जा क्या होता है ना, देनी पड़ती है, पड़ती है। और यहां पे क्या होता है भाई, विद्युत ऊर्जा, ऊर्जा प्राप्त होता है, विद्युत ऊर्जा क्या होता है, प्राप्त होता है। बात समझ में आएगा, बात समझ में आया क्या ना? ये सब अंतर होते हैं, आपको मैंने साठ में अंतर बता दिया और अंतर लिख लेना, पूछा जाता है एग्जाम में। आगे चला जा, हाँ? आगे चला जा, बताओ आगे चला जा। यहां तक क्लियर है सभी को? चलो नोट कर लो इसे। तो अब हम लोग पढ़ेंगे सेल प्रदर्शन। क्या पढ़ेंगे? सेल प्रदर्शन। सेल को कैसे प्रदर्शित किया जाता है, हेडिंग डालना सेल प्रदर्शन। कुछ चीजें हैं जो कि आपको महत्वपूर्ण जाननी चाहिए, आपको ध्यान देना। आपको पता है कि गैल्वेनिक सेल यानी विद्युत अपघटनी सेल में दो चीजें होती हैं। एक में होता है कॉपर का छड़, तरह से एक होता है, एक में होता है कॉपर का छड़, दूसरे में होता है क्या, एल्युमिनियम का छड़ ना, तरीके से ये होती है ना भाई, ये जानते हो ना आप लोग, है ना। एक में कॉपर का छड़, दूसरे में क्या, एल्युमिनियम का छड़, सॉरी एक में जिंक का छड़, एक में का, सॉरी यार कॉपर का छड़, है ना। और ये विलयन होता है जो Z N S O four का विलयन होता है, Z N S O four. और ये जो विलयन होता है यह CuSO4 का विलयन, ये ZnSO4 का विलयन और CuSO4 का है ना विलयन होता है। देखो मेरे कहने का मतलब एक ही है, थोड़ी सी मेरी बात समझना। यहाँ पर एनोड पे जो अप-, जो मैं जो पढ़ाया था वही मैं दोबारा लिख रहा हूँ। एनोड पर जो अपक्रिया, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग भूल गए होंगे, एनोड पर जो अपक्रिया हो रही है ये यहाँ पे क्या होती है, एनोड पे अपक्रिया ये होती है Zn two plus ना, क्या होती है बताओ, सॉरी Zn जो होता है ये टूट जाता है, ये बन जाता है यहाँ से Zn से Zn two plus plus two electron minus. और कैथोड पे जो अपक्रिया होती है, कहाँ पे, कैथोड पे, कैथोड पे जो अपक्रिया होती है वो इस तरीके से होती है, बताओ कैसे, Cu two plus जो होता है ना, या Cu two plus जो होता है, सॉरी कैथोड पे कौन सी अपक्रिया होती है बताओ, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, Cu जो होता है टू प्लस, ये टू इलेक्ट्रॉन और लेता है, है ना, और ये Cu में चेंज होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे जो देखो जीरो ऑक्सीकरण अवस्था से टू ऑक्सीकरण अवस्था में जा रहे हो, यहाँ पे ये क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। वैसे एनोड पर ऑक्सीकरण होता है, यहाँ पे देखो टू ऑक्सीकरण अवस्था से जीरो जा रहे हो, तो यहाँ पे क्या होता है, अपचयन होता है, है ना। यहाँ पे क्या होता है, अपचयन, यानी यहाँ पे जो चीजें हो रही हैं ये क्या हो रही है, ऑक्सीकरण हो रहा है, और यहाँ पे जो हो रही है यह अपचयन हो रहा है, अपचयन हो रहा है, है ना। देखो ये तो यहां तक आप लोग पढ़े थे। कभी कभी परीक्षा में क्या होता है, सेल अपक्रिया पूछ लेता है। क्या पूछ लेता है, सेल अपक्रिया, सेल अभिक्रिया। जब कभी भी आपसे एग्जाम में भुलाए भटकब सेल अपक्रिया पूछे तो क्या करना है, आप ध्यान देना, क्या करना है, ये, ये है, इसमें देखो ये और ये दोनों जोड़ेंगे, एनोड कैथोड वाले रिएक्शन को क्या करेंगे, जोड़ेंगे, ये ये दोनों कट जाएगा और बनेगा क्या, Zn plus Cu two plus gives out Zn two plus plus Cu आता है। ये सेल अपक्रिया बनती है, है ना, ये सेल अपक्रिया। तो ये सेल अपक्रिया क्या बनती है, ये क्या बनी है, एक तरह से सेल अपक्रिया बनी है। क्या किया हमने, दोनों को जोड़ दिया, तो दोनों जोड़ा तो ये दोनों electron electron two electron two electron cut गए, बचा क्या यहाँ पे बताओ, बचा क्या यहाँ पे भाई, बचा क्या यहाँ पे, बचा क्या है, ये सेल अपक्रिया बनी है। ये क्या बना है यहाँ पे, सेल अपक्रिया बनी है। तो ये पूछा जाता है एग्जाम में कि सेल की, किसी भी सेल की अपक्रिया लाने की, निकालने के लिए आपको ऑक्सीकरण अपचयन अपक्रिया अलग अलग लिख लेनी है। और इस, हालांकि न्यूमेरिकल में ज्यादा नहीं पूछा जाता, फिर भी मैं आपको न्यूमेरिकल कराऊंगा। और ये जो अपक्रिया है इसमें ऑक्सीकरण भी हो रहा है, अपचयन भी हो रहा है। जिंक का जिंक प्लस में ऑक्सीकरण हो रहा है और कॉपर का अपचयन हो रहा है, तो इसकी क्या, इसलिए इसको क्या कहेंगे, यह एक, यह एक क्या है, रेडॉक्स, रेडॉक्स अपक्रिया कहेंगे, रेडॉक्स अपक्रिया है, अभिक्रिया इसे कहेंगे। क्या कहेंगे इसे, रेडॉक्स अपक्रिया कहेंगे। यह एक कैसी अपक्रिया है, रेडॉक्स अपक्रिया है। हम्म, बात समझ में आई क्या? हम्म, बताओ, बात समझ में आई क्या? यह कैसी है अपक्रिया, रेडॉक्स अपक्रिया इसे कही जाती है। देखो एग्जाम में क्या होता है, देखो इसका लिखने का एक शॉर्ट फॉर्म साइंटिस्टों ने खोज दिया है। साइंटिस्टों ने इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। देखो शॉर्ट फॉर्म ध्यान देना, क्योंकि पूरा खेल इसी शॉर्ट फॉर्म का है। इसको एक शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। शॉर्ट फॉर्म कैसे लिखते हैं इस रेडॉक्स वाले अपक्रिया का सर, इस तरह से लिखते हैं। देखो जेडएन लिखते हैं और एक बड़ी सी पाई खींचते हैं, जेडएन लिखते हैं, एक बड़ी सी पाई खींचते हैं और इस जेडएन से यहाँ पे जेडएन टू प्लस लिख देते हैं। मतलब बताओ कितना समय बचा है, ये सब न लिख के एक ही लाइन खींच देते हैं। मैं इसको फिर से लिख देना चाहता हूं। देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, ध्यान देना सभी लोग। ये जो एनोड पे होने वाली क्रिया है, एनोड पे जो क्रिया हो रही थी यहाँ पे क्या, Zn gives out Zn two plus plus two electron, Zn two plus plus two electron, ये जो अपक्रिया हो रही थी, ये अपक्रिया। और कैथोड, कैथोड पे जो अपक्रिया हो रही थी, है ना, यहाँ पे जो कैथोड पे जो अपक्रिया हो रही थी, ये क्या हो रही थी यहाँ पे, Cu two plus plus two electron gives out Cu. इस रिएक्शंस को साठ में लिखने का तरीका साइंटिस्टों ने खोजा। वह साठ का तरीका क्या है, बस इस तरह से जेडएन एक बड़ा से पाई जेडएन टू प्लस, इसका मतलब समझ गए। और इसको कैसे लिखेगा, वही देखो ये लिखेंगे बस Cu, Cu two plus एक बड़ा से पाई यू, ये साठ फॉर्म है, है ना। कभी कभी देखोगे यहाँ पे डबल लाइन दिया, नहीं डबल लाइन भी दिया होता लेकिन सिंगल ही लाइन लेना, ठीक है। इस तरह से इसे शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है। और रही बात सेल प्रदर्शन हो गया, सेल अपक्रिया हो गई। अगर।
कहा जाए कि आप इसके सेल प्रदर्शन कीजिए, इसका क्या करें, सेल प्रदर्शन, तो बहुत आसान से हम लोग सेल प्रदर्शन करते हैं। सेल प्रदर्शन करने के लिए, सेल को प्रदर्शित करने के लिए, प्रदर्शन करने के लिए अगर कहा जाए तो क्या करोगे, बहुत आसान काम है बाबू। देखो ZN एक लंबा पाई, ZN टू प्लस, फिर बीच में डबल लाइन ना, बीच में क्या करेंगे, डबल लाइन करेंगे, प्रदर्शन कर रहे हैं सेल का। फिर यहां पे लिखेंगे कॉपर सी यू टू प्लस, एक लंबा पाई सी यू, ये सेल प्रदर्शन हो गया। सर क्या मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूं, क्या ऐसे भी लिख सकता हूं क्या, सी यू टू प्लस ऐसे C U double line Z N double single line Z N two plus, sir ऐसा भी लिख सकते हैं क्या? नहीं, ऐसा अगर कहीं लिखोगे तो ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि आपको मैंने लोन का ट्रिक बताया है ना, लोन का ट्रिक, इस लोन के ट्रिक से हम लिख, लिख रहे हैं। लोन के ट्रिक में क्या था, ये एनोड, ये लेफ्ट था, लेफ्ट का मतलब जो एनोड पे क्रिया होने वाली है उसको लेफ्ट दिखेंगे, और एनोड वाले क्रिया ऑक्सीकरण होता है एनोड पर, और ये निगेटिव होता है। ये लोन से ट्रिक था। अगर हम ऐसे खड़ा हो जाएं, अगर हम ऐसे खड़ा हो जाएं, अगर हम ऐसे खड़ा हो जाएं तो मेरे बाएं हाथ जो होगा और जो दाएं हाथ होगा, लेफ्ट का मतलब बायां हाथ, तो बायां हाथ चोरी कौन सा होगा बताओ, ये Z N Z N two plus, ये आपका लेफ्ट साइड में होगा और ये राइट साइड में होगा, ठीक है। ये ऐसे लिखा तो इसको, इसको लेफ्ट साइड में लिखेंगे, इसको राइट साइड में। बात समझ, जब भी आप लिखना तो इसको लेफ्ट साइड में लिखना, उसको राइट साइड में लिखना, तभी। अगर ऐसा लिखोगे तो गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, है ना। इस तरह से भी गलत होता है, इसको ऐसे नहीं लिखा जाता है, इस बात को ध्यान रखना। और एक चीज मैं और बता रहा हूं आपको, एक चीज मैं आपको और बता रहा हूं, ध्यान देना यहाँ पे, है ना। इसको ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे देखो, ऐसे भी लिखा जाता है, देखो ZN, देखो ये ZN किस विलयन में था, यहाँ पे ZnSO4 के विलयन में था, तो यहाँ पे ZnSO4 भी लिख देते हैं, फिर डबल लाइन खींचते हैं, देखो Cu, और ये किस विलयन में था, CuSO4 विलयन में था, तो CuSO4 में रख देते हैं। इस तरह से काम है ना, ऐसे भी इसको लिख देते हैं कभी कभी। और इसका यहाँ पे ना कभी कभी क्या करता है, यहाँ पे इसका सांद्रता वन एम सांद्रता है कि टू एम सांद्रता, वो भी लिखा होता है, है ना। तो आपको ध्यान देना, इधर आपको एनोड वाला लिखना है, उधर आपके कैथोड वाला लिखना है, इस बात को थोड़ा आपको ध्यान देनी है। और इस तरह से हम लोग इसका सेल प्रदर्शन करते हैं। बात समझ में आई क्या सभी को यहां तक? बात समझ में आई सेल प्रदर्शन कैसे किया जाता है? हम्म, सेल प्रदर्शन कैसे किया जाता है, बात समझ में आई क्या? बताओ, बताओ भाई। अगर आपको सेल प्रदर्शन पूछा जाए तो कर लोगे क्या आप लोग प्रदर्शन? मैं क्वेश्चन पूछ लूं क्या उस पे?
हाँ या ना बोलो, एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। मैंने पूरा प्रयास किया आपको समझाने के लिए क्या कंसेप्ट है, इसका यूज आएगा आपको आगे। हालाँकि क्वेश्चन बहुत सेल प्रदर्शन से बहुत कम पूछा जाता है। चलो एक क्वेश्चन मेरे फोन में है, इसको लिखता हूं, आप लोग लिखो। क्वेश्चन है मेरे फोन में, ठीक है। आपको इसका सेल प्रदर्शन करिए, जेड एन रिएक्शन है प्लस टू ए जी प्लस, है ना, gives out Z N two plus plus two A G. तो आपको सेल प्रदर्शन करना है, कर सकते हो क्या सभी लोग? इसको कैसे प्रदर्शित करोगे? ये रिएक्शन है आपके सामने, है ना, कैसे प्रदर्शित करोगे इसको? पहले अलग अलग लिखने का तरीका सीखो, फिर उसके बाद करोगे ना। एक बार करके ट्राई करो तो। हाँ, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन करो तो इसका, इसका सेल प्रदर्शन करो तो मैं क्वेश्चन इस तरह से, इसका सेल प्रदर्शन करना है, सेल प्रदर्शन करना है, करो, ट्राई करो सभी लोग, इसका सेल प्रदर्शन कैसे करना है करो, ट्राई करो सभी लोग, एक बार ट्राई करो भाई, ट्राई करो, है ना, कैसे करना है आप एक बार करो तो ट्राई, जिसको भी समझ में आ गया ट्राई करो। लिखो भाई, लिखो कमेंट बॉक्स में लिखो फटाफट, सेल प्रदर्शन करो, इसको कैसे करोगे?
ध्यान देना कैसे करो, वो बहुत आसान तरीका करने का, इसका बहुत ही आसान तरीका करने का, बहुत ही आसान करने का तरीका है। ध्यान देना कैसे करोगे, देखो बहुत आसान है, काफी लोगों का आंसर भी आ रहा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। जिसका आंसर इसका ध्यान दो कैसे करना है सेल प्रदर्शन, ध्यान देना। आपके सामने ये जेडएन है, जेडएन है और ये जेडएन जाएगा जेडएन टू प्लस में। देखो भाई ये जेडएन है, जेडएन से जेडएन टू प्लस गया है ना। अच्छा यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है सर, क्योंकि यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो है, इस पे कुछ नहीं प्लस है, लेकिन यहाँ पे आके दो हो गया, यानी इसका यहाँ पे हो रहा है क्या, ऑक्सी, यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सी, ठीक है। और ध्यान देना यहाँ पे बाबू बहुत ही आसानी से देखो ये टू ए जी से ए जी बना है, यानी यहाँ पे अपचयन हो रहा है। क्या यहाँ पे टू ए जी ना, टू ए जी प्लस से क्या है यहाँ पे ए जी में जा रहा है, है ना, ए जी में जा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले देखो यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे देखो एक प्लस था और यहाँ पे आके जीरो हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, अपचयन हो गया है। क्या हो गया बाबू, अपचयन हो गया। अब बहुत ही आसानी से इसका सेल प्रदर्शन कर सकते हो आप, है ना। टू ए जी से ए जी प्लस से टू ए जी में गया है, बहुत ही आसानी से इसका सेल प्रदर्शन कर सकते हो। कैसे कर सकते हैं सर, देखो ऑक्सीकरण वाला, यानी कि ये ये लोन वाले ट्रिक से देखोगे, L O A N loan वाले ट्रिक से देखोगे बाबू, तो इसमें देखना ध्यान से कि ये लोन वाला लेफ्ट है यहाँ पे जिसमें ऑक्सीकरण होता है, यानी इसको लेफ्ट में रखेंगे, जेड एन लिखेंगे, single line Z N two plus लिखेंगे, डबल लाइन खींचेंगे, फिर इसको लिखेंगे टू ए जी लिखेंगे और two A G, two A G plus plus A G लिखेंगे, ऐसा लिखेंगे। कभी कभी क्या है कि आंसर में अगर आप इसे चाहें तो ये दो दो काट सकते हैं, नहीं भी काटो तो ऐसे भी हो सकता है। अब आपको आंसर में मिलाना है कौन सा सही है, ये दो दो काट के अगर आंसर दिया है तो काट के लिख लेना सही है होगा, ठीक है, है ना। बात समझ में आई क्या, लिख सकते हो क्या आप लोग, सेल प्रदर्शन कर सकते हो क्या, है ना। इस तरह से ये आपका इसका सेल प्रदर्शन हो जाएगा। यहां तक क्लियर है सभी को सेल प्रदर्शन कैसे किया जाता है? हम्म बताओ। हाँ हाँ कर सकते हो दोनों जगह टू ए जी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना, या दोनों जगह से हटा सकते हो। संख्या तो समान होना चाहिए कि अगर यहीं पे रखोगे टू ए जी तो ये गलत हो जाएगा। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? क्लियर है सभी को यहां तक? आगे चला जाए, हाँ? क्योंकि यहां पे है तो यहां पे भी होगा, है ना। इस तरह से करना है, आसान है यार, केमिस्ट्री बहुत आसान होती है, बस पढ़ने और समझने की खेल है। चला आगे चलते हैं हम लोग, ठीक है।
एक प्रश्न कभी-कभी एग्जाम में पूछा हुआ देखा गया है, वह प्रश्न यह है कि उत्क्रमणीय सेल से आप क्या समझते हैं? उत्क्रमणीय सेल से आप क्या समझते हैं? यह प्रश्न कभी-कभी बोर्ड एग्जाम में काफी बार इसे देखा गया कि पूछा जाता है, है ना। तो इसको हम लोग देख लेते हैं उत्क्रमणीय सेल क्या होता है। देखो क्या होता है उत्क्रमणीय सेल, इसे हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं, देख लेते हैं। अच्छा, नाम से कैसा लग रहा है जरा बताइए, नाम से कैसा लग रहा है उत्क्रमणीय सेल के? हाँ, है ना, बताओ तो कोई देख के बताए नाम से उत्क्रमणीय सेल से कैसा फील आ रहा है। हेडिंग कर लीजिए उत्क्रमणीय सेल, इसके बाद पढ़ते हैं हम लोग। लेकिन नाम से कैसा फील आ रहा है ये बताना, क्योंकि नाम से फील आना जरूरी है। उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय का मतलब क्या होता है और नाम से कैसा फील आ रहा है ये बताना जरा, ये जरा बताना नाम से कैसा फील आ रहा है आप लोग। देखो उत्क्रमणीय सेल में क्या होता है, यदि ऐसा सेल जिसमें बाह्य विद्युत वाहक बल को थोड़ा सा बढ़ा दे, बाह्य विद्युत वाहक बल को क्या करें, थोड़ा सा बढ़ा दे, अत्यंत सूक्ष्म वोल्ट बढ़ा दे, तो उसमें क्या होने लगता है, विपरीत दिशा में धारा बहने लगती है ना। तो ऐसे सेल को क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय सेल कहते हैं, समझे। ऐसे सेल को क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय सेल कहते हैं। ध्यान देना, यदि सेल में क्या करें, यदि सेल में क्या करें हम लोग, बाह्य विद्युत वाहक बल जो होता है, जो बाहर से हम लोग देखो सेल का कितना होता है वोल्ट, 1.1 वोल्ट होता है, मैंने बताया था। इसमें थोड़ा सा बाहर से हम लोग एक्स्ट्रा ऐड कर दें तो सेल में जो धारा बह रही थी, आपको मैंने बताया था ना धारा किस किस दिशा में बह रही थी, बताओ एनोड से कैथोड या कैथोड से एनोड, ये जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। जो दिशा बह रही थी धारा का, वो धारा की दिशा विपरीत हो जाती है, उल्टा हो जाती है, है ना। तो इस प्रकार जो सेल का निर्माण होता है उसे उत्क्रमणीय सेल कहते हैं या उल्टा सेल कहते हैं, आप समझ सकते हो। ठीक है, बात समझ में आई सभी को? बताओ, है ना। आप लिख सकते हो परिभाषा, ऐसा सेल, ऐसा सेल है ना जिसके, जिसके बाह्य, बाह्य विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल में, देखो दो नंबर में परिभाषा पूछता है, में अत्यंत, अत्यंत छोटा सा, अत्यंत मतलब एकदम कमी, छोटी सी, अत्यंत वृद्धि कर दे, वृद्धि कर दिया जाए तो क्या होता है, है ना?
धारा की जो दिशा होती है, है ना, समान मात्रा में विपरीत दिशा में प्रवाहित होने लगती है। तो धारा जो है, धारा समान मात्रा में क्या होती है, विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में प्रवाहित होने लगती है, विपरीत दिशा में प्रवाहित होने लगती है, है ना, विपरीत दिशा में प्रवाहित होने लगती है, है ना, विपरीत दिशा में प्रवाहित होने लगती है, है ना। तो इस प्रकार की रासायनिक अपक्रिया को क्या कहते हैं, इस प्रकार के, मतलब इस प्रकार के सेल को क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय सेल कहते हैं। इस प्रकार के सेल को क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय सेल कहते हैं। इस प्रकार के सेल को क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय सेल कहते हैं, है ना। तो दिशा चेंज हो जाती है धारा की। मैंने जो आपको बताया था, बताओ कोई कमेंट बॉक्स में कमेंट तो कर किया नहीं अभी तक कि धारा की दिशा क्या होती है। हाँ बताओ, धारा की दिशा क्या होती है? हाँ बताओ भाई, धारा की दिशा क्या होती है? कापर से, कापर से जिंक की ओर होती है, मैंने बताया था ना। लेकिन उत्क्रमणीय सेल में चेंज हो जाती है, इसमें क्या हो जाएगी, जिंक से कापर की ओर हो जाएगी, धारा की दिशा चेंज हो जाती है उत्क्रमणीय सेल में। मेन कंसेप्ट यही है। हम्म, चलो लिख लो। अत्यंत सूक्ष्म वृद्धि कर दें इसमें, वोल्टेज में, तो धारा समान मात्रा में विपरीत दिशा में बहने लगती है। इस प्रकार की सेल को हम लोग क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय सेल कहते हैं। बात समझ में आई क्या सभी को यहां तक? बताओ, हाँ या ना? नोट कर लिया आप लोगों ने। अब हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर चलने जा रहे हैं, इलेक्ट्रोड विभव की तरफ। ठीक है, अब ज्यादा नहीं बचा हुआ है, बहुत थोड़ा सा बचा हुआ है, सब्र करिए। इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है? इलेक्ट्रोड विभव ध्यान देना, है ना। देखो आपको ये पता है हम्म, कि इलेक्ट्रोड विभव क्या होता था। वही इलेक्ट्रोड विभव मतलब किसी इलेक्ट्रोड में जो विभव होता है इसे इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, ईट से प्रदर्शित करते हैं। देखो मैं पढ़ने ये तो आपको ऑलरेडी बता चुका हूं मैं, ई से प्रदर्शित करते हैं, बस रिवाइज करा रहा हूं क्योंकि आगे इसके संबंधित हमें क्वेश्चन लगाना है। मैंने आपको एक मानक इलेक्ट्रोड विभव बताया था, मानक इलेक्ट्रोड विभव बताया था, मानक इलेक्ट्रोड जिसे हम लोग ई नॉट से प्रदर्शित कर रहे थे। इसमें क्या कंडीशन बताया था, 25 डिग्री सेंटीग्रेड के ताप, है ना, है ना, 25 डिग्री सेंटीग्रेड के ताप पर, 25 डिग्री सेंटीग्रेड के ताप पर, है ना, और कितना, कितना कंसंट्रेशन बताओ, कितना ताप, ये सब मैंने बताया था ना। स्टैंडर्ड कंडीशन वाला पे जो इलेक्ट्रोड पे विभव होता है इसे मानक इलेक्ट्रोड विभव कहा जाता है। और मैंने आपको एक ऑक्सीकरण विभव बताया था, है ना, ऑक्सीकरण विभव बताया था एक हमने, आ, है ना, और दूसरा मैंने आपको बताया था अपचयन विभव बताया था। ये सभी चीजें मैंने बताया था आपको, क्यों भाई, है ना, बताओ, ये सब चीजें आपको मैंने बताया था ना, क्लियर करो। इन सभी चीजों का यूज आने वाला है आगे, है ना। हाँ, वन एम सांद्रता, बिल्कुल बहुत बढ़िया, ठीक है। आप लोग इसी तरह से मेहनत करते रहोगे तो अच्छा रहेगा, है ना, मुझे बार बार रिवाइज नहीं कराने की जरूरत पड़ेगी ना, है ना। और इसे, इसे हम लिख रहे थे क्या, इसे हम लोग क्या लिख रहे थे बताओ, ऑक्सीकरण विभव को क्या, ई ओ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिख सकते हैं, इसे रिडक्शन आरपी लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में, है ना, इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसा लिख सकते हैं। बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। इस तरह से आप लोग मेहनत करोगे ना तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। हम्म, ये सभी चीजें। और हाँ, सबसे बड़ी बात मैं बता दूं आप लोगों को, नीट वगैरह के एग्जाम में इससे मतलब जो आगे मैं सेल विभव पढ़ाने वाला हूं उससे एक क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है, मैक्सिमम टाइम पूछा गया है। और मैं जो आपको न्यूमेरिकल कराऊंगा और जो नीट वगैरह में न्यूमेरिकल पूछा जाता है, और बाई चांस कभी-कभी बोर्ड में भी पूछा जाता है, वे सभी न्यूमेरिकल का लेवल एक ही होता है, एक ही टाइप का पूछा। मैं तीन टाइप का न्यूमेरिकल बताऊंगा और तीन ही में से सबके सब न्यूमेरिकल हो जाएंगे आप, ठीक है, है ना, है ना, है ना। आरपी से प्रदर्शित कर रहे थे। अगर मानक लग जाता तो इसके ऊपर एक गोली बढ़ जाता ना, अगर मानक के लिए तो यहाँ पे एक गोली बढ़ जाएगा और आगे आगे मानक हो जाएगा। मानक में क्या होता था बताओ, स्टैंडर्ड में क्या हो जाता था, मानक, ठीक है। मानक लगने पे गोली बढ़ जाएगा और ये सब हो जाएगा। मानक में क्या होता था बताओ, मानक में मैंने क्या बताया था, 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप, वन एम सांद्रता, है ना, ये सब तो मानक में बताया था आपको। अरे हाँ या ना कुछ बताओगे, यस या नो कुछ बोलोगे? हम्म, तो याद करते रहना सभी लोग, याद करते रहोगे चीजें तैयार रहेंगी, नहीं तो फिर भूल जाओगे। चलो अब मेन पॉइंट पर हम लोग चलते हैं जो कि हमें पढ़ना है। पढ़ना क्या है, सेल विभव।
सेल विभव। सर जी सेल विभव क्या होता है? सर जी सेल विभव क्या होता है यह आपको जानना चाहिए। देखिए दो अर्ध सेल अपक्रियाओं के इलेक्ट्रोड विभव में जो अंतर होता है उसी को सेल विभव या सेल विभव के अलावा इसको कई नाम से जाना जाता है। सेल विभव के अलावा इसे कई नाम से जाना जाता है, सेल विभव या फिर उसी को क्या कहते हैं, कई नाम से इसको जाना जाते हैं। सेल का क्या कहते हैं, विद्युत वाहक बल, सेल का विद्युत वाहक, विद्युत वाहक बल भी कहते हैं, सेल का विद्युत वाहक बल ये सब कहा जाता है। बात समझ में आया? सेल विभव कहा जाता है या सेल का विद्युत वाहक बल कहा जाता है, हाँ है ना, हाँ एस आर पी, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैंने बताया था माइनस होता है, है ना, ये सब कहा जाता है। सेल विभव या सेल का विद्युत वाहक बल, ये कुछ भी पूछे तो आप यही समझना, ठीक है, ध्यान देना क्या होता है। जो आपने अभी तक पढ़ा था दो अर्ध सेल के बारे में, इस तरह से दो अर्ध सेल पढ़ा था आप लोगों ने, दो अर्ध सेल पढ़ा था यहाँ पे, एक तो ये लगा था, तो ये लगा था, है ना, और इसके बीच आप लवण सेतु ऐसे लगा था, है ना, लवण सेतु ऐसे लगा था, है ना, ऐसा ही सब कुछ पढ़े थे आप लोग, याद कुछ आ रहा है? ऐसा ही कुछ पढ़े थे ना। तो सेल विभव क्या होता है? दो अर्ध सेल अभिक्रियाओं के इलेक्ट्रोड विभव में जो अंतर होता है उसी को उस सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं या सेल विभव कहते हैं। आप परिभाषा लिखना इसमें, देखो एक तो अर्ध सेल अपक्रिया ये है, है ना, अर्ध सेल अपक्रिया ये है, दूसरा आपका अर्ध सेल अपक्रिया ये है। तो इन दोनों अर्ध सेल अपक्रियाओं के विभव में जो अंतर होता है उसी को क्या कहते हैं? सेल विभव कहते हैं। उसी को क्या कहते हैं? सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं। तो लिख सकते हो आप लोग, परिभाषा लिख सकते हो। तो अर्ध सेल अभिक्रियाओं, दो अर्ध सेल अभिक्रियाओं के इलेक्ट्रोड विभव, दो अर्ध सेल अभिक्रियाओं के इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड विभव, विभव में, इलेक्ट्रोड विभव में, इलेक्ट्रोड विभव में, इलेक्ट्रोड विभव में अंतर को, में अंतर को सेल का क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? विद्युत वाहक बल, सेल का विद्युत वाहक या फिर सेल विभव, या फिर सेल विभव कहते हैं। और इस सेल विभव को हम लोग ई सेल से प्रदर्शित करते हैं। इसको किससे प्रदर्शित करते हैं? ई सेल से क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं। इस पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये जो ई सेल होता है इसका फार्मूला होता है E cell is equal to, ध्यान देना फार्मूला सभी लोग, E cathode cathode minus E anode. बाबू ये मेन फार्मूला होता है। मैं आपको सजेशन कहूंगा, आपको मैं एक क्या कहा जाता है, एक सलाह दूंगा कि आपको यही फार्मूला याद रखना है। आपको सलाह दूंगा कि आपको यही फार्मूला याद रखना है। लेकिन मार्केट के बुक में काफी सारे नए नए फार्मूले भी लिखे जाते हैं जो कि इसी से बना है, इसी टाइप का है, इसी से बना हुआ है, है ना। तो वे भी फार्मूले आप सभी लोगों के लिए सही ही हैं और लगते ही हैं, ठीक है। जिसमें से कहीं कहीं क्या होता है, मैंने आपको एक ट्रिक बताया था लोन वाला, लोन वाला ट्रिक बताया था आप लोगों को ना। इसमें क्या बताया था आपको कि लेफ्ट में आपका क्या होता है, एनोड होता है, और एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन, है ना, ये बताया था आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे लोन वाले फार्मूले से अगर मुझे पता है कि आप लोग भूल ही गए होंगे कि एनोड पर ऑक्सीकरण होता है, कैथोड पर अपचयन होता है, है ना, इसीलिए मैंने पहले लोन वाला फार्मूला आपको मैंने बताया, ठीक है। तो इधर ध्यान देना, तो यहां से ये वाला भी फार्मूला बनता है आप लोगों को, E cell, E cell is equal to, यहाँ पे ये वाला फार्मूला भी बनता है कभी। बताओ एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, तो यहाँ पे ई एनोड के यहाँ ऑक्सीकरण लिखेंगे, है ना, माइनस ई अपचयन। तो इसी से ये फार्मूला बना है, तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी फार्मूला बनता है जो कि इसी से बना हुआ है, है ना, कुछ अलग नहीं है, कुछ भी अलग नहीं है। कभी-कभी अगर ये भी फार्मूला अगर आपको कहीं लिख जाए, दिख जाए, तो गलत मत कहना कि सर जी ने ये नहीं बताया था, है ना, ये भी फार्मूला आपके लिए सही ही है, है ना। लेकिन आपको मैं एक सजेशन देना चाहूंगा कि क्या, क्या सर क्या सजेशन देना चाहोगे कि इस फार्मूले को आप लोग भूल जाओ, याद एक ही रखो, क्योंकि क्वेश्चंस तो आपके तभी होंगे जब एक ही याद रखोगे, दो दो याद रखोगे तो कंफ्यूज आ जाओगे हमेशा, है ना। आपको ये पता ही है कि एनोड पर होता है ऑक्सीकरण, कैथोड, मैंने आपको लोन वाले ट्रिक से बता सकते बना बता सकते हो ना कि एनोड पर होता है ऑक्सीकरण, है ना, कैथोड होता है अपचयन, है ना।
ये तो आपको लोन वाले ट्रिक से बता ही सकते हो, तो आपको याद रखने की क्या ही जरूरत है, है कि नहीं, क्या ही जरूरत है मुझे लगता है, ठीक है, है ना। तो छोड़ो, अब हम दूसरे पॉइंट पर आ ध्यान रखना। दूसरा पॉइंट ये ध्यान रखना, यहाँ पे इस फार्मूले में, है ना, जो ई है, ई है, यह सब क्या है, अपचयन विभव लिखते हैं, अपचयन विभव। देखो अगर ऑक्सीकरण विभव दिया होता है ना तो माइनस लगा के उसे अपचयन विभव में चेंज कर देते हैं, अपचयन विभव, अपचयन विभव के रूप में लिखते हैं ई को हमेशा। ई को हमेशा किसके रूप में लिखते हैं, अपचयन विभव के रूप में लिखते हैं हमेशा। किस विभव के रूप में लिखते हैं, अपचयन विभव का। ऑक्सीकरण विभव दिया तो उसको माइनस कर देते हैं और अपचयन विभव में चेंज कर देते हैं, तभी क्वेश्चन आसान लगता है। हालांकि जब एक बार चीजें समझ जाओगे तो आप इसे ऑक्सीकरण विभव में भी लगा सकते हो, लेकिन चीजें थोड़ा सा डिफरेंस साइड में जाएंगी, समझने की बात खेल सकते हो। समझने, मैं मेरे के लिए कहूं तो मैं ऑक्सीकरण विभव में भी क्वेश्चन को लगा दूंगा, बस यहाँ पे फार्मूला चेंज हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, है ना। तो चीजें वो अपने हिसाब से हम लोग कर लेंगे, लेकिन हाँ इसके लिए आपको थोड़ा सीखना पड़ेगा। तो अभी आपको याद रखना है कि हमेशा अपचयन विभव में ई को रखते हैं। तो लेकिन मुझे अभी कुछ कुछ समझ में नहीं आया, बस इतना समझ में आया कि दो अर्ध सेल अभिक्रियाओं में इलेक्ट्रोड के विभव में जो अंतर होता है, है ना, उसी को हम लोग सेल विभव या विद्युत वाहक बल कहते हैं। इसे ई सेल से प्रदर्शित करते हैं। E cell is equal to E cathode minus E anode होता है। ई आपका क्या है यहाँ पे अपचयन विभव है। बस इतना ही मुझे समझ में आया सर, और कुछ नहीं समझ में आया, मुझे केवल यही फार्मूला याद हुआ है। सर मैं क्या क्वेश्चन कर लूंगा? बिल्कुल क्वेश्चन करोगे नहीं, उड़ाओगे क्वेश्चंस को। बस आप इसे एक बार नोट कर लो, फिर मैं आपको बताता हूं कैसे क्वेश्चंस करने हैं। तो लिख लिया आप लोगों ने इसे, आगे चलते हैं हम लोग कुछ बातें बता दें, तब उसके बाद इसके क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे। ये सब क्वेश्चंस आपको करने हैं, ये मैं चार क्वेश्चन कराऊंगा। ये चार क्वेश्चन आपको जिंदगी भर अगर तैयार रख लिए तो जो इसमें से नीट आईआईटी की तैयारी करना चाहते हैं बाबू, इसके बाहर नहीं जाएगा इस टॉपिक से क्वेश्चन। मैं टॉपिक वाइज क्वेश्चन कराता हूं, जिस टॉपिक पे आता है उसी टॉपिक का क्वेश्चन वहीं पे करा देता हूं, ठीक है। बाकी अगर कभी भी सेल विभव की परिभाषा बोर्ड एग्जाम में पूछा हुआ नहीं देखा गया है, क्वेश्चन ही पूछता है न्यूमेरिकल वहां से, ठीक है। ध्यान देना यहाँ से। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले कुछ चीजें आपको मैं बता देना चाहता हूं। कहीं पे भी आपको इस तरह से देखा हुआ मिले, ए ऐसे लाइन ए टू प्लस, ठीक है, इसका मतलब कि ए का प्रारंभ में ऑक्सीकरण संख्या जीरो था, अब दो हो गया, मतलब ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हुआ, इसका मतलब यहाँ पे इसका ऑक्सीकरण हुआ है, ऑक्सीकरण हुआ है। और ऑक्सीकरण को ऐसे नहीं, ऐसे भी लिखा जा सकता है कभी-कभी आपके सामने, ए प्लस, प्लस दो इलेक्ट्रॉन ना, सॉरी इस तरह से देखो, इस तरह से भी ऑक्सीकरण को लिखा जा सकता है। अगर ऐसा लिखा हुआ मिले समझना यहाँ पे ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है, ये आप ध्यान देना, ठीक है। ए रहे, एक यहाँ पर बी हो सकता है, जेड एन हो सकता है, गिव्स आउट है ना, gives out Z N gives out A two plus plus two electron, इस टाइप से भी देखा हुआ मिले तो समझना कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। हम्म, ऐसा समझ लेना, ठीक है। यही नहीं, और सुनो, अगर आपको इस टाइप से मिले कहीं ये टू प्लस गिव्स आउट यहाँ पे ए ऐसा मिले, तो यहाँ समझ लेना कि यहाँ पे अपचयन हो रहा है। क्या हो रहा है, अपचयन। हालांकि आप लोग कक्षा ग्यारह में पढ़े नहीं होंगे तो ये अपने आप देख के बता सकते हो कि यहाँ पे अपचयन हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। यहाँ पे ऑक्सीकरण संख्या जो है पहले दो था, दो से जीरो हो गया, मतलब आप ऑक्सीकरण संख्या में कमी हो रहा है, मतलब कि अपचयन हो रहा है, और अपचयन हो रहा है इसलिए इस रिएक्शन को ऐसे भी लिख सकते हैं, A two plus gives out A two plus plus two electron gives out A. तो मतलब कि आपको कभी भी क्वेश्चन में ऐसा रिएक्शन लिखा हुआ मिले या फिर ऐसा रिएक्शन लिखा हुआ मिले, अगर ऐसा लिखा हुआ मिलेगा तो या तो फिर ऐसा लिखा हुआ मिले, है ना, तो समझ लेना यहाँ पे क्या हो, ऑक्सीकरण हो रहा है। अगर वैसा लिखा हुआ मिले समझ लेना यहाँ पे अपचयन हो रहा है। क्यों, बात क्लियर है सभी को? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? अगर ऑक्सीकरण अपचयन पहचान लोगे ना, हालांकि मैं आपको ये ट्रिक बता दे रहा हूं, लेकिन सच्चाई है कि आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सीकरण संख्या में अगर वृद्धि होती है तो वहां पे ऑक्सीकरण होता है, ऑक्सीकरण संख्या में अगर कमी होती है तो वहां पे क्या होता है, अपचयन होता है। ये आपको पता होना चाहिए, एकदम क्लियर ही पता होना चाहिए, नहीं पता होगा तो दिक्कत करेगा। दूसरी बात जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण मैंने बताया था, अगर कहीं पे ऑक्सीकरण विभव दे रखा है, ई ऑक्सीकरण दे रखा है, है ना, इसको शॉर्ट में हम लोग लिखेंगे इस तरह से, ई ओपी लिखेंगे। अगर ये दे रखा है, अगर ये अपचयन में इसे चेंज करना है, अपचयन में चेंज करना है तो इसको किसके आगे हम लोग क्या लगा देंगे, माइनस लगा देंगे, ई ओ पी के आगे माइनस लगा देंगे, ये अपचयन में चेंज हो जाएगा। यानी माइनस लगाते ही यह ई आर पी में चेंज हो जाएगा, आरपी मतलब रिडक्शन पोटेंशियल। ये भी क्लियर है? ये सब पढ़ा हुआ चीजें हैं, मैं आपको बता रहा हूं ताकि दिक्कत ना हो आगे के क्वेश्चंस में, ये मत कहो चीजें नहीं समझ में आ रही है, सब चीजें मैं आपको बता रहा हूं ना। अगर मैंने आपको वहां पे बताया था कि माइनस लगाने के बाद, अच्छा जी यही नहीं, अगर आप इसके आगे माइनस लगा दोगे, अगर ई आर पी के आगे माइनस लगा दोगे तो ई ओ पी में चेंज हो जाएगा। बात समझना, अगर ऑक्सीकरण विभव के आगे माइनस लगाओगे तो अपचयन विभव में चेंज हो जाता है, अपचयन विभव के आगे माइनस लगाओगे तो ऑक्सीकरण विभव में चेंज हो जाता है। इस बात को दिमाग में सेट कर लो।
है ना। इस बात को दिमाग में सेट कर लो। अगर ये सेट कर लिए तो इस टाइप के क्वेश्चंस तो आप अपने आप ही कर लोगे, फंसोगे बस इस टाइप के क्वेश्चंस में। तो इस टाइप के क्वेश्चन का ट्रिक अभी मैं बता दूंगा, बाकी आप अपने आप ऐसे रिएक्शन वाले क्वेश्चंस को कर लोगे। चलो आइए क्वेश्चन पे ट्राई करते हैं हम लोग। देखो इस क्वेश्चन को देखकर क्या आप बता दे सकते हो कि यहाँ पे ऑक्सीकरण हो रहा है या अपचयन हो रहा है? कोई देख के बता सकता है कि यह ऑक्सीकरण है या अपचयन है? बताओ पहला वाला क्या है बताओ सर। पहला वाला भी ऑक्सीकरण है, पहला वाला तो सर ऑक्सीकरण दिख रहा है मेरे को। आ, आ, सही सही क्या है बताओ सर जी? यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे दो हो गया, मतलब ये ऑक्सीकरण ही है पहला वाला, है ना। पहला वाला क्या है? ऑक्सीकरण है। क्यों भाई, पहला वाला क्या है? ऑक्सीकरण है। बात समझ में आया? ये टू प्लस है यहाँ पे, टू प्लस, ठीक है। पहला वाला क्या है? ऑक्सीकरण है, ठीक है, है ना, क्लियर है सर जी। पहला वाला ऑक्सीकरण है, ये क्या है? ऑक्सीकरण है। दूसरा वाला सर जी एफ से एफ टू प्लस में गया, यह भी ऑक्सीकरण है सर जी, ऑक्सीकरण सर जी, ये भी तो ऑक्सीकरण ही है, तो देखने से पता चल जा रहा है ना, दोनों ओपी है, बिल्कुल ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है। अब ध्यान देना, इधर ध्यान देना और इधर ध्यान देना। आपको मैं एक ट्रिक बता रहा हूं जो कि हमेशा काम देगा। अगर आपके पास ये रिएक्शन नहीं भी दिया रहेगा तब पर भी आप क्वेश्चन कर लोगे। बात इस ट्रिक की यह है कि वह ट्रिक आपकी ऐसे है, जैसे आप लोग जानते हो ई सेल विभव पूछा, E cell is equal to formula होता है E cathode cathode minus E anode होता है formula, E cathode minus E anode होता है फार्मूला, ये आपको पता है, है ना। लेकिन यहां पे मैंने एक चीज लिखवाई थी आप लोगों को कि हमेशा इसको ई को अपचयन विभव में लिखते हैं, मतलब हमको यहाँ पे अपचयन विभव में चेंज करना पड़ेगा, तो इसके आगे माइनस लागू अपचयन विभव में हो जाएगा। लेकिन आपको कैसे पता करोगे इसमें कैथोड कौन है, ये कौन एनोड है, ये किस कौन सा कैथोड है कौन सा एनोड, ये कैसे पता करोगे, ये कैसे पता करोगे इसमें से कौन सा कैथोड है कौन सा एनोड है? अगर आपके सामने ये रिएक्शन दे रखा तो यहां से देख सकते हो किसका ऑक्सीकरण किसका अपचयन हो रहा है, ये बता सकते हो, रिएक्शन से बताना आसान है। लेकिन हाँ, अगर मान लो रिएक्शन नहीं भी दिया है तब पर भी आप कैसे पता कर सकते हो, इसका ट्रिक है। लेकिन मैं उससे पहले आपको मैं बताऊंगा कि रिएक्शन से कैसे पता किया जाता है, उसके बाद मैं ट्रिक से बताऊंगा, ठीक है। देखो रिएक्शन में ध्यान देना, किसका ऑक्सीकरण हो रहा है। सर जी ऑक्सीकरण तो Zn का हो रहा है, Zn से Zn टू प्लस में जा रहा है, इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है।
ऑक्सीकरण हो रहा है, यानी ऑक्सीकरण कहां पे होता है बताओ, ऑक्सीकरण कहां पे होता है, कैथोड पे होता है सर जी, नहीं सर जी एनोड पे होता है, ऑक्सीकरण तो एनोड पे होता है, एनोड पर होता है ना, एनोड मतलब यहाँ पे जो जेडएन है यह एनोड है, तो दूसरा अपने आप कैथोड हो जाएगा, मतलब यहाँ पे जो एफई है यह अपने आप क्या हो जाएगा, कैथोड हो जाएगा ना, देख के बता दिए, यानी जिसका ऑक्सीकरण होगा वह एनोड होगा, है ना, तो बचा हुआ अपने आप क्या हो जाएगा, कैथोड हो जाएगा। बात समझ में आई क्या यहां तक बताओ, यहां तक क्लियर है? बोलो, हम्म बोलो भाई, यहां तक क्लियर है? हाँ हाँ, जेडएन एनोड है, यहां तक क्लियर है ना? एनोड कैथोड पता कर लिए ना, है ना, एनोड कैथोड पता कर लिए कि नहीं कर लिए, कि एनोड कौन है कैथोड कौन है ये पता कर लिया ना आपने। अब कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन में आंसर ही लाना है, लेकिन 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 वह कंडीशन आपको याद रखना है कि दोनों के दोनों विभव अपचयन विभव ही होने चाहिए, यह कंडीशन याद रखना है। लेकिन यहाँ पे दोनों के दोनों तो ऑक्सीकरण विभव दे रखा है, इसको अपचयन विभव में चेंज करना है। कैसे चेंज करेंगे, इसके आगे माइनस ला के चेंज करेंगे सर जी, माइनस ला के चेंज करेंगे। अगर इसको आप अपचयन विभव में चेंज करना है तो ई को ई आर पी करना है तो इसके आगे माइनस लगा दो, माइनस कर दो जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ये अपचयन विभव में चेंज हो जाएगा। इसे भी ई आर पी में चेंज करना है तो इसके आगे क्या कर दो, माइनस लगा दो, जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा, फोर वन हो जाएगा। बस आपको ये पता चल गया कि जिंक वाला क्या है, एनोड है, और एफई वाला कैथोड है। इस फार्मूले में रख दो, यहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। कैथोड कौन है, एफई वाला। एफई का अपचयन विभव कितना भाई, कितना, माइनस जीरो पॉइंट फोर वन है, माइनस हो जाएगा। और यहाँ पे इसका देखो ऑक्सीकरण विभव कितना भाई जेडएन का बताओ, लेकिन अपचयन वाला वैल्यू रखना है, ऑक्सीकरण वाला नहीं रखना, क्योंकि मैंने बोला कि अपचयन विभव वो दिया हुआ है, तो अपचयन विभव यहाँ पे कितना है, जीरो पॉइंट कितना है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, अरे sorry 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 minus लगेगा, माइनस जीरो पॉइंट सेवन फाइव है। बस कुछ नहीं करना है, सॉल्व करना है, माइनस जीरो पॉइंट फोर वन और ये प्लस हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा, है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ भाई, है ना, घटा लो यहाँ पे भाई, मैं घटा लेता हूँ, जीरो पॉइंट सेवन फाइव में से जीरो पॉइंट फोर वन घटा लो भाई, घटा के यहाँ पे क्या हो, पांच में से पांच में से एक जाए चार बची, ठीक है भाई, है ना, है ना, और यहाँ सात में से तीन जाए भाई, कितना बची, सात में से तीन जाए, सात में से चार जाए बताओ तीन बची, माइनस कितना, माइनस जीरो, सॉरी प्लस होगा, प्लस, हाँ प्लस जीरो पॉइंट, है ना, ई सेल का वैल्यू कितना है बताओ, जीरो पॉइंट थ्री फोर क्या है, वोल्ट हो जाए। कुछ कुछ समझ में आया कि नहीं आया? ऐसा क्वेश्चन कर लोगे कि नहीं कर लोगे? यस सर क्लियर है सभी का। सर थोड़ा सा लिखो, थोड़ा सा लिखना है, है ना, क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताओ? हाँ है ना, अरे क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है ना। अब सर जी आपने यहाँ से रिएक्शन देखकर बताया कि इसमें ऑक्सीकरण इसका हो रहा है, आप एक ट्रिक बताने की बात कर रहे थे कि आप देखते ही बता दोगे इस, ये एनोड है ये कैथोड है। तो ये ट्रिक तभी आपको आएगा जब आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सीकरण जो होता है हमेशा एनोड पे होता है, अपचयन हमेशा कैथोड। तो देखना पड़ेगा आपको ये रिएक्शन में ये दोनों कौन सा वैल्यू दे रखा है, ऑक्सीकरण वैल्यू दे रखा है। इस ऑक्सीकरण वैल्यू में जिसका मान अधिक होगा वह ऑक्सीकरण वाला वैल्यू होगा, मतलब वह एनोड होगा। बात समझ में आया? ऑक्सीकरण वैल्यू दे रखा है तो ऑक्सीकरण में जिसका मान अधिक होगा वो क्या होगा, ऑक्सीकरण वाला होगा, मतलब एनोड वाला होगा। इस दोनों में किसका मान अधिक है, 0.41 है ये 0.75 है या 6 है, जो भी 6 नहीं 5 है ना, इसको 5 बना लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन में 5 है ना। तो इसमें किसका मान अधिक है, 0.75 वाले का मान अधिक है, तो ये क्या हो जाएगा, यह एनोड हो जाएगा ना, एनोड हो जाएगा और ये कैथोड हो जाएगा। सर जी कुछ नहीं समझ में आया, आप क्या करूं मैं बताओ, जहर खा लूं? अरे भाई क्वेश्चन में दे रखा है, ये क्वेश्चन ही है, ये क्वेश्चन है भाई, क्वेश्चन है। पूछने 0.41 कहां से आया, माइनस कहां से आया, माइनस मैंने बताया इसलिए माइनस किया क्योंकि भाई ये ऑक्सीकरण वैल्यू दे रखा था, लेकिन ये क्वेश्चन को मैंने यहीं पे बताया अपचयन विभव में चेंज करके ही लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा। ठीक है, क्लियर नहीं हुआ है तो दूसरा क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं, इससे क्लियर हो जाना चाहिए। क्वेश्चन आपके सामने है, घड़ी की एक बात है, घड़ी में जो बैटरी यूज किया जाता है और ये नीट में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, हालांकि मुझे कराना था तो कराना था, इसलिए मैं करा रहा हूं क्योंकि बोर्ड में भी कभी-कभी पूछ लेता है ना, तो अगर ये करा दूंगा तो मुझे बार-बार क्वेश्चन कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आसानी से हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है, घड़ी के सेल में प्रयोग होने वाला एक, अ, मतलब, अ, रिएक्शन दिया हुआ है आपके सामने और आपसे ये पूछ रहा है, आपसे ये पूछ रहा है इसका ईएमएफ कितना होगा। इसको हम लोग उसी ट्रिक से निकालेंगे, उसी ट्रिक से इस क्वेश्चन को करेंगे, ध्यान देना, इसका ई सेल वगैरह उसी ट्रिक से निकालेंगे। वैल्यू कैसे निकालेंगे, देखो ये 2 से जेड एन, यहाँ पे क्या भाई 2 प्लस से यहाँ पे 0 में जा रहा है, मतलब क्या हो रहा भाई यहाँ पे इसका क्या हो रहा है बताओ भाई, अपचयन हो रहा है सर जी, यहाँ पे इसका अपचयन हो रहा है, क्या हो रहा है, अपचयन, क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, अपचयन हो रहा है। और इसका देखो भाई यहां पे भी ये 2 प्लस में है और यहां पे 0 में चला गया, तो इसका भी यहां पे अपचयन हो गया है ना। भाई साहब बहुत आसान तरीका है, मैंने जो बताया था आपको एकदम आसान वाला तरीका है, है ना।
मैंने जो आपको बताया था एकदम आसान तरीका है, है ना, आसान तरीका है। ये दोनों अपचयन वाला दे रखा है। अपचयन किस पे होता है बोलो, अपचयन किस पे होता है, एनोड पे या कैथोड पे? बोलो भाई, आवाज आनी चाहिए अंदर से, कैथोड पे, क्योंकि हमने ये पढ़ रखा है कि ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण जो है, ऑक्सीकरण जो है एनोड पे होता है और अपचयन, अपचयन जो है कैथोड पे होता है। ये मैंने बहुत पहले ही बता दिया था, दो घंटे पहले ही बता दिया था, है ना। देखो अगर आप पीछे नहीं पढ़े हो तो कुछ नहीं समझ में आने वाला। यहाँ पे एनोड कैथोड की बेसिक नहीं जानते हो तो कुछ नहीं समझ में आने वाला। हाथ जोड़ के निवेदन की जाके पीछे पढ़ लो तब आना क्लास में, ये मत लिखना कि नहीं समझ में आ रहा है। अपने अंतरात्मा में ध्यान देकर देखना कि पीछे का पढ़े हो कि नहीं पढ़े। अरे भाई ये मूवी नहीं है, मूवी भी तो नहीं समझ में आती, बीच में बीच में कुछ जाओ मूवी के पता नहीं चलेगा कौन हीरो कौन हीरोइन कौन खलनायक कौन नायक, है ना। ये क्लास है तो क्लास में कैसे आएगा, सीधी सीधी बात है। पीछे का रिवीजन नहीं करके आओ तो नहीं समझ में आएगा, इसलिए आपको पीछे जाके पढ़ना पड़ेगा। हाँ, कैथोड पे अपचयन होता है। अब इन दोनों में फार्मूला तो आपका ये होता है ना, E cell is equal to E cathode minus E anode होता है, है ना। इन दोनों में कैथोड कौन होगा भाई, दोनों अपचयन दे रखा है, दोनों जब अपचयन दे रखा है तो हम लोग देखेंगे अपचयन मान किसका अधिक है। देखो ये माइनस सेवन सिक्स है, ये प्लस थ्री फोर है, प्लस थ्री फोर वोल्ट है, ये माइनस सेवन सिक्स वोल्ट है, तो मान किसका अधिक है, थ्री फोर वोल्ट है। और दोनों अपचयन दे रखा है, अपचयन कैथोड पे होता है तो कैथोड वाला पूछा जाएगा कौन लोगे, तो कहेगा मैं अधिकता वाला कैथोड लूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा तो अपचयन क्षेत्र है। जैसे भाई आप आपके क्षेत्र में कोई जाए तो आप लूट लेते हो उसको, तो भाई आपके क्षेत्र में अपचयन वाले क्षेत्र में, तो अपचयन वाले क्षेत्र में रहेगा तो अपचयन जिसपे अधिक होगा, जिसका मान अधिक होगा वो कैथोड ले लेगा, क्योंकि कैथोड का क्षेत्र ही अपचयन है, यानी इसका मान अधिक है इससे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, कैथोड हो जाएगा। तो सर जी ये क्या हो जाएगा, एनोड। बस अब सर जी इस फार्मूले में सभी वैल्यू जो अपचयन वाला लिखते हैं, क्या ये दोनों वैल्यू अपचयन वाला है? यहां पे तो ऑक्सीकरण वाला वैल्यू था इसलिए माइनस ला के अपचयन में चेंज किया था मैंने, लेकिन यहाँ ऑलरेडी अपचयन वाला वैल्यू है इसलिए इसे चेंज नहीं करेंगे, डायरेक्ट यहां पे लिखेंगे। हमने एनोड कैथोड पहचान लिया, कैसे पहचान लिया ट्रिक मैंने आपको बता दिया है ना। चलो सीधे सीधे लिख लेना, बाकी आप यहां से ऑक्सीकरण अपचयन देख के भी एनोड कैथोड बता सकते हो। सीधे सीधे कैथोड वाला का वैल्यू 0.34 माइनस एनोड वाले का वैल्यू माइनस 0.76 ना, ये दोनों जुड़ जाएगा, 0.34 प्लस 0.76 जुड़ जाएगा, कितना अच्छा चार दस को सुनना हाथ में आला एक, सात तीन दस एक ग्यारह है ना, 1.1 वोल्ट के साइड में आंसर आए। अरे बहुत चिल्लाना पड़ा यार, कुछ समझ में आया।
कुछ समझ में आया कि नहीं आया? हाँ हाँ, बहुत सारे लोगों का आंसर आने लगा, कुछ कुछ समझ में आया। अगर समझ में आया तो एक बार इस क्वेश्चन को ट्राई करो। देखो इसमें मैंने इस क्वेश्चन को मैंने टाइप करवा दिया था, तो इसमें मैंने रिएक्शन ही नहीं दे रखा है। आपको वही ट्रिक याद रखना है कि यहाँ पे अपचयन हो रहा है या ऑक्सीकरण। अगर अपचयन होगा तो अधिक वाला कैथोड होगा, अगर ऑक्सीकरण होगा तो अधिक वाला एनोड होगा, बस वही बात है ना, है ना, है ना, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आया क्या, है ना। अपचयन होगा। देखो आओ क्वेश्चन इसको करते हैं, इसको भी करके देखते हैं हम लोग, करके देखेंगे। देखो देखो भाई, जेड एन टू प्लस से क्या है, जेड एन है, और यहाँ पे क्या है, एजी प्लस से क्या है, एजी है। ये दोनों किसमें वैल्यू दे रखा भाई, इसका क्या हो रहा है, मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था, मैंने बताने से पहले बताया था। देखो अपचयन होता है कब, जब प्लस वाले से जीरो में जाएगा, तो यहाँ दोनों के दोनों प्लस से जीरो में जा रहा है, यहाँ टू प्लस यहाँ वन प्लस है, यानी यहाँ पे भी अपचयन हो रहा है, है ना, और यहाँ पे भी अपचयन हो रहा है, ठीक है। जब दोनों अपचयन हो रहा है तो अपचयन वैल्यू देखो यहाँ पे कितना है, zero point seven six three है, और ये वैल्यू कितना है, प्लस वैल्यू है zero point seven nine nine है, ये दोनों वैल्यू है, ठीक है। भाई साहब एकदम आसान तरीका है, मैंने बताया ये दोनों अपचयन हो रहा है, और अपचयन किसके क्षेत्र में होता है, कैथोड के क्षेत्र में होता है, एनोड के क्षेत्र में तो ऑक्सीकरण होता है, मैंने यहीं पे लिखा था, तो कैथोड के क्षेत्र में अपचयन हो रहा है। भाई क्षेत्र वाला अधिक लेता है ना, क्षेत्र वाला अधिक लेगा तो फार्मूला आपका यही होता है कि E cell cell is equal to E cathode minus E anode होता है फार्मूला, यही होता है फार्मूला। इसी फार्मूले में आपको रखना है वैल्यू, कुछ नहीं करना है वैल्यू, इसी में फार्मूले में वैल्यू रखना है, आसान तरीके से कर लोगे। इन दोनों में अधिक कौन है भाई, अधिक तो प्लस ये है, ये कैथोड हो जाएगा, सही क्यों, क्योंकि कैथोड पे ही अपचयन होता है भाई, जिस पे अपचयन होता है तो अपचयन वाला अधिकता वाला वही ले लेगा, है ना, ये कैथोड हो जाएगा, है ना, क्यों, क्योंकि ये अधिक है और ये एनोड हो जाएगा। अगर यहीं पे ऑक्सीकरण होता तो कैथोड एनोड ये होता, बात समझ आए। जो भाई अधिक, भाई देखो अपचयन कैथोड के क्षेत्र में होगा तो कैथोड के क्षेत्र में जब अपचयन होगा तो क्षेत्र में आया हुआ तो उसका फायदा उठाएगा ना, अधिक वाला कैथोड ले लेगा, तो अधिक वाला यही है, ये कैथोड हो जाएगा। अब कुछ नहीं करना, इस फार्मूले में वैल्यू रखना है, है ना। इतने बड़े क्वेश्चंस को आप आसान कर दिए, ठीक है। इस फार्मूले वैल्यू कैथोड का वैल्यू रखो, कैथोड वाले का है ना zero point seven nine nine है, ठीक है, माइनस करेंगे और zero point seven six three करेंगे ना, वैल्यू करो ई सेल, आसानी से कर लोगे, करो। अच्छा ये माइनस था ना, हम्म, ये माइनस था, क्या हो जाएगा zero point seven nine nine plus zero point seven six three, जोड़ो सात तीन नौ के नौ, नौ तीन नौ एक दस दो बारह, बारह को दो हाथ में आलेख, नौ छः पंद्रह एक सोलह छः हाथ में आलेख, पंद्रह बारह दो हाथ में आलेख, नौ छः पंद्रह और एक सोलह छः हाथ में आलेख, सात सात चौदह एक पंद्रह, ठीक है, तीन अंक पे दशमलव नौ वोल्ट इस सेल का मान, ठीक है। ये इस तरह से क्वेश्चंस है ना। आया? अरे भाई अब मैं कह रहा हूं आपसे, गारंटी दे रहा हूं, उठा के देख लेना नीट का, सर्च कर लेना नीट 2022 का पेपर, 2021 का पेपर, 2020 का पेपर, कोई भी क्वेश्चन आया होगा इस सेल ई विभव से कर लोगे, कर लोगे आप, क्योंकि बोर्ड में भी ऐसा ही आता है, नीट में भी ऐसा ही आता है, तो कर लोगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे होमवर्क देना चाहूंगा आप लोगों को, पहले क्वेश्चन होमवर्क है, इसमें क्या ई सेल दे रखा है, आपको दूसरे का वैल्यू ज्ञात करना है, ये आप लोग जरूर अपने से ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में जवाब देना। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। और हाँ, ये क्वेश्चन आप सभी लोग जरूर से जरूर घर से ट्राई कर लेना अपने से, आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए, ठीक है। बाकी और क्वेश्चंस मैं ऐप, ऐप पे प्रैक्टिस कराऊंगा, जिसको भी ज्वाइन करना है ज्वाइन करके और अच्छा तैयारी कर सकता है, ठीक है। चलिए तो चलते हैं आगे की ओर हम लोग, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे नर्स समीकरण। एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछता मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। हेडिंग डालो पहले नर्स समीकरण, है ना। नेक्स्ट नर्स समीकरण क्या होता है, बहुत आसान सा समीकरण होता है। देखिए नर्स के अनुसार ताप टी पर, ध्यान देना, नर्स, नर्स के अनुसार ताप टी पर, ताप टी पर यानी टी टेम्परेचर पर, ताप टी पर अगर धातु, धातु का जो है मानक धातु का विभव कितना है, ई है, तथा मानक विभव ई नाट, मानक विभव कितना है, ई नाट है, ठीक है। तो विलयन में धातु के आयन की सांद्रता, विलयन में जो धातु का आयन, आयन एम प्लस मान लो है, एम एन प्लस मान लो, एम एन प्लस मान लो, का जो है सांद्रता, का जो सांद्रता है, इसकी जो सांद्रता है, है ना, एम प्लस सांद्रता के मध्य, के मध्य जो संबंध है उसके बारे में बात करेंगे। संबंध क्या होता है, ध्यान देना। संबंध ही होता है, संबंध क्या होता है, E is equal to E naught minus two point three zero three three zero three R T upon N F, N F log ten, log ten one upon N M N plus, ये संबंध होता है, ये संबंध होता है। सर इसे मुझे क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। देखो न्यूमेरिकल भी इससे पूछे जाते हैं यहाँ से, ठीक है, ऐसी बात नहीं कि न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते हैं, है ना, इसे आपको याद करना पड़ेगा। अभी सभी चीज मैं बता दूं कौन सा क्या है ये मैं बताऊंगा अभी, लेकिन पहले जान लो क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। क्वेश्चन एग्जाम में सीधे पूछा जाता है कि नर्न्स्ट समीकरण लिखिए, तो आप सिंपल तरीके से नर्न्स्ट समीकरण में आपको ये सब परिभाषा लिखते हुए नर्न्स्ट समीकरण लिख दीजिएगा, ठीक है ना। इस पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन बहुत रेयर केस में बनते हैं बोर्ड में, फिर भी टेंशन मत लेना, मैं इसके लिए अलग से क्लास लेकर बता दूंगा आपको न्यूमेरिकल। इसका टेंशन मत लेना कि सर नहीं बताएंगे, सर बताएंगे, उसका टेंशन आपको नहीं लेना है। इतना बताया तो इसको क्यों नहीं बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी पूछ लेता आपके एग्जाम में, है ना। तो ये नर्न्स्ट समीकरण है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कौन सा कौन सा चीज क्या है। देखो आपको पता है ई क्या है, विभव है। ई नॉट क्या है, मानक विभव है, ठीक है। ई नॉट आपका क्या है, मानक विभव है। आर क्या है, गैस नियतांक है, गैस नियतांक है, है ना। टी क्या है, ताप है ना। टी क्या है, ताप है। और यम प्लस क्या है, यम एन प्लस क्या है बताओ, टी क्या है, ताप है। और यन क्या है, यन क्या है भाई, यन क्या है यहाँ पे, यन है प्रयुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या ना, प्रयुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या है क्या यन। और ध्यान देना यफ क्या है, यफ क्या है, यफ क्या भाई, यफ यहां पे क्या है, यफ है फैराडे नियतांक, फैराडे नियतांक, जिसका वैल्यू होता है छियानवे हजार पांच सौ कूलम्ब।
क्या वैल्यू होता है? अठानवे हजार पांच सौ कूलम, है ना। अब रहेगी बात सर यम क्या, यम क्या है? देखो यम का मतलब यह होता है, अगर कोई धातु है, जैसे आपका यहाँ कोई धातु है, ये यम है, यम धातु है, ये यम से यम है एन प्लस में जा रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका ऑक्सीकरण हो रहा है, इसका वैल्यू है, ठीक है। तो नर्स यम प्लस ये है नर्स समीकरण। बात समझ में आई क्या आप लोगों को? हाँ आई क्या यहां तक बताओ। और सर यन का वैल्यू कैसे ज्ञात करेंगे? यफ का वैल्यू तो आपने बता दिया, यन का वैल्यू कैसे ज्ञात करोगे अभी मैं बता दूंगा आपको, पहले इतना लिख लो। चलिए आगे की ओर चलते हैं हम लोग, है ना। कुछ चीजें और आपको मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान देना यहाँ पे। देखो आ, ये नर्स समीकरण कभी कभी ना इसको एनोड कैथोड के रूप में इस तरीके से भी लिखा जाता है, E cell is equal to E cell is equal to, है ना, E E cell is equal to, नहीं इससे पहले आपको एक चीज और बतानी है, बतानी मुझे यह है कि ये यन का मान क्या होता है। यन का मान होता है इलेक्ट्रॉन में जो परिवर्तन होता है, है ना, है ना, ना, इलेक्ट्रॉन में जो परिवर्तन होता है उसी को यन का मान कहते हैं। सर इलेक्ट्रॉन में परिवर्तन क्या होता है ये मुझे बताओ, मैं बता रहा हूं इलेक्ट्रॉन में परिवर्तन क्या होता है। जैसे आपके सामने ध्यान देना यहाँ पे यन का मान कैसे देखोगे, यन का मान कैसे देखोगे, देखो आपके सामने क्या है, यन है, है ना, सीयू कॉपर है, है ना, कॉपर है, और ये घिंच के गया कॉपर टू प्लस में, प्लस टू इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन में कितना परिवर्तन हुआ है, ये दिए इलेक्ट्रॉन में परिवर्तन हुआ कितना, दो इलेक्ट्रॉन का। तो यन का मान यहाँ पे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। यन का मान कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, समझे? हम्म, इस तरह से, इस तरह से यन का मान डिसाइड करते हैं। तो इस तरह से यन का मान अगर आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन देगा तो निकाल लेना है। अब क्या होता है ध्यान देना, E is equal to जो फार्मूला है आपका E is equal to E naught, देखो यहां से मैं इस फार्मूले को थोड़ा सा यहाँ पे चेंज किया जाता है, शॉर्टकट लिखा जाता है। E is equal to, देखो ये अगर आपको बात समझना, आपको बोर्ड एग्जाम में नर्स समीकरण लिखने कहे तो इतना ही लिखना, इसके आगे कुछ मत लिखना, ज्यादा एग्जामिनर को पढ़ाने की जरूरत नहीं है, आप पढ़ लो, एग्जामिनर को पढ़ाने की जरूरत नहीं है।
हाँ है ना, आप पढ़ लो, एग्जाम में पढ़ाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ओके। एग्जाम में आपको इतना ही लिख के आना है, ज्यादा मत लिखने के चक्कर में पड़ना। ये सब चीजें आपको समझने के लिए बता रहा हूं क्योंकि आगे न्यूमेरिकल क्वेश्चन कराऊं तो दिक्कत ना हो, ठीक है, है ना। तो ध्यान देना, अगर आपके सामने कोई मतलब इस तरह से, अभी तो नर्स का समीकरण आप लोगों ने ये लिखा क्या, E is equal to E naught है ना minus two point three zero three R T upon N F, ठीक है, लाग वन अपान एन प्लस लिखा है ना, एम प्लस लिखा, एम प्लस लिखा, क्या लिखा, वन अपान एन प्लस लिखा, ये आपने लिखा अभी अभी, ठीक है, है ना, ये लिखा ना आपने, ठीक है, ये लिखा आपने, है ना, ये लिखा आपने, ये लिखा आपने। लेकिन यहां पे इसको सॉल्व किया जाता है। जैसे आपको पता है कि इस यफ का मान कितना होता है, छियानवे हजार पांच सौ होता है ना। इस यफ का मान कितना होता है भाई, छियानवे हजार पांच सौ होता है ना। तो यफ का मान छियानवे हजार पांच सौ रख दो। इस आर का मान मैंने बताया था चैप्टर विलयन वाले में, क्या बताया था बताओ, आर का मान आप लोगों को कितना बताया था, eight point three one four होता है, eight point three one four R का मान होता है। और एन का मान तो आपको नहीं निकाल सकते और टी का मान तो आपके साथ ही रहेगा। तो इसे अगर आप सॉल्व करोगे ना, टी टी का भी मान अगर आप लोग एक ऑफिशियल मान रख दो 225 डिग्री सेंटीग्रेड, ये भैया 25 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर दो सौ अट्ठानवे केल्विन, दो सौ नौ आठ अट्ठानवे केल्विन, ये वैल्यू रख दो तो इसका मान बदल जाता है और न्यूमेरिकल में जो मान आता है वह आप यही यूज करोगे जो मैं बता रहा हूं, है ना, है ना। न्यूमेरिकल में जो मान आता है आपको यही यूज करना है जो मैं आगे बताने वाला हूं समीकरण। न्यूमेरिकल में आपको समीकरण इस तरह से यूज करना है, है ना। न्यूमेरिकल में समीकरण को किस तरह से यूज करोगे ध्यान देना। कोई भी जब न्यूमेरिकल आपको देगा, है ना, उसमें आपको एनोड कैथोड इन दोनों का मान भी दिया रहेगा, या इन दोनों का मान दिया रहेगा, या फिर आप ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण किसका हो रहा है ये देख लोगे, या अपचयन किसका हो रहा है ये देख लोगे, है ना। ये दो चीजें आप लोग रिएक्शन देखकर आपको देखने को मिलेगा। मैं न्यूमेरिकल कराऊंगा तो आपको समझ में आएगा ये चीजें, अभी तो आपको बस इतना समझ लो जो लिखना है। तब आपको इन समीकरण में हमेशा बार बार इन सभी चीजों का गुणा न करना पड़े, इसलिए डायरेक्ट एक फार्मूला हम लोग निकाल दिए हैं ताकि आपको काम करना आसानी हो, ताकि काम करना आसानी हो। अगर एग्जाम में न्यूमेरिकल में अगर आपको क्या दे रखा है, अगर न्यूमेरिकल में एनोड कैथोड दे रखा है तो आपको समीकरण को इस तरह से लिखना है। मान लो सेल, किसी सेल की बात हो रही है, E cell is equal to हो जाएगा ई नॉट सेल।
E naught cell plus E naught cell minus, ध्यान देना, E naught cell minus zero point zero five nine one है ना, zero five nine one upon N log log anode बटे कैथोड, क्या हो जाएगा, एनोड बटे कैथोड ना, ये आपका हो जाएगा लॉग एनोड बटे कैथोड, ये आपके सामने हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा। हम्म, ये वैल्यू आपका हो जाएगा। बात समझे, एनोड कैथोड का वैल्यू लेके निकाल सकते हो। कब, जब आपके एनोड कैथोड का वैल्यू दे रखा हो। इसी चीज को हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, है ना, एनोड पर ऑक्सीकरण होता है और इसी रिएक्शन को इस तरह से, मतलब शॉर्टकट, आपको जितना गुणा भाग ना करना पड़े डायरेक्ट लिखना होगा। शॉर्टकट इस तरह से भी लिख सकते हैं, E cell is equal to, E cell is equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N, ठीक है, है ना, लॉग। देखो एनोड बटे कैथोड जगह एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण होता है एनोड पे, अरे लोन वाला ठीक है ना, L O A N, anode पर क्या होता है यहाँ पे, हाँ एनोड पे क्या होता है, एनोड पर ऑक्सीकरण होता है, अपान अपचयन, जिसका अपचयन हो रहा है उसका वैल्यू लिख देना, तब पर भी आप क्वेश्चन कर लोगे। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ये फार्मूला मैंने दोनों बता दिया, प्रैक्टिस भी मैं करा दूंगा, टेंशन ना लेना, ठीक है। ये दोनों लिख लो। कब, कब के लिए, जब एनोड कैथोड का दिया हो या ऑक्सीकरण अपचयन दिया हो, ये दोनों दिया हो। अब कुछ लोगों को पूछना है सर एनोड क्या होता है, बाबू आप इस चैप्टर को जाके शुरू से पढ़ो तब आपको चीजें समझ में आएंगी। बीच क्लास के अंतिम, हाँ जीरो पॉइंट जीरो, हाँ जीरो पॉइंट क्या, हम्म, अरे सॉरी जीरो पॉइंट क्या एट टू वन, हाँ वही zero point eight two one value रखोगे, ठीक है। देखो ये जो वैल्यू होता है zero point zero eight two one भी होता है, ये भी वैल्यू होता है, ठीक है। और zero point eight three one four जो वैल्यू होता है, ये जो वो आर का वैल्यू होता है, ये गैस नियतांक का जो वैल्यू होता है जूल केल्विन प्रति मोल में होता है। ये जो वैल्यू होता है किसमें, जूल केल्विन। देखो इस आर का जो वैल्यू होता है R is equal to eight point three one four जो होता है जूल केल्विन प्रति मोल में होता है। बात समझ में आई है ना।
जो आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है कि आर का मान सर थ्री वन फोर होगा, आपने चैप्टर टू चैप्टर विलियन में बताया था कि आर का मान जीरो एट टू वन में होगा, तो भाई जब देखो एट टू वन में होता तो लीटर एटीएम प्रति मोल केल्विन था इसका मात्रक होता है, और इसका मात्रक जूल केल्विन प्रति मोल होता है, तो ये वाला होता है। सर जी ये मात्रक चेंज होने पर नहीं, जूल, ये थोड़ा सा मात्रक मैंने गलती किया, जूल केल्विन विन मोल होगा प्रति मोल है ये होगा। तो दोनों का मात्रक अलग अलग है। जैसे आप एक किलोग्राम में एक हजार ग्राम कहते हो, बस मात्रक चेंज होता है तब ना एक हजार ग्राम कहते हो, कहीं एक किलोग्राम लिखते हो और एक केजी को हम लोग एक हजार ग्राम में भी लिखते हैं, तो ये मात्रक चेंज होने पे लिखते हैं ना, वही बात है। हम्म ठीक है बाबू, इसे लिख लो अच्छे से, क्वेश्चन जब मैं कराऊंगा तो समझ में आ जाएगा ना, थोड़ा सा भी टेंशन मत लेना। जीरो पॉइंट फाइव वन ये सबका वैल्यू रखने के बाद गुणा भाग, देखो इस आर का वैल्यू एट थ्री वन फोर रखा, टी का वैल्यू दो सौ अट्ठानवे रखा, एफ का वैल्यू छियानवे हजार पांच सौ रखा, गुणा भाग करने के बाद ये वैल्यू आया। एन का वैल्यू तो रिएक्शन से लिखना है, एन यानी कोई रिएक्शन रहेगा तो इसमें जितना इलेक्ट्रॉन निकलेगा या जितना इलेक्ट्रॉन यूज किया जाएगा उससे एन का वैल्यू रखेंगे, तो ये वैल्यू आया। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, फालतू का टाइम नहीं पास करते हैं, है ना, जब क्वेश्चन करेंगे तो बाकी का समझ में आ जाएगा। देखो गिब्स ऊर्जा का एक फार्मूला होता है, उसे भी लिख लो सभी लोग। गिब्स ऊर्जा क्या होता है इससे नहीं मतलब, कभी कभी ऑब्जेक्टिव में गिब्स ऊर्जा का फार्मूला पूछ लेता है। ठीक है, गिब्स ऊर्जा नहीं, इसे सब चीजों पे मैं नहीं समय दे रहा हूं, ठीक है, और कहोगे तो मैं अलग से बता दूंगा। ठीक है, बात समझिए। गिब्स ऊर्जा डेल्टा जी से प्रदर्शित किया जाता है, delta G is equal to Gibbs ऊर्जा is equal to delta G is equal to formula होता है minus N F E naught cell, N F E naught cell, ये फार्मूला होता है गिब्स ऊर्जा। ये फार्मूला याद रखना सभी लोग, ये गिब्स ऊर्जा का फार्मूला ऑब्जेक्टिव में कभी कभी पूछता है और न्यूमेरिकल भी इससे बनता है यार, ऐसी बात नहीं न्यूमेरिकल नहीं बनता, न्यूमेरिकल भी इस पे बनता है, और समझ में आया, इससे न्यूमेरिकल भी बनता है ना। ये क्या है, है ना, डेल्टा जी क्या है, गिब्स ऊर्जा में क्या है परिवर्तन, डेल्टा जी क्या है, गिब्स ऊर्जा में परिवर्तन है। एफ क्या है, फैराडे है, फैराडे नियतांक है। और ई नॉट क्या है भाई बताओ, ई नॉट क्या है, मानक इलेक्ट्रोड विभव है, इलेक्ट्रोड विभव। और एन क्या है, इलेक्ट्रॉन की संख्या, हम्म, इलेक्ट्रॉन की संख्या है, हम्म, इलेक्ट्रॉन की संख्या है। बात समझ में आई क्या यहां तक सभी को?
एक तो गिब्स ऊर्जा का ये फार्मूला होता है, एक और फार्मूला होता है गिब्स ऊर्जा, एक और फार्मूला होता है गिब्स ऊर्जा का, ये भी ध्यान लेना। गिब्स ऊर्जा के ये देखो ये फार्मूला पूछा जाता है, एक और ये फार्मूला होता है जो कि आगे न्यूमेरिकल में कराऊंगा। गिब्स ऊर्जा क्या होता है ये कक्षा ग्यारह में आप लोगों ने पढ़ा होगा और कक्षा बारह में ज्यादा जरूरत नहीं है, है ना, कक्षा बारह में ज्यादा जरूरत नहीं है गिब्स ऊर्जा का, ठीक है। दूसरा फार्मूला गिब्स ऊर्जा का ये होता है, दूसरा फार्मूला गिब्स ऊर्जा का होता है ये कि delta, delta G R is equal to, delta G R is equal to क्या होता है फार्मूला, ध्यान देना, minus two point zero three three zero three R T, zero three zero three R T log C, R T log K C, ये फार्मूला होता है। दूसरा वाला फार्मूला ये होता है। बात समझ में आई क्या, बताओ ना। तो यहाँ पे दो तीन चीजें नियत रहती हैं, जैसे आर का वैल्यू, ये वैल्यू नियत रहता है, कितना रहता है आर का वैल्यू 8.314, ये नियत रहता है 8.314 जूल प्रति केल्विन मोल, ये नियत रहता है। और टी का वैल्यू 25 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर दो सौ अट्ठानवे केल्विन, दोनों एक ही चीज है भाई, ये 25 डिग्री सेंटीग्रेड है और ये केल्विन में है, दोनों एक ही चीज है, ये नियत रहता है। और लॉग सी के का, के सी का वैल्यू क्या है, के सी होता है साम्य स्थिरांक, के सी का वैल्यू मतलब साम्य स्थिरांक, है ना, नोट कर लो। एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि डेनियल सेल के लिए नर्न्स्ट समीकरण लिखिए, किसके लिए, डेनियल, डेनियल सेल के लिए नर्न्स्ट समीकरण लिखिए, नर्न्स्ट समीकरण लिखिए। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। डेनियल सेल का पहले आपको समीकरण होना चाहिए, ये पता होना चाहिए ना, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो डेनियल सेल के लिए जो अभिक्रिया का समीकरण था ये इस तरह था, Z N plus C U two plus gives out Z N two plus plus C U था, ये अपक्रिया का समीकरण था। इसमें आपको पता होना चाहिए कि इसका होता है क्या, ऑक्सीकरण होता है, ऑक्सीकरण होता है। और ऑक्सीकरण कहां पे होता है, एनोड पर होता है।
और इसका होता है अपचयन। क्या होता है यहाँ पे? अपचयन होता है। अपचयन कहाँ होता है? कैथोड पे, कैथोड पे होता है ना। इसका क्या होता है? अपचयन। और आपको मैंने देखो अभी तो मैं डेनियल सेल के लिए बता दिया, कभी कभी क्या होता है इन सभी का वैल्यू दिया होता है, ऑक्सीकारक विभव ई नाट का वैल्यू दे रखा होता है, इसका वैल्यू दे रखा होता है, लेकिन ये नहीं दिया है। ये सिंपल क्वेश्चन मैंने लेकर आया जो कि बहुत बार पूछा गया एग्जाम में कि डेनियल सेल का नर्न्स्ट समीकरण लिखे, तो आपको ये वाले समीकरण में या एनोड या कैथोड के यहाँ वैल्यू रखकर आपको लिख देनी होगी। बहुत आसानी से लिख सकते हो। कैसे लिखोगे बताओ? आपको देखो पहले एन का वैल्यू कितना है, तो एन का वैल्यू देखो यहाँ पे एन है, टू है, टू है एन का वैल्यू, तो एन का वैल्यू क्या है यहाँ पे? टू है। तो समीकरण मैंने क्या बताया था आपको, E cell, E cell is equal to E naught, E cell is equal to E naught cell minus E naught cell minus zero point five nine one upon two, zero point five nine one upon two log, क्या लिखेंगे बताओ, लॉग बताओ, ऑक्सीकरण वाला या एनोड वाला ऊपर लिखेंगे तो ऑक्सीकरण या एनोड वाला क्या है, Z N two plus upon, upon, और ये अपचयन वाला नीचे लिखेंगे सी you two plus, ये नीचे लिखेंगे। इस तरीके से आपका डेनियल सेल का एक समीकरण बन जाएगा। ये नर्न्स्ट समीकरण हो गया डेनियल सेल का। तो इस तरह से आपको आसानी से लिखने आना चाहिए, लिख लोगे आप सभी, हम्म, है ना, ये लिख लोगे। बात समझ में आई क्या सभी को? इस तरीके से आप लोग लिख लोगे। देखो दो तीन नोट पॉइंट लिख लेना कि साम्यावस्था पे, साम्यावस्था पर, साम्यावस्था पर क्या होता है, ई not cell तथा, अ, डेल्टा जी आर का मान जो होता है कितना होता है, शून्य होता है। इतना याद रखना, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कभी-कभी एग्जाम में, शून्य होता है साम्यावस्था पे। हम्म, हम्म, जी या फिर से बताओ, क्या जी बताना, इसमें क्या फिर से बताना, जी का मान शून्य होता है, ठीक है।
देखो एक चीज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान देना। आ, कभी भी क्वेश्चंस में, हालांकि इसके क्वेश्चंस आप लोगों को बहुत कम देखने को मिलेंगे, मैं फिर भी बता देता हूं। ई सेल नॉट, इसका वैल्यू है ना डेल्टा आर जी या फिर डेल्टा आर जी नॉट, ठीक है, इसका वैल्यू, ठीक है। सेल अपक्रिया की प्रकृति कैसा होगा, प्रकृति कैसा, ध्यान देना, इधर ध्यान देना। अगर इसका वैल्यू कहीं क्वेश्चन में प्लस दिया हुआ है, है ना, क्वेश्चन में कराऊंगा आगे, टेंशन मत लेना, है ना, ये प्लस दिया है, किसका, ई नॉट सेल का वैल्यू प्लस दिया है और डेल्टा जी का वैल्यू माइनस दिया है, ठीक है, तब अपक्रिया संभव होगी, संभव होगी और यह अपक्रिया स्वतः होगी, अपने आप होगी, ठीक है। अगर इसका वैल्यू माइनस दिया है, इसका वैल्यू प्लस दिया है, तब यह अपक्रिया है ना असंभव होगी, असंभव होगी, असंभव होगी, ठीक है, है ना, असंभव होगी। और अगर दोनों का वैल्यू जीरो दिया होगा तो ये साम्य अवस्था में होता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, यहां से बहुत कम पूछा जाता है, साम्य अवस्था में होगा, ये बहुत कम पूछा जाता है, बहुत कम नाम मात्र का क्वेश्चन है ना, ठीक है। एक बात ध्यान दीजिए, मैं दो तीन चीजें आज बताया आपको, मतलब अभी बताया, इन तीनों चीजों को मैं एक बार रिवाइज करा देना चाहता हूं। नर्न्स्ट समीकरण जो कि आपके एग्जाम में एक नंबर या दो नंबर परिभाषा में पूछा जाता है, तो आपको इतना ही लिखना है, इससे ज्यादा नहीं लिखना है। नर्न्स्ट समीकरण में क्या लिखना है सर, क्या लिखना है, नर्न्स्ट समीकरण के अनुसार ताप टेम्परेचर, ताप धातु का विभव ई तथा मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नाट के मध्य धातु का आयन जो यम प्लस है की सांद्रता के मध्य हम लोग संबंध बताते हैं। संबंध क्या होता है, E is equal to E naught two point three zero three R T upon N F होता है। इसको log one upon N plus भी कहते हैं, ठीक है। यहां पे अगर देखा जाए ई क्या है, सेल का विभव है, ई नॉट क्या है, है ना, मानक विभव है, आर क्या है, गैस नियतांक है, टी टाप है, एन प्रयुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ये मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पे एन प्लस के रूप में लिया जाता है। एन का मान कैसे निकाला जाता है, इलेक्ट्रॉनों की प्रयुक्त संख्या के हिसाब से निकाला जाता है। आर का वैल्यू मैंने डिस्कस किया और टी और एन एफ का वैल्यू, ये सब वैल्यू रख के सॉल्व करोगे तो ये दो समीकरण आते हैं जो कि आपको आगे क्वेश्चंस करने में हेल्प करेंगे, है ना। इसके बाद मैंने गिब्स ऊर्जा का दो दो फार्मूले आपको बता दिए, ठीक है। देखो मैं इसके डीप में नहीं गया क्योंकि चीजें डीप में जाने पे लेंदी होने लगेंगी, है ना, लेंदी होने लगेंगी, गड़बड़ होने लगेंगी, गलत दिशा में जाने लगेंगी, ठीक है। आपको समझ में वैसे भी कम आ रहा है, मुझे पता है टॉपिक कौन सा समझ में आता है कौन सा नहीं आता। इसका केवल आपको फार्मूला अभी याद रखना है। मैं क्वेश्चंस के लिए अलग से लेक्चर लेकर आऊंगा तो वहां पे आपको इसका और सारी चीजें बता के क्वेश्चंस कराऊंगा, ठीक है, है ना। बस इतना याद रखना। और ये फाइनल दूसरा वाला फार्मूला इसको याद रखना है। लास्ट में मैंने बताया कि डेनियल सेल का नर्स समीकरण कैसे लिखा जाता है, हालांकि इसी तरीके से समीकरण आपको, आपको लिखना भी है, ये भी मैंने आपको बताया। इसके बाद हम लोग ये बताया कि किसी भी साम्यावस्था में ई नॉट सेल और जी नॉट का मान शून्य होता है, या फिर हमने तीन चीज बता दिया, अगर इसका वैल्यू प्लस रहेगा तो क्या मान होगा, जैसे ई नॉट सेल का वैल्यू प्लस है, ई नॉट सेल का वैल्यू प्लस है, ई नॉट सेल का वैल्यू प्लस है और जे डेल्टा आर जी का वैल्यू माइनस है, तो ये सब संभव होगा रिएक्शन, यानी डेल्टा जी आर का वैल्यू माइनस होता है रिएक्शन संभव होता है और स्वतः होता है, और इन दोनों का वैल्यू इसका माइनस इसका प्लस होता है स्वतः, और दोनों जीरो हो जाएगा, साम्यावस्था में होता है। ऐसा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछता है, लेकिन इधर से क्वेश्चन बहुत कम पूछता है। अब जो मैं पढ़ाऊंगा उससे क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाएगा विद्युत रासायनिक श्रेणी, ठीक है। तो अब हम लोग विद्युत रासायनिक श्रेणी पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक विद्युत रासायनिक श्रेणी से, ठीक है। ये विद्युत रासायनिक श्रेणी मतलब इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो होता है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं आपको दिखा देना चाहता हूं, ये सारे क्वेश्चन इस टाइप के पूछे जाते हैं, है ना। यहां से देखना, इस टाइप के क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं, और ये जान है इस चैप्टर का, है ना। ऑब्जेक्टिव के अलावा ये चैप्टर सब्जेक्टिव में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और ये क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं, बस एक बार समझने की कोशिश करना है, एक बार चीजें समझ में आ जाएंगी तो सब चीजें आसान हो जाएंगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि विद्युत रासायनिक श्रेणी होता क्या है। देखो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे टाइप करवा दिया है, एक शब्द में इसका डिफिनेशन है, जब तत्वों की मानक इलेक्ट्रोड विभव के बढ़ते क्रम में रखने पर जो प्राप्त श्रेणी को हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं। परिभाषा समझ में आया? क्या करते हैं, मानक, मानक इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड विभव का बढ़ता क्रम, विभव का बढ़ता क्रम, बढ़ता क्रम में करने पर जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं। इन सभी चीजें आपके सामने देखो, ये श्रेणी दिया हुआ है। इसमें सबसे पहला तत्व जो है, सबसे पहला तत्व जो है फ्लोरीन है, एफ टू फ्लोरीन है, ठीक है, है ना। यहाँ पे ये फ्लोरीन है, आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, जिसका मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है, 2.87। और लास्ट तत्व अगर देखोगे तो यहाँ पे इसको छोटा करना चाहता हूं थोड़ा सा, लास्ट तत्व तो देखोगे यहाँ पे, ध्यान देना सभी लोग, बहुत ही आसान है, एकदम एक बार में समझ में आएगा, बस एक बार फोकस करना है। लास्ट तत्व तो देखोगे तो हो सकता है आपको दिखाई नहीं दे रहा हो, यहाँ पे लिथियम है जिसका वैल्यू कितना माइनस थ्री पॉइंट जीरो फाइव है, ठीक है। लास्ट तत्व तो क्या है यहाँ पे, लिथियम। लास्ट तत्व तो क्या है, लिथियम है, जिसका वैल्यू कितना है, माइनस थ्री पॉइंट जीरो फाइव है, मानक इलेक्ट्रोड विभव है ना, मानक इलेक्ट्रोड विभव का ये minus zero point three three point zero five है। इसका वैल्यू सबसे अधिक है और इसका वैल्यू क्या है, कम है। अब ये क्या हो गया, मानक इलेक्ट्रोड विभव का एक तरह से क्रम है आपके सामने। देखो यहां पे मैं परिभाषा में लिख दिया हूं बढ़ता क्रम, तो बढ़ते क्रम से मतलब नहीं है, आपको मेन पॉइंट ये समझना है कि एक क्रम हमें बनाना है मानक इलेक्ट्रोड विभव का, जिसका सबसे अधिक उसको ऊपर लिख दें या जिसका सबसे कम है उसको ऊपर लिख दें, बाकी धीरे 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 नीचे वाले को लिखते जाएं। तो जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी। एक बार फिर से हम लोग डिफिनेशन पे जाएंगे। डिफिनेशन क्या है, जब तत्वों की मानक इलेक्ट्रोड विभव के बढ़ते क्रम में रखने पे जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं बाबू, विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं। बात समझ में आया? एक बार जरा कमेंट बॉक्स में डिफिनेशन कमेंट कर सकते हो क्या? एक एक चीज समझ में आएगा, बस ध्यान इधर देना, मैं शुरुआत में स्लो चल रहा हूं ना, शुरुआत में स्लो चल रहा हूं। तो डिफिनेशन क्या है, जब तत्वों के मानक इलेक्ट्रोड विभव के बढ़ते क्रम में रखने पर जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं, ठीक है। और ये आपके सामने विद्युत रासायनिक श्रेणी है भी। इसमें देखिए सबसे पहला तत्व क्या है जिसका इलेक्ट्रोड विभव है two point eight seven fluorine, और लास्ट तत्व है क्लोरीन लिथियम जिसका इलेक्ट्रोड विभव माइनस थ्री पॉइंट जीरो फाइव क्या है, माइनस थ्री पॉइंट क्या है जीरो फाइव है, है ना, ठीक है। तो ये आपके सामने क्या होगा, एक इलेक्ट्रो एक एक तरह से इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज हो गया या फिर विद्युत रासायनिक श्रेणी हो गया, ठीक है। इन सभी चीजों को समझकर देखो, इन सभी चीजों को समझकर, ये सभी चीजों को समझकर हम लोग ऐसे क्वेश्चंस को करने वाले हैं, है ना, बहुत आसानी से ऐसे क्वेश्चंस को करने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चंस होंगे, लेकिन हाँ, इन सभी चीजों को समझाने से पहले आपको हम कुछ पॉइंट बताना चाहते हैं जो कि आपको जानना ही चाहिए। हालांकि ये बचपन में आप लोगों ने पढ़ लिया है। मानक इलेक्ट्रोड विभव।
विभव क्या होता है, इसको हमने पहले बता दिया। इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है, एस ई पी लिखा जाता है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और इसका जो मान होता है ये बराबर होता है मानक, किसके बराबर होता है, मानक अपचयन विभव के, अपचयन विभव के बराबर। यानी इसका मान जो होता है मानक अपचयन विभव मतलब एस ई एस आर पी के बराबर होता है। ये बात आप लोग जानते होंगे, ये बात आप लोग जानते होंगे, ये मैंने बताया था पीछे, मानक अपचयन विभव के बराबर होगा और यही मान बराबर होगा अगर माइनस लगा दी, माइनस मानक ऑक्सीकरण विभव के, यही मान मानक ऑक्सीकरण विभव के बराबर होगा, यानी माइनस एस ओ पी के बराबर होगा। ये चीज आपको मैंने पहले बता रखा है। जिसका वैल्यू मानक अपचयन विभव अधिक होता है तो उसका अपचयन ज्यादा होता है, उसका क्या होता है, अपचयन होता है, अपचयन होता है। ये भी बात आपको मैंने पहले बता दिया था, ये पॉइंट आपको याद रखना। इसका अपचयन क्षमता अधिक होता है जिसका अपचयन विभव ज्यादा होता है, मतलब ज्यादा अपचयन विभव ज्यादा अपचयन क्षमता, ज्यादा अगर अपचयन विभव होगा तो ज्यादा ही आपका क्या होगा, अपचयन होगा, अपचयन क्या होगा, ज्यादा है ना। अब मानक ऑक्सीकरण विभव अगर ज्यादा होगा, ये इसका वैल्यू ज्यादा होगा तो ऑक्सीकरण ज्यादा होगा। ये सब पॉइंट जानना चाहिए आपको, बात समझ में आ रही है क्या? ये सब पॉइंट आपको जानना चाहिए। जिसका अपचयन विभव ज्यादा होगा उसका अपचयन ज्यादा होगा, जिसका ऑक्सीकरण विभव ज्यादा होगा उसका ऑक्सीकरण ज्यादा होगा, और जिसका अपचयन विभव ज्यादा होगा उसका ऑक्सीकरण कम होगा। ये पॉइंट तो उल्टा चलता है भाई, जिसका ऑक्सी भाई जो पढ़ने में तेज होता है वो चोरी चोरी थोड़ी नहीं करता है, चोरी नहीं करता है, नहीं कोई गलत काम करता है, जो पढ़ने में तेज होता है, है ना। वही बात, जिसका अपचयन ज्यादा होगा उसका ऑक्सीकरण कम होगा, ऑक्सीकरण क्या होगा, कम होगा। ये पॉइंट जान लेना, ये सब जरूरी है आपके लिए। और जिसका ऑक्सीकरण ज्यादा होगा उसका अपचयन कम होगा, अपचयन कम होगा। अब देखो पॉइंट पर आते हैं। आपके सामने दो तत्व है जो कि महत्वपूर्ण है, जो कि मुझे बताना है। फ्लोरीन एफ टू, जिसका मानक अपचयन विभव, मानक अपचयन विभव कितना है, 2.87 है। मानक अपचयन विभव, अपचयन विभव कितना है, 2.87 है। ज्यादा है, ज्यादा है, ये क्या है, ज्यादा है। ये क्या मानक अपचयन विभव क्या भाई, ज्यादा है। ज्यादा मानक अपचयन विभव मतलब इसका अपचयन अधिक होगा, अपचयन क्या होगा, अधिक, मतलब है इसका ऑक्सीकरण कम होगा। ये सब बात समझ में आ रही है ना, जिसका अपचयन अधिक होगा उसका ऑक्सीकरण अधिक हो, कम होगा, ऑक्सीकरण क्या होगा, कम। इसी तरह से हमको पूरे क्वेश्चन में करना है, पूरे क्वेश्चन में करना है। जिसका मानक इलेक्ट्रोड विभव अधिक होगा उसका अपचयन अधिक होगा, लेकिन ऑक्सीकरण कम होगा। ये पूरे क्वेश्चन में हमको ये दिमाग में रखना है, तभी क्वेश्चन कर पाओगे, ठीक है। इसी तरह से अगर बात करें किसकी बात करें, अगर किसी तरह से बात करें लिथियम की, तो लिथियम की कहानी में क्या चलता है, लिथियम की कहानी में यह चलता है, इसका मानक इलेक्ट्रोड विभव है माइनस थ्री पॉइंट जीरो फाइव, कम है, कम है मानक इलेक्ट्रोड विभव, है ना, इलेक्ट्रोड विभव। तो इसका क्या होगा भाई, इसका अपचयन भी कम होगा, अपचयन भी कम होगा। जब अपचयन कम होगा तो ऑक्सीकरण क्या होगा भाई, ऑक्सीकरण क्या होगा भाई, ऑक्सीकरण क्या होगा, ऑक्सीकरण क्या होगा, ज्यादा होगा, है ना, ज्यादा होगा, है ना। अपचयन कम होगा तो ऑक्सीकरण ज्यादा होगा। ये सभी कंसेप्ट आपको यहाँ पे बताया, है ना, ये सभी कंसेप्ट आपको बताया। अब हम आते हैं ये तत्वों पर। देखो यहाँ पे लिथियम है तत्व, ये जो तत्व मैंने दिया है ना, यही तत्व आपको याद रखने हैं, और याद रखने का मैं ट्रिक दूंगा, ऐसी बात नहीं कि आप अपने से याद कर लोगे, यही तत्व आपको याद रखने तभी आपके क्वेश्चन बनेंगे, है ना। देखो यहाँ पर एयू है, एयू को गोल्ड कहा जाता है, सोना, इसे क्या कहा जाता है, सोना कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, लिथियम कहा जाता है, ना। लिथियम का जो होता है, है ना, इसका मानक, इसका जो है कितना वैल्यू होता है, माइनस थ्री पॉइंट जीरो फाइव, इसका मानक अपचयन विभव का, मानक अपचयन विभव या मानक इलेक्ट्रोड विभव का, मानक, मानक इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव का मान कम होगा। क्या है, कम है, कम है। इलेक्ट-, मानक इलेक्ट्रोड विभव का कम है और इसका मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होगा, अधिक होगा। मतलब ये ऐसा श्रेणी कि इससे ऐसे ऐसे बढ़ता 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 आएगा, इसका सबसे अधिक होगा। क्या, मानक इलेक्ट्रोड विभव, विभव अधिक होगा, ठीक है, उसका मानक इलेक्ट्रोड विभव कम होगा, इसका अधिक होगा। ये बात आपको याद होना चाहिए, ऐसा श्रेणी है। मैं इस, इन तत्वों को इसलिए दिया हूं कि ये है जो आपके एग्जाम में बार-बार इतना याद हो जाएगा तो काम हो जाएगा, ये पूछा जाता है। और लेकिन याद भी करने की जरूरत नहीं है, चार छह दस क्वेश्चन करोगे प्रैक्टिस हो जाएगी आपको, अपने आप ट्रिक याद हो जाएगा, थोड़ा सा ध्यान दोगे तब। चलिए इन सभी चीजों को याद कर लिया जाता है। याद करने का ये ट्रिक मैंने आपको एक पेज पे कर दिया है, याद कर सकते हो, मेरे साथ साथ बोलना। लिथियम का मतलब लेकर पो का पोपट, देखो है ना, है ना? हाँ देखो बहुत बढ़िया कमेंट आ रहा है कि इसका मानक इलेक्ट्रोड विभव अधिक होगा, मतलब ऑक्सीकरण कम होगा। बहुत बढ़िया है, जिसके दिमाग में इतना बात अपने आप आ जा रही वो सब क्वेश्चन करने वाला है आगे चल, ठीक है। अभी हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो इन सभी चीजों को और अच्छे से करेंगे, ठीक है। ध्यान देना यहाँ पे याद करने का ट्रिक, लिथियम को हमने किया लेकर पोटेशियम मतलब पोपट, पोपट मतलब पहले गाड़ी चलती थी एक पोपट, है ना, पोपो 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 करके चलती थी, अब काम खत्म हो गया। पहले से इसमें इसमें ना टीवीएस एक्सएल हंड्रेड आती गाड़ी जिसमें स्लेटर पे हूं करके भागता है ना, ऐसा ही होता है ना, ऐसा ही होता है, है ना, ऐसा ही होता है। तो उसी तरह से पहले गाड़ी चलती थी पोपट ना, तो लेकर पोपट बाहर सड़क, मतलब बात होती थी पोपट कोई लिया है और बगल में कोई फोर व्हीलर वाला एसयूवी से जा रहा है, स्कॉर्पियो से या फिर समझ लो फॉर्च्यूनर से जा रहा है, नेताजी वाली गाड़ी से, मर्सिडीज से जा रहा है, तो कहा भाई लेकर पोपट तुम बाहर सड़क, काना मजेदार आलू, है ना, काना मजेदार आलू, काना मजेदार आलू को याद कर सकते हो कि बगल में कोई मजेदार आलू दम बना रहा है भाई, कोई करा काला मजेदार आलू, और ये कह रहा है मंजन करके आया हूं, ठीक है, काना मजेदार आलू, मुझे खाना है, क्या खाना है, ये काना को समझो खाना है, क्या खाना है भाई, मज, खाना है मजेदार आलू, मजेदार आलू मतलब आलू दम, खाना है मजेदार आलू दम, मंजन करके फिर जल से धो ले, मतलब मंजन करके मैं आया हूं, मुंह जल से धोल कर धोकर आया हूं, पहले मंजन किया फिर मुंह मन से जल से धोकर आया हूं, और सीढ़ी, यहां तक एक कहानी हो गई एसटीओ तक। मतलब भाई कहानी फिर से समझना, यहाँ पे क्या चल रहा है, कोई लेकर एक पोपट वाली गाड़ी है, है ना, पोपट वाली गाड़ी है लेके चल रहा है, ठीक है, तो बगल से कोई बड़ा गाड़ी लेकर आता है, कहता बाहर सड़क, है ना, मुझे खाना है, क्या खाना है, मजेदार आलू दम, अभी मंजन करके फिर मुंह धोकर, जल से मुंह धोकर आया हूं। हाँ पोपाट, पोपट, है ना, अरे राजदूत की बात नहीं कर रहा, राजदूत तो ढकता ढकता वो तो राजपूतों वाली गाड़ी होती है, है ना, राजदूत की बात नहीं कर रहा हूं। कहानी यहां तक एक कहानी थी कि लेकर पोपट गाड़ी तो बाहर सड़क, खाना है मुझे मजेदार आलू, मंजन करके फिर हाथ धोकर आया हूं, पहले मुझे खाना है, है ना, पहली बात ना, यहां तक तो कहानी क्लियर है। यहां से कहानी नया आती है। अब यहाँ के नए नए नौ युवकों की बात हो रही है। नौ युवकों की बात होने का मतलब यह है, जैसे आप लोग, आप लोग क्या सीडी वाली कभी, अच्छा एक चीज जानते हो, पुराने समय में एक सीडी आती थी ना, एक ऐसे दबा के बाहर निकलता तो सीडी रख देते थे, अंदर जाके खूब सन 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 नाचती थी, तो देखते थे। सीडी देखे हो पुराने समय वाली सीडी? अरे सीडी आती थी कि नहीं आती थी भाई?
पुराने समय में सीडी आती थी एक ना, कंप्यूटर सिस्टम में लगाने पर वो नाचती थी, है ना, है ना। पुराने समय में सीडी आती थी, है ना, लेकिन पुराने समय में सब लोग सीडी क्या करते थे, सुनते थे, लेकिन आज के जमाने में सीडी कोई भी नहीं सुनेगा। सीडी इस समय कोई भी नहीं सुनेगा आज के जमाने में। पबजी है भाई, पबजी है, इसलिए आज के जमाने में कोई सीडी नहीं सुनेगा। आज के जमाने में सब पबजी खेल लेंगे, है ना, पबजी है, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोजन तक हो जाएगा। दूसरी कहानी हाइड्रोजन तक हो गया कि पुराने जमाने में सीडी सब लोग सुनते थे, आज के जमाने में सीडी कोई नहीं सुनेगा क्योंकि पबजी है, पबजी है इसलिए सीडी कोई नहीं सुनेगा। नोट करने के चक्कर मत पड़ो, पहले समझने के चक्कर पड़ो ना, है ना। कैसे टका जाता था, तो आज सीडी कोई नहीं सुनेगा क्योंकि पबजी आ गया है, ठीक है। अब देखो यहां तक कहानी दूसरी कंप्लीट। अब देखो, अब भाई कुछ थोड़ा सा रोमांटिक सीन की बातें कर लेते हैं, है ना। रोमांटिक सीन में क्या है, क्यों आई हो चांदी से पिटकर ब्रो से कल सोने से फ्लर्ट किया था। भाई कोई है लड़की, है ना, मुंह नीचे किए के आके बैठी है, भाई कोई पूछेगा भाई क्यों आई हो, किससे, चांदी से पिट कर। भाई चांदी मजा लिया है पिट कर, है ना, चांदी से पिट कर। ब्रो से मतलब बड़े भाई से कल सोने से फ्लर्ट किया था। फ्लर्ट करने का मतलब तुम लोग समझते हो है ना, फ्लर्ट करने का मतलब समझते हो, ठीक है, फ्लर्ट किया था, है ना। यहां तक आपका ये याद हो जाए, लेकिन ये याद करके आप कुछ नहीं कर सकते, बस आपको समझना होगा कि ये पब, ये कहानी याद रहेगा उतना तो आपको क्लियर हो जाएगा। जब तक आप लोग प्रैक्टिस नहीं करोगे तब, जब तक आप लोग प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको कुछ नहीं होना। आगे हम लोग प्रैक्टिस करने जा रहे हैं, उसके बाद आपको चीजें अपने आप क्लियर होती जाएंगी, ठीक है। कहानी भी याद हो जाएगा, ये भी याद हो जाएगा। देखिए विद्युत रासायनिक श्रेणी का अनुप्रयोग अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। पहला क्या, अपचायक क्षमता निकालने में। देखिए अपचायक क्षमता का मतलब होता है जहां पे भी, मैं एक चीज आपको ट्रिक बता देता हूं, कभी गलत नहीं होगा। जहां पे भी अप अपचायक क्षमता दिया पूछा हो तो अपचायक क्षमता का मतलब समझा करो ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण आपसे पूछ रहा, ऑक्सीकरण पूछा, उल्टा एकदम चलता है। अगर आप ऑक्सीकारक क्षमता पूछे, ऑक्सीकारक क्षमता पूछे, ऑक्सीकारक क्षमता पूछे तो क्या करना है आपको, अपचयन क्षमता। अपचयन समझना कि आपसे अपचयन पूछ रहा है, उल्टा अपचयन पूछ, समझना कि आपसे क्या पूछ रहा है, अपचयन पूछ रहा है। बात समझना। फ्लट की, फ्लट क्या होता है सिखाऊं, फ्लट क्या होता है, फ्लट करने नहीं आता है तुम लोगों को। हाँ है ना। अगर आपसे ऑक्सीकारक अपचायक क्षमता पूछे समझना आपसे ऑक्सीकरण पूछ रहा है, ऑक्सीकारक क्षमता पूछे समझना आपको अपचयन पूछ रहा है, एकदम जस्ट उल्टा कर देना जब कभी आपसे पूछे। अब ऑक्सीकारक का मतलब या अपचायक का मतलब क्या होता है ये समझ लो, आपको क्लियर हो जाएगा। अपचायक का मतलब यह होता है कि अच्छा से अच्छा अपचयन कराने वाला, मतलब जो दूसरे का अपचयन करा रहा है, मतलब दूसरे का ऑक्सीकरण होगा तभी तो दूसरे का अपचयन कराएगा, इसका ऑक्सीकरण होगा तभी तो दूसरे का अपचयन कराएगा। बात समझना। अगर मैं आपको सिंपल सी चीज आपको समझाना चाहता हूं, अपचायक क्षमता मतलब मेरे पास अगर अपचायक क्षमता होगा इसका मतलब आपका मैं अपचयन कराऊंगा। भाई साहब अगर मैं दलाल हूं, है ना, एक तरह से, भाई साहब अगर मुझे आएगा तभी तो आपको समझाऊंगा, बात वही समझना। अगर मेरे को अपचायक क्षमता है मेरे पास, अपचायक क्षमता का मतलब मैं, मैं आपको क्या कराऊंगा, अपचयन कराऊंगा, इसका मतलब मैं खुद का ऑक्सीकरण कराऊंगा। भाई मेरा ऑक्सीकरण होगा तभी तो आपका अपचयन होगा, रिएक्शन में तभी तो होता है। कोई reaction A plus B gives out C plus D होता है, मान लो ये रिएक्शन कोई होता है। अगर आपसे मैं कहूं कि ये है अपचायक, अपचायक, अपचायक है, ये है अपचायक, इसका मतलब कि ए जो है इस बी को पकड़कर इसका क्या करा रहा है, अपचयन करा रहा है। बात समझना, अपचयन करा रहा है, अपचयन करा रहा है। ए जो है बी का पकड़कर बी का अपचयन करा रहा है, मतलब ए का क्या हो रहा है, मतलब ए का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। ए का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। ए का क्या होता है, ऑक्सीकरण हो रहा है, मतलब ए का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। बात समझे, मतलब ए का ऑक्सीकरण हो रहा है तभी तो बी का अपचयन होगा। ए अपचायक है मतलब ए अपना ऑक्सीकरण नहीं, अपचयन नहीं करा, अगले वाले का अपचयन करा रहा है। जिससे आप कभी 18 साल के ऊपर हो जाओगे तो डीएल बनवाने जाओगे तो दलाल होते हैं आरटीओ ऑफिस के सामने, वो आपका डीएल बनाते हैं, अपना खुद का डीएल नहीं बनाते, उनके पास खुद का डीएल होता है, है ना, ठीक है, उनका खुद का डीएल होता है। बात समझे? हाँ, हाँ? बात समझे कि नहीं समझे? हाँ, तो इसका मतलब अपचायक का क्षमता का मतलब खुद का ऑक्सीकरण करा रहा है, इसी तरह ऑक्सीकारक क्षमता का मतलब खुद का अपचयन करा रहा है। आपको इतना ही समझना, ठीक है, आपको इतना ही समझना, ये सब चीजें मत समझना, ठीक है, क्योंकि अगर ये सब चीजें चक्कर पड़ोगे जो समझना वो नहीं समझ पाओगे। मेरे पॉइंट पर आना बस, अपचायक क्षमता का मतलब ऑक्सीकरण, ऑक्सीकारक क्षमता का मतलब अपचयन। कुछ टाइम बाद आपको सभी चीजें समझ, ठीक है ना। चलो यहां पर आते हैं पॉइंट। आपके सामने चार तत्व एबीसीडी दिया है, इनका इलेक्ट्रोड विभव दिया हुआ है। आपसे यह पूछ रहा है कि इसमें सब अपचायक क्षमता का बढ़ता हुआ क्रम लिखिए, यह आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है।
ना, ना, ठीक है। अभी आप समझ लो कि अपचायक क्षमता का मतलब ऑक्सीकरण पूछना और ऑक्सीकरण क्षमता का मतलब अपचायक, अपचयन समझना। अपचायक क्षमता देखना हो आपसे तो देख लेना कि जिसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम होगा, कम होगा, ठीक है, उसका अपचायक क्षमता ज्यादा होगा, है ना। वही तो आप लोग कर रहे थे ना भाई, यहाँ पे हम लोग वही तो लिखे थे, जिसका मानक इलेक्ट्रोड विभव यानी जिसका ऑक्सीकरण ज्यादा किसका होता है भाई, जिसका अपचयन भाई, जिसका क्या, जिस ऑक्सीकरण ज्यादा किसका होता है, जिसका अपचयन कम होता है, उसी की तो ऑक्सीकरण होगा। वही तो बात मैं कर रहा हूं। यहां पे देखो आपको ये क्या बताया गया है, बात समझना सभी लोग। अप अपचायक, अपचायक क्षमता ये प्रोपोर्शनल होता है किसके, इलेक्ट्रोड विभव के, इलेक्ट्रोड विभव की यूनिवर्सल प्रोपोर्शनल, मतलब जिसका अपचायक क्षमता जितना अधिक होगा उसका इलेक्ट्रोड विभव उतना ही कम होगा, है ना। जिसका इलेक्ट्रोड विभव उतना कम होगा, मतलब उल्टा चलता है भाई, है ना, है ना? यहां पे समझ लेना, चार मेरे पास है, यहाँ पे चार तत्व है आपके सामने ए बी सी डी करके, ठीक है। इलेक्ट्रोड विभव का मान यहाँ पे दिया हुआ है ना, इलेक्ट्रोड विभव का मान दिया हुआ है, और आपसे पूछा कि अपचायक क्षमता का बढ़ता हुआ क्रम लिखिए, मतलब यहाँ पे अपचायक क्षमता का बढ़ता हुआ क्रम लिखना है। सबसे कम आप, अपचायक क्षमता किसका होगा भाई बताओ, हम्म, ऑक्सीकरण निकालना है, हाँ बताओ भाई, सबसे ज्यादा अपचायक क्षमता किसका होगा। आपको सीधी सी देखना है यहाँ पे कि किसका सबसे कम ऑक्सीकरण इलेक्ट्रोड विभव है, उसी का ज्यादा अपचायक क्षमता हो, है ना। तो सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव किसका भाई, देखो यहाँ पे, देखो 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 किसका है, देखो बताओ भाई किसका है। देखो सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव किसका है, सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव की बात करें तो माइनस तीन है सबसे कम, यानी सबसे कम डी वाले का है, है ना। इसका सबसे अधिक इलेक्ट्रोड अपचायक क्षमता होगा, इसका माइनस थ्री पॉइंट जीरो है सबसे कम, है ना। इसके बाद किसका है, माइनस ये ए वाले का, है ना, माइनस टू पॉइंट जीरो वाले का। उससे कम किसका है भाई, माइनस ये बी, बी वाले का कितना है, माइनस वन पॉइंट सेवन है। और उससे सबसे कम किसका है, सबसे अधिक किसका है, सबसे अधिक किसका है बताओ, बताओ भाई, डी वाले का, सी वाले का कितना है, जीरो पॉइंट सेवन सिक्स।
बात समझ में आई क्या? कर लोगे ऐसा क्वेश्चन की नहीं? अरे माइनस तीन सबसे कम होगा भाई, माइनस में जितना अधिक होता है वही कम होता है। और अपचायक क्षमता का बढ़ता हुआ क्रम लिखना है तो ये बढ़ता क्रम है, सबसे कम सी, उससे अधिक, उससे अधिक, उससे सबसे अधिक डी। यानी कि अपचायक क्षमता अगर पूछेगा तो जिसका इलेक्ट्रोड विभव कम होगा उसका अपचायक क्षमता सबसे अधिक होगा, है ना, है ना। क्लियर है यहां तक? ऐसा कर लोगे? हम्म, मतलब ये क्रम आपको समझ में आया कैसे निकाला मैंने? मैंने यहां पे लिखा था कि अपचायक क्षमता जो होता है, अपचायक क्षमता अगर पूछेगा तो यूनिवर्सली परफॉर्म होता है वन अपान इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव, यानी जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना कम होगा उसका अपचायक क्षमता उतना अधिक होगा। जैसे माइनस तीन वोल्ट इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम था तो इसका अपचायक क्षमता, ये क्रम क्या है, ये इसका अपचायक क्षमता सबसे अधिक होगा, ज्यादा होगा इसका, इसका कम होगा। हाँ बात समझे क्या? समझ में आ गया? बहुत बढ़िया। हाँ चलो अगला टॉपिक समझते हैं। अगर ऑक्सीकरण ऑक्सीकारक क्षमता पूछेगा तो अपचायक क्षमता का उल्टा कर देना। हाँ अगर ऑक्सीकारक क्षमता कहीं क्वेश्चन में पूछेगा तो अपचायक क्षमता का उल्टा कर देना, है ना भाई। ऑक्सीकारक क्षमता पूछेगा तो इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होगा, मतलब जिसका ऑक्सीकारक इलेक्ट्रोड विभव जितना ज्यादा होगा उसका अपचायक ऑक्सीकारक क्षमता उतना ज्यादा होगा। वही तो बात है भाई, उल्टा होगा ना, है ना। नहीं समझ में आया तो इधर ध्यान देना। ये ये दूसरा ऑक्सीकारक क्षमता अगर कभी भी पूछे तो याद रखना इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती। अपचायक क्षमता इलेक्ट्रोड विभव के उल्टा होता है। जैसे आप लोगों के पापा कहते हैं पढ़ाई करो तो आप उतना नहीं पढ़ते हो, तो अपचायक क्षमता इलेक्ट्रोड विभव को उल्टा होता है, ऑक्सीकारक क्षमता इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होता है। ऐसा क्यों होता है? अगर दिमाग लगाओगे तो समझ में आ जाएगा, दिमाग लगाओगे तो समझ में आ जाता, आ जाएगा। हाँ इससे क्वेश्चन आएगा पेपर है, अभी आप लोग करने लगोगे, टेंशन मत लेना। हाँ उसी का अपोजिट कर दें। हाँ, अगर आपसे अप, आ, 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 अगर आपको अपचायक क्षमता आ गया ना, इसका उल्टा कर दो ऑक्सीकारक क्षमता आ जाएगा। मतलब अगर आपसे इसका ऑक्सीकारक क्षमता पूछे तो उल्टा कर देना, ऑक्सीकारक क्षमता आ जाएगा, है ना। जैसे आपके सामने ये क्वेश्चन है, बताओ ये सबका इलेक्ट्रोड विभव दे रखा है, इसमें ऑक्सीकारक क्षमता सबसे अधिक किसका होगा? ये प्रपोर्शनल होता है इलेक्ट्रोड विभव की, यानी जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना अधिक होगा उसका ऑक्सीकारक क्षमता उतना ही अधिक होगा। जैसे इसमें ए बी सी डी में देखो किसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे अधिक है, डी वाले का है, है ना, 2.19, डी वाले का ऑक्सीकारक क्षमता सबसे अधिक होगा। उससे कम किसका है, बी वाले का है, है ना, डी वाले कितना 2.19 है, उससे कम किसका है, बी वाले का कितना है 1.2 है, उससे कम किसका है, है ना, इन दोनों में देखो किसका है, सी वाले का, है ना, कितना है माइनस जीरो पॉइंट फोर फोर, और सबसे कम किसका है, है ना, ए वाले का है। ये क्या है कितना माइनस टू पॉइंट जीरो सेवन, यानी ये जो है आपका ऐसे करोगे ये ऑक्सीकारक कारक क्षमता बढ़ता। बात समझ में आई क्या? अगर यहीं से अगर अपचायक क्षमता पूछे तो इसका उल्टा कर देना। अगर आपसे अपचायक क्षमता का बढ़ता क्रम पूछे तो क्या करोगे? अगर आप माना अपचायक क्षमता पूछे यहीं से, अपचायक क्षमता पूछे क्या करोगे? बहुत आसान काम करना, इसका उल्टा कर देना। उल्टा करने का मतलब क्या है भाई, जिसका सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव होगा उसका अपचायक क्षमता अधिक होगा, मतलब ए का अधिक होगा, उसके बाद सी का होगा, उसके बाद बी का होगा, उसके बाद डी का होगा। मतलब अगर एक निकल गया दूसरा पूछे तो उल्टा कर देना। क्लियर है सभी को? एक निकलने के बाद दूसरा इसका उल्टा हो जाता है। क्लियर है? लास्ट में मैं आपको ये बता दूँगा ऐसा क्यों होता, कुछ भी रटना नहीं होगा। अभी समझ लो कि क्यों ऐसा कैसे करते हैं, फिर बाद में लास्ट में जब क्वेश्चन वोश्चन करा देंगे तो आपको ऐसा समझा देंगे कि अपने आप आपको कर लोगे, याद नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। धन विद्युत लक्षण, धन विद्युत लक्षण ये आपसे पूछा जा रहा है, तो देख लेना, ध्यान से देख लेना, देख लेना धन विद्युत लक्षण। अच्छा ये बताओ, आपसे मेरा एक प्रश्न है, एक मिनट, लो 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 लो, है ना, अरे कहाँ घटता क्रम, अपचायक क्षमता सबसे अधिक है या ऑक्सीकारक क्षमता इसका सबसे अधिक। हाँ ऑब्जेक्ट नहीं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनता है, मैं दिखाऊँगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन किससे बनता है। देखो अगर आपसे धन विद्युत लक्षण पूछे तो धन विद्युत लक्षण जो होता है, धन विद्युत लक्षण।
होता है, ये प्रोपोर्शनल होता है वन अपान इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोड विभव। मतलब अगर धन विद्युत लक्षण हो या फिर अपचायक क्षमता हो, ये दोनों समान होता है। अपचायक सब एक ही सूत्र से लगेगा, ध्यान देना। जैसे अपचायक क्षमता में भी यही था ना, अपचायक क्षमता वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था। यहाँ पे देखो धन विद्युत लक्षण हो चाहे अपचायक क्षमता, दोनों वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। देखो ध्यान देना, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछा जाता, मैं आपको आगे कराऊंगा, ध्यान देना। चाहे धन विद्युत लक्षण, अभी एक एक चीज जुड़ता जाएगा, मैं कहा लास्ट में आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं होगा, है ना, और कुछ नहीं याद करने की जरूरत है। या अपचायक क्षमता सब वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के प्रोपोर्शनल होता है। अच्छा जी, धन विद्युत लक्षण क्या होता है मैं बता रहा हूं। अगर कोई तत्व ए है, है ना, कोई ए तत्व है, है ना, शुरुआत में इसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो था और ये जो है, है ना, ए प्लस में चला गया, ये धन हो जाए, मतलब ए से इसका क्या हो गया, ऑक्सीकरण हो गया, ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। बात समझना, मेरी बात समझना, आपको ये ऑक्सीकरण बात समझना मेरी, है। इसी तरह से यहाँ पे देखो, शुरुआत में बी, बी कोई तत्व है, इस पे एक प्लस था और इसका मैंने जब ऑक्सीकरण हुआ तो यहाँ पे बी के ऊपर दो प्लस आ गया, ये भी इसका यहाँ पे क्या हो गया, ऑक्सीकरण हो रहा है। मतलब कि धन विद्युत लक्षण का मतलब होता है ऑक्सीकरण। और मैंने आपको ये बताया था कि अपचायक का मतलब भी ऑक्सीकरण होता है, तो इसीलिए मैंने बताया धन विद्युत लक्षण पूछे चाहे अपचायक क्षमता पूछे, वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होता है। मतलब कि अगर इलेक्ट्रोड विभव किसी का कम होगा तो उसका धन विद्युत लक्षण होगा या ऑक्सीकरण होगा या फिर अपचायक क्षमता होगा वो अधिक होगा। कुछ बात समझ में आ रही है? अच्छा ये बताओ, किसी का इलेक्ट्रोड विभव अधिक है, इसका मतलब क्या है? उसका अपचयन अधिक हो रहा है, यही ना? अरे भाई, है ना, यहां पे मैंने आपको बताया था किसी का इलेक्ट्रोड विभव अधिक है, ज्यादा है, उसका मतलब उसका अपचयन अधिक हो रहा है, मतलब ऑक्सीकरण कम हो रहा है, है ना? यानी इलेक्ट्रोड विभव जितना ज्यादा होगा ऑक्सीकरण उतना कम होगा। वही तो बात मैंने कहा, यहाँ पे उल्टा लिखने का मतलब तो यही है, है ना, उल्टा लिखने का मतलब तो यही है कि इलेक्ट्रोड विभव कितना जितना ज्यादा होगा अपचायक क्षमता, धन विद्युत लक्षण, ऑक्सीकरण उतना ही कम होगा, है ना, है ना, ऐसे दिया होगा, मतलब ये दोनों बात समझ में आई क्या? यहाँ?
हम्म? बात समझ में आई होगी। मतलब किसी का इलेक्ट्रोड विभव जियो जितना ज्यादा होगा उसका अपचयन उतना अच्छा होगा, लेकिन ऑक्सीकरण कम होगा। और जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना कम होगा उसका अपचयन उतना ही कम होगा, ऑक्सीकरण ज्यादा होगा। अभी नहीं समझ में आएगा सर, कुछ नहीं समझ में आया, हम क्या करें सर, कुछ वो नहीं समझ में आ रहा है। अरे बाबू तो सब्र करो, अभी है, अभी मेरे पास समझाने के लिए बहुत कुछ है, नहीं आया तो आगे समझ में आएगा। इसी तरह देखो धातुओं की क्रियाशीलता, धातुओं की क्रियाशीलता भी यही क्रम होता है। क्रियाशीलता देखो अब चार चीज आपको मिल गया, क्रियाशीलता पूछे, शीलता पूछे, या फिर अपचायक क्षमता पूछे, क्षमता पूछे, या फिर धन विद्युत लक्षण, धन विद्युत लक्षण, लक्षण, ये सब प्रोपोर्शनल होता है वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के। एक ही साथ याद करना, इलेक्ट्रोड विभव के, अभी क्वेश्चन आएगा, टेंशन मत लेना। सब प्रोपोर्शनल होता है वन अपान इलेक्ट्रोड विभव। चार तत्व तो आपके सामने दिए हैं, इसमें सबसे अधिक क्रिया क्रियाशील कौन होगा? तो मैंने बताया ये सब के सब वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के प्रोपोर्शनल, मतलब जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना कम होगा उतना ही ज्यादा क्रियाशील होगा। जैसे ये चार तत्व तो आपके सामने है, इसमें पूछ रहा है सब सर्वाधिक क्रियाशील कौन होगा, तो भाई जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना कम होगा उतना ही अधिक क्रियाशील होगा। देखो इसमें से सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव किसका है, सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव किसका है बताओ, बताओ। सबसे कम तो यही है ना, 1.46 है, डी वाला। डी वाला क्या होगा, सर्वाधिक क्रियाशील। देखो डी वाला अगर आपसे ये ना, डी वाला सर्वाधिक क्रियाशील होगा, है ना, सर्वाधिक क्रियाशील होगा, क्रियाशील होगा, है ना। और डी वाला ही अगर आपसे पूछेगा सर्वाधिक, सर्वाधिक अपचायक होगा, है ना, ये भी पूछ सकते हैं। और सर्वाधिक जो है धन विद्युत लक्षण रखेगा ना, डी वाला, हाँ डी वाला। अरे ये वाला कैसे होगा, ये वाला, ये वाला, अरे भाई माइनस लगा है, माइनस में जिसका वैल्यू जितना ज्यादा होता है वो उतना ही कम होता है, है ना भाई। डी वाला होगा, इतना कॉमन सेंस रखना चाहिए। कक्षा बारह में पढ़ रहे हो, शिशु के दो के बच्चे जानते हैं जितना माइनस में ज्यादा होता है उतना ही उसका वैल्यू कम होता है, है ना, है ना। देखो प्रतिस्थापन क्षमता, है ना, ना? प्रतिस्थापन क्षमता, ठीक है, प्रतिस्थापन क्षमता। अब देखो प्रतिस्थापन क्षमता मैं एक एक करके बता रहा हूं, है ना। प्रतिस्थापन क्षमता देखो, अब यहां से आने के बाद मैं आपको चीजें की आगे की ओर ले जा रहा हूं। प्रतिस्थापन क्षमता भी वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती। तो मतलब चार चीज आपको मिल गया। अपचायक क्षमता हो, अभी लास्ट में मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा सब एक साथ हो जाएगा, ठीक है। अपचायक हो या फिर धन विद्युत लक्षण हो, विद्युत लक्षण हो, धन विद्युत लक्षण हो, या फिर धन विद्युत अपचायक हो या फिर धन विद्युत लक्षण हो, या फिर को आपका क्या हो, यहाँ पे क्या मैंने बताया, धातु की सक्रियता हो, सबके सब वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती चलते हैं, विभव के समानुपाती चलते हैं। मतलब जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना ज्यादा होगा ये सभी चीजें उतना ही कम होगा। या फिर आपका यहाँ पे एक नया आ गया, ये भाई ये है, है, ये क्या हो रहा है, या फिर प्रतिस्थापन, एक नया आ गया क्या, प्रतिस्थापन। बढ़ाते रहो, एक ही चीज लिखना, एक ही बार में आपको पूरा याद होगा। वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होगा, समानुपाती। बात समझ में आया क्या? अरे भाई डी में जितना ज्यादा माइनस होता है, जैसे minus one point seven one seven है, यहाँ पर माइनस जीरो पॉइंट फोर सिक्स है, तो सबसे ज्यादा कम कौन होगा, माइनस बताओ कौन होगा भाई, सबसे ज्यादा कम वैल्यू किसका होगा, माइनस वन पॉइंट फोर सिक्स का होगा। माइनस लगा इसलिए सबसे ज्यादा कम यही होगा, माइनस जिसमें लगा होता है सबसे ज्यादा कम वही होता है, माइनस ही लगा है भाई, या आपको देखने में ज्यादा है इतना यार गजब है। अच्छा उधारी देख लो भाई, किसका ज्यादा उधारी बताओ, सबसे ज्यादा कम ही देखना है ना। अगर आपके पास पचास हजार का उधारी हो और किसी के पास एक लाख का उधारी हो, कौन ज्यादा सबसे ज्यादा उधारी में है बताओ? एक लाख वाला सबसे ज्यादा उधारी है ना, सबसे ज्यादा उधारी उसी के पास है ना, तो सबसे ज्यादा उधारी इसके पास है, इसने सबसे कम पैसा इसी के पास है, तभी तो एक लाख रुपया उधारी किया है। यार दिमाग लगाया करो यार, जाके पहले बेसिक कंसेप्ट सीखो यार। माइनस में जिसका देखो, अगर आपसे मैं कहूं माइनस दस अधिक है या माइनस पांच, तो माइनस पांच अधिक है, माइनस दस अधिक नहीं है, माइनस दस कम है माइनस दस पांच से। से। बात समझे क्या? क्या यार इतना बेसिक कंसेप्ट नहीं आता। माइनस लगने के बाद वो माइनस दस कम है भाई माइनस पांच से, माइनस लगने की वजह से। क्या यार तुम लोग क्या पढ़ाई करोगे भाई, गजब यार, गजब गजब स्थिति चल रहा है, ये होता है। अरे माइनस फोर सिक्स सबसे कम होगा। अब चलो कुछ क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद ये सब आगे के गुण देखते हैं। देखो आपके सामने ये चार तत्व दे रखा है, इस क्वेश्चन को पढ़ो सभी लोग।
इस क्वेश्चन को पढ़ो और क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि चार तत्व ए बी सी डी में मानक अपचयन विभव दे रखा है सबका, ठीक है, है ना। ये माइनस टू पॉइंट जीरो है, ये one plus one point five zero है, दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। सर्वाधिक प्रबल अपचायक कौन होगा? अरे भाई प्रबल अपचायक पूछा है, मैंने आपको यहां पे बताया सब चीजें कि प्रबल अपचायक हो चाहे ये सब चीजें वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के बराबर होती है, मतलब जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना कम होगा वो उतना ही प्रबल अपचायक होगा। इसमें से कौन सही होगा बताओ, सबसे कम किसका है? देखो माइनस दो जो है यही सबसे कम है, है ना। बताओ भाई, अरे बोलो। हाँ ए वाला सही होगा, ऑप्शन ए सही होगा, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपके सामने, ये क्या क्वेश्चन पूछा है, चार तत्व तो दे रखा है, धातु के क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम बताना है, मतलब घटता हुआ क्रम बताना है, मतलब सबसे आगे सबसे अधिक क्रियाशील को रखना है। और मैंने आपको बताया ये सब चीजें कैसे समानुपाती होता है, यहां पे मैंने आपको बताया कि सब का सब वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होता है, सब के सम वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होता है। कोई भी चीज पूछे वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती होता है। क्वेश्चन ऐसे ही पूछा है तो आपको बताओ वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के समानुपाती है, यानी आप क्रियाशीलता पूछा है आपसे ना, तो यानी कि जिसका भी इलेक्ट्रोड विभव जितना ही कम होगा उतना ही अधिक क्रियाशील होगा। देखो किसका सबसे कम है, माइनस दो वाला सबसे कम है, यानी बी, यानी यानी क्या बी सबसे आपका सबसे अधिक क्रियाशील होगा। बी के बाद कौन है, माइनस दो के बाद कौन है, माइनस सेवन सिक्स, मतलब डी होगा, बी डी, फिर उसके बाद कौन है भाई, सी होगा, सी लास्ट में ए होगा। ऑप्शन नंबर डी सही होगा, अरे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बी वाला सही हो जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है, अरे कर लोगे यार, आसान आसान क्वेश्चन होता है, है ना। आओ देखो क्वेश्चन देखो, ये यहाँ पे दिया है, प्रबलतम अपचायक कौन होगा, क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, है ना। प्रबलतम अपचायक कौन होगा बताओ। ऐसा क्वेश्चन पूछे कि 200 अर्ध, ये कुछ मत पढ़ो, यहां पे देखो आप, ये वैल्यू देखो, ये वैल्यू देखो, प्रबलतम अपचायक कौन होगा, जिसका जिसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम हो, है ना। मानक अपचयन विभव दे रखा है, बताओ जिसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम, किसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम है, सेवन सिक्स टू का सबसे कम है, है ना, सबसे कम है भाई, मतलब प्रबलतम अपचायक कौन होगा भाई बताओ, प्रबलतम अपचायक कौन होगा, हम्म, अरे बोलो, प्रबलतम अपचायक कौन होगा? अरे प्रबलतम अपचायक कौन होगा यार, ये बताओगे? सर जी ये वाला होगा, क्योंकि ये तो सबसे कम है, यही तो प्रबलतम होगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है यार, प्रबलतम अपचायक कौन होगा, अगर ये पूछ ले क्वेश्चन तो कैसे करोगे? अब देखो ये क्वेश्चन पूछेगा तब आपको वह श्रेणी याद होना चाहिए, है ना। जब वैल्यू नहीं दिया रहेगा तो श्रेणी याद होना चाहिए, श्रेणी जब तक याद नहीं रहेगा तो ऐसा क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। ये वाला, ये वाला होगा भाई, ये वाला सबसे प्रबलतम, क्योंकि ए का वैल्यू सबसे कम है इलेक्ट्रोड विभव का। अरे भाई सबसे कम है ए का, माइनस सिक्स पॉइंट टू वाला, है ना, ये तो सबसे अधिक है, सात सौ सत्तर अधिक है, उसका सबसे कम होगा, है ना। अब देखो ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कभी एग्जाम में ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वह श्रेणी याद होना चाहिए। अगर श्रेणी याद नहीं रहेगा तो क्वेश्चन ऐसा नहीं कर पाओगे आप, है ना। अगर श्रेणी याद नहीं रहेगा तो क्वेश्चन नहीं कर पाओगे ऐसा, हम्म, है ना। तो आपको याद रखना श्रेणी में ये जो विद्युत रासायनिक श्रेणी था, इसको मैं कॉपी करके इधर ही रख लेता हूं, आपको दिखाना। देखो इसका मानक इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम होता है, किसका, लिथियम का। ये आपको याद होना चाहिए कि लिथियम का मानक इलेक्ट्रोड विभव सबसे क्या होता है, कम होता है, तो ये लिथियम का होगा। ये तो एकदम आसान क्वेश्चन था, लेकिन श्रेणी अभी याद करने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ऐसे से कभी-कभी डायरेक्ट तत्व दे के पूछ लेता है। तो यहाँ पे लिथियम तो आंसर हो जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम करेगा एग्जाम में, याद नहीं होगा। लिथियम का सबसे कम होता है, ये आपको पता है, लिथियम का तो सबसे कम होता है, है ना? श्रेणी याद रहेगी तब वो तो याद करोगे। श्रेणी जब आपको मैंने बताया था तो इसमें बताया था, यहाँ पे देखो श्रेणी में मैंने बताया था, है ना, लिथियम का सबसे कम होता है और एल्युमिनियम ये सोना का सबसे अधिक होता है, है ना? तो यहां तो आप कर लिए ये वाला, लेकिन आपको याद तब होगा एग्जाम में तभी जब आपको श्रेणी आएगी, है ना। तो श्रेणी वाला क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है ना, तो याद रखना पड़ेगा। अब ये क्वेश्चन पूरा प्रबल अपचाय, प्रबल यहाँ पे क्या पूछा, प्रबल ऑक्सीकारक पूछा है भाई। देखो जब कभी भी आपसे प्रबल ऑक्सीकारक पूछे ना, तो आप सब दिमाग में सुना हमसे क्या पूछ रहा है, प्रबलतम ऑक्सीकारक पूछ रहा है, लेकिन दिमाग को पागल बनाना, हमसे न्यूनतम अपचायक पूछ रहा है, क्योंकि उल्टा चल रहा है ना, न्यूनतम अपचायक। तो इसमें से खोजना किसका, देखो आपसे प्रबलतम अपचायक, यार कहां जा रही हो तुम, प्रबलतम अपचायक ऑक्सीकारक पूछा है ना, तो आप दिमाग को अपने ये दिखाना कि न्यूनतम, न्यूनतम अपचायक पूछा है, अपचायक, एक ही चीज याद रखना, आप, आप ऑक्सीकारक का गुण याद है मत रखना, प्रबलतम ऑक्सीकारक पूछा, आप दिमाग को पढ़ाना कि न्यूनतम अपचायक पूछा, दिमाग को क्या पढ़ाना, न्यूनतम अपचायक पूछा, ये ट्रिक समझना, क्योंकि अब आपको पता है कि अपचायक यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, सबसे कम अपचायक किसका होगा, जिसका सबसे अधिक इलेक्ट्रोड विभव होगा। इसमें से देखो सबसे अधिक इलेक्ट्रोड विभव किसका है।
बताओ। और अगर ऐसा क्वेश्चन देखोगे तो क्वेश्चन गलत हो जाए। क्यों गलत हो जाएगा, ध्यान देना। अब यहाँ पे थोड़ा कहानी रोटेट करेगी। देखो यहाँ पे मानक अपचयन विभव दिया था, यहाँ पे भी इलेक्ट्रोड विभव दिया था। इलेक्ट्रोड विभव हो चाहे मानक अपचयन विभव हो, ये दोनों बराबर होते हैं। यहाँ पे मैंने बताया था ना, मानक इलेक्ट्रोड विभव और अपचयन विभव ये दोनों बराबर होते हैं, लेकिन कभी भी क्वेश्चन में ऑक्सीकरण विभव के उल्टा होते हैं, ये मैंने बताया था। लेकिन ये क्वेश्चन में देख लेना, ये जब क्वेश्चन देखोगे ना, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन में यह कहा है कि ये मानक ऑक्सीकरण विभव दिया हुआ, ये क्या दिया है, मानक ऑक्सीकरण विभव दिया हुआ। फट से आप इसको मानक अपचयन विभव में चेंज कर लो। कैसे मानक अपचयन विभव में चेंज करोगे, सभी के आगे माइनस लगा दो, ये मानक अपचयन विभव में चेंज हो जाएगा। फिर आप क्वेश्चन पुराने कंसेप्ट से लगा लेना। देखो भाई यहाँ पे मानक ऑक्सीकरण विभव दिया हुआ है, क्वेश्चन भी ध्यान से पढ़ना है। हर जगह मानक अपचयन विभव दिया था इसलिए हम लोग डायरेक्ट कम बेसी देख ले रहे थे, लेकिन यहाँ पे मानक ऑक्सीकरण विभव दिया है, हमने उल्टा कर दिया है। या तो दिमाग को उल्टा सुनो या फिर इसी को चेंज कर लो, है ना। बात समझना भाई, इसे समझ लो फिर देख लेना अपना फिर इसी क्लास, पहले इसे समझ लो, नहीं तो ये नहीं समझ में आने वाला। एम जी होगा क्या होगा अभी हम लोग देखेंगे, है ना, इसमें सभी देखेंगे हम लोग। पहले ध्यान दो इस चीज को, है ना, पहले इस चीज को ध्यान दो, नहीं घबरा जाएगा दिमाग से। यह आपके सामने क्या दिया, मानक ऑक्सीकरण विभव दे रखा है और आपसे प्रबलतम ऑक्सीकारक पूछ रहा है। इसको समझने के लिए आपको ध्यान रखना चाहिए, जो भी हमने पढ़ा था, जो भी फार्मूला पढ़ा था, अपचयन विभव पे पढ़ा था, ऑक्सीकरण विभव पे तो ये पढ़ा नहीं था हम लोग। तो हम लोग इसको क्या करेंगे, ऑक्सीकरण विभव को मानक ऑक्सीकरण विभव के आगे माइनस लगा के उसे अपचयन विभव में चेंज कर लेंगे। इसको चेंज करो अपचयन विभव, देखो ये minus three point zero five, इसको आगे माइनस लगा दो, माइनस जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, ये माइनस लगाओ टू पॉइंट सेवन फाइव हो जाए। अब ये माइनस लगाओगे ना, है ना, तो minus two point seven one हो जाए और minus two point three seven हो जाए। दो तरीका मैं बताऊंगा, दो तरीका मैं बताऊंगा, तो ये सबके आगे माइनस लगा दूंगा। क्यों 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 क्यों? क्योंकि ये मानक ऑक्सीकरण विभव दिया था, हमको मानक अपचयन विभव में चेंज करना था, तभी तो क्वेश्चन लगाएंगे, नहीं तो लगाएंगे कैसे, है ना, है ना। अरे दिमाग लगाओ इधर पहले, नहीं तो फिर नहीं समझ में आएगा।
दिमाग लगाओ इधर भाई। ये मानक ऑक्सीकरण विभव दे रखा था और मुझे मानक अपचयन विभव में चेंज कर लिया इसको मैं। अब हाँ अपचयन विभव में चेंज करेंगे कैसे, माइनस लगा के। हालाँकि मेरे पास ऐसा ट्रिक है ना, मैं अभी बताऊँगा वो आप कर लोगे, लेकिन ये प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करेगा। अभी आपको मैं बताऊँगा तो समझ में नहीं आएगा। पहला ये तरीका है कि आपको इसे मानक अपचयन विभव में चेंज कर लेना। और आपसे पूछा प्रबलतम ऑक्सीकारक, तो आपको इसे भूल जाना है। प्रबलतम ऑक्सीकारक का मतलब इसका उल्टा निकालना है आपको। न्यूनतम, न्यूनतम ऑक्सीकारक यहां अपचायक लिख दो, ये निकालो, आपका प्रबलतम ऑक्सीकारक हो जाएगा। यहां पे देखो ये मानक अपचयन विभव दे रखा है, इसमें सबसे न्यूनतम ऑक्सीकारक किसका होगा बताओ? न्यूनतम अपचायक कौन होगा? जिसका अपचयन विभव सबसे अधिक होगा। इसमें सबसे अधिक किसका भाई, सबसे अधिक किसका है बताओ? सबसे अधिक किसका है? इसका है, है ना। इसमें सबसे अधिक किसका भाई? माइनस थ्री पॉइंट वाला सबसे अधिक है, नहीं ये नहीं है, ये नहीं, ये वाला है टू पॉइंट सेवन थ्री वाला। टू पॉइंट सेवन थ्री किसका भाई बोलो, हाँ? बताओ सबसे अधिक बताओ, हाँ? अरे बोलो बताओ भाई, है ना, किसका है? टू पॉइंट थ्री सेवन किसका है? डी वाला। डी वाला मतलब मैग्नीशियम का है, मैग्नीशियम का है, तो मैग्नीशियम आपका सही, मैग्नीशियम सही हो जाएगा, लिथियम नहीं। मैंने इतना चिल्ला चिल्ला के बताया कि पहले ध्यान से समझ लेना, ऐसा क्वेश्चन में एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा। मैग्नीशियम सही होगा, लिथियम नहीं होगा। अरे भाई लिथियम नहीं होगा, क्यों लिथियम लिथियम कर रहे हो? नहीं समझ में आया कैसे सर जी? मैं वही तो समझा रहा था आपको। मैं दो तरीका बता रहा हूं, मैं दो तरीका बता रहा हूं। चलो देखो भाई, यहाँ पे मानक ऑक्सीकरण विभव दे रखा, मानक ऑक्सीकरण विभव दे रखा है, लेकिन हमने जो भी फार्मूला पढ़ा है वो मानक अपचयन विभव पे पढ़ा है, तो मैं इसे मानक अपचयन विभव में चेंज करूँगा। कैसे? सबके आगे माइनस ला, कैसे? सबके आगे माइनस ला के। और मैंने आपको यहाँ पे शॉर्टकट में बता रहा हूं, छोड़ो जाने दो सब ट्रिक, क्योंकि अभी आप लोगों को बताऊँगा तो समझ में नहीं आएगा, है ना। ये देखो मैंने आपको बताया था ऑक्सीकरण विभव, ऑक्सीकारक क्षमता किसका अधिक होगा, जिसका क्या इलेक्ट्रोड विभव अधिक होगा ना, जिसका इलेक्ट्रोड विभव अधिक होगा उसका ऑक्सीकारक क्षमता अधिक होगा, मैंने ये बोल रखा है। अब इस क्वेश्चन में देख लो किसका इलेक्ट्रोड विभव अधिक है, क्वेश्चन में देख लो।
इसमें देख लो किसका इलेक्ट्रोड विभव अधिक है सबसे, हाँ, देख लो, देख लो क्वेश्चन में, देख लो, है ना, देख लो क्वेश्चन में किसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे अधिक है। सबसे अधिक किसका इलेक्ट्रोड विभव है? इसी का है, क्योंकि सबसे कम हमको माइनस में सबसे कम होगा, अधिक होगा, है ना? अरे भाई मैंने आपको पीछे बताया था ऑक्सीकारक क्षमता जो होता है ये प्रोपोर्शनल होता है मानक अपचयन विभव के, विभव के, यानी जिसका अपचयन विभव सबसे अधिक होगा उसी का ऑक्सीकारक क्षमता अधिक होगा। देखो यहाँ पे सबसे अधिक किसका अपचयन विभव है, माइनस टू पॉइंट थ्री सेवन का है। समझ में नहीं आया तो ध्यान नहीं दोगे समझ में कैसे आएगा? चिल्ला के क्यों इतना बता रहा था मैं? अरे कैसे पता लगाएंगे भाई साहब, हर एक प्रश्न को जब आप पढ़ते थे, हर एक प्रश्न में क्या दिया था यहाँ पे, आप देखो अपचयन विभव दिया था, यहाँ पे भी आपका इलेक्ट्रोड विभव या अपचयन विभव दिया था, लेकिन इसी में तो आपको ऑक्सीकरण विभव दे दिया, तो ऑक्सीकरण विभव पे क्वेश्चन थोड़ी लगाएंगे, अपचयन विभव पे क्वेश्चन लगाएंगे। बात समझ में आ रही है? अपचयन विभव पे क्वेश्चन लगाएंगे। जब भी क्वेश्चन में ऑक्सीकरण विभव दिया होगा तो आपको ऐसे ही चेंज करना होगा। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन देखो, यहाँ पे भी देखो ऑक्सीकरण विभव दे रखा है, ऑक्सीकरण विभव दे रखा है, ऑक्सीकरण दे रखा है। आपको भी इस क्वेश्चन को लगाने के लिए पहले इसके आगे माइनस लगा के चेंज करना पड़ेगा, उसके बाद कोई भी सक्रियता लगाना पड़ेगा। डायरेक्ट कर दोगे तो गलत हो जाएगा, है ना, डायरेक्ट करोगे तो गलत हो जाएगा भाई। यहां पे देखो क्वेश्चन में मानक ऑक्सीकरण इलेक्ट्रोड विभव ये दे रखा है, इसको अपचयन इलेक्ट्रोड विभव में चेंज करना पड़ेगा। पहले चेंज करोगे तब लगाओगे, पहले चेंज करोगे तब लगाओगे। चेंज कैसे करोगे? सबके आगे माइनस लगा दो, ये माइनस वन पॉइंट फाइव है तो इसको one point minus one point five कर दो, माइनस टू को प्लस टू पॉइंट जीरो कर दो, इसको क्या करो, इसको माइनस जीरो पॉइंट एट फोर कर दो, और इसको क्या करो, है ना, प्लस जीरो पॉइंट थ्री सिक्स कर दो, कर दो। अब सक्रियता का बढ़ता क्रम पूछ रहा है, और आपको मैंने बताया सक्रियता का बढ़ता क्रम, सक्रियता का बढ़ता क्रम वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के होता है, इलेक्ट्रोड विभव के होता है, है ना, ये तो बताया मैंने आपको, यही लगा दो यहाँ पे वन अपान इलेक्ट्रोड विभव वाला फार्मूला लगा दो, हो जाएगा सक्रियता का बढ़ता क्रम। बताओ सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव के सक्रिय बढ़ता क्रम हो जाएगा, सबसे कम इलेमेंट इसी में किसका है बताओ, सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव किसका है, सबसे कम किसका भाई, सबसे कम किसका है, सबसे कम इसी का है, माइनस वन पॉइंट फाइव का, है ना, सबसे कम, मतलब सबसे कम आपका ये हो जाएगा, है ना, सबसे, अरे सब, सबसे अधिक आपका ए हो जाएगा। ए से कम कौन है, माइनस एट, मतलब ये कौन है, ए बी सी है, सी हो जाएगा, सबसे अधिक ए हो जाएगा, है ना? ए से कम कौन है भाई, सबसे अधिक ए हो जाएगा, है ना, ए से कम कौन है, सी है। सक्रियता का बढ़ता क्रम, है ना, सबसे अधिक कौन हो जाएगा, ये हो जाएगा। ए से कम कौन है भाई, धातु की सक्रियता का बढ़ता क्रम, मानक ऑक्सीकरण विभव दे रखा है। हाँ बताओ भाई कौन सा सही होगा? हम्म बताओ, सी वाला होगा। अरे बोलो, हाँ बताओ भाई, हाँ कर लोगे कि नहीं कर लोगे? सी वाला बता रहे हैं कुछ लोग, ट्राई करो एक बार सभी लोग, बताओ कर लोगे आप सभी लोग कि नहीं? ना, है ना। इसमें आपको यही दिया हुआ है, आपको बस श्रेणी पूछना है, पूछ रहा है आपको क्या करना है। देखो मानक ऑक्सीकरण इलेक्ट्रोड विभव दे रखा है, बहुत गर्मी है यार, क्या बताऊं मैं, है ना। कर लोगे? सबका आंसर तो आ ही रहा है ए बी सी डी, है ना? तो इसमें ध्यान देना क्या होगा बताओ। सबसे पहले मानक ऑक्सीकरण इलेक्ट्रोड विभव को चेंज करना पड़ेगा अपचयन विभव में। चेंज कैसे करोगे? जो भी वैल्यू दिया इसके आगे माइनस लगा देना। अब धातु की सक्रियता का क्रम, बढ़ती क्रम आपको बताना है, यानी इसमें जिसका सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव होगा उसकी सक्रियता उतना ही अधिक होगी, उतना ही क्या होगी, अधिक होगी, सबसे कम जिसका हो, है ना। ये करके देख लेना आप सभी लोग, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, आपको यहाँ पे माइनस लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि यह मानक इलेक्ट्रोड विभव अपने आप दे रखा है। मानक इलेक्ट्रोड विभव का मतलब ही होता है अपचयन विभव। अब यहाँ पे क्या, धातु की सक्रियता का घटता हुआ क्रम पूछा है, कर लोगे यहाँ पे, क्योंकि सक्रियता जो होता है क्या होता है, सक्रियता जो होता है वन अपान इलेक्ट्रोड विभव के चलता है, विभव का चलता है, वन अपान इलेक्ट्रोड विभव का चलता है। क्लियर है एकदम। अब हम लोग नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पे चलें, नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पे चलें ना। इस टाइप के देखो यहाँ पे क्या पूछा है, है ना, सक्रियता का सही क्रम बताना है आपको। क्या बताना, सक्रियता का सही क्रम बताना है, है ना।
सक्रियता का क्या सही क्रम बताना है, बताओ। ये तभी कर पाओगे जब आपको वह इलेक्ट्रोड विभव वाला ये सीरीज याद होगा, तभी कर पाओगे। और सीरीज याद करने का ट्रिक मैंने बता दिया है, ये वाला सीरीज याद होगा तभी कर पाओगे, ये वाला सीरीज याद होगा तभी कर पाओगे। सक्रियता का बढ़ता हुआ क्रम पूछ रखा है आपसे, ये सीरीज जब तक याद नहीं होगा तब तक इसमें नहीं कर पाओगे, है ना। मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए दे रखा है, है ना। ये सीरीज में आप देखोगे कि सबसे अधिक क्रियाशील कौन होता है, जिसका इलेक्ट्रोड विभव सबसे कम होता है, है ना। और सबसे कम इलेक्ट्रोड विभव कौन है, किसमें किसका होता है, भाई उस सीरीज में जाके देख लेना, है ना। ये क्वेश्चन तभी कर पाओगे जब जब आपको इलेक्ट्रोड विभव वाला ये सीरीज याद होगा, जो सीरीज मैंने करवाया था यहाँ पे, जो सीरीज मैंने यहाँ पे करवाया था, कहाँ पे करवाया था, यहाँ पे करवाया था, फिर भी मैं आप लोगों के लिए ये करवाया है ना, ये या ये या ये सीरीज में कर देखोगे, जिसका ऊपर जिसको नीचे होगा उसी हिसाब से कर लो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट मतलब नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पे चलते हैं। आप लोग इस टाइप के क्वेश्चन को कर लोगे, मुझे पूरा विश्वास है, है ना। ये ये देखो इसमें इलेक्ट्रोड विभव देना, सबसे धन विद्युत ऋणी पूछा है, है ना, इलेक्ट्रोड विभव दे रखा है, है ना, जिसका जितना कम उतना अधिक धन विद्युत ऋणी होगा, है ना, धन विद्युत धातु होगा। ये सभी चीजें आपको आ, <clears throat> आप कर लोगे। मुझे जितने भी क्वेश्चंस हैं आप लोग एक बार देख लो, ठीक है, करने की कोशिश करना, है ना। इस टाइप के क्वेश्चंस अब हम लोग करने के साइड जा रहे हैं। इस टाइप के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं ये तो कर ही लोगे आप, मुझे पता है, ये भी कर लोगे, ये भी कर लोगे और ये भी कर लोगे, है ना। अब ये सब क्वेश्चंस अब की ओर हम लोग जाने जा रहे हैं, ठीक है। देखो आंसर भी आने लगा, इन सभी क्वेश्चन की ओर जा रहे हैं हम लोग, ठीक है, ध्यान देना। अब देखो कुछ चीजें और आपको यहाँ पे पढ़ाता हूँ, इसके आगे देखो, ये मैंने आपको नहीं बताया था। हैलोजन के ऑक्सीकरण क्षमता, देखो हैलोजन का ऑक्सीकरण क्षमता इलेक्ट्रोड विभव के क्रम में बढ़ने पर बढ़ता है। जैसे आपको, जैसे आपके सामने, ये आपके सामने दिया है, तो ऑक्सीकरण क्षमता जो है, जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना अधिक होता है उसका ऑक्सीकरण क्षमता उतना ही अधिक होती है, है ना। उसकी ऑक्सीकरण क्षमता क्या होती है, उतना ही अधिक होती है ना। आंसर बहुत तेजी से आप लोगों का आ रहा है, बहुत बढ़िया, है ना, है ना, बात समझ में आया। जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना अधिक होता है उसकी ऑक्सीकरण क्षमता उतनी अधिक होती है। जैसे यहां से आपसे पूछा गया है, है ना, समझ में आया बात आपको कि नहीं। जिसका इलेक्ट्रोड विभव जितना अधिक होगा उसका ऑक्सीकरण क्षमता उतना ही अधिक होगी, ठीक है, उतना ही अधिक होगी। जैसे यहाँ पे आपके सामने क्वेश्चन है, इसमें अपचायक क्षमता का बढ़ता हुआ क्रम लिखना है, तो ध्यान देना सबसे अधिक अपचायक क्षमता इसका होगा, उसके बाद इसका होगा, उसके बाद इसका होगा, उसके बाद इसका होगा। ये बहुत आसान सा सीरीज है, अभी क्वेश्चंस करोगे तो समझ में आएगा, ऐसे नहीं समझ में आएगा, है ना।
इसके बाद देखो हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करने वाली बात आ गई। देखो आपको ये थोड़ा बचपन की कहानी की याद दिलानी होगी तब आपको समझ। बचपन में कहानी में क्या था, जो थोड़ा सा ज्यादा बलशाली था, जिसके हाथ में दम था, तो आप जिस कुर्सी पे बैठे हुए थे, है ना, जिस कुर्सी पे मान लो बैठे हो, कोई आया बगल से गुस्सा के उठ हट भाग, कब? जब आपसे अधिक बलशाली होगा, आपसे अधिक जान उसके हाथों में होगा, तभी ऐसा कर पाएगा, अन्यथा फिर नहीं कर पाएगा। बात समझ में आ रही है आप लोगों को, है ना, बात समझ में आ रही है ना? तभी कर पाता था, अन्यथा फिर नहीं कर पाता था, है ना, अन्यथा फिर नहीं कर पाता था। वही काम ही है। ये जो विद्युत रासायनिक श्रेणी है ना, इसमें जो भी तत्व, जो भी तत्व ऊपर उपस्थित होते हैं, जो भी तत्व इस विद्युत रासायनिक श्रेणी में ऊपर होते हैं, ऊपर की ओर होते हैं, वह तत्व नीचे स्थित धातु के विलयन में से धक्का मार के उसे भगाकर अपने आप को बैठ जाते हैं, नीचे वाले ऊपर को नहीं उठा पाते। कैसे? उनके पास दम ही नहीं उतना। विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो तत्व ऊपर होते हैं नीचे वालों को भगा देते हैं, लात मार के भगा देते हैं, लेकिन जबकि नीचे वाले ऊपर वाले को नहीं भगा पाते। तो ये कैसे दिखाओ मुझे एग्जाम्पल, मैं दिखाऊंगा एग्जाम्पल, टेंशन मतलब क्वेश्चन भी पूछा जाता है इस पे, है ना, अभी मैं क्वेश्चन के साथ में दिखाऊंगा। यहाँ पे वही बात लिखी हुई है, हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन, जब तत्व में श्रेणी जो हाइड्रोजन के ऊपर होता है, कहाँ, हालांकि ये हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन के ऊपर होता है, वो हाइड्रोजन को क्या प्रतिस्थापित कर देता है, लेकिन जो तत्व हाइड्रोजन के नीचे होता है वो हाइड्रोजन प्रतिस्थापित नहीं कर पाता। जैसे जिंक है, एच टू एस ओ में से फोर में से जिंक को, जिंक जो है आपका श्रेणी में देखोगे, यहाँ पे श्रेणी में देखो, श्रेणी में देखो, देखो ना, ये श्रेणी आपके सामने, ये रहा आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के ऊपर यहाँ पे जिंक है, हाइड्रोजन के ऊपर यहाँ पे जिंक है, और कॉपर देखो हाइड्रोजन के नीचे है। तो जिंक जो है अगर किसी विलयन में से हाइड्रोजन को हटा के अपने आप को बैठ जाएगा, लेकिन कॉपर हाइड्रोजन को हटा नहीं पाएगा, है ना। वही बात है, वही बात मैं कह रहा हूं, वही बात यहाँ पे लिखा जाता है कि जिंक जो है देखो H two S O four में से हाइड्रोजन को हटाकर अपने यहाँ Z N S O four बना लिया और हाइड्रोजन बेचारे को अकेले छोड़ दिया, जबकि कॉपर और कॉपर हाइड्रोजन के नीचे था ना, ये हाइड्रोजन को हटा नहीं पाया, है ना, हाइड्रोजन को हटा नहीं पाया, है ना। पीटी है प्लेटिनियम, आप श्रेणी देखो यहाँ पे प्लेटिनियम, इसके लिए आपको श्रेणी याद होना चाहिए। देखो यहाँ पे श्रेणी प्लेटिनियम देखो आपका ये हाइड्रोजन रहा है ना, प्लेटिनियम ये रहा। मैं ये जो इतना तत्व दिया हूं यही याद कर लो, सब क्वेश्चन बन जाएंगे। हालांकि इतना तत्व याद करने की जरूरत नहीं है। तो देखो हाइड्रोजन के नीचे आपका कौन कौन है, कॉपर है, एच जी है, पीटी है, एजी, एयू, इन सभी हाइड्रोजन को भगा नहीं पाएंगे, इसके ऊपर के सभी तत्व हाइड्रोजन को भगा लेंगे। बात समझ में आई क्या? हाँ बात समझ में आई क्या बताओ?
बात समझ में आई क्या भाई? हेलो, है ना, इसके ऊपर के सभी हाइड्रोजन, देखो ये सब नहीं भगा पाएंगे क्योंकि प्लेटिनियम हुआ, कॉपर हुआ, ये हाइड्रोजन के नीचे स्थित है। ऊपर वाले नीचे वाले को भगा देते हैं लेकिन नीचे वाले ऊपर को नहीं भगा पाते। वही बात यहां पे भी होता है। लोहा के नीचे उपस्थित जितने भी धातु होते हैं, है ना, है ना, के नीचे उपस्थित धातु ऑक्साइडों से हाइड्रोजन को अपचयित, हाइड्रोजन को अपचयित कर देते हैं। जैसे आपके लोहा के नीचे, है ना, जैसे लोहा के नीचे जैसे हाइड्रोजन है, है ना, कैडमियम, ये सब ऊपर था ना हाइड्रोजन के, ये सबको हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन इनको भगा के अपने बैठ जा रहा है वो ऑक्सीजन के साथ। ये देखो हाइड्रोजन इसको भगा दिया अपने बैठ गया, हाइड्रोजन इसको भगा दिया ऊपर। देखो कैडमियम, निकिल और कैल्शियम देखोगे तो हाइड्रोजन के क्या है, बात समझ में आई क्या आपको, है ना, वही भगा के बैठने वाली बातें हो रही है यहाँ पे। लेकिन क्लियर है कि नहीं आपको यहाँ पे, है ना, तो भगा के बैठने वाली बातें हो रही है। असल इसका क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, बहुत मजेदार तरीके से पूछा जाता है, कुछ नहीं पूछा जाता यार। ये देखो ये सब क्वेश्चन तो कर ही लोगे आप लोग ना, देखो ये सब क्वेश्चन तो कर लोगे, मैं, मैं दिखा देना चाहता हूँ, ये सब क्वेश्चन तो कर ही लोगे ना आप। ये क्वेश्चन जैसे हुआ, इसमें से आपसे पूछ रहा है सबसे पहले हैलोजन को कौन प्रतिस्थापित करेगा, बताओ। हाँ, सबसे पहले कौन प्रतिस्थापित करेगा बताओ, ये क्वेश्चन बताओ। <laughs> बताओ भाई, सबसे पहले हैलोजन को कौन प्रतिस्थापित करेगा? हम्म, तो मैंने बता दूं आपको, सबसे पहले कौन करेगा, आयोडीन करेगा, आयोडीन करेगा। मैंने वहां पे था आयोडीन वाला सबसे अधिक होता है। ये सब क्वेश्चन कर ही लोगे, मुझे पता है, ये भी आप लोग वोल्टेज निकाल के कर ही लोगे। देखो एक क्वेश्चन सब्जेक्टिव पूछा जाता है, विद्युत रासायनिक श्रेणी के किस आधार पर बनाई गई समझाइए, ऐसा पूछा जाता है। देखो कॉपर सल्फेट के विलयन में से लोहे की छड़ डाली जाती है तो विलयन का रंग धीरे धीरे नीला रंग क्यों गायब हो जाता है? ये क्वेश्चन क्या कर रहा है, कॉपर सी यू एस ओ फोर का विलयन है, इसमें लोहे का छड़ मतलब एफ ही मिलाया जाता है। ये पूछ रहा है कि धीरे धीरे इस ये कॉपर नीले कलर का होता है, नीला कलर क्यों गायब हो जाता है, क्यों? देखो यहाँ पे क्यों गायब होता है मैं बता रहा हूं। ये है आपका विद्युत रासायनिक श्रेणी का, कहा गया भाई विद्युत, इसको मैं कॉपी करके उधर ही रख देता हूं। ये।
इसको एक कॉपी करके उधर रख लेता हूँ, बताने में आसानी होगा, बार बार आगे पीछे नहीं, क्योंकि सब तत्व तो क्योंकि अभी तो याद किसी को हुआ नहीं होगा। देखो यहाँ पे देखो कापर, कापर कहाँ पे है? देखो भाई मैं मिटा रहा हूँ, कापर, कापर कहाँ पे है? कापर आपका ये है, कापर ये है। देखो भाई ये कापर है आपके सामने, इसके पहले आपका लोहा यहाँ पे है, तो कापर लोहे के ऊपर, देखो लोहा जो है कापर के ऊपर है भाई, तो लोहा जब कापर के ऊपर है ना, तो इस क्वेश्चन में क्या होगा ध्यान देना यहाँ पे, तो ये लोहा जो है कापर के ऊपर उपस्थित है, तो ये लोहा को मार के भगा देगा और यफी कहेगा भाई यफी को लेकर मैं लेके जाऊंगा, मैं सोऊंगा इसके साथ, यफी एस ओ फोर बनाएगा और कापर बाहर क्यों नहीं, अरे सी एल टू नहीं होगा भाई, अरे भाई आयोडीन होगा, आयोडीन होगा वहां पे, है ना, अरे आयोडीन होगा, बात समझ भाई। देखो इसी तरह से आपके सामने सिल्वर नाइट्रेट के विलयन में ए जी एन ओ थ्री है, सिल्वर नाइट्रेट मतलब A G N O three, N O three के विलयन में कापर डालने पर, है ना, कापर डालने पर विलयन का नीला रंग क्यों गायब हो जाता है, है ना। अब देखो भाई इस श्रेणी में देखोगे सिल्वर मतलब एजी, एजी कहाँ पे है, यहाँ पे एजी है और कापर यहाँ पे भाई, ये कापर इससे ऊपर उपस्थित है ना, कापर इससे पहले आ रहा है, तो इसके विलयन से एजी को हटाकर अपने आप को बैठा देगा, इसको एजी को हटाकर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी यू है ना एन ओ थ्री बना लेगा, प्लस एजी हो जाएगा। भाई अगर ऊपर होगा तो रिएक्शन करेगा। तो आप आंसर में क्या लिखोगे कि चूंकि विद्युत रासायनिक श्रेणी में कापर जो है एजी से ऊपर स्थित है, इसलिए विलयन से एजी मतलब सिल्वर को प्रतिस्थापित कर देगा, है ना, ऐसा ही आंसर में लिखना है। निम्नलिखित का कारण स्पष्ट कीजिए। तनु हाइड्रोक्लोरिक क्लोरिक अम्ल यानी H C L, H C L, zinc से, जिंक से यह क्रिया करता है, है ना, जबकि तांबा के साथ नहीं करता है। क्यों नहीं करेगा भाई? देखो विद्युत रासायनिक श्रेणी से स्पष्ट हो जाएगा भाई, है ना? मैं मिटा दे रहा हूं, सब कुछ मिटा दे रहा हूं, ये विद्युत रासायनिक श्रेणी से स्पष्ट हो जाएगा क्यों नहीं करता है। देखो आपसे क्या कर रहा है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का मतलब क्या होता है, एच सी एल है। यह तनु, तनु है, यह तनु यह जिंक के साथ क्रिया कर लेता है, जबकि कापर के साथ एच सी एल क्रिया नहीं करता। क्यों? क्यों? देखो, देखो होता क्या, ये आपका क्या है, एच है, और जिंक कहां पे है, जिंक यहां पे, तो जिंक इसे एच को हटाकर अपने आसानी से हटा देगा एच को।
Z N C L two बना देगा और एच टू बाहर निकल जाएगा जिंक। जबकि ये कॉपर जो है ऐसा नहीं कर पाएगा क्योंकि कॉपर हाइड्रोजन के नीचे स्थित है, इसमें उतना दम नहीं है, है ना। हम्म? हाँ? तो लिख सकते हैं विद्युत रासायनिक श्रेणी में, इसका रीजन लिख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में जिंक जो है हाइड्रोजन के ऊपर स्थित है, इसलिए हाई मतलब इसलिए आसानी से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित कर देता है, जबकि कॉपर हाइड्रोजन के नीचे स्थित है इसलिए आसानी से प्रतिस्थापित नहीं कर पाता है, है ना। ये लिख सकते हो आप लोग। इसी टाइप के सभी प्रश्न है। विद्युत रासायनिक श्रेणी के देखकर आप ऊपर वाला नीचे वाले को भगा देगा, नीचे वाला ऊपर वाले को नहीं भगा पाएगा, आप कर लोगे, है ना, आप कर लोगे, मुझे पूरा विश्वास है। आप देख लेना, बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए इसमें दिया हूं। और ये ऐसा टॉपिक है, है ना, ऐसा टॉपिक है जहां से क्वेश्चन बनता ही, ही बनता है, ऐसा टॉपिक है जहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बात समझ में आई क्या? बात समझ में आई क्या? आप एक बार फिर से प्रैक्टिस करना, सब क्वेश्चन कर लोगे। छोटा सा कंसेप्ट है, विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो ऊपर है नीचे वाले को भगा देगा, नीचे वाला ऊपर वाले को नहीं भगा पाएगा, नहीं भगा पाएगा, नहीं भगा पाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई सभी को? यहां तक क्लियर है? हाँ या ना? क्लियर है ना? क्लियर है कि नहीं है बताओ? ऊपर वाला नीचे वाले को भगा देगा, नीचे वाले ऊपर वाले को नहीं भगा पाएगा। नहीं, पहले नहीं हो सकता भाई, विद्युत रासायनिक श्रेणी एक ही है, उसी को आपको याद करना पड़ेगा तभी कर पाओ। याद करने का मैंने ट्रिक भी बता दिया, इसको मैंने ट्रिक भी कर बता दिया। क्लियर है कि नहीं? प्रैक्टिस कर लोगे कि नहीं कर लोगे? ट्रिक समझ गया कि नहीं? बस आपको मैं हजारों क्वेश्चन करा दूंगा तब पर भी चीजें आपको उतना ही आएंगी जितना एक क्वेश्चन से आएंगी। मेरे कहने का मतलब यह है कि जो ऊपर है नीचे वाले को भगा देगा, नीचे वाला ऊपर वाले को नहीं भगा पाएगा। ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन में बनता है इस तरह से, सब्जेक्टिव क्वेश्चन में ऐसे बनता है। आपके सामने क्वेश्चन भी मैंने दो चार कर दिया है, देखो ऐसे, देखो ऐसे क्वेश्चन बनता है, ऐसे क्वेश्चन बनता है, ऐसे क्वेश्चन बनता है। प्रैक्टिस कर लेना। हाँ, श्रेणी याद करना पड़ेगा। श्रेणी याद करने का ट्रिक मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था, है ना। इसे नोट कर लो सभी लोग फटाफट, ये सब चीजें। ऐसे क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन का आंसर भी दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, देखना सभी लोग, है ना।
तो चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या स्टार्ट करते हैं, बैटरी, है ना। बैटरी स्टार्ट करते हैं कि क्या होता है बैटरी, कैसे काम करता है बैटरी, ये सभी चीजें हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ध्यान देना यहाँ पे, देखो बैटरियां जो होती हैं, देखो यहां से पहले तो क्वेश्चन बहुत कम पूछा जाता है, ना मात्र का क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना, इसलिए मैं बहुत बेसिक ही आपको बताने वाला हूं। देखो बैटरी जो होता है, व्यावसायिक बैटरियां दो प्रकार की होती है, कौन कौन, एक प्राथमिक सेल होता है, द्वितीयक सेल होता है दूसरा, ठीक है। अब प्राथमिक सेल में दो प्रकार की बैटरियां होती हैं, एक प्रकार की बैटरी क्या होता है जिसका नाम हम लोग कहते हैं शुष्क सेल, है ना, दूसरा मरकरी सेल। एक शुष्क सेल, दूसरा क्या, मरकरी सेल नाम लिखा जाता है, है ना। बात समझ में आ रही है यहां तक सभी को, ठीक है। और द्वितीयक सेल जो होता है उसमें क्या, सीसा संचायक सेल, निडन, निकिन, एन आई सी मतलब निकिल कैडमियम बैटरी, ये दोनों चीजें आती हैं, ठीक है। बात समझ में आई यहां तक सभी को? बताओ ना। बोर्ड एकदम गर्म हो चुका है ना, पढ़ाते पढ़ाते, ठीक है। देखो और एक होता है ईंधन सेल, तीसरा क्या होता है, ईंधन सेल, ये ईंधन सेल होता है, एक तीसरा ईंधन सेल होता है। प्राथमिक सेल का मतलब ये होता है ये सेल एक बार प्रयोग किया जा सकता, सकता है, केवल एक बार प्रयोग किया जा सकता है। जैसे आपकी घड़ी में जो बैटरी लगती है, हमारे इस एसी के रिमोट में जो बैटरी लगी हुई है, है ना, ये सभी बैटरियां प्राथमिक सेल होती हैं। मोबाइल में जो बैटरी लगती है रिचार्ज कर सकते हो, उसको चार्ज कर सकते हो चार्जिंग में लगा के, तो द्वितीयक सेल होती है, उसकी बात हम लोग नहीं कर रहे हैं। देखो प्राथमिक सेल दो प्रकार का होता है, एक शुष्क सेल, दूसरा मरकरी सेल। शुष्क सेल में क्या होता है आपके एग्जाम में, मैं देखो शुष्क सेल कैसा बना होता है ये मैं बता रहा हूं, यहाँ पे आपके सामने शुष्क सेल बना रहा हूं। देखो इस तरह से शुष्क सेल होता है, ऐसे आप लोग देखे होंगे जो घड़ी उड़ी में जो बैटरी लगती है गोल वाली, वही शुष्क सेल होती है। वही जो घड़ी वाली घड़ी उड़ी में बैटरी लगती है गोल वाली, वही शुष्क सेल होता है। वही क्या होता है, शुष्क सेल होता है, वही शुष्क सेल होता है। इसमें देखो बीच में आप लोग देखे होंगे एक रॉड लगा होता है ब्लैक कलर का, आप लोग देखे होंगे, इसलिए मैं आज का पीपीटी का कलर व्हाइट रखा हूं ताकि आपको ब्लैक कलर करके दिखा सकूं, है ना। ब्लैक कलर का इस तरह से ब्लैक कलर का रॉड, ये देखो ब्लैक कलर का रॉड होता है, आप लोग देखे होंगे बैटरी में, है ना, ऐसे, ठीक है। तो ध्यान देना इसमें जब ब्लैक इस टाइप का ये शुष्क सेल की बैटरियां होती हैं, इसमें जब ध्यान देना सभी लोग, इसमें देखो ये जो ब्लैक कलर का रॉड होता है, हम्म, ये बना किससे होता है, इसे ये होता है जो है कैथोड, इसे क्या कहते हैं, कैथोड कहते हैं, दिख नहीं रहा है, इसे कहते हैं कैथोड।
कैथोड कहते हैं, इस राड को कैथोड कहते हैं। बाकी इसके साइड का जो होता है, इधर कप है ना, इधर इधर एक कप लगा होता है, आप लोग देखे होंगे स्टील कलर का, आप बैटरी फोड़ के देखना, इसे कहा जाता है एनोड। ठीक है, ये आपको फिगर में बता दे रहा हूं कहां कैथोड होता है, कहां एनोड होता है। एनोड होता है। और जो कैथोड होता है वह जिंक का कप होता है। कैथोड जो होता है किसका कप होता है, जिंक, सॉरी एनोड, ये जिंक का कप होता है। आप लोग देखो पीतल सा कप होता है एवरीडे सेल सेल वाली बैटरी। और कैथोड जो होता है, है ना, यह कार्बन की छड़ होती है, उसके ऊपर M N O two manganese oxide और कार्बन का चूर्ण लगाया होता है। इतना ही नहीं, इसके चारों तरफ एक काला कलर का, काला ही कलर का, ये, ये पूरा काला कलर का ऐसे पदार्थ भरा होता है। आप लोग देखे होंगे ये पूरा इस तरह से भरा होता है, इस तरह से पूरा भरा होता है, ऐसे ऐसे पूरा भरा होता है, पूरा तरीके से इस तरह से क्या होता है, इसमें भरा होता है, इस तरह से पूरा भरा होता है। ठीक है, ऐसे ऐसे पूरा भरा होता है, इस तरीके से पूरा भरा होता है काला कलर का पदार्थ। तो ये काला कलर का पदार्थ भरा हुआ है, है ना, इसको क्या कहते हैं, इसको जो काला कलर का ये जो पदार्थ भरा हुआ है इसको हम लोग क्या कहते हैं भाई, इस पदार्थ जो होता है ये विद्युत अपघट्य होता है, जो कि होता है M N N H S O four, है ना, मतलब अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का मिश्रण होता है। N H S O four ammonium chloride और जिंक क्लोराइड का मिश्रण होता है। N H S O four और जिंक क्लोराइड का क्या होता है, मिश्रण होता है। देखो ये कप आपका यहाँ होता है, ऐसे कप, है ना, ये क्या होता है, हाँ हाँ भाई ये क्या होता है, ये देखो भाई आपको इतना डीप नॉलेज आपको बता रहे हैं, जो आपके घर में बैटरी आती है उसकी, ये क्या होता है, यहाँ पे देखो ये विद्युत अपघट्य होता है, ये विद्युत अपघट्य होता है। आपके सामने स्पष्ट है। एनोड का काम क्या करता है, जिंक का कप, यही पूछा जाता है। कैथोड का काम क्या करता है, ये ये जो छड़ है कार्बन की छड़ और M N O two manganese oxide और कार्बन की चूड़, और विद्युत अपघट्य क्या होता है, अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का पेस्ट, ये विद्युत अपघट्य होता है, है ना, ये विद्युत अपघट्य होता है। ये इतना याद रखना। एग्जाम में बस यही पूछेगा कि शुष्क सेल या लैंकासी सेल में, शुष्क सेल में कैथोड का कौन होता है, एनोड कौन होता है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछेगा तो आप बता देना। और देखो इसमें देखो ये रिएक्शंस होती है, रिएक्शन ज्यादा फोकस मत करना कि एनोड पर क्या होता है, एनोड पर ऑक्सीकरण होगा भाई, एनोड पर देखो ऑक्सीकरण हो गया, कैथोड पर क्या होगा, अपचयन हो गया, और इन दोनों रिएक्शन को जोड़ते हैं तो ये रिएक्शन निकल के आती है। हालांकि रिएक्शन याद करने पे ज्यादा फोकस मत करना, याद करोगे भी नहीं कर पाओगे, कोई मतलब नहीं। ठीक है, बात समझ में आई क्या यहां तक? हाँ हाँ, बात समझ में आई?
नो नेट सेल जो आता है, शुष्क सेल का जो इलेक्ट्रोड विभव होता है 1.5 वोल्ट होता है। जाके देख लेना बैटरी निकाल के 1.5 वोल्ट लिखा होगा। अरे मैं देख रहा हूं ना, इसमें इसमें जो बैटरी लगी है डूरा डूरे सेल का बैटरी लगी हुई है, देखो ये डूरा सेल का बैटरी लगी हुई है और इस बैटरी पे भी 1.5 वोल्ट लिखा हुआ है, देख लेना, ध्यान से दिख रहा है तो देख लो, 1.5 वोल्ट का लिखा है। इस टाइप की बैटरी है की बात मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो 1.5 वोल्ट का है ना बैटरी होती है। कितना बैटरी होती है, इसका वोल्टेज कितना होता है भाई, 1.5 वोल्ट होता है। इसका वोल्टेज कितना होता है, 1.5 वोल्ट होता है। कितना होता है वोल्टेज, 1.5 वोल्ट होता है। दीवार की घड़ी में रिमोट की बैटरियां, रिमोट की बैटरियां, रेडियो की बैटरियां, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हैं। मरकरी सेल या पादर सेल, दूसरा हम लोग पढ़ेंगे मरकरी सेल या पादर सेल कहेंगे। मरकरी सेल या फिर इस दूसरे का नाम क्या पढ़ेंगे, है ना, दूसरा मरकरी सेल या पादर सेल, मरकरी सेल के नाम से इसे जाना जाता है। देखो ये जो सेल होती है आप लोग देखे होंगे घड़ी उड़ी के बैटरी में, अरे अरे आपकी घड़ी, घड़ी जो हाथ वाली घड़ी नहीं आती, छोटी वाली घड़ी, उसमें इस टाइप की बैटरियां लगी होती हैं, ऐसे ऐसे की बैटरियां होती हैं ऐसे। मैं दिखा दूं आपको बैटरी, मैं दिखा दूं बैटरी आपको, एक मिनट मैं दिखा रहा हूं, ध्यान देना। देखो ये बैटरियां इस टाइप की होती हैं, आप लोग देखे होंगे घड़ी उड़ी में लगती है बैटरियां, ऐसे होती हैं बैटरियां ऐसे, है ना। ये किस इस बैटरी को क्या कहा जाता है, मरकरी सेल कहा जाता है। और इस टाइप की बैटरी होती है। इसमें एनोड कैथोड कहाँ होता है, ध्यान देना। इसमें जो एनोड होता है, ये एनोड जो होता है ये ऊपर की ओर होता है, यहाँ पे ना, यहाँ पे होता है। एनोड जो होता है ये ऊपर की ओर होता है ना, यहाँ पे होता है। एनोड जो होता है यहाँ पे होता है। ये क्या है, ये इसमें क्या है आपका एनोड है, एनोड जिंक अमलगम होता है, जेडएन एच जी, ये जिंक अमलगम कहा जाता है। इसे कहा जाता, क्या कहा जाता है, जिंक अमलगम। ये आपका एनोड का काम करता है। जिंक अमलगम ऊपर होता है जो कि एनोड का काम करता है ना। और नीचे एच जी ओ और कार्बन का पेस्ट होता है नीचे, है ना, H G O plus carbon का पेस्ट होता है, ये कैथोड का काम करता है, ठीक है, ये कैथोड का काम करता है। और विद्युत अपघट्य के रूप में यहाँ पे जो होता है के O H N A O, इसमें K O H plus Z N O का विलयन होता है, जेड एन ओ का विलयन होता है विद्युत अपघट्य के रूप में, है ना, है ना, ये होता है, ठीक है। बात समझ में आई यहां तक, बताओ, है ना, बात समझ में आई ना, बताओ, क्लियर है यहां तक? हाँ, विद्युत अपघट्य क्या, के ओ एच और जेड एन, मैं बैटरी को यहीं पे बना दिया, के ओ एच और जेड एन ओ का पेस्ट होता है विद्युत अपघट्य। बस आपको यही याद होना चाहिए कि जिंक, आ, इसमें जिंक अमलगम एनोड होता है, कैथोड होता है H G O paste, carbon paste, मतलब ज्यादा नहीं है, दो तीन है तो याद करना ही पड़ेगा, कैथोड नीचे होता है, हाँ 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 ठीक है। और ये दोनों रिएक्शंस होते हैं, यहाँ पे रिएक्शंस होती हैं, यहाँ पे फाइनल रिएक्शन ये होती है, हालांकि इसको ऊपर ही लिखना चाहिए था यहाँ पे काट पीट के इसको, चलो ये जो यहाँ पे रिएक्शंस होती है। और इसका जो वोल्टेज होता है 1.35 वोल्टेज होता है, और इसमें जो विभव हमेशा स्थिर रहता है, आयन नहीं होता है। यहाँ पे कोई भी आयन नहीं है, देख लो इस रिएक्शन में कोई भी आयन नहीं है, देखो यहाँ पे, और इस रिएक्शन में देखो यहाँ पे, इस रिएक्शन में क्या है, यहाँ पे टू, टू प्लस आयन है, ये इसमें आयन है, यहाँ पे आयन है, आयन है, जबकि इस वाले रिएक्शन में आप देखोगे यहाँ पे आयन नहीं है, इसलिए इसका विभव हमेशा स्थिर होता है, इसलिए इसी को घड़ी में लगाया जाता है। हाँ, नीचे कैथोड, कैथोड नीचे की ओर होता है, और इसका वोल्टेज 1.35 वोल्ट होता है। और ये नीचे की ओर लगाने का मतलब ये होता है, देखो ये जो घड़ी में लगाने का मतलब है कि हमेशा एक साइड का भी, देखो घड़ी देखते होगे कभी कम बेसी नहीं होती है, जब तक चलती चलती है, जब रुक जाती तो रुक जाती है। भाई कभी आपका समय ही खराब हो तो बात अलग है, जब समय खराब होता है तो घड़ी भी चल के क्या ही करेगी, जब समय खराब है ना, है ना। तो ये क्लियर हो जाना चाहिए आपको। इसमें कुछ याद करने लायक क्या क्या चीजें हैं, याद करने लायक चीजें ये हैं आपका कि एनोड क्या होता है, जिंक अमलगम, कैथोड क्या होता है, या जियो ना, और कार्बन का पेस्ट, और ये विद्युत अपघट क्या होता है, के ओ एच और जेड एन ओ, ठीक है, ये होता है। और इसमें आयन नहीं होता है, इसका विभव स्थिर होता है, विभव कितना 1.35 वोल्ट विभव होता है इसका, ठीक है, क्लियर है। अब द्वितीयक सेल या संचायक सेल की बात करेंगे, इनको अनेक बार यूज किया जा सकता है, इसको चार्ज रिचार्जेबल होता है। द्वितीयक सेल क्या होता है, रिचार्जेबल होता है, इसको रिचार्ज कर सकते हैं और अनेक बार इसका प्रयोग कर सकते हैं। कौन, द्वितीयक सेल को हम, है ना, रिचार्जेबल होता है, अनेक बार इसको रिचार्ज कर सकते हैं, कई बार चार्ज करके उसका यूज कर सकते हैं। जैसे इन्वर्टर की बैटरी हो गया, घर में जो बैटरी लगी हुई है वो सब बैटरियां हो गई। दरअसल यहाँ पे लाइट नहीं है ना, लाइट नहीं इसलिए चेहरा काला दिख रहा है, ऊपर की लाइट मैंने आपका रखा है। खूब गर्मी हो रही है, एकदम गर्मी इतना ज्यादा हो रही है क्या ही बताऊं मैं, है ना, पूरा मकान पैक है, उसके बाद ही मैं पढ़ा रहा हूँ, चूंकि ये कंप्लीट करना है, ठीक है। द्वितीयक सेल क्या होता है, इसमें अनेक प्रकार की, अनेक बार इसका प्रयोग किया जा सकता है और इसमें रिचार्जेबल होता है, रिचार्ज किया जा सकता है। सीसा संचायक सेल, जिसका एग्जाम्पल क्या होता है, जिसे सीसा संचायक सेल वाहन में जो बैटरी लगती है, इन्वर्टर की बैटरी, ऐसे इसके एग्जाम्पल होते हैं, है ना। जैसे इसके एग्जाम्पल में सीसा संचायक सेल है, है ना, जो वाहन में बैटरी लगती है, इन्वर्टर में जो बैटरी लगती है, वो ये आपका क्या, हम्म, इसके उपयोग किया जाता है वाहन में, यानी कार बैटरी, इन्वर्टर बैटरी। और ये जो बैटरी होती है इस टाइप की होती है, देखो ऐसे होती है बैटरी, आप देखेंगे इस टाइप की बैटरी होती है, इसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, देखो है ना, इसमें क्या होता है बैटरी में, देखो ऐसे ऐसे होता है।
इस तरह से होता है, इस टाइप से होता है बैटरी में। हालांकि कलर कलर बना दिया, कलर सलर होता नहीं उसमें, ठीक है, इतना कलर होता नहीं है। इसमें देखो क्या होता है, एनोड, एनोड का काम देखो पीबी करता है और कैथोड काम पीबीओ2 मतलब लेड ऑक्साइड, और इसमें पीबी का ग्रिड भरा होता है, ठीक है। कैसे होता है इसमें देखो, इसमें कुछ छड़े जो है, मान लो रेड वाला ये एनोड का काम कर रहा है तो इसको एक साथ ऐसे करके जोड़ दिया जाता है, और ये ब्लैक वाला मान लो कैथोड का काम कर रहा है तो इसको इस तरह से लाके जोड़ दिया जाता है ब्लैक वाले ना, ये कैथोड का काम करेगा, ये एनोड का काम है ना। ऐसी बैटरी होती है, आप देख लेना, इन्वर्टर की बैटरी फोड़ के देख लेना अपने घर में होगा तो, है ना। तो इसमें भी याद करना लेड की और ये पीबी की बैटरी इस तरह होती है। इसकी रिएक्शंस इस तरह से रिएक्शंस होती है सर, है ना, इस टाइप की रिएक्शंस होती है, इस टाइप से रिएक्शन होती है। रिएक्शन में आवेशन जब होता है, दो चीजें, आवेशन जब होता है तो एनोड से कैथोड की तरफ यहाँ पे क्या होता है, धारा बहती है, है ना, है ना, बात समझ लेना। दो टाइप्स इसका रिएक्शन होता है, एक समय जब निरावेशन होता है, और हाँ एक चीज और है, एनोड कैथोड तो याद कर लिए, विद्युत अपघट्य क्या भरा होता है, जो आप लोग मार्केट से पनिया लेकर आते हो एच टू एस ओ फोर का, ये आपका विद्युत अपघट्य के रूप में भरा होता है। क्या, विद्युत अपघट्य के रूप में भरा होता है, है ना। जो मार्केट से पानी लेकर आते हो एच टू एस ओ फोर का, वो इसमें विद्युत अपघट्य की ओर भरा होता है, है ना। बात समझ में आई क्या, बताओ, है ना। अब देखो जब इसका आवेशन होता है तो इसका ये रिएक्शन होता है, है ना। अब इसके डिटेल में ज्यादा नहीं जा रहे हैं। अब जब निरावेशन होता है तो आपका ये रिएक्शन होता है, ये रिएक्शन होता है। थोड़ा हमारा बात याद कर लेना, ठीक है, बात समझे, है ना। निरावेशन होता है तो ये रिएक्शन होता है, और आवेशन होता है तो ये रिएक्शन होता है। बात समझ में आई क्या, हाँ, है ना, बात समझ में आई क्या, बताओ। नहीं यार ये तो पूरा रिएक्शन लिखे नहीं है, ये होता है। चलो जाने, रिएक्शन पे ज्यादा फोकस मत करो, क्योंकि इसके ये तो अभी दोनों एक साथ अर्थात इसको संतुलित करते, एक साथ है ही नहीं, है ना, एक साथ है ही नहीं, एक तो एक साथ है ही नहीं, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। आवेशन निरावेशन का ये रिएक्शन, वैसे रिएक्शन याद भी नहीं होगा और इससे छोटा मोटा क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आगे करा दूंगा, बता दूंगा क्वेश्चन कैसे करना है, ठीक है। देखो एक बार 12 वोल्ट की सीसा संचायक बैटरी और 6 गैल्वेनिक सेल लगे होते हैं, प्रत्येक पर 2-2 वोल्ट का विभव उत्पन्न होता है, यह आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। ये सीसा संचायक वोल्ट होता है, बैटरी होती है ना।
प्रत्येक सेल पर कितना वोल्ट होता है, इसमें दो वोल्ट होता है, है ना। तो इसमें आपको याद क्या रखना है, फिर से मैं स्पष्ट रूप से, एनोड क्या होता है, कैथोड क्या होता है और विद्युत अपघट्य क्या होता है, ये याद रखना। आवेशन निरावेशन की वैल्यू ही नहीं दे रहा हूं, क्योंकि अगर याद भी करोगे तो ये चैप्टर इतना बड़ा है ना, ये सब चीजें एग्जाम तक नहीं याद रह जाएंगी, ठीक है। चलो यहाँ पे चलते हैं, ईंधन सेल की बात करते हैं। ईंधन सेल जो होता है ये गैल्वेनिक सेल जिसमें H two C H four का मतलब मेथे, ये मेथेन है और C H three O H ethyl methyl alcohol आदि सेलों का दहन करके विद्युत ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करते हैं, उसे ईंधन सेल कहते हैं। इसमें देखो इलेक्ट्रॉन का कैसे होता है, कार्बन, प्लेटिनियम और पीडी मतलब पेलेडियम, पेलेडियम के धातु पर ऑक्साइड होता है उसमें, ठीक है। और हालांकि है ना, इसमें जो विद्युत अपघट्य होता है किसका होता है, NaOH और KOH का विलयन होता है। इसकी दक्षता कितना होता है बताओ, दक्षता इसका कितना होता है, 70% होता है। और हाइड्रोजन ऑक्सीजन ईंधन सेल या बोकानो बैटरी इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। बात समझ में आई यहां तक सभी को, यहां तक बात समझ में आई सभी को क्या बताओ। और हाइड्रोजन या ईंधन सेल इसका एग्जाम्पल है हाइड्रोजन बैटरी का, ठीक है ना, क्लियर है यहां तक बताओ। देखो हाइड्रोजन सॉरी ऑक्सीजन ईंधन सेल बैटरी कैसा होता है, इस टाइप से होता है, देखो ऐसे होता है। देखो ये सब चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इसलिए मैं पीपीटी से पढ़ा रहा हूँ, नहीं तो मैं इसको पीपीटी से नहीं पढ़ाता, ठीक है। और थोड़ी मोड़ी चीजें याद रखनी है, जैसे कौन एनोड होता है कौन कैथोड होता है, ठीक है। देखो इसमें ये आपका यहाँ पे लगाया जाता है, रेड कलर से बना हुआ है इसको, ये आपका होता है एनोड, ठीक है, यहाँ होता है कैथोड, ठीक है, यहाँ एनोड होता है, यहाँ कैथोड होता है, ठीक है ना। और यहाँ से, यहाँ से हम लोग एंट्री कराते हैं, क्या एंट्री कराते हैं, एच टू ओ का एंट्री कराते हैं, ठीक है। और यहाँ से सॉरी यहाँ से आपका क्या एच टू ओ जल का एंट्री कराते हैं, और यहाँ से ऑक्सीजन का एंट्री कराते हैं, ठीक है। हम्म, इस टाइप का बना होता है, बिल्कुल आराम से पढ़ा रहे हैं, इस टाइप का बना होता है आ, आ, मतलब बैटरी। अब बैटरी का फिगर भी आपको बनाने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कैथोड आपका और यहाँ से आपका एच टू ओ, देखो सबसे अच्छी बैटरी यही होती है, क्योंकि प्रदूषण के रूप में यहाँ से एच टू ओ जल निकलता है।
नहीं नोट नहीं करना, जो मैं बता रहा हूं उसी पॉइंट को ध्यान रखना है। इसकी दक्षता सेवेंटी परसेंट होती है, है ना, इतना बात याद रखना, ठीक है। अब देखो यहां से एच टू हाइड्रोजन गैस यहां से एंट्री कराते हैं, यहां से ऑक्सीजन गैस, और इधर से जो निकलता है एच टू ओ निकलता है, ठीक है। देखो इसमें क्या होता है, ईंधन के रूप में हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस का यूज करते हैं, है ना। ईंधन के रूप में किसका यूज करते हैं बताओ, ये पूछा जाता है। ईंधन के रूप में किसका यूज करते हैं, है ना, ईंधन के रूप में किसका यूज करते हैं बताओ भाई, ये पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। देखो ईंधन के रूप में किसका यूज करते हैं, हाइड्रोजन या और ऑक्सीजन का यूज करते हैं। और यहाँ पे आपका होगा इलेक्ट्रोड, ना, यहाँ पे इलेक्ट्रोड क्या होता है, इलेक्ट्रोड क्या होता है यहाँ पे, कार्बन। इलेक्ट्रोड क्या होता है यहाँ पे बताओ, कार्बन की छड़ या फिर प्लेटिनियम या प्लेटिनियम के ऑक्साइड होता है, है ना, ये इलेक्ट्रोड का काम करता है। विद्युत अपघट क्या होता है, सांद्र, कौन का मतलब ये सांद्र है, सांद्र KOH या विद्युत अपघट होता है। ताप इसका 200 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, दाब 20 से 40 एटीएम होता है। और एनोड का काम हाइड्रोजन और कैथोड का काम क्या करता है बताओ, ऑक्सीजन करता है, ठीक है। और यहाँ पे अपक्रिया क्या होती है इसके चक्कर में मत पड़ना, ये जरूरी नहीं है। मैंने पिछली बार आपको अपक्रिया बताई भी थी, लेकिन अपक्रिया में जरूरी नहीं है, अपक्रिया पूछी नहीं जाती, ठीक है, हाँ है ना, ठीक है। और यहाँ पे ये सब क्रिया होती है और इसमें इसके द्वारा एक वोल्ट निकाला जाता है जो जल प्राप्त होता है। यहाँ से देखो वेस्टेज के रूप में यहाँ पे जल प्राप्त हो रहा है, इस जल का जो ताप होता है भाई सौ डिग्री सेंटीग्रेड ताप होता है। इसका एग्जाम्पल, इस ये जो हाइड्रोजन सेल, इसका यूज जो अपोलो, जेमिनी, अंतरिक्ष आदि कार्यक्रमों में यूज किया गया था ना। तो आपको याद रखना है कि हाइड्रोजन ईंधन सेल में क्या होता है, ये याद रखना है। ईंधन सेल में क्या होता है, क्या क्या याद करना है, ध्यान देना। इसका वोल्टेज कितना होता है ईंधन सेल का, ईंधन सेल का वोल्टेज कितना होता है यह आपको याद रखना है। ईंधन सेल का वोल्टेज कितना होता है, एक वोल्ट होता है। हम्म और जो जल निकलता है उसका ताप कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड ताप होता है, यह याद रखना है, ठीक है। और संक्षारण इससे पहले एनोड कैथोड क्या, हाइड्रोजन एनोड और ऑक्सीजन कैथोड का काम करता है, कैथोड के साइड लगाते हैं। और ईंधन इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं। और विद्युत अपघट KOH होता है। सबका एनोड कैथोड विद्युत अपघट याद कर लेना, ठीक है, सबका हर एक प्रकार के सेल का आपका काम हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो संक्षारण के बारे में पढ़ते हैं, संक्षारण क्या होता है। संक्षारण देखो, जब आप लोग मूर्छा, मूर्छा जानते होगे ना, लोहा कभी बाहर रखते तो लोहा मूर्छा पकड़ लेता है, काला हो जाता है ना, मूर्छा पकड़ लेता है, उसी को संक्षारण कहते हैं।
उसी को क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। लोहा काला हो जाता है, मूर्छा पकड़ा, उसी को संक्षारण कहते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है नमी अथवा वायु की उपस्थिति में किसी धातु के सतह को धीरे धीरे नष्ट हो जाना क्या कहलाता है, संक्षारण कहलाता है। जैसे लोहे का जंग लगना, चांदी का बदरंग होना, तांबे और कांसे का हरे रंग में परत जमना, ये आपका संक्षारण कहलाता है ना। इसके क्रिया विधि पे हम लोग नहीं जाएंगे, जाएंगे एनोड कैथोड। देखो लोहा का जब संक्षारण होता है उसमें एनोड का काम क्या करता है, A N O, A N होगा, ओ डी, एनोड का काम क्या करता है, लोहा करता है, है ना, जल करता है और ऑक्सीजन करता है, एनोड का काम, ठीक है। कैथोड का काम क्या करता है, लोहा करता है, वायु करता है और बताओ क्या करता है कैथोड का काम, बताओ बताओ भाई क्या करता है कैथोड का काम, लोहा करता है, वायु करता है और अपचयन करता है, अपचयन करता है, ठीक है, है ना। अभिक्रियाएं क्या होती हैं इससे नहीं मतलब आपसे, इससे नहीं मतलब कि अपक्रियाएं क्या होती हैं, ठीक है। हाँ जंग लगना, अपक्रियाएं क्या होती इससे हमसे नहीं मतलब, पिछली अपक्रियाएं कहीं आपसे पूछी नहीं, पूछे ही नहीं। अब thank you, light आ गई सर, लाइट आ गई ना। अपक्रियाएं क्या होती हैं इससे हमसे नहीं मतलब, आपसे एग्जाम में पूछा भी नहीं जाएगा अपक्रियाएं क्या होती है ना। संक्षारण को समझाइए, ऐसे भी नहीं लिख पूछा जाएगा, क्योंकि बताने से क्या मतलब, जब आपको मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगा लेक्चर लंबा होगा, हाँ जंग लगती है, लेकिन पूछा तो यही जाएगा लोहे मतलब यहाँ पे क्या अपचयन होता है, अपचयन होगा, पूछा तो आपसे यही जाएगा कि एनोड पे क्या होता है, लोहा और जल से क्रिया करके ऑक्सीकरण होगा एनोड पे, और कैथोड पे क्या होगा, लोहा और वायु के एनोड पे क्या लोहा और जल, कैथोड क्या लोहा और वायु। यहाँ पे क्या होगा अपचयन, यहाँ पे होगा ऑक्सीकरण, ठीक है। इतना ही याद रखना आपको, है ना। बात समझ में आ रही है आपको? हम्म पिछली बार जब मैंने इसको पढ़ाया था तो इसमें बहुत ही अच्छे से डिटेल में इसको बताया था, लेकिन मैंने देखा क्रियाविधि से क्वेश्चन कहीं नहीं पूछा, है ना। तो ना ये क्रियाविधि से क्वेश्चन नहीं पूछा, इसलिए मैंने नहीं करा रहा हूं, ठीक है, है ना। अब देखो लोहा जंग लगने से बचने का उपाय, पहला लोहे को वायुमंडल के संपर्क में ही ना आने दें। देखो इसमें एनोड कैथोड का काम कौन कर रहा है, लोहा। लोहा को जब जल नहीं आएगा, वायु नहीं मिलेगा तो जंग नहीं लगेगा, पहला रीजन हो गया। दूसरा क्या, सतह पर पेंट कर दें। भाई अगर लोहे के सतह पर हम लोग पेंट कर देंगे तब पर भी वायुमंडल के संपर्क में नहीं आएगा, जंग लगने का तीसरा बचा क्या है, सतह पर विष फिनाल का लेपन कर दे। एक विष फिनाल होता है उस पर लेपन कर देंगे सतह पे, तब पर भी आपका जंग नहीं लगेगा। धातु की सतह पर अक्रिय धातु जैसे जेडएन, एसएन आदि का क्या कर दें, परत चढ़ा दें, तब पर भी जंग नहीं लगेगा। लोहे के जंग लगने से विद्युत अपघट्य विद्युत रासायनिक अपक्रिया के कारण होती है, जिसे संक्षारण का बचाव कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। बात समझ में आई है ना। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, एग्जाम में संक्षारण का बचाव का उपाय लिखे, इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा। उपाय आप ये चार उपाय लिख सकते हो, काम हो जाएगा। पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, जितना भी सेल मैंने बताया इन सेल के एनोड और कैथोड का नाम याद रखना, ये पूछा जाएगा। मैं जानता हूं, मैं जानता हूं कि ये एनोड कैथोड का नाम याद रखना, ये आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। और ये चैप्टर इस तरह से आपका हो गया है कंप्लीट, ये चैप्टर हो गया आपका इस तरह से कंप्लीट, है ना, है ना। ये जब मैंने जो बात चीजें बताया वही चीजें पढ़ना, क्योंकि बाकी क्वेश्चन नहीं पूछता है, ठीक है। जैसे आपके एग्जाम में, है ना, देखो विद्युत लेपन का उदाहरण दीजिए, संक्षेप में समझाइए। सीसा संचायक सेल क्या होता है, मानक इलेक्ट्रोड विभव, विद्युत अपघटनी सेल, ये लिखना आपको। प्राथमिक सेल किसे कहते हैं, जिंक कार्बन सूक्ष्म सेल में एनोड और कैथोड पर होने, है ना, इस टाइप से क्वेश्चन पूछता है। देखो अभिक्रिया तो बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछता है, भले ही आपके बुक वगैरह में क्वेश्चन वगैरह मिल जाए, लेकिन अभिक्रिया आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछता है, क्योंकि इस चैप्टर में दो ही तीन चीज इंपॉर्टेंट है। देखो मैं आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, दो तीन चीज में इंपॉर्टेंट है जो कि इस चैप्टर में आपको बहुत ही तेजी से आपको याद रखना है। वह दो तीन चीजें क्या क्या है, ध्यान देना। पहली चीज वह है जो कोलराउश का नियम पढ़ा था आपने, वह है। दूसरी चीज क्या है, फैराडे का नियम। तीसरी चीज क्या है बताओ, तीसरी चीज क्या है बताओ, तीसरी चीज आपका विद्युत रासायनिक श्रेणी। ये तीन चीजों से क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है, बाकी सारी चीजों से क्वेश्चन एकदम नाम मात्र के पूछे जाते हैं, जीरो परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव के रूप में। कभी कभी एक दो क्वेश्चन टकरा जाए तो टकरा जाए। ये तीन चीजें हैं जो कि इस चैप्टर से मैक्सिमम पूछा जाता है। ये सेल वोल तो पूछा ही नहीं जाता है। मैं चाहूं तो सेल की पूरी अपक्रिया बताऊं, मैं पिछली साल का one shot आप मेरा देखोगे तो उसमें मैंने बता रखा है, पूरा सेल की अपक्रियाएं बता रखा हूं मैं, लेकिन इस बार नहीं बता रहा हूं कि थोड़ा स्मार्ट अप्रोच की ओर जाना है। पढ़ो वही जो डायरेक्ट एग्जाम में आए और परसेंटेज लेके जाओ। नीट में तो कभी रिएक्शन लिखने के लिए पूछेगा नहीं, आपको भी ये क्लियर है। नीट का एग्जाम को जो देना जाता है या आईआईटी का एग्जाम देना जाता है, उसमें भी रिएक्शन लिखने के लिए नहीं पूछ, रिएक्शन से क्वेश्चन पूछेगा तो उस, उस लेवल का रिएक्शन लिखवा के हम बता भी नहीं सकते यहाँ पे, क्योंकि टाइम और ज्यादा जाएगा, उसमें थियरी ज्यादा फोकस नहीं करना होता, उसमें कंसेप्ट पे फोकस करना होता है, इसलिए फालतू का लिखवाने का क्या ही मतलब, इसलिए मैंने नहीं लिखवाया। फिर भी अगर आप लोग कहोगे, <clears throat> गला हमारा खराब हो गया, <coughs> फिर भी आप हमसे कहोगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे तो मैं अलग से सेल पर एक अलग से क्लास ले लूंगा, सेल को फिर से मैं आपको सब चीजें लिखा दूंगा। इस चैप्टर में सेल को ही मैंने शॉर्ट में किया है और गिब्स ऊर्जा को शॉर्ट में किया है, और सब चीजें मैंने आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से कराया है, है ना, ठीक है। बस सबके आ, बुक में आपको क्वेश्चन मिल सकते हैं, एनसीईआरटी में भी क्वेश्चन मिल सकते हैं, लेकिन बोर्ड में नहीं पूछा जाता है। ये मैंने बहुत साल का एक्सपीरियंस के जरिए मैं कर सकता हूं। फिर भी अगर आपका पेट नहीं भर रहा है तो आधे घंटे और लगेगा, मैं पूरे सेल के रिएक्शन के साथ में आपको मैं फिर से क्लास ले लूंगा, आप जैसे कहोगे, ठीक है, अलग से ले लूंगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मेरे को बहुत अच्छे से आता है ये सब चीजें, ठीक है, इसलिए मुझे पढ़ाने मजा ही आएगा। लेकिन मैं पिछले साल के बच्चों को पढ़ाया था ना, वहां से मुझे एक एक्सपीरियंस मिला कि बच्चे काफी कह रहे थे सर ये पूछा भी नहीं गया, आपने इतना लंबा कर दिया। तो लंबा करने का कोई मतलब नहीं, जो पॉइंटेड जो चीजें पूछी जाती वही मैंने आपको बताया, ठीक है, है ना। और इस तरह से आपका ये चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया, ठीक है, है ना। बात समझ में आई? ये पूरा चैप्टर आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है। तीन चीजें मैंने बताया, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है यहाँ पे, ठीक है भाई, है ना। ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, चैप्टर नंबर 3 ना। अब इसका ऑब्जेक्टिव करा दूंगा, सब्जेक्टिव करा दूंगा, काम खत्म हो जाएगा। देख लेना आप लोग अपने क्वेश्चन बैंक उठा के देख लेना, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक उठा के देख लेना, एक भी क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं होगा जो आप नहीं कर पाओगे। बाकी अगर प्रैक्टिस नहीं होगी तो हो सकता है आपसे ना क्वेश्चन बने, तो आप हम प्रैक्टिस करा देंगे तो क्वेश्चन बनने लगेगा, ठीक है। बताओ, अरे हाँ या ना कुछ बोलोगे? चलो ठीक है, है ना, ठीक है भाई। तो मैं वही बता रहा हूँ, इस तरह से ये चैप्टर आपका हो गया है कंप्लीट पूरी तरीके से। बहुत ज़्यादा समय लग स्टार्ट के चक्कर में, लेकिन कोई नहीं, चैप्टर में मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने बता भी दिया लास्ट में क्या क्या है, आप उसे अच्छा से तैयार करिएगा। इसका ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, न्यूमेरिकल, इनका तीनों क्लास में बहुत जल्दी लाऊंगा, आपको उसका ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय माता। सरस्वती।